studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का studyiq में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। दोस्तों, बड़े दिनों बाद हमारी मुलाकात हो रही है यूट्यूब पे। इससे पहले कि आज हम हमारे डिस्कशन के एजेंडा को जानें, तीन चीज़ों के बारे में मुझे बात करनी है। सबसे पहली चीज़ कि मैं अपना आभार व्यक्त करना चाहूँगा बहुत सारे एस्पिरेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स को जिनका मैसेज आया पिछले कुछ महीनों में। I received so many messages, so many queries. कुछ लोगों ने पूछा कि सर आपकी वीडियो क्यों नहीं आ रही यूट्यूब पे। कुछ लोगों ने कहा sir I am missing your videos. कुछ लोगों ने सवाल पूछा कि सर क्या आपने studyiq छोड़ दिया है। I replied to many of your messages and I did tell you कि I was a little busy with the live classes engagement. अभी कोशिश करूंगा मैं आगे से कि हमारी इंटरेक्शन और भी ज़्यादा होती रहे यूट्यूब पे। दूसरी चीज़, आप जानते हैं कि UPSC civil services examination 2023 का रिजल्ट आया है और आपने देखा studyiq की परफॉर्मेंस भी। तो सबसे पहले उन सभी सक्सेसफुल एस्पिरेंट्स को मेरी तरफ से congratulations. Serve the nation with honesty, integrity and take the nation forward. एक छोटा सा संदेश उन छात्रों के लिए जिन्होंने मिस आउट कर दिया, शायद 2023 की प्रीलिम्स में हो, मेंस में हो, इंटरव्यू के बाद हो। ध्यान रखिएगा कि कोशिश कभी नहीं छोड़नी चाहिए, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। And do not take this failure as a disappointment. इससे सीखिएगा। There's a great saying that failure is an opportunity to start things more intelligently. अब आपके पास एक अनुभव है, आप अपने मार्कशीट्स को देखिएगा, क्या गलती हुई थी, कहाँ पे मिस्टेक हुई थी, कहाँ पे लूपहोल्स रह गए थे, शायद कोई एक सब्जेक्ट वीक होगा, शायद कोई एक टॉपिक वीक होगा, तो उन सभी लूपहोल्स को प्लग इन कीजिएगा और आने वाली एग्जाम के लिए तैयारी कीजिएगा। I know it is, it is a lot harder than it is, it is said actually. बोलना बड़ा आसान होता है लेकिन उस चीज से गुजरना काफी टफ है। But I hope that, I hope that, uh, you buckle up very quickly और 2024 के लिए तैयार हो जाइएगा। और तीसरी चीज, अब कई सारे मैसेजेस आए स्टूडेंट्स के कि सर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए सर आपकी तरफ से कुछ एक, एक ऐसा, uh, वन शॉट प्रिपरेशन वाला मॉड्यूल कीजिएगा so that will be prepare for 2024 examination. तो, uh, उस रिक्वेस्ट को मद्देनजर रखते हुए I have decided कि एक डिस्कशन होगा हमारा जहां पे बेस्ट 150 क्वेश्चंस वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिस्कस करेंगे हम लोग from the perspective of UPSC civil service examination 2024। कई सारे लोग खुश हुए हैं कि एग्जामिनेशन डिले हो चुकी है, कुछ लोग थोड़ा सा डिसअपॉइंट हुए कि वो लोग 26 मई की तैयारी कर रहे थे, बट अगेन नॉनदलेस हमारे पास अभी फाइनल डेट है 16 जून, तो 16/6 बी प्रिपेयर्ड फॉर that. और उसी उद्देश्य से आज हमारा जो डिस्कशन का एजेंडा है to discuss best 150 questions mcqs for prelims 2024. Before I begin, a small message along with a cautionary note. Message तो ये है कि सबसे पहले मैं आशा करता हूँ कि आप सभी की तैयारी एकदम शेड्यूल पे चल रही है। मैंने देखा है कि कई बार एस्पिरेंट्स क्या करते हैं कि Science and Technology as subject को थोड़ा सा नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले तो वो करना नहीं है, मैं हमेशा क्लास में वही कहता हूँ, किसी भी सब्जेक्ट को नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। तो if your preparation is on the line, these 150 questions are going to help you revise. और कुछ लोग ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो कंप्लीटली रिलाई होते हैं कि सर मुझे बस इतना पढ़ के जाना है, एग्जामिनेशन में मेरा चांस रहेगा क्या? तो जिन्होंने तैयारी की है उनका रिविजन हो जाएगा, जिन्होंने तैयारी नहीं की है वो यहाँ से बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। Mentally, uh, you would be prepared that, uh, through these best 150 questions, uh, we'll be discussing basics, we'll be discussing a lot of current affairs based topic. ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो को पूरा देखें, सारे के सारे 150 सवाल सॉल्व करेंगे। हम लोग केवल सवाल नहीं सॉल्व करेंगे, हम, हम लोग बहुत सारी इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे। सवाल किस तरह से सॉल्व करना है ये भी हम लोग ज़रूर सीखेंगे। और दूसरी चीज़, कॉशनरी नोट मैंने आपको बताया, क्योंकि ये mcqs है तो कई बार स्टूडेंट्स क्या कर देते हैं, क्योंकि अभी जब मैं, अ, ये क्लास भी चलेगा तो उस क्लास में मैं आपको थोड़ा सा अपॉर्चुनिटी दूंगा, जैसे take few seconds to answer the question. अगर गलत भी हो जाए तो डिसअपॉइंट नहीं होना है, डिसइल्यूजन नहीं होना है, फ्रस्ट्रेट नहीं होना है। ठीक है, गलतियां होती रहती हैं, उन गलतियों से सीखना है। इनफैक्ट जितना एमसीक्यू में गलती करोगे उतना ज़्यादा आप सीखोगे। एग्जामिनेशन में गलती नहीं करना, यहाँ पे प्रैक्टिस में गलती करोगे, you learn it, उस गलती से फ्रस्ट्रेशन नहीं आनी चाहिए। ठीक है, मैं हमेशा एक, एक मैक्सिम बताता हूँ आपको, एक, एक इडियम है जहां पे if you sweat more during practice you bleed less in the battle. यानी कि एग्जामिनेशन से पहले जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितनी गलतियां करोगे, उन गलतियों से सीखोगे, एग्जामिनेशन में जाके उतना ही कम टेंशन होगा, उतनी ही कम गलतियां होंगी। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चनरी नोट के साथ शुरुआत करते हैं हमारे डिस्कशन की। हम लोग सारे टॉपिक्स डिस्कस करेंगे, जनरल साइंस के बारे में बात करेंगे, बायोलॉजी के बारे में बात करेंगे, biotechnology, space technology, information technology. Will discuss different kinds of questions and will gather lot of information. So get set for our discussion. Let's begin with question number 1. ठीक है, तो पहला सवाल अगेन बेसिक साइंसेस का सवाल है। पहला सवाल, which one of the following statements is correct? सबसे पहले ध्यान देना है, करेक्ट पूछ रहा है। Which one of the following statements are correct regarding the travel of light beam from rare to dense medium, यानी कि रेयर मीडियम से डेंस मीडियम की तरफ जा रहा है, तो ये रिफ्रैक्शन की बात कर रहा है। आप सभी को अभी तक तो पता चल गया होगा। तो it is talking about the question of refraction.
रिफ्रैक्शन क्या होता है? लाइट जब एक मीडियम से, ट्रांसपेरेंट मीडियम होना चाहिए, लाइट जब एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में चला जाएगा तो क्या होता है उसके साथ पूछा जा रहा है। चलिए पढ़ते हैं। तो हमें याद है अगर रेयरर से डेंसर जाएगा सबसे पहले वो नॉर्मल की तरफ बेंड होगा, ये तो आपको याद होगा, अगर नहीं है तो थोड़ा सा इसको याद कर लीजिएगा। हमेशा उल्टा याद रखने की जरूरत नहीं है, vice versa you will remember, but remember rarer to denser it will bend towards the normal. And you do understand whenever there is refraction, यानी कि लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम जाएगी तो उसकी स्पीड वेरी होती है, आप जानते हो ये क्यों होता है, क्योंकि मीडियम की डेंसिटी या फिर उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लोग कहते हैं, मोर टेक्निकल टर्म, उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे वो डिपेंड करता है। तो चलिए स्टेटमेंट्स पढ़ते हैं, ऑप्शंस पढ़ते हैं हम। A light beam travelling from rarer to dense medium slows down, ठीक है, स्लो डाउन तो होना चाहिए, तो हमें सबसे पहले स्लो डाउन को ढूंढना चाहिए। स्पीड अप तो गलत है, स्पीड अप गलत है, ठीक है, स्पीड अप होना गलत है, ये दो ऑप्शन तो मैंने हटा दिए, तो या फिर या तो ए है या फिर सी है। A light beam travelling from rare medium to dense medium slows down and bends towards the normal, ठीक है, okay. A light beam travelling from rare medium to dense medium slows down, ठीक है, and bends away from normal, हमें पता है अवे फ्रॉम नॉर्मल नहीं है, so the answer for this is A. It bends, first of all it slows down, yes, and it bends towards the normal, normal की तरफ ये बेंड करता है, ठीक है। थोड़ी देर में और भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेंगे। दूसरा सवाल है रिफ्लेक्शन के बारे में, right, this is a question for refraction, this is reflection, reflection के बारे में स्टेटमेंट है, दो स्टेटमेंट है और दोनों स्टेटमेंट में which of the following statements are correct ढूंढ निकालना है। ये मैं हमेशा करता हूं, आपने अगर मेरा क्लास अटेंड किया होगा तो आपने क्लास में भी जरूर देखा होगा कि सवाल के स्टेटमेंट वगैरह पढ़ने से पहले मैं करेक्ट इनकरेक्ट पे हाईलाइट कर देता हूँ और इसका इंपॉर्टेंस मैं हमेशा बताता हूँ कि देखिए सौ सवाल होंगे UPSC Prelims में, उसमें से मुझे लगता है नब्बे नब्बे पचानवे सवालों में करेक्ट ही पूछा जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं वो सवाल होंगे, अब मैं कहूँगा पाँच से दस सवाल वो होंगे अप्रॉक्सीमेटली जहाँ पे इनकरेक्ट, not correct, exception इस तरह की चीज़ें ढूंढी जाती है। तो उन पांच सवालों को आप गलत ना करें, इसलिए मैं एक्सरसाइज करता हूं। There is no harm, hardly आधा सेकंड चला जाता है करेक्ट इनकरेक्ट को ढूंढने के लिए, तो करेक्ट स्टेटमेंट को ढूंढ निकालना है, ठीक है। रिफ्लेक्शन के बारे में पहला है, laws of reflection are applicable to all types of reflecting surfaces including spherical surfaces. सबसे पहले तो कीवर्ड ऑल, ऑल हो गया यहाँ पे, तो ऑल टाइप ऑफ सर्फेसेस, ठीक है, ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं, एनसीईआरटी बेस्ड सवाल है। स्मूथ सरफेस हो, रेगुलर सरफेस हो, इरेगुलर सरफेस हो, सभी पे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन अप्लाई कर जाते हैं, ठीक है। तो नन ऑफ the above तो नहीं होगा, ठीक है। Sound waves do not follow, यानी कि टू भी नहीं होगा। Sound waves do not follow laws of reflection, तो फोकस करना है do not follow के ऊपर। तो रिफ्लेक्शन के बारे में पूछ रहे हैं, रिफ्लेक्शन यार लाइट का भी रिफ्लेक्शन हो सकता है, साउंड का भी रिफ्लेक्शन हो सकता है। बस सवाल ये है लाइट के जो लॉस ऑफ रिफ्लेक्शन है, थोड़ी देर में आपको बताऊंगा क्या लॉस ऑफ रिफ्लेक्शन है, वो फॉलो तो करते हैं लाइट, लेकिन साउंड नहीं करता, ये कह रहा है स्टेटमेंट, ये एब्सोल्युटली गलत है। Sound waves also follow Laws of reflection. तो साउंड वेव हो या फिर लाइट वेव हो, दोनों ही लॉस ऑफ रिफ्लेक्शन को फॉलो करते हैं। तो टू गलत है, तो आंसर will be one only. ठीक है, तो दो सवाल हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। तो चलिए देखते हैं ये, ये लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन होते क्या हैं। आप सभी को पता है दो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन का पहला रूल कहता है क्या कि इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और normal to these, all the three they lie in one particular plane, यानी कि एक ही एक प्लेन में होंगे। और दूसरा है रिफ्लेक्शन का रूल तो बड़ा सिंपल है कि जो इंसिडेंट रे है और जो रिफ्लेक्टेड रे है, इन दोनों के बीच अगर नॉर्मल, नॉर्मल के दृष्टिकोण से देखें तो इन दोनों का एंगल सेम होगा। बस ये दो लॉ है रिफ्लेक्शन के। रिफ्रैक्शन के अगर लॉ देखें, पहला जो रिफ्लेक्शन का लॉ है वो इसको भी सेटिस्फाई करता है, यानी कि the incident ray and the refracted ray and the normal to these two shall be in one plane. और दूसरा है sine of angle, sine of angle of incidence is equal to sine of angle of refraction. तो यहां पे दो incident angle is equal to reflected angle, but incident angle is not equal to refracted angle, ध्यान रखना है। साइन ऑफ इंसिडेंट एंगल मतलब sine of incident angle, angle of incident and sine of angle of reflection, they are related. So this is called Snell's law, ये आपको पता होगा स्नेल्स लॉ इसको कहा जाता है। तो रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। फिर से रिफ्रैक्शन वाला सवाल है, अगेन बेसिक लेवल सवाल है रिफ्रैक्शन पे। ये एजर्शन रीजन का है। अब सबसे पहले सवाल पढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा एजर्शन और रीजनिंग, कई कई बार एजर्शन रीजनिंग करके आते हैं, कई बार स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू करके आते हैं। तो जब आप स्टेटमेंट वन पढ़ोगे, एजर्शन पढ़ोगे, तो सबसे पहले ढूंढ निकालना है कि एजर्शन करेक्ट है या गलत है। अगर समझ लो एजर्शन गलत है तो सीधे सीधे ऑप्शन डी पे पहुंच जाना है। अगर एजर्शन गलत है तो जनरली 90% ऑफ द क्वेश्चंस जो होते हैं एजर्शन रीजनिंग के, उसमें assertions are seldom wrong. 90% of the times correct दिया जाता है, क्योंकि, क्योंकि उसका रीजन चेक करना है आपसे, तो, तो नोट करना है। अगर एजर्शन गलत है तो सीधे सीधे डी पे पहुंच जाना है। अगर एजर्शन सही है तो सेकंड स्टेटमेंट को पढ़ के हम लोग सवाल को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। एजर्शन कह रहा है, यानी कि एक स्टेटमेंट है, सही है गलत है। Refraction is due to change in speed of light as it enters from one transparent medium to another. बिल्कुल देखिए एजर्शन तो करेक्ट है, ये तो करेक्ट है, ये तो आप जानते ही हो, मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया कि जब रिफ्रैक्शन होती है एक मीडियम से, एक माध्यम से दूसरे मीडियम में जब जाएगा तो ये जो लाइट वेव है इसका स्पीड बदलता है। अब स्पीड क्यों बदलता है ये भी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा, ठीक है। रीजन बता रहा है, it is because when the light passes from one medium to another it changes its path, it changes its path, ठीक है, due to change in density of material, यानी कि डेंसिटी की वजह से। देखिए डेंसिटी बता रहा है, बट ठीक है, reason is correct, I would say reason is also correct, so I would go with which option, correct response ढूंढ निकालना है। Both assertion and reason are correct and reason is correct explanation for assertion to a large extent, बिल्कुल, क्योंकि डेंसिटी जो बता रहा है, अब आप इसको थोड़ा और टेक्निकलिटी में जाओगे सर डेंसिटी नहीं सर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड करे, तो मैं कहता हूँ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, what is refractive index? Refractive index is basically the, uh, ratio of speed of light in, uh, In, in vacuum divided by speed of light in that particular medium. तो speed of light in that particular medium will depend on the density of the medium, isn't it? तो डेंसिटी पे अल्टीमेटली डिपेंड करता है। अब एक और चीज आपको ध्यान रखनी है, सब हम लोगों ने आंसर तो ढूंढ निकाला, आंसर ए है इसका, लेकिन आपको ढूंढ निकालना है कि जो जो डेंसिटी की वजह से जो स्पीड बता रहा है, स्पीड बदलती है डेंसिटी की वजह से, तो ये स्पीड जब बदलती है ये क्यों बदलती है? अगर सवाल पूछा जाए कि जब लाइट एक माध्यम से दूसरे माध्यम पे जा रहा है तो उसकी स्पीड बदलाव हो रही है, तो अगर स्पीड चेंज हो रही है तो मुझे बताइएगा कि उसकी, उसकी स्पीड मतलब what is changing, speed is changing, yes, along with speed what else is changing, is the frequency changing. आपको नोट करना है फ्रीक्वेंसी डज नॉट चेंज, इसको हमेशा ध्यान रखना है, frequency does not change, light का फ्रीक्वेंसी नहीं बदलता है, तो स्पीड तो बदल रहा है, फ्रीक्वेंसी नहीं बदल रहा है, लेकिन उसका वेवलेंथ जरूर बदल जाएगा। नोट करना है इस चीज को, ठीक है। तो स्पीड और वेवलेंथ बदल जाती है जब one medium to another medium चला आता है, नोट करना है इस चीज को। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। ये बड़ा सिंपल सा सवाल है, which of the following involve concave mirror, ठीक है, कॉन्केव मिरर कौन से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है बोल रहा है, कॉन्केव मिरर कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है ये पूछ रहा है। अब आप, आपने जैसे ही कॉन्केव पढ़ा तो you do understand दो तरह के सरफेसेस होंगे, ठीक है, केव, कॉन्केव मतलब रिफ्लेक्टिंग सरफेस ये है, this is non reflecting surface, तो ये हो गया आपका कॉन्केव मिरर। कॉन्केव मिरर यानी कि लाइट इंसिडेंट हो रही है और लाइट रिफ्लेक्ट हो जा रही है। वहीं पे जब आप कॉन्वेक्स मिरर की बात करोगे, कॉन्वेक्स मिरर का मतलब कॉन्केव साइड जो होगा वो रिफ-, वो रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, यानी कि लाइट जो इंसिडेंट हो रही है वो कुछ इस तरह से रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो कॉन्केव मिरर का आइडिया समझ गए। तो देखते कहाँ कहाँ इस्तेमाल होगा। सर व्हीकल हेडलाइट में, ऑफकोर्स व्हीकल हेडलाइट, अरे देखो व्हीकल का जो हेडलाइट होता है कॉन्केव मिरर ही होता है, लाइट इंसिडेंट होगी और बहुत दूर तक पहुंचेगी, तो वन तो है, तो यहाँ पे ढूंढ निकालना कितने स्टेटमेंट है, ओके, तो वन तो है, ठीक है, चारों ऑप्शन अभी भी ओपन है मेरे पास। Solar furnace, of course solar furnace, logic तो यही बनता है। सोलार फर्नेस मतलब क्या होता है कि यार कॉन्केव शेप होना चाहिए, सोलार रेडिएशन आएगी, एक जगह पे इंसिडेंट करनी है, उससे मैं कुछ हीट कर रहा हूँ, है ना, तो सोलार फर्नेस भी हो गया, तो ये तो चला गया, ओनली वन तो चला गया, only two, only three, only four हो सकते हैं। Rear view mirrors of vehicle, अब ये फर्जी है यार, ये गलत है, ये तो दिख रहा है ना आपको, जैसे कॉमन सेंस लगाना है, इसको एलिमिनेट करना है कि यार जो हम लोग रियर व्यू मिरर लगाते हैं that is actually a convex mirror, actually convex mirror, इसीलिए लिखा भी जाता है वहां पे कि objects they might appear very close. आपने देखा होगा टर्निंग वगैरह पे मिरर लगाए हुए रहते हैं, they are all convex mirror, तो ये गलत है, ये गलत है, तो ऑल फोर भी चला गया, या तो ओनली टू या तो ओनली थ्री है, चौथे वाले पे डिपेंड करता है सब कुछ। टेलीस्कोप्स एंड माइक्रोस्कोप्स, बिल्कुल टेलीस्कोप माइक्रोस्कोप में भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं, तो only three is the correct answer. In fact इसको मैं टिक कर देता हूं, इसको काट दो, ठीक है, ताकि आपको समझ में आ जाए।
आसान था। अब यहाँ पे कई सारे स्टूडेंट्स ये, ये क्लेम करते हैं कि UPSC ने ना वो एलिमिनेशन वाला मेथड हटा दिया, ऐसा एलिमिनेशन वाला मेथड हटा दिया, ऐसा कुछ नहीं है। एमसीक्यू में हमेशा elimination can be done, can be done, but अब 2023 से ऐसा हो गया कि एलिमिनेशन थोड़ा सा टफ हो गया है। जैसा आपने देखा पहले अगर सिर्फ एक स्टेटमेंट में बहुत सारी चीजें एलिमिनेट कर सकता, लेकिन अभी नहीं कर पाता, बस that has happened. Okay, so, uh, fine. चलिए क्वेश्चन नंबर 4 से क्वेश्चन 5 पे चलते हैं। अगेन ये लेंस के बारे में बात कर, नोट कर रहा है, वो मिरर के बारे में था, ये लेंस के बारे में। Consider the following statements. A concave lens is thinner in the middle. सबसे पहले कॉन्केव लेंस अगर बात कर रहे हैं, मुझे पता है कॉन्केव लेंस सर ऐसा होता है, कॉन्केव लेंस, कॉन्वेक्स लेंस आप पता है कॉन्वेक्स लेंस ये होता है, तो ये कॉन्वेक्स है और ये कॉन्केव है, ये मुझे पता है, I know this. Okay, this is concave, this is convex. अब देखते हैं क्या बोल रहा है। Concave lens is thinner in the middle and thicker at the edges. ठीक तो बता रहा है, ठीक तो बता, ठीक है, ये तो है, तो नन तो चला गया, अगर एक सही है तो नन तो चला गया, है ना, नन तो हो नहीं सकता अभी, या तो वन ओनली, टू ओनली या फिर ऑल थ्री होगा। सेकेंड है convex lens is thicker in the middle and thinner at the edges. तो कॉन्वेक्स तो ये, ये थिनर है यहाँ पे, थिकर सेंटर में, ये भी तो, ये भी सही है भाई, सेकंड भी सही है, तो ओनली वन भी हट गया, तो या तो ओनली टू या फिर ओनली थ्री, फिफ्टी फिफ्टी पे आ गए हम लोग, है ना। A concave lens has real focus while a conve-, convex lens has virtual focus. तो चलो अभी देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। फोकस बता रहा है, रियल फोकस है, वर्चुअल फोकस है। कॉन्केव लेंस, देखो आप सभी जानते हैं कि ये जो, ये जो कॉन्वेक्स लेंस है, इस पे जब लाइट इंसिडेंट होगी तो it focuses on one particular point, तो ये तो रियल फोकस हो गया ना, कॉन्वेक्स का रियल फोकस हो जाएगा, है ना। तो चलिए देखते हैं कॉन्केव का क्या होगा। कॉन्केव का focus is somewhere else. If the incident light, say imagine this is the convex lens, I will draw it again, और लाइट इंसिडेंट हो रही है तो it is going to expand, और इसका फोकस, इसका फोकस वर्चुअल होगा behind the lens somewhere here. So this is a virtual focus, correct, है ना। तो ये बोल रहा है कॉन्केव लेंस का रियल फोकस होती है, तो गलत है, सीधे सीधे गलत है, इसको तो हमने हटा दिया। तो आंसर बन गया आपका ओनली टू। कौन से कौन से स्टेटमेंट है, वन और टू स्टेटमेंट करेक्ट है ना। थोड़ा सा टेक्निकल है बट आसान है, नॉट, नॉट वेरी टफ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 पे चलते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है। पेंडुलम के बारे में बोल रहा है, पेंडुलम की ऑसिलेशन के बारे में बता, और ये बहुत जरूरी डिस्कशन है। सबसे पहले आप, आपको याद होगा पिछले साल हमारे पार्लियामेंट कॉम्प्लेक्स में एक पेंडुलम इंस्टॉल किया गया, Foucault pendulum. Foucault pendulum basically prove करता है कैसे अर्थ, अर्थ बेसिकली, अ, रिवॉल्व कर रहा है, सन की परिक्र-, परिक्रमा लगा रहा है, और साथ ही साथ how it is rotating on its own axis as well. तो pendulum it becomes a very important concept for you, ठीक है। तो चलिए सवाल सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। चार स्टेटमेंट है, कौन से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट है आपको ढूंढ निकालना, इनकरेक्ट नहीं correct. The acceleration is zero when the bob passes through mean position. ये तो बेसिक हम लोगों ने पढ़ा हुआ है कि पेंडुलम की जब आप बात करोगे, पेंडुलम की जब आप बात करोगे तो पेंडुलम दो एक्सट्रीम पोजीशन पे जाएगा, समझ लो ये है पॉइंट सी जो आपका, अ, बेसिक, अ, मीन पोजीशन है, पॉइंट ए से पॉइंट बी ये ऑसिलेट करता है मैक्सिमम। तो ये कह रहा है मीन पोजीशन जब सी पे होता है तो इसकी एक्सेलरेशन जीरो होती है, एब्सोल्युटली करेक्ट है। दूसरा है in each cycle the bob attains a given velocity type twice, ये तो सही बात है ना, ये तो सही बात है, है ना। इन ईच साइकिल, हर एक साइकिल में दो बार वो वेलोसिटी को अचीव करता है, बिल्कुल है। Both acceleration and velocity of the bob at zero are zero when it reaches its extreme position during its oscillation, यानी कि पोजीशन ए और पोजीशन बी पे ये बता रहा है एक्सेलरेशन भी जीरो होगी, वेलोसिटी भी जीरो होगी। ये गलत है। ये आपने अगर पेंडुलम का बेसिक कॉन्सेप्ट देखा होगा, ऑफ कोर्स, ठीक है, वेलोसिटी तो जीरो होगी, I would agree, but acceleration is not zero at extreme, at extreme point acceleration is maximum, just the direction is reversing, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। The amplitude of oscillation of simple pendulum decreases with time, ये तो ठीक है, मतलब friction is there, you do understand, earth पे फ्रिक्शनल फोर्स होगा तो उसकी वजह से धीरे धीरे उसका एम्पलीट्यूड कम होता हुआ जाएगा। तो तीन स्टेटमेंट सही है, तो इसमें 1 2 and 4, so I will go with only 3, 1 2 and 4, बाकी, बाकी ये तो गलत हो जाएंगे, है ना। थोड़ा सा टेक्निकल सवाल है, थोड़ा सा टफ लगता है, लेकिन बेसिक्स ऑफ पेंडुलम अगर आपको पता है तो बहुत ही आसान है। But I would highly appreciate कि अगर आप और भी थोड़ा सा जानकारी इस पे लेना चाहेंगे तो do take it on Foucault pendulum. Foucault pendulum अब पिछले साल प्रीलिम्स के आसपास ही मुझे लगता है इंस्टॉल होगा, I don't remember, यहाँ पे डेट वगैरह है नहीं, बट I do remember इस पे मैंने एक यूट्यूब पे वीडियो बनाया था फोको पेंडुलम पे, I think studyiq English में बनाया होगा मैंने, तो I remember prelims के आसपास ही था वो। तो पिछले साल प्रीलिम्स के लिए तो रिलेवेंट नहीं था, शायद इस साल में भी maybe a question might appear, तो ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 7, अगेन आसान सवाल है। When light travels from an optically denser, अब ये बोल रहा है डेंसर मीडियम से, अब ये बोल रहा है डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की तरफ जा रहा है, फिर से रिफ्रैक्शन का कॉन्सेप्ट चल रहा है, देखते हैं। It is partly reflected back into the same medium and partly refracted to the second medium, ठीक है। Which of the following phenomena is the best, is best described by the above paragraph, यानी कि ये जो पैराग्राफ है ये किस चीज को डिफाइन कर रहा है। अब ये तो हमें पता है यार, ये तो पता चल रहा है, ये एक तरह के इंटरनल रिफ्लेक्शन को डिस्क्राइब कर रहा है, ये डिस्पर्शन तो नहीं है, आप जानते हो this is not dispersion. Dispersion जैसे नॉर्मली एक प्रिज्म जो है, अब प्रिज्म पे अगर जब आपने व्हाइट लाइट को इंसिडेंट किया है तो it is going to disperse into its constituents, that is VIBGYOR, you know that, ठीक है। ये वाटर ड्रॉपलेट में भी दिख जाता है आपको, जैसे हम लोग इंद्रधनुष का कॉन्सेप्ट बात करते हैं, डिस्पर्शन वहां पे काफी काम आता है। तो ये डिस्पर्शन तो नहीं, यहाँ पे केवल एक मीडियम से दूसरी मीडियम जा रहा है, डेंसर टू रेयरर जा रहा है, तो वो कह रहा है कुछ लाइट ट्रांसमिट कर जाएगी, कुछ रिफ्लेक्ट कर जाएगी, ठीक है।
प्लेक्रोइज्म, तो आंसर पे मैं डायरेक्टली चला गया था internal reflection. In fact this is not total internal reflection. आपने देखा होगा रिफ्रैक्शन का एक कॉन्सेप्ट है। रिफ्रैक्शन में जब आप लाइट को इंसिडेंट करोगे, यहां पे नोट करना है, रेयरर टू डेंसर जब जाएगा it bends towards the normal, मैंने आपको बताया था। अब समझ लो ये रेयरर मीडियम है, ये डेंसर मीडियम है, तो रेयरर टू डेंसर जब जाएगा बेंड टुवर्ड्स नॉर्मल होगा। बट जब चीजें रिवर्स हो जाती हैं, जब डेंसर से रेयरर आ रहा है, डेंसर से रेयरर आ रहा है, तो it is going to bend away from normal, correct, correct. ये अवे फ्रॉम, ये नॉर्मल है, अवे फ्रॉम नॉर्मल हो जाएगा, डेंसर टू रेयरर। तो आपने ये जरूर पढ़ा होगा कि जैसे जैसे मैं इंसिडेंट एंगल को और बढ़ाता हुआ जाऊंगा विथ रिस्पेक्ट टू नॉर्मल, अगर और बढ़ाता हुआ जाऊंगा, एक समय आएगा, एक समय आएगा जहां पे, जहां पे जो इंसिडेंट रेडिएशन है it is going to go parallel at the surface interface, इसको बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। इससे ज्यादा एंगल पे जब मैं लॉन्च करूंगा, इनफैक्ट अलग कलर इस्तेमाल कर लेता हूं यहाँ पे, इससे अगर हायर एंगल पे मैं इंसिडेंट करूंगा तो this is going to get reflected. इसको बोलते हैं total internal reflection, it's called TIR, total internal reflection. लेकिन यहां पे इट्स नॉट टीआईआर, ये कह रहा है भैया थोड़ा रिफ्लेक्ट हो रही है, थोड़ा रिफ्लेक्ट हो रही है, थोड़ी रिफ्रैक्ट हो रही है, तो this is internal reflection of light, not total internal reflection but some sort of internal reflection is happening. अब इसके अलावा स्कैटरिंग तो है नहीं, तो ये तो एलिमिनेट कर ही दूंगा, this is not there, this is not there, ये दोनों तो एलिमिनेट कर दूंगा। लेकिन शायद आप सोच रहे होंगे शायद ये, अ, प्लियोक्रोइज्म हो सकता है। प्लियोक्रोइज्म, प्लियोक्रोइज्म आपने देखा होगा कुछ कुछ क्रिस्टल्स के साथ। Pleochroism is actually a property of, uh, it's, it's an optical phenomena जहां पे किसी भी, किसी भी ऑब्जेक्ट को, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर जब आप, uh, पोलराइज लाइट इंसिडेंट करते हो तो ऐसा लगता है कि भैया उसको रंग बदल गया या फिर वो आपको अलग कलर में दिख जाता है। प्रिडोमिनेटली आपने देखा होगा जैसे एमेथिस्ट हो गया, टूरमलाइन क्रिस्टल्स हो गए एटसेट्रा, यहाँ पे आप उस पर पोलराइज्ड लाइट इंसिडेंट करोगे तो ऐसा लगता है कि उसका कलर बदल गया है ना। That's your, uh, pleochroism. That is also not the answer here. The answer is B. Good. ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पे। अगेन फिर से आसान सवाल है, मैग्नेटिज्म से जुड़ा हुआ है। When a magnet is brought close to a piece of iron, the nearer end of the piece of iron acquires opposite polarity while the farther end acquires same polarity. Which of the following phenomena is best described in the above statement? तो आपको बताना है कि क्या हो रहा है। अब ये तो यार बचपन में हम लोगों ने किया था, बचपन में इतना एक्सपेरिमेंट करते हैं, जैसे एक छोटा सा कीला ले लिया, उस कीले को मैंने मैग्नेट चिपका दिया, तो थोड़ी देर मैं देखता हूँ कि वो कीला भी ना थोड़ी देर के लिए मैग्नेट बन जाता है ना, है ना। बस मुझे ये नहीं पता था कि अगर समझ लो ये कीला है, अगर ये कीला है और ये मैग्नेट मैंने उस पर अटैच कर दिया, ये मैग्नेट का नॉ-, नॉर्थ पोल है, तो जब ये नॉर्थ पोल है तो ये साउथ पोल बन जाता है उस कीले का। बस मुझे वो नहीं पता था जब मैं बचपन में एक्सपेरिमेंट करता था, तो I did not know कि ऑपोजिट पोलैरिटी बन जाती है। बट थोड़ा सा पढ़ लेंगे तो पता चलेगा। एक तो भैया मैग्नेटिज्म उसके अंदर इंड्यूस हो रही है, बस रिवर्स पोलैरिटी, अगर ये नॉर्थ पोल है तो साउथ पोल हो जाएगा, तो ये साउथ हो तो उसका दूसरा है नॉर्थ पोल हो जाएगा। That is the basic idea. तो क्या हो रहा है यहाँ पे, ये तो मैग्नेटिक इंडक्शन हो रहा है यार, इसमें क्या है फंडा, इस मैग्नेटिक इंडक्शन है ना, कुछ डाउट तो होना नहीं चाहिए, बहुत ही सिंपल सवाल है। अब कुछ कंफ्यूजन जरूर हो सकती है क्योंकि अलग अलग सुपर कंडक्टिव, सुपर कंडक्टिव तो है नहीं, सुपर कंडक्टिविटी क्या है थोड़ी देर बाद और बात करेंगे। सर मैग्नेटिक लेविटेशन क्या होता है? देखिए ये मैग्नेटिक लेविटेशन आपने सुना होगा, इसको शॉर्ट में हम लोग मैगलेव करके टर्म यूज करते हैं। Have you heard of something called as maglev? आपने सुना होगा जापान वपान में ट्रेन जा रही है भाई 400 kilometre per hour etcetera, you must have seen. क्यों? क्योंकि वो मैग्नेटिक लेविटेशन इस्तेमाल कर रहा है, यानी कि जो ट्रेन के जो व्हील्स है उनको भी मैग्नेटाइज किया गया, जो पटरी है वो भी मैग्नेटाइज है, लेकिन ऑपोजिट पोलैरिटी है, तो उससे sorry same polarity, not opposite, opposite attract, same polarity है, तो उन दोनों के बीच, उन दोनों के बीच गैप बढ़ जाएगी। तो लिटरली जो, जो ट्रेन है वो थोड़ा सा हवा में घूम रही है, it's called maglev technology. इसीलिए फ्रिक्शन कम हो जाता है तो भैया बड़ी तेज चली जाएगी। अभी इंडिया में maglev technology, I don't think there are any train maglev पे नहीं है अभी फिलहाल, बट मैगलेव टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाती है जिससे सेम पोलैरिटी लगा दो पटरी में और ट्रेन के जो पहिए हैं उन दोनों में सेम पोलैरिटी लगा दो तो दोनों के बीच गैप बढ़ जाएगा, फ्रिक्शन कम हो जाएगा और बहुत तेजी से चला जाएगा। सुपर कंडक्टिविटी थोड़ी देर में बात करेंगे। मैग्नेटिक ससेप्टेबिलिटी भी नहीं है। देखो मैग्नेटिक ससेप्टेबिलिटी एक्चुअली इंडक्शन से जुड़ा हुआ एक कॉन्सेप्ट है। ससेप्टेबिलिटी का मतलब यह है कितने स्तर पे, यानी कि कितनी क्वांटिटी में मैंने उसको मैग्नेटाइज किया है। It's actually a measure of magnetism, induced magnetism in an object. How much is it magnetized, कितने क्वांटिटी में मैग्नेटाइज हुआ है, ठीक है। इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़े और भी mcq सॉल्व करें, एक छोटा सा संदेश, एक छोटा सा नोटिस है studyiq की तरफ से। आप जानते हैं कि UPSC civil service examination 2023 का रिजल्ट आ चुका है। studyiq के एस्पिरेंट्स का, studyiq के स्टूडेंट्स का बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस रहा है। 120 से भी ज्यादा सिलेक्शंस हो चुके हैं फ्रॉम studyiq associated students. 15 students हैं टॉप 100 में। अगर आप भी अपना नाम देखना चाहते हैं इस लिस्ट में अगले साल, अगर आप भी बनना चाहते हैं IAS, IPS, then you have a golden opportunity. आपके पास सुनहरा मौका है to join StudyIQ's P2I foundation batch. P2I means prelims to interview. StudyIQ आपके साथ सारे स्टेजेस में रहेगा, प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए, इंटरव्यू के लिए। It's a comprehensive and integrated programme for UPSC civil services preparation. Batch शुरू हो रहा है 26 अप्रैल से।
हमारे पास हिंदी में भी बैच अवेलेबल है, इंग्लिश में भी बैच अवेलेबल है। studyiq का मोटो है quality education at affordable prices. ये पूरा का पूरा course, complete P2I course from prelims to interview, along with a set of 18 books which will be made available to you, this comes at 29999. लेकिन अगर आपको ये प्राइस चाहिए then you have to use my code Rahul Live. This code is applicable both on the app as well as website. So do not leave this opportunity. Join the course now. I'll see you in the class. All right? चलिए डिस्कशन पे वापस चलते हैं। बायोएंसी से जुड़ा हुआ है, one of the favourite topics. Buoyancy से मुझे इमीडिएटली आती है आर्किमिडीज की। आर्किमिडीज यूरेका मूवमेंट है ना। आर्किमिडीज वो नहाने के लिए टब में चला गया, टब में से पानी गिर गया, उसने देखा अरे यार ये तो बायोएंसी का कॉन्सेप्ट है, यूरेका मूवमेंट हो गया, तो उससे जुड़ा हुआ है। ठीक है, चलिए consider the following statements regarding buoyancy. Correct statement ही ढूंढ निकालना है आपको, आपको ध्यान रखना है, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है। All objects experience a force of buoyancy when they are immersed in a fluid. अब ये तो लॉजिकल ही है, ठीक है, ये तो करेक्ट ही है, तो वन ऑप्शन होना चाहिए। चारों में भी वन ऑप्शन है तो एलिमिनेट भी कर नहीं सकता मैं, ठीक है, तो one and two, one only, one two and three, one and three, ठीक है। A balloon floats in air because its density is more than that of air. Second statement, ये तो, ये तो गलत है यार। हाँ, अब ये बोल रहे हैं balloon floats in air because its density is more than that of air. देखो बलून का डेंसिटी तो हवा से ज्यादा है, लेकिन बलून हवा में क्यों फ्लोट कर रहा है? क्योंकि बलून के अंदर जो हवा है, बलून के अंदर जो हवा है उस हवा की डेंसिटी एयर से कम है, है ना। बेसिकली जो बलून के अंदर जो चीज है, जो भी कोई गैस है, उसका जो वजन है, उसका जो डेंसिटी है वो एयर से कम है। तो ये तो टू तो गलत हो गया। तो अगर टू गलत हो गया तो मैं इसको कट कर दूंगा, इसको कट कर दूंगा, दो ऑप्शन चले गए। I am left out with one only and one and three. Fishes achieve neutral buoyancy using swim bladders, which allows the fish's density to equal that of surrounding water. ठीक, ये तो फिश का कॉन्सेप्ट है, you do understand swim, fishes have swim bladders जिसकी वजह से सराउंडिंग वाटर से सही होते हैं। तो this is the correct answer, D is the correct answer, ये गलत है। ठीक है, इजी था, मतलब उतना टफ नहीं था, इजी था। चलो अगले सवाल पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, साउंड से जुड़ा हुआ पांच स्टेटमेंट है, काफी लंबा, काफी लंबा सवाल है। Consider the following statements regarding characteristics of sound and choose correct statement. Correct statement को चूज करना है। चलो, sound is produced through vibration of objects while light is produced through vibration of electrically charged particles. ये तो डेफिनेशन है, परफेक्ट है, तो वन होना चाहिए, तो इसको तो मैं कट कर दूंगा, वन इसमें नहीं है।
The speed of sound in air increases with increasing temperature. ठीक है, ये तो हमें पता है। जैसे स्पीड ऑफ साउंड जब हम लोग बात करते हो, स्पीड ऑफ साउंड जो है इसकी डेफिनेशन मुझे पता है, square root of gamma R T by M, molecular mass भी हो सकता है। तो स्पेसिफिक, स्पेसिफिक हीट का रेशियो है, गैस कांस्टेंट है, टेम्परेचर है, तो टेम्परेचर पे तो डायरेक्टली डिपेंड करता है। तो जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होगा स्पीड ऑफ साउंड इंक्रीज हो जाएगा, बिल्कुल सही है। तो वन और टू दोनों होने चाहिए, तो ये तो हट गया, तो दो पे आ गया मैं, ए या डी दोनों में से एक। थर्ड है low frequency sound travel farther than high frequency ones. अब ये थोड़ा सा ट्रिकी लगता है आपको, लेकिन देखो अगर लो फ्रीक्वेंसी है तो ज़्यादा वेवलेंथ है, है ना, अगर लो फ्रीक्वेंसी है तो हाई वेवलेंथ है। तो low frequency sounds travel farther, low frequency means higher wavelength light, it higher wavelength they travel farther, absolutely correct है यार, ये तो लॉजिक सही है। तो एलिमिनेट तो कर नहीं सकता, वन टू थ्री फोर या फिर one two three. Sound travels slower than light, so thunder is heard after the lightning is seen, ये तो करेक्ट ही है, ठीक है यार। जब, जब लाइटनिंग हमें दिखती है तो पहले, पहले लाइटनिंग दिख जाएगी, उसके बाद हमें वो थंडर की आवाज़ आएगी। क्यों? क्योंकि स्पीड ऑफ साउंड लाइट से कम है। अब या-, यहाँ से तो मैं जवाब पे पहुँच ही गया already, this is the answer. The fifth is redundant, पांचवा स्टेटमेंट रिडंडेंट है। Speed of sound is slowest in, uh, solids, speed of sound is slowest in solids and fastest in gases, ये तो गलत है, ये रिवर्स है। आप जानते हो स्पीड ऑफ साउंड जो है वो सॉलिड में सबसे ज़्यादा है, नेक्स्ट लिक्विड में है, नेक्स्ट गैसेस में है, ठीक है, ध्यान रखना है। ऑलराइट, तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। The gun, the sound of a gunshot in mountain valley is heard multiple times from different directions due to which of the following phenomena? ये तो बहुत आसान है, ठीक है। कह रहा है कि कहीं पे वादियों में कहीं पे गोली चली है तो वो मुझे बहुत बार सुनाई देती है। आप जानते हो किसकी वजह से होता है? ये तो होता है इको की वजह से, इसमें क्या लॉजिक है? देयर इज नथिंग, ये इको की वजह से होता है। रेले स्कैटरिंग, ये जो रेले स्कैटरिंग है, ये आप, आपने देखा होगा रेले स्कैटरिंग के बारे में हम लोग सवाल पूछते हैं हमेशा, यार आसमान नीला क्यों, क्यों दिखता है? क्योंकि वो रेले स्कैटरिंग की वजह से दिखता है। आसमान नीला क्यों क्यों दिखता है? क्योंकि there is Rayleigh scattering there. That means, that means there are particles in the atmosphere, atmosphere जहां पे लाइट जब इंसिडेंट हो रही है तो wavelength of that particular light and the size of that particular, particular, uh, matter they are comparable. इसकी वजह से ब्लू लाइट सबसे ज़्यादा स्कैटर हो जाती है, इसलिए मुझे ब्लू दिखता है ना। सोनिक बूम तो वो, सोनिक बूम तो आपने देखा होगा, सोनिक बूम कब होता है?
जब समझ लो अभी कई बार जब मैं क्लास लेता हूँ, जब भी रिकॉर्डिंग वगैरह चलते रहती है, I don't hear a sonic boom, but आपने देखा होगा कई बार यहाँ से ना एयरक्राफ्ट गुजर जाती है बड़ी तेज़ी से। तो जब एयरक्राफ्ट बहुत समझ लो बहुत तेज़ी से जा रही है, स्पीड ऑफ साउंड से भी ज़्यादा जा रही है, तो होता क्या है, एक तरह का सोनिक बूम आपको सुनाई देगा, एक तरह का ब्लास्ट सुनाई देगा। कई बार मैंने उसको बेंगलुरु में भी सुना हुआ है। तो it happens when something travels faster than speed of sound, not light of course. Speed of light से ज़्यादा होगा तो भैया हम तो टाइम, टाइम ट्रैवल कर जाएँगे। डिस्पर्शन, डिस्पर्शन तो मैंने आपको बताया था, तो these are, these three are wrong. Echo is a common phenomenon, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, डॉपलर इफेक्ट पे है। डॉपलर इफेक्ट पे, डॉपलर इफेक्ट सबसे पहले how many statements are correct ढूंढ निकालना है। Okay, Doppler effect is a phenomena that is observed whenever the source of waves are moving with respect to an observer. ये तो ठीक है, ये तो लॉजिक ही है। डॉपलर इफेक्ट आपने देखा होगा, जैसे क्लासिक एग्जांपल डॉपलर इफेक्ट का हम लोग कहाँ देते हैं, जब एक भैया एम्बुलेंस जा रही है तो ऐसा लगता है कि एम्बुलेंस पास आ रही है मुझे पता चल रहा है, एम्बुलेंस दूर जा रही है मुझे पता चल रहा है। क्यों? क्योंकि, क्योंकि हम लोग ये भी पढ़ चुके हैं कि जैसे जैसे डिस्टेंस कम हो रहा है तो अपेरेंट फ्रीक्वेंसी, जो, जो आवाज़ की फ्रीक्वेंसी है हमें लग रहा है कि यार वो हायर हो चुकी है, लेकिन सोर्स का फ्रीक्वेंसी नहीं बदल रहा है। आपको ध्यान रखना है, वो एम्बुलेंस का जो सायरन है वो तो एक ही फ्रीक्वेंसी पे छोड़ रहा है, लेकिन जो मुझे लग रहा है क्योंकि डिस्टेंस कम हो रहा है तो अपेरेंट फ्रीक्वेंसी बढ़ी हुई ऐसा लगता है, उसकी वजह से मुझे पता चलता है कि यार वो पास आ रहा है दूर जा रहा है। ट्रेन के साथ भी यही होता है, ट्रेन का जब हॉर्न बजता है ना। Doppler effect is observed due to increase और decrease in the frequency of sound. Yes, अब फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड ठीक है, मैं इसको करेक्ट कर दूँगा क्योंकि ये हमें लगता है कि सही है, ऑल्दो यहाँ पे अपेरेंट मिसिंग है, लेकिन मैं इसको जनरलाइज वे में लूंगा। देखो एक चीज़ ध्यान रखनी है हमेशा UPSC civil service examination में, जितना ज़्यादा आप जेनेरिक वे में क्वेश्चन को सॉल्व करोगे उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि वो, वो टेक्निकल एस्पेक्ट के ऊपर फोकस नहीं करना है। स्पेशली पॉलिटी वगैरह में बहुत सारे स्टूडेंट्स, अ, इस, इसको हाईलाइट कर देते हैं कि सर एक्सेप्शन है, अगर ऐसा हुआ तो ऐसा हो सकता है। तो यार गलत जवाब को जस्टिफाई करने के लिए बहुत चीज़ें कर देते हैं हम लोग, लेकिन अगर बेसिक वे में चल रहा है तो अपेरेंट फ्रीक्वेंसी वो बोल रहे हैं इंक्रीज और डिक्रीज इन फ्रीक्वेंसी, अब not the real frequency, you do understand frequency नहीं बदलती, अपेरेंट फ्रीक्वेंसी बदलती है। इसको मैं करेक्ट डाल दूँगा, ठीक है। Doppler effect does not apply to light waves. अब सोचो सही है कि गलत है, सही है कि गलत है। Doppler effect it applies to light, यार ये गलत है पूरा, ऐसे क्यों होगा? तो अच्छा एक ऑप्शन नन नीचे चला गया, none is just below this particular one, so the answer for this is only two. Two कौन से है? वन और टू स्टेटमेंट, ठीक है।
ऑल्दो कई सारे स्टूडेंट अगर UPSC में इस तरह का सवाल आ जाएगा तो टेक्निकलिटी पे चले जाकर अपेरेंट फ्रीक्वेंसी के बारे में हाईलाइट कर देंगे, but I think Doppler effect is observed due to increase or decrease in the frequency of the sound that is that is heard by the observer. क्योंकि सोर्स तो नहीं बदल रहा है, आपको ये पता चला है सोर्स का फ्रीक्वेंसी नहीं बदलता है, लेकिन जो ऑब्जर्वर है उसके दृष्टिकोण से हमें लगता है कि भैया फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, कम हो रही है। क्यों? क्योंकि कम डिस्टेंस में ज्यादा साउंड वेव्स हैं, क्योंकि कम डिस्टेंस में ज्यादा साउंड वेव्स आ रही है तो हमें लगता है कि उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ी है, लेकिन सोर्स का फ्रीक्वेंसी कभी बदलता नहीं है। ये तो आपको पता होगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्ड, आई होप कि टेक्निकलिटी यहाँ पे समझ में आ गई। क्वेश्चन नंबर 13, सोनिक बूम, आसान है। चलो, sonic boom is produced when a source of sound travels at a speed greater than speed of sound, greater than speed of light, ये तो एब्सर्ड है, पूरा का पूरा फर्जी है। Lesser than speed of sound, ठीक है, equal to speed of sound. देखो सोनिक बूम कब प्रोड्यूस होता है? Sonic boom is produced when something travels greater than speed of sound. ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले अभी बताया था कि जब कोई चीज स्पीड ऑफ साउंड से तेजी से ट्रैवल करेगी तो एक तरह का साउंड इंटरफेरेंस हो जाएगा, एक कोनिकल साउंड इंटरफेरेंस हो जाएगा, जिसकी वजह से हमें ऐसा लगता है कि यार एक थर्ड सी आवाज़ आएगी, एक सोनिक बूम आ जाएगी आवाज़। तो कई बार आपने देखा होगा, अगर आप किसी, अ, एयरपोर्ट के पास तो नहीं, लेकिन जहाँ पे भी आपकी फाइटर एयरक्राफ्ट की ट्रेनिंग वगैरह चलती है, वहाँ पे आपने इसको ज़रूर ऑब्जर्व किया होगा। ठीक है, अगला सवाल, ये दोनों बहुत आसान सवाल है actually. Resistance of the conductor does not depend on, थोड़ा सा टेक्निकल है, फिजिक्स रिलेटेड है। अब रेजिस्टेंस का फॉर्मूला मुझे पता है, resistance it basically depends on resistivity, this is a constant, length by area, है ना। इसको हम लोग रो करके प्रोनाउंस करते हैं, R H O, rho. Rho is the resistivity of the material, it is a constant for that particular material. So basically resistance की जब भी आप बात करो तो resistance of any material it is directly proportional to the length and inversely proportional to the area of that particular object या फिर दैट बॉडी। जब वो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटा देंगे तो हमें रो रेजिस्टिविटी मिल जाती है। तो resistance of a conductor does not depend on, ये बोला does not depend on, note करना डज नॉट डिपेंड ऑन। तो मुझे पता है it depends on length, yes. It depends on nature of the material क्योंकि रो है, yes. On its area of cross section, yes. तो कौन सा नहीं है, current flowing through conductor, so this is, ये तीनों गलत हो जाएँगे, ये आपका जवाब हो जाएगा कि रेजिस्टेंस जो है करंट के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। किसी भी मटेरियल का रेजिस्टेंस जितना उसके अंदर से करंट फ्लो हो रहा है उस पर डिपेंड नहीं करता है, ना ही करंट पे डिपेंड करता है, ना ही वोल्टेज पे डिपेंड करता है, वो केवल और केवल नेचर ऑफ द मटेरियल पे डिपेंड करता है, साथ ही साथ उसके लेंथ और क्रॉस सेक्शन एरिया पे डिपेंड करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 15 पे, ग्रेविटेशनल वेव्स के बारे में, काफी फेवरेट टॉपिक है UPSC का। <clears throat> Which of the above statements are correct? Okay, और इन ऑप्शन से काफी आसान बन जाता है। जब भी ऑप्शंस होते हैं 1 2 2 3 1 3 1 2 3, बड़ा आसान हो जाता है। अगर एक भी स्टेटमेंट मुझे गलत मिल गया तो मैं आंसर पे पहुँच जाऊँगा। करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है ना। The strongest gravitational waves originate from colliding black holes, supernovae and colliding neutron stars. ठीक है, लॉजिकल है, है ना, ये हम लोगों ने बेसिकली देखा हुआ है। तो 1 होना चाहिए तो ये हट गया। Gravitational waves are easy to detect due to their strong interaction with matter. अब फर्जी स्टेटमेंट है, हाँ, you do get this wrong करके ना। Gravitational waves are easy to detect, बोलते हैं easy to detect due to their strong. देखो अगर ग्रेविटेशनल वेव्स अगर भैया स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन रखते किसी भी मैटर के साथ तो मैं उन्हें ढूंढ लेता ना यार। इसलिए ग्रेविटेशनल वेव्स को ढूँढने के लिए आपने देखा होगा थर्ड स्टेटमेंट क्या कह रहा है, LIGO, LIGO India project has been approved by government of India to detect gravitational waves. अगर भैया इतना आसान होता उसको डिटेक्ट करने के लिए तो पैसा लगा कि एक स्पेशल प्रोजेक्ट क्यों करता। लॉजिकल स्टेटमेंट है ना, अगर पता भी नहीं है तो लॉजिक इस्तेमाल करके इसको सॉल्व कर सकते हो। तो दो तो गलत है, दो हटा दो यार, यहाँ से हट गया, ओके, यहाँ से तो हटा दिया, यहाँ से हट गया, आंसर पे ही पहुँच गए, तो आसान है। ठीक है, तो ग्रेविटेशनल वेव्स, ग्रेविटेशनल वेव्स वो, वो बिग वेव्स कहे जाते हैं in our, in our universe we find they are produced whenever there are colliding, colliding celestial bodies like colliding black holes, colliding supernovae, colliding neutron stars. तो इनके ऊपर काफ़ी इंटरेस्ट बढ़ चुका है। ग्रेविटेशनल वेव्स ढूँढने के लिए अलग-अलग तरह के, अलग-अलग तरह के एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं। इंडिया की तरफ से लिगो इंडिया प्रोजेक्ट है और बाकी दूसरे देश भी ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करने के लिए उनके एक्सपेरिमेंट्स रन कर रहे हैं। अलग-अलग LIGO experiments are running right now. Next question, again assertion reasoning वाला क्वेश्चन है। Statement 1, mass of a body can never be zero. Assertion है मास। अब ये कॉन्सेप्ट है मास और वेट का, आप जानते हो मास और वेट है ना। तो मास में ग्रेविटी से जुड़ा हुआ कुछ कॉन्सेप्ट है नहीं, लेकिन वेट ग्रेविटी से जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है, आप जानते हो, है ना। Weight is a concept which is connected to gravity. Weight is basically equal to mg, mass into the acceleration due to gravity. तो weight of a body can be zero, ये मुझे पता है, बेसिक नॉलेज, लेकिन मास किसी बॉडी का जीरो नहीं होता, ये तो स्टेटमेंट करेक्ट है। तो भैया स्टेटमेंट 2 is incorrect, ये तो हट गया, ये, ये ऑप्शन करेक्ट आंसर नहीं हो सकता। अब मुझे बस ढूंढ निकालना है ए बी सी है में से कौन सा है करके। Mass of a body is defined as quantity of matter contained in it.
तो मास कभी किसी का जीरो नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि मास वो क्वांटिटी है, और फिर मास को हम लोग ऐसे डिफाइन करते हैं कि उस बॉडी में कितना क्वांटिटी है, कितना मैटर है उसके अंदर। तो answer would be A. Both statement 1 and statement 2 are correct, and statement 2 actually correctly gives the explanation for statement 1. Good, easy था ये। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे। Which one of the following statements is not correct? Take a few seconds to answer this. सबसे पहले not correct पूछ रहे हैं, गलत स्टेटमेंट कौन सा ढूंढ निकालना है बताओ। Take a few seconds, easy है। Did you answer? Did you answer? चलो सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। The velocity of sound in air increases with temperature, ये तो हम लोगों ने देखा था, ये तो करेक्ट स्टेटमेंट है बिल्कुल। The velocity of sound in air is independent of pressure, ये भी हम लोगों ने ढूंढ निकाला था, परफेक्ट स्टेटमेंट है एकदम। The velocity of sound in air decreases as the humidity increases, कह रहा है कि ह्यूमिडिटी जैसे जैसे इंक्रीज होगी तो साउंड का वेलोसिटी डिक्रीज होता है। ये यार गलत है, और देखो दिस इज रॉन्ग एक्चुअली, और यही सही जवाब भी है क्योंकि नॉट करेक्ट ढूंढ निकालना है ना। The velocity of sound in air is not affected by change in amplitude frequency, ये तो करेक्ट ही है, ठीक है। So the answer for this is C which is not correct, ये गलत है, गलत है। क्यों? जैसे मैंने आपको बताया था स्पीड ऑफ साउंड किस चीज पर डिपेंड करता है, it depends on gamma R T divide by molecular mass. Basically ये जो स्पेसिफिक हीट वाला चीज है it depends on the relative humidity as well. तो जैसे जैसे ह्यूमिडिटी बढ़ेगी तो भैया एयर का जो, एयर का जो, अ, स्पेसिफिक क्वांटिटी है, the specific heat, it specific heat ratio, it changes, ठीक है। तो ह्यूमिडिटी पे डिपेंड करता है, और जैसे जैसे ह्यूमिडिटी इंक्रीज होती है वैसे वैसे स्पीड ऑफ साउंड इंक्रीज होता है एक्चुअली। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 एजर्शन रीजनिंग क्वेश्चन है। एजर्शन है the weight of a body decreases with increase of latitude. Reason है the earth is not perfect sphere, ठीक है। अब ये कह रहा है कि जैसे जैसे आप हायर लैटिट्यूड पे जाओ, यानी कि इक्वेटर से ऊपर चले जाते जाओ, तो कह रहा है कि बॉडी का वेट डिक्रीज होगा। यार ये तो एब्सोल्युटली गलत है यार, क्योंकि हमें पता है ना, बेसिक नॉलेज हमें पता है कि जब वेट की बात करें, हम लोगों ने एक सवाल मास पे सॉल्व किया था, मास वेट हम लोगों ने देखा, तो मैंने आपको बताया था कि वेट है, वेट किस चीज़ पे डिपेंड करता है, mass into acceleration due to gravity. और आप जानते हो कि अगर हम लोग अर्थ को देखें, अर्थ का हम लोग कहते हैं जियोइड शेप है, it's not absolute perfect sphere. तो इसकी वजह से होता क्या है कि इक्वेटर पे जो वैल्यू ऑफ जी है और पोल पे जो वैल्यू ऑफ जी है, ये पोल का वैल्यू ऑफ Acceleration due to gravity is higher. ठीक है, इक्वेटर पे कम है। इक्वेटर पे अगर 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है तो nine point almost eight five metre per second square आपको मिलेगा टुवर्ड्स द पोल्स। तो अगर ए गलत है तो मैंने आपको बताया सीधे सीधे कहां पे पहुंचना है, सीधे सीधे पहुंचना है आंसर डी पे। आसान है ना, अगर एजर्शन गलत निकला तो बड़ा ही सिंपल है, सीधा डी पे पहुंच जाओ। राइट, चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 पे चलते हैं। Question number 19, I think this is, this is one PYQ actually previous year question होगा शायद। Snow looks white but water looks generally colourless. What could be the possible explanation to this? Possible explanation क्या है? Snow crystal reflect the light. Okay, नहीं, गलत है। रिफ्लेक्ट करेगा तो, रिफ्लेक्ट करेगा तो यार कॉन्स्टिट्यूएंट्स है V I B G Y O R, तो उसमें से जितना जो ज़्यादा रिफ्लेक्ट करेगा तो वो दिख जाना चाहिए। Snow absorbs all colour except white, ये तो टोटल फर्जी स्टेटमेंट है, it's completely absurd, nonsensical kind of a statement. Snow refracts the white wavelength, wavelengths of light, again another absurd statement. तीन एब्सर्ड स्टेटमेंट मिले तो I would go with D. Snow scatters the light in all direction, because snow is scattering the light in all directions equally, that's why it looks white. Okay, alright, that is the basic reason. इसके अलावा वाटर जनरली लुक्स कलरलेस कहते हैं। एक सवाल है आपसे out of this, out of this discussion, जैसे ये तो हम लोगों ने सॉल्व कर दिया, बट आसमान नीला क्यों है? आसमान नीला क्यों है? मैंने आपको बताया रेले स्कैटरिंग है, लेकिन पानी नीला क्यों है? कभी सोचा है? Why is water, why और why water looks blue? Water is colourless, technically water is colourless, but water looks blue. Do you know why? If you answer कि वो रिफ्लेक्शन ऑफ स्काई की वजह से, पूरा गलत है, ठीक है। आसमान नीला क्यों दिखता है? क्योंकि स्कैटरिंग का कॉन्सेप्ट है। पानी नीला क्यों दिखता है? वहां पे एब्जॉर्प्शन का कॉन्सेप्ट है। जो इंसिडेंट लाइट है, व्हाइट लाइट मतलब क्या होता है? White light it has constituents violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, है ना। तो ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं, मतलब जैसे ही इंसिडेंट लाइट पानी पे गिरा, सबसे, सबसे पहले रेड लाइट अब्जॉर्ब हो जाएगी, ऑरेंज हो जाएगी, येलो हो जाएगी, एंड में आपको ब्लू बच जाता है। तो ब्लू लाइट बच जाता है, इसलिए ब्लूइश वाटर दिखता है, ठीक है, ये नोट करना है। तो इस तरह के सवाल आ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 पे चलते हैं। अगेन आसान सवाल, जस्ट, जस्ट नाउ हमने थोड़ी देर पहले इसके ऊपर डिस्कशन की। Which of the following statements is true of the value of acceleration due to gravity on earth? G, G का value, G is same on equator and poles, G is lowest at the poles, G is almost negligible on equator, value of G decreases from pole to equator. अब आंसर तो पता चल गया आपको, ये तो गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, आंसर है डी। क्योंकि, क्योंकि अगर आप देखोगे मैक्सिमम वेट होगा, weight is maximum at the pole. Equator पे जो एक्सेलरेशन टू ग्रेविटी है वो कम है, इसीलिए इक्वेटर पे वेट कम होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, 21। I think this is also a previous year question, but concept बड़ा जरूरी है हमारे लिए, उसको समझते हैं। The known forces of nature can be divided into four classes, that is gravity, electromagnetism, weak nuclear force and strong nuclear force. With reference to them, which one of the following statement is not correct? ठीक है, not correct बोल रहा है। सबसे पहले बोल रहा है gravity is the strongest of the four, electromagnetism acts only on particles with an electric charge, ये तो ठीक है, ये तो करेक्ट ही है। Weak nuclear forces cause radioactivity, ठीक है, ट्रू है, अगर वीक न्यूक्लियर फोर्सेस है तो ब्रेक हो जाएगा। Strong nuclear forces hold protons और न्यूट्रॉन्स इनसाइड द न्यूक्लियस, ये भी करेक्ट है। तो रॉन्ग स्टेटमेंट क्या है? Gravity is the strongest of the four. In fact gravity is considered the weakest of the four forces. जब हम लोग फंडामेंटल फोर्सेस की बात करते हैं, ये फंडामेंटल फोर्सेस का idea, strong forces, electromagnetic force, weak force, gravity force, इनके स्ट्रेंथ के हिसाब से अगर स्ट्रॉन्ग फोर्सेस जो है, स्ट्रॉन्ग फोर्स क्या होते हैं, जहां पे न्यूक्लियस के अंदर आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को जो होल्ड करता है, जो बाइंडिंग एनर्जी है, जो बाइंडिंग फोर्स है, that is the strongest force. If it's, if its strength is considered as 1, उसके 137 divide by 137 would be electromagnetic force. Weak force, weak interaction है, वीक इंटरेक्शन है, जनरली रेडियो एक्टिविटी से एसोसिएटेड है, उसका स्ट्रेंथ काफी कम होता है, ten to the power of minus six when you compare it with the strong forces. The weakest force is gravity, और ग्रेविटी के पार्टिकल्स अभी तक हम लोगों ने ढूंढ भी नहीं निकाले, है ना। ग्रेविटी के पार्टिकल को फिजिक्स में ग्रेविटॉन कहते हैं, अभी तक हम लोगों ने ढूंढा नहीं है। तो सबसे वीकेस्ट फोर्स है, its strength is six into ten to the power of minus thirty nine के आसपास। So gravity is not strongest, gravity is the weakest of all the forces, ये हमें पता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे। Consider the following statements if there were no phenomena of capillarity. ये कैपिलरी एक्शन से जुड़ा हुआ है। कैपिलरी एक्शन आप जानते हो, कैपिलरी एक्शन होता क्या है? कैपिलरी एक्शन होता क्या है? किसी भी फ्लूइड में, किसी भी लिक्विड में जब आप, जब आप एक जैसे, जैसे ये पाइप है या फिर एक स्ट्रॉ है, आपने देखा होगा, अगर आपने सिंपली उसको पानी के अंदर डाला है तो पानी का जो स्तर है उस स्तर के ऊपर चला जाता है उस पर्टिकुलर नैरो ओपनिंग में, नैरो पाइपलाइन में, ठीक है, ये, ये पता है। तो उस, उस फिनोमेना पे सवाल है, कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं जिसका आपको जवाब देना है, कौन से कौन से करेक्ट है बता रहा है। Okay, it would be difficult to use a kerosene lamp, ये, ये तो है ही, है ना। अब कोई भी, अब जब, जब घर पे दिया जलता है, दिया कैसे जल रहा है? अरे दिया जल रहा है क्योंकि कैपिलरी एक्शन है, जो कॉटन की जो बत्ती लगी हुई है, जो कॉटन विक लगा हुआ है, उस विक्स के थ्रू धीरे धीरे कैपिलरी एक्शन से आ रहा है, तो वन तो होना ही चाहिए। तो जिसमें वन नहीं है उसको हटा दो, ठीक है, ये हट गया।
One would not be able to use a straw to consume a soft drink. ये क्या लॉजिक बनता है? I think this is a completely absurd statement, पूरा फर्जी है। बोलते हैं कैपिलरी का और सॉफ्ट ड्रिंक पीने का क्या, क्या रिलेशनशिप है? हाँ देखो भैया, कैप, अगर कैपिलरी एक्शन से ही मैं केवल सॉफ्ट ड्रिंक पी रहा होता मैं मान लेता, अरे लेकिन ठीक है उस, उस स्ट्रॉ के अंदर से थोड़ा सा पानी ऊपर आया है, लेकिन मैं भी उसको सक कर रहा हूँ ना, I am also, I am also, uh, trying to drink it, तो ये तो पूरा का पूरा गलत है यार। तो टू को हटाओ, तो टू अगर हट गया तो ये चला गया, ये चला गया। I have already arrived at the answer. Three है the blotting paper would fail to function, ठीक है, blotting paper also works on capillary action only, ठीक है। The big trees that we see around would not have grown on the earth, ठीक है, ये भी करेक्ट है, ठीक है, करेक्ट है। तो one three four would be correct answer. क्यों? क्योंकि जो, जो पानी, जब हम लोग पानी की बात करते हैं, बड़े-बड़े पेड़ों में पानी कैसे पहुँचता है, बड़े-बड़े पेड़ों में पानी कैसे पहुँचता है? देखो तीन फेनोमेना से पानी पहुँचता है, आप जानते हो। एक तो है भैया रूट प्रेशर, यानी कि रूट प्रेशर की वजह से पानी धीरे-धीरे जड़ों, जड़ों में से ऊपर चढ़ता है। इसके अलावा है कैपिलरी एक्शन, इसके अलावा है तीसरा रीजन ट्रांसपिरेशन पुल भी। तो स्टेटमेंट तो सही होगा, है ना। One three and four is the correct answer. चलिए आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे चलते हैं। एजर्शन रीजनिंग है, फिर से मैं कोशिश करूँगा कि एजर्शन अगर गलत हो जाए तो और भी मजा आ जाएगा ना। चलो देख लेते हैं। <laughs> In the visible spectrum of light, red light is more energetic than green light. Reasoning बता रहा है the wavelength of red light is more than that of green light. पहले चेक करते हैं एजर्शन सही है कि नहीं। In the visible spectrum of light, अब आप विजिबल स्पेक्ट्रम ऑफ लाइट जानते हो चार सौ नैनोमीटर से सात सौ नैनोमीटर तक जाएगा, seven hundred nanometer towards the red side, you do get it. और इसमें कह रहा है जब हम लोग लिखते हैं V I B G Y O R, है ना, ये हमारा, अ, विजिबल वाइट लाइट का स्पेक्ट्रम जो कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स है उसके, कह रहा है red light is more energetic than green light. ये गलत है, ये गलत है, दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। अगर ये गलत है तो सीधे सीधे पहुँच जाऊँगा मैं डी पे आंसर। सर क्वेश्चन उठता है, सर क्यों गलत है? अरे ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है। जब आप स्पेक्ट्रम को देखोगे, अब सबसे जो लंबे लंबे जो वेवलेंथ होते हैं वो होते हैं रेडियो वेव्स के, you do understand radio waves, इसीलिए रेडियो वेव्स हम लोग कम्युनिकेशन में इस्तेमाल करते हैं, you do get it. Radio waves के थोड़ा सा इस तरफ आ जाओगे, थोड़ा सा इस तरफ आ जाओगे तो you, you do get microwaves. अब माइक्रोवेव्स से you, you come towards the right side here, you get your infrared, I R, infrared मतलब रेड से भी कम है। अब जब मैं कम की बात करूँगा, सर क्या, क्या कम है? देखो हम लोग जब भी विजिबल लाइट की बात करते हैं, I write VIBGYOR from this side, V I B G Y O R, कुछ इस तरह से लिखते हैं। मतलब यहाँ पे आपका वेवलेंथ सबसे ज्यादा होगा, यहाँ पे वेवलेंथ आपका कम होगा।
अब जब वेवलेंथ कम है तो एनर्जी ज़्यादा होगी, तो ध्यान रखना है रेड लाइट के अंदर एनर्जी कम होती है लेकिन उसका वेवलेंथ ज़्यादा होता है, इसीलिए हम लोग रेड लाइट को विजुअल एड के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम लोग लिखते हैं ना भाई, हर एक चीज़ एम्बुलेंस रेड में क्यों लिखा हुआ है, ऑपरेशन थिएटर के बाहर वो रेड लाइट क्यों है, क्योंकि रेड लाइट ज़्यादा ट्रैवल करती है, उसका वेवलेंथ ज़्यादा है। ग्रीन लाइट का वेवलेंथ कम होता है, ग्रीन लाइट की एनर्जी ज़्यादा है। इसीलिए अगर आपको याद नहीं हो रहा है तो भैया वॉयलेट इस तरफ है तो इस तरफ जाओगे तो अल्ट्रा वायलेट निकलेगा ना, अल्ट्रा वायलेट का तो मुझे खतरा है, अल्ट्रा वायलेट के उस तरफ चले जाओगे तो मोर एनर्जी वाली मिलेगी। अल्ट्रा वायलेट के पास ज़्यादा एनर्जी है, एक्सरे के पास ज़्यादा एनर्जी है, गामा रेज के पास ज़्यादा एनर्जी है। अगर ज़्यादा एनर्जी है तो उसकी वेवलेंथ कम है, वेवलेंथ कम है फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, है ना। That's the basic idea. Clear? तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को एक बार ज़रूर ध्यान से देखना है, नोट करना है कि वेवलेंथ ज़्यादा किसका है, कम किसका है। वेवलेंथ अगर कि-, कोई एक भी पैरामीटर याद रखोगे ना, वेवलेंथ या फिर फ्रीक्वेंसी, यू विल बी फाइन, ठीक है। अगर वेवलेंथ याद रखोगे, वेवलेंथ के हिसाब से याद रखा तो नोट करना है, वेवलेंथ ज़्यादा है तो फ्रीक्वेंसी कम है, फ्रीक्वेंसी कम है तो एनर्जी कम है, ठीक है, ठीक है। गुड, चलिए तो 23 तो आसान था, थोड़ा सा मतलब टेक्निकल बट आसान। ये तो फैक्चुअल है, आई थिंक ये आंसर कर देना चाहिए। Which one of the following types of waves is used in night vision goggles या फिर नाइट विजन अपैरेटस? क्या यूज करते हैं नाइट विजन में? नाइट विजन में क्या यूज करेंगे बताओ? अगर पढ़ा भी नहीं है तब भी कॉमन सेंस बेस्ड थोड़ा सा एजुकेटेड गेस तो ले ही सकते हैं। अब कई बार ना स्टूडेंट्स मुझसे बोल देते हैं कि सर आप, आप जब जैसे पढ़ा रहे हो ना, जैसे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, लग रहा है कि मैं भी सॉल्व कर रहा हूँ आपकी ही तरह, मतलब साथ में ही। कई बार कुछ कुछ स्टूडेंट हाईलाइट कर देते हैं कि सर आप मुझे एजुकेटेड गेस करना सिखा रहे हो। कुछ तो स्टूडेंट ने बता दिया कि सर आप क्या तुक्का मारना सिखा रहे हो? नहीं, तुक्का नहीं मारना है, <laughs> ओके, तुक्का नहीं मारना है, बट लॉजिकली चीज़ों को एलिमिनेट करना, थोड़ा सा एक एजुकेटेड वे में ऑप्शंस को डिसाइफर करना, that is that is a talent और that is that is a ability that you need, you, you need to be capable to do that. ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो which one of the following types of waves are used in night vision? तो नाइट विजन में आप जानते हो एक्चुअली इंफ्रारेड इस्तेमाल किया जाता है, आई आर वेव्स इस्तेमाल किया जाता है, infrared is used, not the other ones, okay, not radios और माइक्रोवेव्स, इंफ्रारेड वेव्स यूज्ड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे। क्वेश्चन नंबर 25 कम्युनिकेशन से जुड़ा हुआ है, रेडियो से। आपने जरूर सुना होगा रेडियो पे, एएम और FM radio, AM radio amplitude modulation radio, frequency modulation radio, FM radio और एएम रेडियो। एएम पुराना टेक्नोलॉजी जो था हमारा, ऑल इंडिया रेडियो एटसेट्रा, एफएम आजकल फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन करते हैं, तो उससे जुड़ा हुआ है। एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन जब आप करते हो रेडियो वेव्स के साथ तो it offers lower sound quality but can cover longer distances, statement 1। Frequency modulation offers higher bandwidth and delivers better sound quality but can cover smaller distances. कौन से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है?
अब अगर आपको टेक्निकल आइडिया भी नहीं है तो अगर कॉमन सेंस आप इस्तेमाल करोगे, आपने देखा होगा हर एक सिटी में उसका खुद का एफएम आता है ना, ये क्यों आता है? लेकिन ऑल इंडिया रेडियो तो हर जगह आता है, क्यों आता है? क्योंकि एफएम जो है it works on frequency modulation. Frequency modulation करता क्या है? Frequency modulation higher bandwidth offer करता है, बेटर साउंड क्वालिटी ऑफर करता है, लेकिन स्मॉलर डिस्टेंसेस कवर करता है। तो टू भी करेक्ट है, वन भी करेक्ट है, both one and two are correct here. जब आप बात करोगे एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन ट्रांसमिशन कुछ इस तरह से दिखती है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन ट्रांसमिशन कुछ इस तरह से दिखती है। तो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में remember the sound quality may be lower. मैंने किया ना साउंड क्वालिटी खराब होगी, but it may be lower. AM signal employ at lower frequencies, come frequency से पे करते हैं, कम फ्रीक्वेंसी पे करते हैं, कम फ्रीक्वेंसी पे है तो बहुत ज़्यादा वेवलेंथ होगी, तो इसीलिए मैं उसको ज़्यादा डिस्टेंस पे कवर कर सकता हूँ, लेकिन एटेन्यूएशन भी उतनी होगी, तो इसीलिए क्वालिटी शायद साउंड की क्वालिटी शायद उस रेडियो की उतनी ज़्यादा ना हो। जैसे आपने देखा होगा पुराने ज़माने में कई बार आवाज़ कट कट के आएगी, इस तरह से प्रॉब्लम्स हुआ करती थी। आजकल इसीलिए एफएम जो आ गया, FM it works in a shorter area, जैसे आपके सिटी में चलता होगा, जैसे सिटी के बाहर चले जाओ तो एफएम का आपका सिग्नल ही कैच नहीं करेगा, है ना। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 26, optic fibres, optic fibres for data transmission works on the principle of. Optic fibre आप जानते हो जिससे हम लोग डेटा ट्रांसमिट करते हैं, पूरा का पूरा इंटरनेट एक जंजाल है, एक नेट है इन ऑप्टिक फाइबर्स का ही। बड़े बड़े ऑप्टिक फाइबर्स, बड़े लंबे ऑप्टिक फाइबर्स, नॉट बड़े साइज के, but 6,000, 7,000, 10,000 kilometre long optic fibres have been laid under sea, जिससे हम लोग इंटरनेट से कनेक्टेड है। ऑप्टिक फाइबर डेटा ट्रांसमिशन किस प्रिंसिपल पे करता है? ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, स्कैटरिंग या फिर इंटरफेरेंस? कोशिश कर लो। देखो मैं एलिमिनेट तो कुछ कुछ कर दूँगा, स्कैटरिंग तो पूरा का पूरा फर्जी ऑप्शन है, इसको कट कर दूँगा। Interference is also bad option, मैं नहीं चाहता कि इंटरफेरेंस हो यार, नहीं तो डेटा ट्रांसमिशन कहाँ से होगा, है ना। ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन नहीं, ऑर्डिनरी रिफ्लेक्शन नहीं, but it works on the concept of refraction which is a special case. Actually special case है रिफ्रैक्शन का, which is called as total internal reflection, which is called as TIR. Refraction का स्पेशल केस है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। जो पूरा का पूरा ऑप्टिकल फाइबर जो होगा, अब समझ लो अगर ये ऑप्टिक फाइबर है तो ऑप्टिक फाइबर के अंदर आपने देखा होगा कि अलग-अलग क्लैडिंग होगी, उसके अंदर अलग-अलग क्लैडिंग होगी, और जो लाइट इंसिडेंट होगी, जो लाइट इंसिडेंट होगी वो इंश्योर करेगा कि पूरा का पूरा रिफ्लेक्ट हो जाए अंदर के अंदर ही, but it is not a plane mirror based reflection. It is idea of reflection which is based on the concept called as total internal reflection.
ठीक है, राइट। चलो, तो थोड़ा सा ट्रिकी बट इजी इटसेल्फ। आगे बढ़ते हैं 27 पे, पीजो इलेक्ट्रिसिटी पे है। पीजो इलेक्ट्रिसिटी, अब पीजो इलेक्ट्रिसिटी जैसे ही बोलोगे मेरे दिमाग में कुछ न्यूरॉन्स फायर हो जाएँगे। पीजो इलेक्ट्रिसिटी का मतलब है सर पीजो इलेक्ट्रिक वो हुआ करते, जैसे पहले पीजो इलेक्ट्रिक घड़ियाँ हुआ करती। पीजो इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है, अगर आप मैकेनिकल प्रेशर अप्लाई करो तो भैया वो कुछ, अ, कुछ इलेक्ट्रिकल रिस्पॉन्स जनरेट करेगा, that is piezo electric material, है ना। बात करते हैं, क्या पूछ, पूछ रहे हैं, कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, करेक्ट स्टेटमेंट कितने हैं ये बताना है। Okay, I will turn it to red now. Piezoelectricity is a phenomena where certain materials generate electric charge in response to mechanical stress. अरे ये तो डेफिनेशन है, ये मुझे पता है, तो डी तो नहीं है ऑप्शन अभी। Piezoelectric materials are used in products such as sonar equipment, guitar pickups and cell phone speakers. Absolutely, बिल्कुल ये हम लोग करते हैं, तो वन ओनली भी नहीं होगा, या तो टू ओनली या फिर ऑल थ्री होगा। Quartz is the most famous piezoelectric, बिल्कुल क्वार्ट्ज तो सभी लोग जानते ही हैं, बिल्कुल। I will go with all the three, generic statement, I will go with all the three. Quartz, quartz की घड़ियाँ हुआ करती थी पहले, है ना, क्वार्ट्ज की घड़ियाँ हुआ करती थी, वो घड़ियाँ किस पे चलेगी, पल्स पे चलेंगी ना। आपने सुना होगा पुरानी, जैसे आपके, अ, घर में एल्डर्स के पास होगी, जैसे मेरे पापा के पास थी, अभी है नहीं, बहुत, बहुत पुराना बात है। वो जो घड़ी थी ना, वो घड़ी में कोई, कोई सेल वगैरह नहीं होता उसके अंदर, वो घड़ी चलती है आपके पल्स पे, पल्स पे। पल्स वाली घड़ी सुनी है? नहीं सुनी तो देखना, पूछना आपके एल्डर से कभी कि पुराने ज़माने में जो घड़ियाँ हुआ करती थी, या, या तो वो चाबी वाली घड़ी होगी, जब तक वो चाबी चलेगी तब तक घड़ी चलेगी, या फिर जो पल्स पे भी चलती है वो भी हुआ करती है। That use to work on quartz itself. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सेमी कंडक्टिविटी पे सवाल है। Consider the following statements about semiconductivity. अब जैसे सेमी कंडक्टिविटी बताया तो मुझे सेमी कंडक्टिविटी का कुछ आइडिया है, sem, sorry not semiconductivity, sorry super conductivity है, pardon me for that, super conductivity. Super conductivity का फंडा मुझे पता है कि यार एक तो मटेरियल एग्जिबिट सुपर कंडक्टिविटी मतलब almost zero resistance, almost zero resistance, बहुत ही लो टेम्परेचर पे वो एग्जिबिट करते हैं, ये मुझे पता है। ठीक है। Super conductivity is a property of certain materials to conduct direct current without any energy loss. Absolutely correct, ठीक है। तो डेफिनेशन ही है, अगर जीरो रेजिस्टेंस, जीरो रेजिस्टेंस है तो एनर्जी लॉस होगा ही नहीं, तो नन तो है नहीं अभी, ठीक है। Super conductivity is seen at very high temperatures और वेरी लो टेम्परेचर्स। अब ये यार गलत है थोड़ा ना, ये गलत है क्यों पता है? वेरी लो टेम्परेचर तो ठीक है, वेरी लो टेम्परेचर ठीक है, लेकिन वेरी हाई टेम्परेचर नहीं मिलता आपको। नो, वेरी हाई टेम्परेचर पे आपको, आपको सुपर कंडक्टिविटी नहीं मिल सकता है। अब कुछ लोग सोच सकते हैं, ऑल्दो आपने एक, एक टर्म जरूर सुना होगा, हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर सुना होगा। जब हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर की बात करें, that is also in minus only. <laughs> Okay, जैसे super conductivity can be observed somewhere around if you say, uh, minus two hundred degree Celsius, तो high temperature super conductors minus one fifty degree Celsius वाले होते हैं, ठीक है। हाई टेम्परेचर पे आपको नहीं मिलेगा। <laughs> ओके, नोट करना है। तो टू गलत है, तो ऑल थ्री तो होगा नहीं, या तो ओनली वन होगा या फिर ओनली टू होगा। Super conductivity is characterized by expulsion of magnetic fields, absolutely correct है, इसको नोट करना है, इसको नोट करना है। ऑल्दो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन जरूर हो सकती है कि सर ये क्या फंडा है, जैसे सुपर कंडक्टिविटी जो है it expels the magnetic field, magnetic field को एक्सपेल कर देता है सुपर कंडक्टिविटी। लेकिन, लेकिन अब सर एक और चीज़ भी आपको याद रखनी है, क्योंकि जैसे कॉमन, अ, कॉमन हमारे day to day, day to day activities में आपने एक चीज़ ज़रूर देखी होगी, something called as M R I, magnetic resonance imaging. Sir M R I में जो हम लोग मैग्नेट इस्तेमाल करते हैं, सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट्स ही हम लोग कहते हैं सुपर, तो वो तो सर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करते हैं, बिल्कुल जनरेट करते हैं, लेकिन जब सुपर कंडक्टिविटी इंड्यूस होती है तो वो सारी मैग्नेटिक फील्ड को एक्सपेल कर देता है, और super conducting magnets can generate their magnetic field, their own magnetic flux for that matter, which is used in imaging. ये नोट करना है, क्योंकि जो आपका एमआरआई होता है, आपने देखा होगा जो एमआरआई मशीन जब जाते हैं तो वो बहुत ठंड होती है सर, वहाँ पे ऑलरेडी वो टेम्परेचर बहुत डाउन रखा जाता है। एक तो वो वहाँ पे भी टेम्परेचर डाउन रखते हैं, वो मशीन के अंदर भी सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट जो होते हैं वो भी काफ़ी लो टेम्परेचर पे, क्रायोजेनिक टेम्परेचर पे ही वर्क करते हुए रहते हैं। तो जब सुपर कंडक्टिविटी स्टार्ट होती है तो magnetic field, magnetic field is expelled completely, expulsion हो जाता है उसका। But after the magnet start working, we induce the magnetism, then it generates its own magnetic flux. Note करना है इस चीज को। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 करंट अफेयर से जुड़ा हुआ है, एटोसेकंड पल्सेस। आई होप कि आपने इसका तैयारी किया होगा। चलिए देखते हैं तैयारी किया है कि नहीं। Let's take a few seconds so that you attempt this question. तीन स्टेटमेंट है, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकाल। चलो अटेम्प्ट कर लेना। I will wait for 10 seconds. ठीक है, अटेम्प्ट किया? Did you attempt? Okay, let's see. Attosecond is a brief unit of time that helps capture fundamental forces such as electrons. ठीक है, बेसिक डेफिनेशन है उसका।
ठीक है, तो नन तो नहीं होगा, वन करेक्ट है तो नन नहीं होगा। An attosecond is one billionth of a nanosecond. अब नोट करना है, attosecond is one billionth of a nanosecond, मतलब नैनो सेकेंड का भी वन बिलियंथ है, ये ही उसका डेफिनेशन भी है। आपने देखा होगा, अगर आपने पढ़ा होगा, क्यों पढ़ा है मैं आपको थोड़ी देर में बता दूंगा। तो ये वन ओनली तो होगा नहीं, ओनली टू या फिर ऑल थ्री होगा। The pulses of light can not be captured at attosecond. देखो अब ये गलत है, अब ये गलत है, आज ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, थोड़ा सा टेक्निकल सवाल है, that's why I will cut this, I will put only one two. क्यों पता है, क्यों पता है? क्योंकि आपने जरूर पढ़ा होगा जो नोबेल प्राइज मिला है फिजिक्स का 2023 का, it is for attosecond pulses only, और एटोसेकंड पल्सेस, एटोसेकंड पल्सेस यानी कि जो पल्स ऑफ लाइट है इसको कैप्चर किया गया है एट the attosecond level, उसी लिए, उसी लिए पियर अगोस्तीनी, फेरेंक क्रॉन्स और एन ल्यूलियर को इस बार का नोबेल प्राइज मिला है, नोबेल प्राइज 2023, ठीक है। थोड़ा सा, थोड़ा सा technical question, but I expect students to prepare this क्योंकि करंट अफेयर्स का पार्ट है। चलो, this is again connected with that itself. If measurements are performed independently on the two separated particles of an entangled pair, then the assumption that the outcome depends upon hidden variables within each half implies a mathematical constraint on how the outcomes on the two measurements are correlated. ये जो पूरा पैराग्राफ है, ये जो स्टेटमेंट है, ये डिस्क्राइब किस चीज को करता है? Highly technical question. It is connected with the concept of Bell inequality. अब ये बेल इनइक्वालिटी को इस्तेमाल करते हुए ही, बेल इनइक्वालिटी को इस्तेमाल करते हुए नोबेल प्राइज फिजिक्स का जो थ्योरी है उसको डेवलप किया गया है। तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं एटो सेकेंड पे हम लोग अभी लाइट पल्सेस को डिटेक्ट कर सकते हैं। जो दूसरे ऑप्शन है वहां पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, बहुत ही टेक्निकल फिजिक्स के ऑप्शंस हैं यहाँ पे, जैसे फाइनमन थ्योरम है, Hellmann Feynman theorem, again it, it talks about, it talks about the quantum mechanical rules. Uncertainty principle आपने ज़रूर सुना होगा, हाइजेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है, वो कहता है कि किसी भी क्वांटम बॉडी का यानी किसी भी इलेक्ट्रॉन का मोमेंटम और उसका पोजीशन मैं साथ में बता नहीं सकता। तो अगेन उसका पोजीशन तो मैंने देख लिया अभी, बट मोमेंटम अभी बता नहीं सकता। Uncertainty principle and Schrodinger principle, Schrodinger actually Erwin Schrodinger ने कुछ वेव इक्वेशंस दिए थे which basically form part and parcel of quantum mechanical physics, quantum physics, okay, ठीक है। तो ये दोनों questions connected with current affairs, ठीक है, तो नोट करना है इस चीज़ को। होपफुली आपने हाईलाइट ज़रूर पढ़ी, पढ़ा होगा, हाईलाइट कर लिया होगा नोबेल प्राइज 2023 के, फिजिक्स भी हो, केमिस्ट्री हो या फिर फिजियोलॉजी हो, तीनों के तीनों थोड़ा सा ध्यान देना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 31 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 बायोटेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है।
Consider the following statements. आपको बताना है कौन से कौन से करेक्टली मैच डे करके बताना है। अटेम्प्ट कर लो इसको, आसान है, थोड़ा सा फैक्चुअल है। आप जानते हो कि बायोटेक्नोलॉजी के अंदर इतने सारे एप्लीकेशन निकले हुए हैं, तो अलग-अलग बायोटेक्नोलॉजी के जो एप्लीकेशंस हैं, है ना, different biotechnology based applications, uh, have been given different nomenclature. जैसे white biotechnology, green biotechnology, blue biotechnology, grey biotechnology, इनमें से कौन से करेक्टली मैच्ड है? Only one, only two, only three, all four, ठीक है। वाइट बायोटेक्नोलॉजी इंडस्ट्रियल बैच है, ये ब्रांच है, ये मुझे पता है। ग्रीन तो आसान है, एग्रीकल्चर ये तो आसान है। ब्लू बायोटेक्नोलॉजी मरीन है, ये मुझे पता है, ठीक है। ग्रे बायोटेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन वाला बैच ब्रांच नहीं है, ये आपको ध्यान देना है। तो I will go only with three here, only three, one, two and three. Now just to give you some more information here, आपको नोट करना है अलग-अलग जो बायोटेक्नोलॉजी के जो ब्रांचेस बने हुए हैं उसकी नोमेनक्लेचर दी गई। जैसे ग्रीन आसान है, मैंने आपको बताया green is connected to agriculture, red भी आसान है, हेल्थ, रेड इज हेल्थ, और ब्लू इज मरीन एक्वाटिक, ये तीनों तो आसान है। लेकिन इसके अलावा जो वाइट बायोटेक्नोलॉजी है it is connected with industry, black biotechnology या फिर डार्क बायोटेक्नोलॉजी कहते हैं, it is connected with bio terrorism, bio piracy, bio terrorism से जुड़ा हुआ, नोट करना है इसको। इसके अलावा जो ग्रे बायोटेक्नोलॉजी है it is connected to environment. Food processing जुड़ा हुआ एक और स्पेसिफिक येलो बायोटेक्नोलॉजी है। अब नोट करना है कुछ और नए फील्ड्स है, जैसे कि गोल्ड बायोटेक्नोलॉजी है। Gold biotechnology term use for computational और information connected with your biotechnology. साथ ही साथ एक नया एरिया है पर्पल बायोटेक्नोलॉजी। सर ये पर्पल बायोटेक्नोलॉजी क्या है सर? ये पर्पल बायोटेक्नोलॉजी क्या? Purple biotechnology it is connected with biotechnology based laws and ethics. जैसे कई सारे रिसर्च प्रोजेक्ट्स होते हैं बायोटेक्नोलॉजी के, थोड़ा सा, अ, जिनके ऊपर एथिक्स बेस्ड सवाल उठाए जा सकते हैं, जैसे कि हमारा स्टेम सेल बेस्ड थेरेपी हो गया, रिसर्च हो गया, जहाँ पे, अ, एम्ब्रियो, एम्ब्रियो को प्रोड्यूस करेंगे, एम्ब्रियो को बनाएँगे, उससे स्टेम सेल डिराइव करेंगे, उस एम्ब्रियो को ख़त्म कर देंगे। क्या ये एथिकल है? बायोटेक्नोलॉजी जुड़े हुए रूल्स एंड रेगुलेशंस, लॉज जो बनते हैं, that is connected with purple biotechnology. Clear? Right, question number 31। Question 32 पे चलते हैं। क्वेश्चन 32 है आरडीएनए। आरडीएनए सबसे पहले यहाँ पे सर आरडीएनए का मतलब क्या है? रिकॉम्बिनेंट डीएनए है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए के बारे में, ठीक है, नोट करें रिकॉम्बिनेंट डीएनए। बताइए, rDNA technology uses vehicles called vectors that ferry DNA into suitable host cell where it can be copied और एक्सप्रेस्ड। तो बेसिक आरडीएनए का डेफिनेशन है, कौन से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट ये ढूंढ निकालना है। ओके, सेकेंड है, only bacteria based plasmids can be used as vectors in R DNA technology. अब यहाँ पे जैसे ही ओनली आता है ना, तो भैया मेरे दिमाग के जो न्यूरॉन्स ना फायर हो जाते हैं किसी भी एमसीक्यू में, आपका भी वैसे होना चाहिए। जहां पे भी ओनली, ऑलवेज, मस्ट इस तरह के स्टेटमेंट आ गए, और जहां पे भी कैन, मे, है ना, इस तरह के स्टेटमेंट आ जाए तो मोस्टली करेक्ट हो सकता है। लेकिन जहां पे भी ओनली है, ऑलवेज है, भाई एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स है, इसको थोड़ा पिंच ऑफ सॉल्ट से देखना चाहिए। Look at it with a pinch of salt and try to err on the side that it may be wrong. Okay, ठीक है। Only bacteria based plasmids can be used as vectors in rDNA technology. गलत है सीधे सीधे। क्यों? अरे यार, जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो वेक्टर इस्तेमाल करते हैं, it can be bacterial plasmid, it can also be a virus. In fact viral, viral vectors भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो केवल बैक्टीरिया नहीं, वायरल वेक्टर्स भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो आसान हो गया अभी, वन टू में से one only is the answer. तो ये नहीं है, तीनों गलत है, ठीक है, इजी था। चलिए let's move on next question. Question 33 फिर से प्लाज्मिड से जुड़ा हुआ है। प्लाज्मिड क्या होता है थोड़ी देर में बताऊंगा आपको। Plasmids are small extra chromosomal DNA molecule in a cell which can replicate independently and, and is physically isolated from chromosomal DNA. ठीक है, ये तो डेफिनेशन ये प्लाज्मिड का है ना। Number 2, plasmids are present only in bacteria. अब यहां फिर से ओनली आ गया, लेकिन सर प्लाज्मिड मैंने कहीं और देखे हैं क्या? अगर आपने सुना भी नहीं होगा तो मैं, मैंने आपको बोला I will try to err on the side where it is an extreme statement. Plasmids can also be found out in some other organisms. जैसे प्लाज्मिड्स कुछ प्रोटोजोअन स्पीशीज में मिल जाते हैं आपको, प्लाज्मिड्स इवन आपको फंगाई में भी मिल जाते हैं। तो ये तो गलत हो जाएगा। कौन से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकाले, तो वन करेक्ट है, टू गलत है, तो वन ओनली पे चला गया। तो ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, बस आसान था ये भी। सर ये प्लाज्मिड क्या होता है? देखो प्लाज्मिड जो है ना, अब ये बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया का जो मेन डीएनए है ये है, इसको मैं कहता हूं क्रोमोसोमल डीएनए, इसको मैं कहता हूं क्रोमोसोमल डीएनए। अभी जो क्रोमोसोमल डीएनए, ये तो, ये तो सर वो बैक्टीरिया का जेनेटिक इंफॉर्मेशन है, लेकिन ये प्लाज्मिड क्या है? प्लाज्मिड एक ऐसा इंडिपेंडेंट सर्कुलर डीएनए है जो उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मदद करेगा एक या दो जीन्स एक्सप्रेस करने के लिए। जनरली प्लाज्मिड की मदद से ही बैक्टीरिया के अंदर एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस डेवलप हो जाती है। और प्लाज्मिड को मैं एक्सट्रैक्ट कर सकता हूँ, ये तो आपने देखा होगा। अब बायोटेक्नोलॉजी में हम लोगों ने क्लास में भी पढ़ा हुआ है, अगर जिन, जिसने भी मुझसे क्लास सीखा हुआ है तो आपने क्लास में भी पढ़ा होगा कि सर प्लाज्मिड को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। सर कैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे? अरे अलग-अलग तरह के मेथड्स बने हुए हैं, जैसे कि सेल लाइसिस मेथड बना है, अल्कलाइन सेल लाइसिस मेथड बना है, जिससे कि सेल वॉल हम लोग लाइज कर देते हैं, यानी कि सेल वॉल को ब्रेक कर देते हैं, सेल के सारे पार्ट्स ब्रेक हो जाएंगे, प्लाज्मिड को मैं एक्सट्रैक्ट कर लूंगा, प्लाज्मिड्स पेलेट बन जाएंगे, प्लाज्मिड्स को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, फिर हम लोग उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम एम्प्लॉय करते हैं, है ना।
तो प्लाज्मिड ध्यान रखना है, they carry genes that may be beneficial for the host, या फिर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जो डेवलप होता है उसके लिए भी काफी मदद करते हैं। अब प्लाज्मिड्स नोट करना है, जनरली आपको मिल जाएँगे in your, uh, in your bacteria, but they can also be found out in other micro organisms. ठीक है, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगले सवाल पे चलते हैं। हाइब्रिडाइजेशन की बात हो रही है ना, हाइब्रिडाइजेशन की बात हो रही है, hybridization and recombinant DNA, rDNA technology, दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। Hybridization approaches have resulted in inclusion and multiplication of undesired genes along with desired genes. ठीक है, जेनरिक स्टेटमेंट है। सेकंड है, recombinant DNA technology aim to circumvent the limitations of traditional hybridization process. ये तो लॉजिकल तरह का सवाल है, बहुत आसान सवाल है। I would go with both of these. क्यों पता है? ये तो डेफिनेशन दे रहा है। देखो, हम लोग बायोटेक्नोलॉजी में गए ही क्यों यार, या फिर बायोटेक्नोलॉजी बेस्ड एप्लीकेशन डेवलप ही क्यों किए, जब हमारे पास ये कोई बायोटेक्नोलॉजी बेस्ड टूल्स नहीं थे। एडवांस टूल की बात करो, जैसे कि माइक्रो, माइक्रो मैनिपुलेटर्स हो गए, जीन गन हो गई, प्लाज्मिड हो गया, आर डी एन ए एटसेट्रा, ये डेवलप नहीं हुआ था। तो पहले भी क्या कर रहे थे, पहले क्या कर रहे थे, प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए हाइब्रिड कर देंगे। सर हाइब्रिड कैसे करते हैं? अरे दो, दो अलग-अलग इंट्रा स्पीशीज के दो अलग-अलग वैरायटी को क्रॉस कर दो, हाइब्रिड बन जाएगा। लेकिन हाइब्रिड के साथ प्रॉब्लम क्या होता है? एक तो भैया केवल इंट्रा स्पीशीज है, मतलब उसी स्पीशीज का, उसी स्पीशीज के दो तरह के वेरिएंट को मैं हाइब्रिड कर सकता हूं, क्रॉस कर दूँगा, है ना। और जब मैं क्रॉस करूँगा तो शायद इसके अंदर के अच्छे जीन्स इसमें चले जाएँगे, लेकिन इसके बुरे जीन्स भी आ सकते हैं। मतलब जेनेटिक सिलेक्शन नहीं है, जीन का सिलेक्शन नहीं है। इसी के लिए तो आरडीएनए। अब आरडीएनए टेक्नोलॉजी क्या करता है? आरडीएनए में सबसे पहले तो इंटर स्पीशीज है, मतलब किसी स्पीशीज का किसी ऑर्गेनिज्म का कहीं का जीन मैं उठा लूँगा और किसी के अंदर इंट्रोड्यूस करूँगा, तो ये तो बेनिफिट हो जाएगा ना। तो हाइब्रिडाइजेशन के जो भी लिमिटेशन थे, I wouldn't call them drawbacks, लेकिन जो लिमिटेशन थे उन लिमिटेशंस को खत्म करने के लिए ही हमारे पास we have recombinant DNA technology. ठीक है, चलो आगे बढ़े, क्वेश्चन 35 पे चलते हैं। बहुत ही आसान है फिर से, question 35 is easy. Question 35, cultivation of BT cotton is well known in India. What is the meaning of BT in BT cotton? BT cotton में बीटी का मतलब क्या है? अटेम्प्ट कर लो, चलो इसको, take 10 seconds to attempt this. Okay, ये यार देखो ये तो गलत है, मैं हटा दूँगा, ये भी गलत है, मैं हटा दूँगा। अगर किसी ने बायोटेक अवॉर्ड कॉटन सीन बोला तो ये भी हटा दूँगा। बीटी में ना, बीटी में actually BT stands for Bacillus thuringiensis. Bacillus thuringiensis वो ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर का एक पर्टिकुलर जीन है, क्राई वन ए सी जीन, इस क्राई वन एसी जीन को मैंने इनकॉर्पोरेट किया कॉटन के अंदर, जो एक एंडोटॉक्सिन बनता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की, sorry not micro organism but वो बॉलवर्म के लिए। बॉलवर्म के पेट के अंदर जब क्राई प्रोटीन चला जाएगा तो उसके लिए एक टॉक्सिन बन जाएगा। तो this is the answer for that. चलो बीटी से जुड़ा हुआ एक और सवाल है, again not current affairs but थोड़ा सा मैं कहूँगा ऐसे प्रैक्टिस के लिए है बीटी ब्रिंजल के बारे में। सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज प्लीज रीड दिस क्वेश्चन, उसके बाद में हम लोग बात करेंगे। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, कौन से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट है ये बता रहा है। First statement, BT brinjal is a suite of transgenic brinjals created by inserting a crystal protein gene from soil bacterium called Bacillus thuringiensis. Perfect, perfect, एकदम परफेक्ट, ठीक है। BT brinjal has been produced by USA company Monsanto. Second statement, BT brinjal is commercially cultivated in India since 2007. ये तो पूरा फर्जी है, पूरा का पूरा गलत है। BT brinjal has been produced by USA company Monsanto, ये भी गलत है। तो the answer is one only, which is only statement one. अब नोट करना है, इंडिया में, इंडिया में अभी तक केवल दो ही दो क्रॉप है जिसको अनुमति मिली है, ठीक है। अब नोट करना है, बीटी कॉटन को अनुमति मिल चुकी है 2002 में ही अनुमति मिल चुकी है। BT cotton in 2002। BT cotton को प्रोड्यूस किया था यूएसए की कंपनी थी, न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर है, लेकिन बहुत सारे दूसरे सिटीज में उसके ऑफिसेज भी हैं। मोनसांटो करके है, यूएस की कंपनी है, उन्होंने बीटी कॉटन को प्रोड्यूस किया। अब जब बीटी कॉटन बना तो पहले काफ़ी विरोध आ रहा था लोगों से, क्योंकि यार जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है, जेनेटिक मॉडिफाइड क्रॉप से मुझे पता नहीं किस तरह का इंपैक्ट हो सकता है। तो जब इसी टेक्नोलॉजी को बैंगन यानी कि ब्रिंजल में लगाया गया तो बीटी ब्रिंजल का जो प्रोडक्शन था वो मोनसांटो ने नहीं किया, क्योंकि लोग हाईलाइट कर रहे थे कि फॉरेन कंपनी है, मोनोपोली हो सकती है, दिक्कत हो सकती है। तो मोनसांटो ने क्या किया, मोनसांटो ने ये जो प्रोडक्शन का जिम्मा था उसको एक महाराष्ट्र बेस्ड कोऑपरेटिव कंपनी को दिया, महाको को। तो ये जो ये मोनसांटो नहीं है, this is not Monsanto, it's actually produced by an Indian cooperative company called Mahco. लेकिन आपको नोट करना है, बीटी ब्रिंजल को महाको ने बनाया लेकिन उसको अनुमति नहीं दी गई। बीटी ब्रिंजल के साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग केस हुआ। बीटी ब्रिंजल के साथ 2009 में, 2009 में बीटी ब्रिंजल को सबसे पहले अनुमति दी गई, लेकिन उसके बाद नो कहा गया। यूपी की सरकार थी, if I am not wrong, I think उस समय पे environment minister was Jairam Ramesh, and I remember कि, uh, उन्होंने उसको वीटो कर दिया, लिटरली उसको वीटो कर दिया, ब्रिंजल नहीं है। सर आपने बोला दो क्रॉप है, एक तो बीटी ब्रिंजल है और दूसरा है जीएम मस्टर्ड। तो अभी फिलहाल इंडिया में दो क्रॉप चलते हैं, एक है बीटी ब्रिंजल Pardon me, BT brinjal not allowed. एक है BT cotton which is allowed. और रिसेंटली जीएम मस्टर्ड जो है, यानी कि मस्टर्ड जो आपका सरसों, सरसों ना, सरसों का, तो जीएम मस्टर्ड को अनुमति दी गई है 2022 के बाद। अभी तक बड़े स्तर पे नहीं आया, लेकिन धीरे-धीरे आ जाएगा, ठीक है। चलो चले अगले सवाल पे, सब कुछ समझ में आ गया, Right, let's get to the next question. The gene from Bacillus thuringiensis protects the cotton from bollworm by producing what in the insect? ठीक है, क्या प्रोड्यूस करता है? ग्लाइफोसेट नहीं, glyphosate is actually a kind of herbicide, atrazine insecticide. तो ग्लाइफोसेट नहीं है, एट्राजीन नहीं है, नियो निकोटिनॉइड नहीं है, ये तीनों ना एक, ये तीनों केमिकल्स हैं, ये तीनों केमिकल्स हैं which are used as insecticide as herbicide in one way और the other way. The answer is cry protein. जो क्राई प्रोटीन है it's called crystal protein. अब देखो जो क्रिस्टल प्रोटीन है, ये जो क्रिस्टल प्रोटीन है ये प्रोड्यूस होता है एक पर्टिकुलर जीन की वजह से जो बैसिलस थुरिंजिएंसिस में था, जिसको क्राई वन एसी जीन कहते हैं। क्राई वन एसी जीन की वजह से क्रिस्टल प्रोटीन प्रोड्यूस होता है। अब ये जो क्रिस्टल प्रोटीन प्रोड्यूस होता है ये अब हम लोगों ने इनकॉर्पोरेट कर दिया है कॉटन के अंदर। तो जब, जब एक कीड़ा होगा, पिंक बॉलवर्म जो होगा, वो जो पिंक बॉलवर्म है वो, वो इसको खा लेगा, है ना, वो इस पत्ते को खा लेगा, कॉटन के पत्ते को खा लेगा। अब कॉटन का पत्ता जब खाएगा, उसके पेट के अंदर जब जाएगा, उसके पेट के अंदर एल्कलाइन मीडियम जहां पे होगा वहां पे ये उसके लिए टॉक्सिन बन जाएगा। जो क्रिस्टल प्रोटीन है, क्रिस्टल प्रोटीन को हम लोग डेल्टा एंडोटॉक्सिन भी कहते हैं। उसके अंदर इंसेक्टिसाइडल एक्टिविटी होती है, उसके अंदर इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज है। अब यहां पे जब कीड़े ने पत्ते को खाया, उस पत्ते के अंदर क्राई प्रोटीन है जिसकी वजह से क्रिस्टल प्रोटीन है, उसके अंदर है प्रोटीन। तो क्रिस्टल प्रोटीन जब उस जब उस कीड़े के पेट में जाएगा, उसके एल्कलाइन पीएच की वजह से और उसके गट के अंदर जो प्रोटीएसेस है, एंजाइम्स है, उसकी वजह से वो पॉइजन बन जाएगा और वो कीड़ा मर जाएगा। अब कीड़ा मर गया, कॉटन के पत्ते नहीं खाएगा तो कॉटन की प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। यही तो हमारा अल्टीमेट एम था, है ना, राइट। इजी था ये वाला। 37। चलिए आगे बढ़ते हैं 38 पे, क्वेश्चन नंबर 38 पे चलते हैं। Question number 38, consider the following statements. कौन से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं ये बताना है, ठीक है। Dhara mustard hybrid 11 is a genetically modified hybrid variety of mustard carrying bar gene from soil bacterium Bacillus thuringiensis. Absolutely गलत है क्योंकि ये गलत है, तो ऑल थ्री तो हो नहीं सकता।
Dhara mustard hybrid 11 has incorporated bar, barnase and bar star transgenes. Perfectly correct है। थर्ड है तो नन भी नहीं होगा। Okay, bar gene is responsible for developing glufosinate resistance in DMH 11, perfect है ये भी, तो only two, two and three are correct. ये आपने जरूर पढ़ा होगा, करंट अफेयर्स का भाग है, करंट अफेयर्स में आपने जरूर पढ़ा होगा कि जो डी एम एच इलेवन है, इस डी एम एच इलेवन में हम लोगों ने किया क्या है, हमारा जो इंडियन वेरिएंट है, इंडियन वेरिएंट है वरुणा करके, उस वरुणा के अंदर हम लोगों ने एक जीन डाला है बारनेस करके। इस बारनेस जीन की वजह से होता क्या है, इंडियन when जो वरुणा वरुण है उसका जो मेल पार्ट है वो स्टेराइल बन जाता है, यानी कि जो एंड्रोसियम वो स्टेराइल बन जाता है। इसको हम लोगों ने क्रॉस कर दिया है एक ईस्ट यूरोपियन वैरायटी के साथ। इसको हम लोगों ने एक ईस्ट यूरोपियन वैरायटी है, उस ईस्ट यूरोपियन वैरायटी के साथ हम लोगों ने क्रॉस कर दिया, हाइब्रिड बनाया। ये जो हाइब्रिड है उसके अंदर मैंने एक जीन डाला है बार स्टार करके। ये बार स्टार की वजह से होता क्या है, इस पर्टिकुलर मेल स्टेरिलिटी को मैंने एनहेंस कर दिया, इन दोनों का क्रॉस बनाया। अब इन दोनों का जो क्रॉस आया उसको हम लोग कहते हैं हाइब्रिड डी एम एच इलेवन। इस डी एम एच इलेवन में, इस डी एम एच इलेवन में मैंने एक और जीन इनकॉर्पोरेट किया हुआ है which is called bar gene. Sir ये जो बार जीन है ये करता क्या है, ये बार जीन एक तरह का रेजिस्टेंस प्रोड्यूस करता है। रेजिस्टेंस किस चीज से, ग्लूफोसिनेट से। ग्लूफोसिनेट रेजिस्टेंस प्रोड्यूस करता है। ग्लूफोसिनेट या फिर फॉस्फिनोथ्रिसिन जो है, केमिकल जो है, इसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं एज अ वीडिसाइड। वीडिसाइड का मतलब है जब मैं इसको स्प्रे कर दूंगा तो सरसों को कुछ नहीं होगा, मस्टर्ड को कुछ नहीं होगा, लेकिन जो अगल-बगल में घास होगी वो पूरा खत्म हो जाएगी। ठीक है, अब एक और चीज नोट करनी है, यहां पे बैसिलस थुरिंजिएंसिस का नाम आपने काफी सुना होगा। अब नोट करना है कि जो हम लोग बीटी की बात करते हैं, बीटी के अंदर जो हम लोगों ने जीन लिया है वो जीन लिया है क्राई वन ए सी जीन। सर ये जीन कहां से लिया है? ये जीन हम लोगों ने लिया हुआ है बैसिलस थुरिंजिएंसिस से। सर एक वेक्टर भी लिया होगा। सर इसमें वेक्टर कौन सा था? वेक्टर बीटी कॉटन के लिए मैंने लिया था एक वेक्टर जिसको हम लोग कहते हैं एग्रोबैक्टीरियम टुमेफेसियंस। एग्रोबैक्टीरियम टुमेफेसियंस को मैंने वेक्टर करके लिया था। अब सेम वेक्टर हम लोगों ने लिया है for production of your GM mustard as well, लेकिन यहां पे जो आपका जीन है वो जीन लेने के लिए बैक्टीरियम अलग है, बैसिलस Bacillus amyloliquefaciens, Bacillus amyloliquefaciens, ठीक है। इस बैक्टीरियम से हम लोगों ने तीन जीन लिए हैं सर। कौन सा कौन सा जीन लिया है? एक बार जीन लिया है, एक बार स्टार जीन लिया है सर, एक बारनेस जीन्स लिया है। तो तीन जीन्स हम लोगों ने यहाँ से लिए हुए। वेक्टर सेम है, vector is Agrobacterium tumefaciens again. In fact Agrobacterium tumefaciens जो है ये सॉइल बैक्टीरियम है, ये किसी क्रॉप को हानि नहीं करता है। जनरली हम इसको एक वेक्टर करके इस्तेमाल करते हैं for production of genetically modified crops. यही, यही वेक्टर हम लोगों ने इस्तेमाल किया हुआ है, अ, for BT brinjal, for golden rice etcetera. लेकिन किसी को अनुमति नहीं दिया इंडिया में, केवल दो क्रॉप है, बीटी कॉटन और अभी जीएम मस्टर्ड। ठीक है, चल आगे बढ़े। क्वेश्चन 37, 38 हो गया, क्वेश्चन 39 पे चल। अब बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्वेश्चन 39, क्वेश्चन नंबर 39 अच्छे से पढ़ना है, बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। Bio alcohol, bio alcohols are produced from wheat, corn, sugar, molasses, sugar beets, potato by process of fermentation. ठीक है, तो बायो अल्कोहल ठीक है यार, तो डेफिनेशन ही है, तो नेदर तो होगा नहीं अभी, टू ओनली भी होगा नहीं। ठीक है, bio alcohols are produced from wheat, ठीक है, ये तो डेफिनेशन है। सेकंड है, bio alcohols can be directly used in regular petrol engine without making any modification to the engines. हम्म, नहीं है ना, ये नहीं है ना, ये तो पता है नहीं है, ये गलत है। क्यों पता है? अभी फिलहाल, अभी फिलहाल जो मेरे इंजन्स बनाए हुए हैं, जैसे, अ, अभी फिलहाल के जो मेरे इंजन्स पड़े हुए हैं, पेट्रोल के इंजन जो पड़े हुए हैं, पेट्रोल के अंदर इथेनॉल मिला रहा हूँ मैं, मैं बायो अल्कोहल डायरेक्टली नहीं यूज़ कर रहा हूँ। इसीलिए आपने देखा होगा आजकल मेरे पास ई ट्वेंटी व्हीकल्स आ चुकी हैं। ई ट्वेंटी व्हीकल्स का मतलब क्या है? वो पेट्रोल इंजन है जहां पे पेट्रोल के अंदर 20% तक आप अल्कोहल मिला सकते हो, बायो अल्कोहल मिला सकते हो। तो इसका आंसर है वन ओनली। अब इसी से जुड़ा हुआ दूसरा सवाल है, चलो ये बता दो, सोच समझ के इसको अटेम्प्ट करना, पहले अटेम्प्ट करना। I will give you 5 to 10 seconds to attempt it. Tell me which of the statements are correct. Biodiesel is made from raw materials such as animal fats, vegetable oils, waste cooking oil, soybean, rapeseed, jatropha, etc. ये तो डेफिनेशन है, ये तो करेक्ट है, ये करेक्ट है। तो नेदर वन और टू भी चला गया, टू ओनली भी चला गया। सेकेंड है, biodiesel can be directly used in regular diesel engines without making any changes or modification to the engine.
करेक्ट है कि गलत है? एब्सोल्युटली करेक्ट है, क्योंकि वो बायोडीजल है, it's not bio alcohol. Please remember, it's not bio alcohol, it's biodiesel. Biodiesel is a diesel only, बस वो डीजल है जो मैंने प्रोड्यूस किया हुआ है बायोलॉजिकल सोर्सेस से, not fossil fuel based diesel. That's why it can be directly used in your diesel engine because it is diesel. But bioalcohol is not petrol. Bioalcohol is not petrol. Basically, in a diesel engine, I can use biodiesel, but in a petrol engine, I cannot use alcohol. And I, of course, I cannot use <laughs> biodiesel there. Petrol engine है तो पेट्रोल डालना पड़ेगा ना। हाँ, लेकिन मैं अभी फिलहाल इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम कर रहा हूँ जहां पे पेट्रोल के अंदर मैं इथेनॉल मिक्स कर रहा हूँ या फिर बायो अल्कोहल मिक्स कर रहा हूँ। कितने स्तर तक? 20% तक। तो आगे चल के अगर मैं उस अल्कोहल की मात्रा को बढ़ा दूंगा तो मुझे यार इंजन के अंदर मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? तो बेसिक लॉजिक बता रहा है, तो ये करेक्ट है। So for this the answer is both 1 and 2, for the other one it's 1 only. ठीक है, राइट। तो चलिए after question 30 40 let's move on to question number 41। Question number 41, question number 41 जुड़ा हुआ है डिसीजेस से, यानी कि बीमारियों से। कुछ बीमारियां दी हुई है, कंसिडर द फॉलोइंग। बीमारियों के नाम है diphtheria, anthrax, pneumonia and leprosy. आप में से बताना है which of the above are bacterial disease, यानी, यानी कि इनमें से कौन सी बीमारियां हैं जो बैक्टीरिया की वजह से होते हैं, वो चूज करना है। ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। I will give you few seconds, थोड़ा सा टाइम ले लीजिएगा और अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिएगा and do let me know. Take 5 to 10 seconds, okay. 1 diphtheria, 2 anthrax, 3 pneumonia, 4 leprosy. Option से 1 and 2 only, 1, 2 and 3, 2, 3 and 4 and 1, 2, 3, 4. I'm quite sure बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन डी पे टिक किया होगा। जनरली साइंस एंड टेक्नोलॉजी में मैंने देखा कि बहुत सारे एस्पिरेंट्स क्या करते हैं कि ऑप्शन डी सेलेक्ट कर देते हैं, ऑल ऑफ द अबव। लेकिन थोड़ा सा केयरफुली ट्रेड करना चाहिए, हमेशा ऐसा नहीं होता कि all of the above correct होते हैं, लेकिन इस पर्टिकुलर सवाल में all of the above is the correct answer. अगर आपको याद भी नहीं है, मैं चाहूंगा कि आप एक लिस्ट जरूर बनाएं डिसीजेस की, जो, जो, अ, डिसीजेस है, स्टैंडर्ड डिसीजेस, उनमें से कौन से डिसीजेस है जो बैक्टीरिया कॉज करता है, कौन से डिसीज जो वायरस कॉज करते हैं, कौन से हैं जो, अ, जो फंगाई करते हैं, और कौन से जो दूसरे प्रोटोजोअन बीमारियां हैं। ठीक है, जैसे डिप्थेरिया, बिल्कुल कॉर्निया बैक्टीरियम डिप्थेरिया जो है, that gives diphtheria, it's a, it's a bacteria itself. Anthrax तो आपने सुना होगा, ऑलमोस्ट 20 साल पहले एंथ्रैक्स का बहुत एक डर था, एंथ्रैक्स स्केयर, बैसिलस एंथ्रासिस जो बैक्टीरिया है वो देता है। निमोनिया एक ऐसी बीमारी है, pneumonia is a very peculiar kind of a disease जो बैक्टीरिया से भी कॉज होती है, फंगाई से भी होती है और वायरसेस से भी होती है।
ठीक है, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया है जो आपको निमोनिया देता है। निमोनिया मतलब आपके फेफड़ों में यानी कि लंग, लंग्स में फ्लूइड भर जाना, फेफड़ों में पानी भर जाना कहते हैं ना कोलोक्वियली हिंदी में, उसको कहते हैं निमोनिया। लेप्रसी है, माइकोबैक्टीरियम लेप्रे, ये भी एक, अ, बीमारी है which is caused by a bacteria itself. ठीक है, तो अच्छा होगा कि अगर आप एक लिस्ट बना लो, रिलेटिवली इजी क्वेश्चन है। कुछ इसी तरह का एक सवाल है बैक्टीरिया से जुड़ा हुआ, एक और सवाल है, consider the following, typhoid, gonorrhoea, syphilis, which of the above are, अब यहां पे ध्यान रखना है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस है, एसटीडी है, इनमें से कौन से एसटीडी है ये आपको बताना है। ठीक है, ऑप्शन है अगेन 1 2 2 3 1 3 1 2 एंड 3। अब यहां पे दो चीजें हैं ध्यान रखना है। सबसे पहले यहां पे सिलेक्शन करनी है बैक्टीरिया, एक bacteria plus sexually transmitted disease. कई बार स्टूडेंट्स क्या कर देते हैं, हाँ मुझे बैक्टीरिया पता है तो शायद यार सही हुआ कर, जैसे टाइफॉइड है। अब typhoid is a disease which is caused by pathogen called as Salmonella typhi. Salmonella typhi एक बैक्टीरिया है, लेकिन टाइफॉइड आप जानते हो, आप में से कई, कई सारे लोगों को टाइफॉइड हुआ होगा, मुझे भी हुआ था, आई थिंक, uh, ऑलमोस्ट 10-11 साल हो चुके हैं टाइफॉइड हुआ था मुझे। तो typhoid is not a sexually transmitted disease. Generally जो टाइफॉइड है वाटर बॉर्न पैथोजन है, यानी कि, अ, पानी पीने से, गंदा पानी पीने से जिसके अंदर साल्मोनेला टाइफी है उससे हो सकता है। तो टाइफॉइड तो यार सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है ही नहीं। तो अगर 1 को आप हटा दो तो सीधे सीधे आपको आंसर भी मिल गया 2 एंड 3। अगर आपको डाउट भी था, गोनोरिया है, गोनोरिया नेसेरिया गोनोरिया करके एक बैक्टीरिया है, वो कॉज करता है sexually transmitted disease. Syphilis, syphilis भी है, ट्रेपोनेमा है, ट्रेपोनेमा बैक्टीरिया की वजह से वो स्प्रेड होता है। कई बार स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो सकते हैं कि सिफिलिस शायद एक वायरल डिसीज है, नहीं, syphilis is a bacterial disease. Clear, right. चलिए क्वेश्चन 41, 42 के बाद आगे चलते हैं। 43, 44, 43 भी बात करते हैं। 43 is again connected to diseases. Consider the following, कुछ डिसीजेस के नाम दिए हुए यहाँ पे, आपको बताना है इनमें से कौन से जूनोटिक डिसीज है। जूनोटिक, अब जू, सर जूनोटिक डिसीज का मतलब क्या होता है, अटेम्प्ट जरूर कीजिएगा। जूनोटिक डिसीज का मतलब क्या है कि एनिमल से, एनिमल से, जानवर से ये ह्यूमंस में आया हुआ है, इसको नोट करना है। Animals to humans is called zoonotic. अगर एनिमल्स से एनिमल्स में ही रहा, अगर एनिमल में ही स्प्रेड हो रहा है तो उसको जूनोटिक डिसीज नहीं कहते। जैसे फॉर एग्जांपल अब लंपी स्किन डिसीज जो है, it is not a zoonotic disease. Lumpy skin disease आपने देखा होगा पिछले साल काफी चर्चा में था, गायों में, मिल्च एनिमल्स में हो रहा था, प्रिडोमिनेंटली राजस्थान गुजरात में काफी ज्यादा स्प्रेड हुआ था। Not a zoonotic disease. या फिर आप बात कर सकते हो अफ्रीकन स्वाइन फ्लू के बारे में बात कर सकते हो। अफ्रीकन स्वाइन फ्लू भी पिछले साल काफ़ी चर्चा में था, केवल स्वाइन्स में हो रहा था, जिसकी वजह से जो, अ, पिगरी फार्म्स यानी कि पिगरी या फिर आपका जो पोर्क था उसका रेट काफ़ी बढ़ गया था पिछले साल, प्रिडोमिनेंटली अफ्रीका में काफ़ी फैला हुआ था। तो ध्यान रखना है जूनोटिक कौन से कौन से हैं, chikungunya, malaria, yellow fever, Zika virus disease.
कौन से कौन से जूनोटिक? चारों के चारों जूनोटिक डिसीजेस हैं। All four are zoonotic disease, they have come from animals to humans. हाँ, वेक्टर कोई भी हो सकता है, जैसे आपको ध्यान रखना है, इनमें से कई बार लोगों को लगता है कि यार वेक्टर है, अब मच्छर ने काटा, मच्छर म, ये मच्छर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, किसी एनिमल से है, जैसे फॉर एग्जाम्पल जीका वायरस आपको अफ्रीकन, अफ्रीकन बैट्स या फिर अफ्रीकन एनिमल से आ जाएगा, चिकनगुनिया, मलेरिया, येलो फीवर, ऐसे एनिमल से अल्टीमेटली ह्यूमंस में आए हुए हैं, इसको नोट करना है, ठीक है। Question number 43, I hope you did get it right. So all of the above, हमारे पास ऑल ऑफ the above वाले दो सवाल तो मिल गए, चलो not bad. चलो अगला सवाल वैक्सीन के बारे में पढ़ लेते हैं। So consider the following, consider the following Cervavac. Cervavac के बारे में, Cervavac is a vaccine developed by Serum Institute of India. I am quite sure कि आपने इसको जरूर पढ़ा होगा, काफी चर्चा का विषय है, करंट अफेयर्स में है। India Cervavac has been included in the national immunization programme. Third है, India is the first country to develop a vaccine for cervical cancer. कौन से कौन से स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है? Only one, only two, all three, none. Cervavac is a vaccine developed by Serum Institute of India. अब फैक्चुअल है, आपने जरूर पढ़ा होगा, it is Serum Institute of India, ठीक है, ये सही है। तो अगर ये सही है तो नन तो होगा नहीं। India Cervavac has been included in national immunization programme. अब ये आपको करंट अफेयर्स की बात है, ये सही बात है। This has actually begun since January 2024, ये आपको ध्यान रखना है, जनवरी 2024 से इसको नेशनल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में ऐड कर दिया गया है। बच्चों को, स्पेशली बच्चियों को, 9 टू 14 इयर्स की जो गर्ल्स हैं उन्हें स्कूल स्कूल में जाकर ये अभी देने वाले हैं under the immunization programme. Although Cervavac has been highly effective, Cervavac को बताया गया है कि 15 साल से जो 26 साल की महिलाएं उन्हें भी मिलेगा। इन जनरल महिलाओं को it, it can be given at very nominal rate, आपको ध्यान रखना है। बट यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में ये ऐड हो चुका है। तीसरा स्टेटमेंट है, India is the first country to develop vaccine for cervical cancer. ये गलत है, इंडिया पहला देश नहीं है। ऑलरेडी सर्वाइकल कैंसर के जो वैक्सीन है वो अवेलेबल थे, मार्केट में थे, जैसे कि गार्डासिल एक प्रोमिनेंट एग्जाम्पल है, वो ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल था बट काफ़ी कॉस्टली था, not affordable. तो इंडिया ने इसको अभी अपने यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में इंक्लूड किया है। नोट करना है तो आपको ओनली वन नहीं, ऑल थ्री नहीं, ओनली टू में हो जाएगा। स्टेटमेंट है वन एंड टू करेक्ट। अब आपको ध्यान रखना है ये जो सर्वावैक है ये मुझे किससे बचाता है? Cervavac it protects me against cervical cancer. Cervical cancer happens in women, महिलाओं में होता है। क्यों? महिलाओं के फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर आपका एक पर्टिकुलर पार्ट है जिसको सर्विक्स कहते हैं। सर्विक्स गर्भकोश का जो ओपनिंग होता है, ओपनिंग पे आपको सर्विक्स मिलता है। Inside the vagina at the opening of the uterus you find cervix.
जनरली सर्वाइकल कैंसर का खतरा बढ़ जाता है अगर वैक्सीन ले पहले सेक्सुअल इंटरकोर्स से पहले, then it will be very effective. ऐसा, ऐसा नहीं है कि that is the requirement only, but in general your immunization program में इसको ऐड कर दिया गया, but the vaccine is highly effective before the first sexual intercourse. Cervical cancer आपको ध्यान रखना है सर, क्या ट्रीटमेंट अवेलेबल है? कैंसर है, आप जानते हो कैंसर मतलब अगर जल्दी पता चला, अगर जल्दी डिटेक्ट हुआ तो ट्रीटेबल हो सकता है। साथ ही साथ महिलाओं में सर्वाइकल कैंसर का खतरा है। सर पुरुषों में आपको ये सर्वाइकल या नॉट बेसिकली जो वायरस है, first of all I have to tell you about the virus also, please remember this is caused by a virus called as HPV. ये एक वायरस से कॉज होता है जिसका नाम है human papilloma virus. Human papilloma virus. Sir अब आपने बोला कि सेक्सुअल ट्रांसमिशन होता है तो महिलाओं को तो सर्वाइकल कैंसर होता है, तो पुरुषों में कोई खतरा होता है क्या? पुरुष कैरियर तो है ही, पुरुषों में भी ह्यूमन पैपिलोमा वायरस तो मिलेगा। सर पुरुषों को कोई कैंसर वगैरह का खतरा होता है? नहीं, it, it does not happen in men. So इसका मतलब क्या है, जो सर्वावैक वैक्सीन है वो महिलाओं को दी जाएगी, यानी कि लड़कियों को, महिलाओं को दी जाएगी। सर पुरुषों में कोई प्रॉब्लम करता है कि? देखो ह्यूमन पैपिलोमा वायरस कैंसर नहीं करता, लेकिन पुरुषों में स्किन वॉर्ट या फिर जेनिटल वॉर्ट्स हो सकते हैं, जेनिटल वॉर्ट्स का एक प्रॉब्लम जरूर हो सकता है। नोट करना है, बहुत जरूरी है। It has been in news since last year, questions might come up. या फिर UPSC में अगर एक सिंपल सा सवाल आ सकता है, सर्वावैक जो वैक्सीन है किससे बचाने की कोशिश करता है? वो बचाने की कोशिश करता है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस से, सर्वाइकल कैंसर ना हो महिलाओं में, इसलिए। ठीक है, तो ह्यूमन पैपिलोमा वायरस भी आपके लिए काफ़ी ज़रूरी बन जाता है। और एक और पॉइंट भी नोट करना है, जैसे कैंसर बताया, अब मैंने इन जनरल कैंसर पे एक सवाल बना दिया, what are the causes of cancer, या फिर कैंसर किन वजह से हो सकता है। एट द रूट लेवल आप सभी को पता है कैंसर का मतलब क्या है। कैंसर रूट लेवल पे यार एक जेनेटिक डिसीज है, मैं नहीं कह रहा हूँ डिसऑर्डर है, इनहेरिटेड डिसऑर्डर भी नहीं बता रहा हूँ, बस जेनेटिक डिसीज बता रहा हूँ। मतलब आपके सेल के डीएनए में कुछ गड़बड़ हो चुका है, उसकी वजह से हो क्या रहा है भाई, सेल को पता नहीं चल रहा है कि अब डिवाइड होना है, तो अनकंट्रोल्ड डिवीजन हो रहा है सेल का, तो उसकी वजह से ट्यूमर बन जा रहा है। तो सर किस वजह से हो सकता है कैंसर? देखो कैंसर हो सकता है शायद यार बहुत लोग बहुत स्मोकिंग करते हैं, स्मोकिंग करने से करने की वजह से थोड़ा सा डीएनए चेंज हो उससे हो सकता है, स्मोकिंग से हो सकता है, रेडिएशन से हो सकता है, अगर आप जैसे एक्सरे हो गया फिर न्यूक्लियर रेडिएशन होगा उससे हो सकता है, जेनेटिकली इनहेरिटेड भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, लेकिन वायरस की वजह से भी हो सकता है, इसको भी नोट कर लेना है। ठीक है, तो इसको नोट कर लेना है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 45 में। 45 में भी फिर से डिसीजेस है, तो हम लोग थोड़ा सा डिसीज के सेक्शन में आ चुके हैं। कुछ डिसीजेस का नाम दिया गया है, पूछ रहे हैं which of the above diseases are neglected tropical disease बताया।
इनमें से कौन से नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीजेस है? Chikungunya, yellow fever, leprosy, lymphatic filariasis, Japanese encephalitis. आपको बताना है कौन से कौन से नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीजेस है। अब प्राइमा फेसी बहुत टफ सवाल लगता है, लेकिन अब I wouldn't expect you to mug up कि मैं ये एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकता कि यार पूरा का पूरा जो लिस्ट है आपका उसको रट्टा मार लो, पॉसिबल नहीं है ना। <laughs> It's not possible at all. तो इसमें से एलिमिनेशन मेथड से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। जैसे एक तो जापानीज एंसेफेलाइटिस लग रहा है यार, ये बोल रहे हैं नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज। अब ट्रॉपिकल एरियाज मतलब predominantly between Tropic of Cancer and Capricorn. Japanese encephalitis मैं एक एजुकेटेड गेस जरूर कर सकता हूँ कि यार ये शायद नहीं होगा, तो अगर फाइव को मैं एलिमिनेट कर दूंगा तो I would end up with one particular option for sure, and that is also correct answer, not just Japanese encephalitis but yellow fever. Yellow fever is very predominant in United States of America. Japanese encephalitis नाम से आपको पता चल रहा है, बट नोट करना है, नोट करना है नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीज के बारे में, ठीक है, ऑलराइट, राइट। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। फिर से एक बीमारी से जुड़ा हुआ है, consider the following statements about hepatitis. अब ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग सवाल है, हेपेटाइटिस कौन से कौन से स्टेटमेंट इसके बारे में करेक्ट है बताना। Hepatitis A, hepatitis B and hepatitis C. Hep A, hep B, hep C are liver infection. अब सबसे पहले आपको पता है हेपेटाइटिस तो यार लिवर का इन्फेक्शन ही है। अब ये बता रहा है cause by three different viruses. हम्म, शायद है ना, ऑफकोर्स होगा ही। देखो यार शायद मैं सोच रहा हूँ क्यों, क्योंकि मुझे याद नहीं आ रहा है वायरस के नाम। हेपेटाइटिस नाम ही है hepatitis virus, hepatitis virus B, A virus, B virus, C virus. Three different viruses cause three different kinds of hepatitis. In fact अभी आपने न्यूज़ में देखा होगा हेपेटाइटिस डी, हेपेटाइटिस ई के बारे में जरूर सुना होगा, but hep A, hep B, hep C काफ़ी प्रोमिनेंट रहे हैं। Hep C is a viral disease which spreads through contact with blood from an infected person. ठीक है, ब्लड कॉन्टैक्ट से फ्रॉम इन्फेक्टेड पर्सन, ठीक है। सेकेंड सेट अगर वन सही है तो मेरा दो ऑप्शन तो हट जाएगा, यहां पे तक तो पहुंच गए, फिफ्टी फिफ्टी पहुंच गए। There is no vaccine for hepatitis C while vaccines are available for Hep A, Hep B. Okay sir नहीं पता मुझे, but let me give you information. ये भी सही है और ये भी सही है। Answer is one, two and three. Okay, hepatitis A का वैक्सीन तो आपने सुना होगा, हेपेटाइटिस बी का भी सुना होगा। Let me give you some more information about hepatitis. देखिए तीनों वायरल वायरल बीमारियां हैं, viral hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C. Hepatitis A होता है नॉर्मली फूड या फिर वाटर से, हेपेटाइटिस बी होता है ब्लड या फिर बॉडी फ्लूइड से, hepatitis A even faecal matter, right.
ए और बी के लिए आपके पास वैक्सीन है। हेपेटाइटिस सी के लिए direct blood to blood contact की वजह से होता ही है, और इसके लिए अभी फिलहाल कोई वैक्सीन नहीं है, कोई वैक्सीन नहीं है, लेकिन ऑफ कोर्स ट्रीटमेंट ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल होंगे, कुछ एंटीवायरल दवाइयाँ या फिर आप जैसे प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट आप ले सकते हो, या फिर होने के बाद आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रेंथन करने की ट्रीटमेंट वगैरह आप ले सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, 45, 46 के बाद let's move to 47। 47 is a very interesting question, malaria के बारे में। अब सवाल जैसे मलेरिया के बारे में होता है, थोड़ा सा लगता है यार तो घिसा पिटा सवाल होगा, नहीं, सोचना है। इनफैक्ट मैं आपको यहाँ पे 15 सेकंड दूंगा इसको अटेम्प्ट करने के लिए। कंसिडर द फॉलोइंग, मैं धीरे धीरे पढ़ूंगा, आप भी साथ में पढ़ ही लेना कौन से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट है करके। पहला है malaria is a mosquito borne infectious disease that affects only humans. Human malaria causes symptoms such as fever, fatigue, vomiting and headaches. Malaria is caused by bacterium called Plasmodium. There is no vaccine available against malaria till now. ठीक है, और only one, only two, only three, all four correct statement ढूंढ निकालने हैं। चलिए डिसाइफर करने की कोशिश करते हैं। Malaria is a mosquito borne infectious disease that is caused by only humans. तो मेरा ध्यान जा रहा है ओनली ह्यूमंस पे और मुझे इस पे डाउट आ रहा है, ठीक है, तो ये गलत है। ओनली ह्यूमंस नहीं है, एनिमल्स में भी मलेरिया हो जाता है, मलेरिया के सिम्टम्स एनिमल्स में भी आ जाते हैं। 2, human malaria causes symptoms such as fever, fatigue, vomiting, headache, ये तो मुझे पता है। मलेरिया जब हो जाता है, सर्दी हो जाती है, चिल्स आ जाते हैं, ठंड लग जाती है अचानक से, सही है। तो ये ऑल फोर तो होगा नहीं ऑफ कोर्स, और अभी 3 भी नहीं होंगे, ये दोनों भी हट गए, या तो ओनली 1 होगा तो ओनली 2 होगा, है ना, नहीं 3 हो सकता है शायद, रुको, हाँ 3 हो सकता है, तो ठीक है देखते हैं। चलिए, malaria is caused by bacterium called Plasmodium, ये गलत है, ये बैक्टीरियम नहीं है, ये आप जानते हो। प्लाज्मोडियम सही है लेकिन बैक्टीरियम नहीं है, गलत है। ये प्लाज्मोडियम क्या है, ये एक प्रोटोजुआ है, this is a protozoan, और इसको कैरी कौन करता है, वो female mosquito, female Anopheles mosquito, है ना। तो प्लाज्मोडियम है, इट्स नॉट अ बैक्टीरियम, ध्यान रखना है। टफ क्वेश्चन, टफ क्वेश्चन, ठीक है। There is no vaccine available against malaria till now, ये भी गलत है। अब जब ये चला गया तो या तो आपके ओनली 3 चलेगा, ये बच जाएगा, ये भी गलत होगा, तो you will be left out only with 1 and option this is second one. Sir ये कैसे आपने सॉल्व कर लिया, मुझे बता दो। आपने बोला जैसे प्लाज्मोडियम नहीं है, वो बैक्टीरियम है, ठीक है, वो प्रोटोजोआ है, सिली मिस्टेक हो गया, लेकिन कोई वैक्सीन नहीं है कैसे? अरे वैक्सीन तो अवेलेबल है, आप सभी को पता है। देखो अक्टूबर 2023 में ही मलेरिया के लिए डब्ल्यू एच ओ ने एक वैक्सीन अप्रूव की है। उस वैक्सीन का नाम क्या है? उस वैक्सीन का नाम है आर ट्वेंटी वन। इससे पहले 2021 में भी डब्ल्यू एच ओ ने एक, एक वैक्सीन को अप्रूव किया था, उस वैक्सीन का नाम था R T S S S zero one. तो वैक्सीन अवेलेबल है।
वैक्सीन अवेलेबल है, नोट करना है। मलेरिया एक प्लाज्मोडियम की वजह से होता है, Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum. Malaria में, मलेरिया में आपको फीवर हो जाता है, चिल्स हो जाते हैं, फैटिग हो जाते हैं, बहुत थकान हो जाती है, इवन फेटल, फेटल यानी कि मृत्यु भी हो सकती है अगर ट्रीटमेंट ना मिले तो। मलेरिया प्रिडोमिनेटली बहुत फैला हुआ है अफ्रीकन कंट्रीज में। यहीं पे रोकने के लिए वैक्सीन को अप्रूव किया है डब्ल्यू एच ओ ने। और मलेरिया को स्प्रेड करने वाला फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो, ध्यान रखना है फीमेल एनोफिलिस। अब जनरली मैं हमेशा बताता हूँ, क्लास में मैंने ये बताया, फीमेल मच्छर ही काटते हैं। तो जैसे ही बताता हूँ बहुत सारे स्टूडेंट जोक भी क्रैक कर देते हैं क्लास में, है ना। ये ट्रूथ है, मच्छरों में केवल मादा मच्छर काटते हैं क्योंकि उन्हें ब्लड की ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा एनर्जी लगती है एग लेइंग में। जो मेल मॉस्किटो होते हैं they do not bite. Okay right, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आई होप ये कर लिया होगा आपने आसानी से। प्रोटीन बाइंडर्स के बारे में सवाल है। प्रोटीन बाइंडर भी काफ़ी चर्चा का विषय, करंट अफेयर्स जुड़ा हुआ है। How many of the above statements are correct regarding protein binders? Protein binders are biological agents used in manufacturing range of new food products, especially semi-solid or solid food. ठीक है, गुड, ये डेफिनेशन है। Protein binders are known to affect digestibility of protein that can affect the biological and nutritive value of milk proteins. ठीक है, ये भी सही है। Protein binding is known to influence. अब देखो यहाँ पे ना ध्यान देना है, ये नोन टू इन्फ्लुएंस है, ये काफी ओपन एंडेड है यार, known to, known to influence, शायद आपको पता नहीं होगा लेकिन पॉसिबिलिटी है नोन टू इन्फ्लुएंस, तो ये भी करेक्ट है। All the three are correct with respect to protein binder. अब प्रोटीन बाइंडर काफी चर्चा का विषय था। अगर आप प्रोटीन बाइंडर के बारे में बात करें, कुछ महीनों पहले FSSAI, food safety standards authority of India ने क्लैरिफाई करके बताया था कि दूध के अंदर प्रोटीन बाइंडर नहीं मिलाना है, इसको नहीं मिलाना है। प्रोटीन बाइंडर्स, खबरें ये आ रही थी कि बहुत सारे डेयरी वाले दूध के अंदर प्रोटीन बाइंडर्स मिला रहे हैं, जैसे दही बनाने के लिए एक रेनिन एंजाइम मिलाता है। एंजाइम क्या होता है? एंजाइम भी प्रोटीन ही होता है। हमारे बॉडी के अंदर प्रोटीन बाइंडर ऑटोमेटिकली मिलते हैं, मेरे बॉडी के अंदर प्रोटीन बाइंडर ऑटोमेटिकली मिलते हैं सर, ऐसा नहीं है कि वो, वो, अ, कुछ आर्टिफिशियल चीज़ है। मेरे बॉडी के अंदर प्रोटीन बाइंडर मिलते हैं, यानी कि दो प्रोटीन्स को बाइंड करने वाली चीज़। Protein binder can be enzyme, it can be an antibody, it can be a receptor, it can be transport protein, it can be binding protein, it can be R N A, R N A binding protein as well. लेकिन बाहर से, बाहर से डेयरी प्रोडक्ट्स में, मिल्क प्रोडक्ट्स में ऐड करना नॉट परमिटेड, ये परमिटेड नहीं है। इसके ऊपर भी ध्यान रखना है, स्टेटमेंट अगर आए तो इंडिया में अलाउड नहीं है। ओके, कुछ कुछ बाहरी कंट्रीज में रेगुलेटेड है, ऐड कर सकते हैं, लेकिन इंडिया में क्लैरिफाई कर दिया गया है कि डेयरी प्रोडक्ट्स, मिल्क प्रोडक्ट्स में प्रोटीन बाइंडर्स ऐड नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए अगले सवाल में बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि फिर से डिसीज के बारे में, थोड़ा सा बीमारियों के सेक्शन में चलेंगे हम लोग, बायोटेक्नोलॉजी से बीमारियों के सेक्शन में चलेंगे। पॉम्पे डिसीज के बारे में, पॉम्पे भी काफी चर्चा में है, करेक्ट स्टेटमेंट को ढूंढ निकालना है पॉम्पे डिसीज के बारे में। स्टेटमेंट पढ़ लेता हूं मैं। Pompe disease is a rare genetic condition in which complex sugar called glycogen builds up in lysosomes of your body cells. कह रहा है रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है, ग्लाइकोजन ब्रेक नहीं होता है आपके लाइसोसोम में। लाइसोसोम का काम आपको पता है, ह्यूमन सेल के अंदर लाइसोसोम होता है। लाइसोसोम क्या काम करता है? एंजाइम्स प्रोड्यूस करता है, केमिकल प्रोड्यूस करता है ताकि कुछ चीजें ब्रेक हो जाए। ग्लाइकोजन ब्रेक करने के लिए लाइसोसोम प्रोड्यूस करता है एक enzyme called as alpha acid glucosidase, और ये मिसिंग होता है। तो पॉम्पे डिसीज के बारे में ये भी सही है, ये भी सही है। पॉम्पे डिसीज के जो बेसिक आपको सिम्टम्स हैं, severe muscle weakness, stunting and wasting in children. बच्चों में अगर एनर्जी को इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, अगर ग्लाइकोजन का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे तो मसल बिल्डिंग नहीं होगा, बहुत वीकनेस हो जाएगी, फेटिक जल्दी से हो सकता है। पॉम्पे डिसीज बिना अर्ली डिटेक्शन के, without early detection treatment it can be fatal. Absolutely correct है। All four statements regarding Pompe disease are correct. In fact, Pompe disease has been in news. Pompe disease के बारे में बात करें तो रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है, बहुत ही रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है। It's a rare genetic disorder. It happens one in a million children, यानी कि एक मिलियन, दस लाख में से एक बच्चों को होता है, जहां पे उस बच्चे के अंदर एसिड अल्फा ग्लूकोसिडेस जो एंजाइम है प्रोड्यूस नहीं हो पाता, जिसकी वजह से ग्लाइकोजन ब्रेक नहीं होता, जिसकी वजह से ग्लूकोज का वो इस्तेमाल नहीं कर पाता है। उससे क्या होगा, वीकनेस हो जाएगा, मसल वीकनेस हो जाएगी, डिफिकल्टीज इन मोबिलिटी हो जाएगी, वॉक करने में difficulty in breathing, cardiac complication, heart attack, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। ठीक है, नोट करना, it has been in news, Pompe disease. चलिए आगे बात करते हैं अगले डिसीज के बारे में। Question number fifty, sickle cell disorder. ये तो आपने देखा होगा, sickle cell disorder. Sickle cell disease या फिर sickle cell disorder is a genetic disorder in which red blood cells contort into sickle shape. Okay, sickle cell disease can cause infection, pain, fatigue in patients. There is no treatment for sickle cell disease. तीन स्टेटमेंट दिए गए, आपको ढूंढ निकालना है कौन से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, होपफुली आपने इसको सही कर दिया होगा। Take a few more seconds. Sickle cell disease is a genetic disorder in which red blood cells contort into a sickle shape. तो सही बात है, मैं जानता हूँ, तो डेफिनेशन है इसका, तो नन तो गलत हो जाएगा, भी नहीं है। ठीक है, sickle cell disease can cause infections, pain, fatigue in patient. बिल्कुल यार, अब देखो अगर उसका खून आरबीसी के साथ कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, अगर आरबीसी का कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, आरबीसी का शेप ही बदल गया। आरबीसी का शेप जनरली राउंड होता है, लेकिन जब सिकल सेल डिसीज हो जाए तो आरबीसी का शेप ऐसा होता है, सिकल की तरह।
हाशिए की तरफ, खुरपी कहते हैं हम लोग मराठी में, खुरपा कहते हैं, खुरपी की तरफ रहता है, ठीक है। दो स्टेटमेंट तो सही मिल गया, तो ओनली वन भी नहीं होगा, नन भी नहीं होगा, तो दो में आ गया। There is no treatment for sickle cell disease. अब यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है, ढूंढ निकालना है, एक बहुत इंपॉर्टेंट कैच है। Sickle cell is a genetic disorder, correct. यहाँ पे कह रहे हैं there is no treatment available. अब इसको पढ़ के लगता है यार शायद ठीक होगा करके, लेकिन ये गलत है। देखो, there is a difference, there is a difference between no cure, there is a difference between no cure and there is a difference between no treatment, ठीक है। ट्रीटमेंट और क्योर, इन दोनों में अंतर है। किसी भी जेनेटिक डिसऑर्डर के लिए अभी तक क्योर नहीं निकला, ऑल्दो क्रिस्पर टेक्नोलॉजी में क्रिस्पर टेक्नोलॉजी से काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हुई है, लेकिन अभी तक क्योर नहीं है। क्योर मतलब पूरा का पूरा ठीक हो जाएगा, लेकिन ट्रीटमेंट तो दे सकते हैं ना यार, क्यों नहीं दे सकते? अब इसीलिए वन एंड टू सही है, इसका जवाब ओनली टू है, वन टू ये गलत है, ठीक है। अब रिसेंटली जीन बेस्ड थेरेपी भी आ चुकी है। ये पूरा डिस्कशन इसलिए हो रहा है क्योंकि हाल ही में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में एफडीए ने, फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन जो यूएस का है, उन्होंने अप्रूव कर दिया है first gene therapy to treat sickle cell disease. लेकिन सिकल सेल की दूसरी ट्रीटमेंट भी होती है। अब देखो सिंपल, अगर मेरे खून के साथ प्रॉब्लम चल रहा है तो यार उसके साथ कुछ ट्रीटमेंट मिल जाएगा, जैसे कि बोन मैरो ट्रांसप्लांट करा लेंगे, ब्लड ट्रांसफ्यूज कर दो, उसी ब्लड ग्रुप को ब्लड ब्लड ट्रांसफ्यूज कर दो, तो ट्रीटमेंट ऑप्शन तो अवेलेबल है, जिंदा रहने के लिए ऑप्शन तो अवेलेबल है। ऐसा नहीं कि क्यूर नहीं है, ऑफकोर्स क्यूर नहीं है क्योंकि जेनेटिक डिसऑर्डर है, अभी तक हम लोग पूरा का पूरा जेनेटिक डिसऑर्डर ठीक कर दें ऐसा उस लेवल तक पहुंचे नहीं है, शायद आने वाले पाँच दस सालों में पहुंच जाएंगे, ठीक है। क्लियर है? होपफुली सही किया होगा सवाल। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिफ्टी वन पे चलते हैं, question number fifty one. Blue baby syndrome, ये भी काफ़ी चर्चा का विषय रहा है ब्लू बेबी सिंड्रोम के बारे में। इसके ऊपर एक मूवी भी आई थी, है ना, कई सालों पहले। Blue baby syndrome is a rare genetic disorder causing problems of digestion for a child. Second, blue baby syndrome leads to multiple infections in the body. इनमें से कौन से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताना, दो ही स्टेटमेंट है। अब अगर आपने ब्लू बेबी सिंड्रोम के बारे में कभी थोड़ा सा भी पढ़ा होगा, फेयरली आपको आइडिया होगा, it is a disease which is connected to blue bubble baby, sorry not blue baby, blue baby syndrome तो यार वो नाइट्रेट पॉइजनिंग की वजह से, उसकी वजह से वो टंग पे आ रहा है। ब्लू बेबी सिंड्रोम एक अलग सिंड्रोम है। ब्लू बेबी सिंड्रोम कब होता है? जब जब पानी के स्तर में बहुत ज़्यादा नाइट्रेट पोल्यूशन हो जाए, उसकी वजह से बच्चों का रंग नीला पड़ जाता है, तो उसकी उसको कहते हैं blue baby syndrome. But this is bubble baby syndrome, pardon me for that. Bubble baby syndrome एक रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर, लेकिन आपने बबल बेबी सिंड्रोम के बारे में कभी भी पढ़ा होगा, it is connected to immunodeficiency, यानी कि आपके इम्यून सिस्टम के साथ जुड़ा हुआ है, नॉट विद द डाइजेशन। तो ये तो आप गलत कर दोगे। अगर इम्यून सिस्टम के साथ जुड़ा हुआ है तो शायद इन्फेक्शन हो सकती है, बिल्कुल। तो इसका जवाब है टू ओनली।
अब बबल बेबी सिंड्रोम को हम लोग कहते हैं severe combined immunodeficiency syndrome, severe combined immunodeficiency syndrome. In fact इस पर्टिकुलर सिंड्रोम के ऊपर एक मूवी भी आ गई थी, उस मूवी का नाम था a boy in plastic bubble, 1976 में बनाई गई थी ये मूवी। सिंपल है, बबल बेबी सिंड्रोम में होता क्या है, बच्चे की बॉडी में ना बी सेल मिलेगा ना टी सेल मिलेगा, मतलब वो डेवलप ही नहीं होते। बी सेल क्या करता है, बी सेल एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है। टी सेल क्या करता है, टी सेल बैड सेल्स के साथ फाइट करता है, यानी कि इन्फेक्टेड सेल के साथ फाइट करता है। तो अगर बच्चे को, अगर बच्चे को वो, वो सेल ही नहीं है, इम्यूनो सेल्स ही नहीं है, तो भैया बीमारियां तो होंगी ना, इन्फेक्शन होंगी। तो उसके अंदर बहुत सारी इन्फेक्शन हो सकते हैं, निमोनिया हो सकता है, डायरिया हो सकता है, थ्रश इन्फेक्शन होते हैं, थ्रश इन्फेक्शन हो सकता है, माउथ के, माउथ का स्किन का फंगल इन्फेक्शन, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है। मतलब उसको बचा के रखना पड़ेगा। अब सवाल उठेगा, एक और सवाल मैंने अगर लिख दिया यहाँ पे, इस बबल बेबी सिंड्रोम का कोई क्योर नहीं है। ऑफ कोर्स यार क्योर नहीं है, बबल बेबी सिंड्रोम का क्योर तो है नहीं। सर ट्रीटमेंट है कि नहीं? कुछ ना कुछ ट्रीटमेंट तो होना चाहिए। क्या ट्रीटमेंट होगा? सिंपल है, अगर उसके बॉडी में, अगर उसकी बॉडी में आपको इम्यून सेल्स नहीं है तो इम्यून सेल्स प्रोवाइड कर देंगे, है ना, है कि ट्रीटमेंट हो सकता है। उसी के ट्रीटमेंट से जुड़ा हुआ एक और सवाल इधर, question number 52, monoclonal antibodies. Consider the following statements with reference to monoclonal antibodies. Monoclonal antibodies के बारे में थोड़ा सा देखिएगा। Monoclonal antibodies are laboratory produced molecules engineered to serve as substitute to antibodies. Correct statement ढूंढ निकालना है। पहला स्टेटमेंट तो परफेक्टली करेक्ट है। सेकंड है, monoclonal antibodies can restore, enhance, modify और mimic immune system, immune system's attack on cells that aren't wanted such as cancer cell. Perfect है, एकदम परफेक्ट है। तीसरा है, monoclonal antibody treatments for cancer does not cause any side effect. फर्जी है यार, मुझे लग रहा है, मतलब ऐसे पता तो चले ना मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज क्या है, does not cause any side effect बोल रहा है। देखो नॉर्मली कोई भी सिंपल से एक दवाई भी खा रहा ना उसका साइड इफेक्ट हो सकता है। अब ये तो यार मोनोक्लोनल एंटीबॉडी ट्रीटमेंट है, मतलब आपकी बॉडी में बाहर का सेल डाल रहे हैं तो शायद साइड इफेक्ट होगा कि नहीं, साइड इफेक्ट होगा ही होगा। तो I go with only two. और मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज दो-तीन सालों से चर्चा में है। कोविड नाइन्टीन के लिए भी एक ट्रीटमेंट बताया जा रहा था मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज, जहां पे नए एंटीबॉडीज बॉडी के अंदर हम लोग इंट्रोड्यूस कर देंगे जो कोरोना के स्पाइक प्रोटीन को ख़त्म करेगा। लेकिन अगेन थोड़ा सा रिसर्च ये भी पीछे जा-, हो चुका है, but in general monoclonal antibodies है क्या? लैबोरेटरी प्रोड्यूस्ड एंटीबॉडीज है, ये लैबोरेटरी प्रोड्यूस्ड मॉलिक्यूल्स है जो मेरे बॉडी के इम्यून सिस्टम को मिमिक करते हैं। देखो मेरे बॉडी में बी सेल है, मेरे बॉडी का बी सेल प्रोड्यूस करेगा क्या? मेरे बॉडी का बी सेल प्रोड्यूस करेगा एंटीबॉडी, एक तरह का प्रोटीन। अगर वो नहीं कर पा रहा है तो बाहर से दे दो। तो मोनोक्लोनल जो ट्रीटमेंट है ये हमारे बॉडी में इम्यून इम्यून मैकेनिज्म ट्रिगर करता है और बहुत सारे ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। It can be use for cancer treatment, but side effects can be there, some of which can be very, see side effects can be there, some of which can be very severe. In fact, in fact monoclonal antibodies का जो ट्रीटमेंट होता है कैंसर के लिए वो एक लास्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट करके दिया जाता है। नोट करना है, not a first line of treatment. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 53 पे चलते हैं। डीप के बारे में, DEEP. Consider the following statements with reference to DEEP, Diverse Epigenetic Epidemiology Partnership. काफी चर्चा का विषय बना हुआ है डीप भी, तो डीप के बारे में दो सवाल है। DEEP, Diverse Epigenetic Epidemiology Partnership is a groundbreaking integrated genomics and epigenomic study, genomics and epigenomic study to understand the diseases और genetics behind non-communicable diseases. Absolutely correct है, थोड़ा सा डाउट आ सकता है इस चीज पे, लेकिन it's good, it's correct. Okay. Second, CSIR, Center for Cellular and Molecular Biology, CSIR CCMB, is now a part of Diverse Epigenetic Epidemiology Partnership, DEEP. Perfectly correct है. This is a part of current affairs. आपने पढ़ा होगा, तो मुझे ढूंढ निकालना है करेक्ट स्टेटमेंट। तो मैंने देखा वन और टू दोनों करेक्ट है, तो I will go with both. ठीक है, तो ये जो डीप है, डाइवर्स एपिजेनेटिक एपिडेमियोलॉजी पार्टनरशिप, अलग-अलग इसके अंदर वर्ल्ड इंस्टीट्यूशंस इन्वॉल्व है जो जीनोमिक स्टडी करते हैं, नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस को रोकने के लिए कोशिश करते हैं, उसके साथ अभी जुड़ चुका है CSIR, Council for Scientific and Industrial Research India का जो सेंटर है CCMB, Cellular and Molecular Biology Centre, वो अभी जुड़ चुका है। ठीक है, अब इसमें जेनेटिक और एपिजेनेटिक होगा। जेनेटिक आप जानते हो, जैसे ये है डीएनए मॉलिक्यूल, डीएनए के एक पर्टिकुलर लोकस को मैं कहता हूँ जीन, है ना, ये जीन है या फिर जेनेटिक इंफॉर्मेशन है। एपिजेनेटिक मतलब a gene is made up of a nucleotide, है ना, पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड में क्या है? शुगर है, फॉस्फेट है और नाइट्रोजनस बेस है। तो एपिजेनेटिक मतलब जीन के अंदर वाली चीज जो है ना, जैसे अब if I am doing something to the nitrogen base, that is a epigenetic change. Genetic यानी कि जीन से रिलेटेड, एपिजेनेटिक मतलब उस जीन के अंदर उसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स है उसके बारे में। ठीक है, good, let's move on to next question 54। Question number 54।
Amyloidosis, consider the following statement with respect to amyloidosis. ठीक है, ढूंढ निकालना है कौन से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट है। एमाइलॉइडोसिस एक बीमारी है, उसके बारे में कुछ जानकारी दी गई यहाँ पे, पढ़ते हैं। Amyloidosis is a rare disease that occurs when a protein called amyloid builds up in the body. Perfect definition है ये, परफेक्ट डेफिनेशन है। Amyloidosis can impact any organs like heart, kidneys, spleen, nervous system, etc. Perfect है एकदम, ठीक है। The, if I have to find the correct answer, then I'll go with both 1 and 2. Amyloidosis एक बीमारी है जिसके अंदर एक bad protein, it's not a good protein, it's a bad protein, amyloid bad protein, ये डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है। स्पेशली अगर इवन, इवन ब्रेन वगैरह में भी डिपॉजिट हो सकता है, लिवर में डिपॉजिट हो सकता है, किडनी में डिपॉजिट हो सकता है। उसकी वजह से होगा क्या, जब वो प्रोटीन डिपॉजिट होता है उस पर्टिकुलर ऑर्गन का काम वो हैम्पर कर देता है। इमेजिन करो अगर ब्रेन के अंदर एमाइलॉइडोसिस हो गया, प्रोटीन डिपोजिशन हो गई और ब्रेन काम नहीं कर रहा है, तो कितनी प्रॉब्लम हो सकती है। It can lead to other problems, it can lead to epilepsy, it can lead to other nervous problems, many issues. ठीक है, चलिए आफ्टर डीप एंड अमाइलॉइडोसिस अगले सवाल पे चलते हैं। Question number 55। Question number 55 is connected to Havisure. I am quite sure कि आपने ये जरूर सुना होगा। I am quite sure that you must have heard about Havisure because it's a part of current affairs, है ना। करंट अफेयर्स में आपने जरूर सुना होगा। हैविश्योर के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं जिसमें से आपको जान बताना है कि कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। Okay, which of the following are correct statements. चलिए मैं पढ़ लेता हूं, आप भी थोड़ा सा इसको अटेम्प्ट करें। I will give you few seconds. Havisure vaccine is a two dose vaccine for children to protect them from hepatitis A. अगर आपने करंट अफेयर्स में इसको पढ़ा है तो बहुत आसान हो जाएगा। कुछ कुछ एरिया से जिसको फोकस करना है, हेपेटाइटिस ए, 2 डोज एंड बच्चों में करके, ठीक है। ये तीनों के तीनों सही है। हैविश्योर बच्चों के लिए एक 2 डोज का वैक्सीन है हेपेटाइटिस ए से बचाने के लिए। हेपेटाइटिस ए आप जानते हो लिवर बेस्ड डिसीज है, हेपेटाइटिस ए वायरस की वजह से होता है, हेप ए। सेकेंड स्टेटमेंट, तो नन तो इसमें गलत हो जाएगा, तीन ऑप्शन में पहुंच गया मैं। Havisure vaccine is developed by Serum Institute of India. फर्जी है यार, पूरा फर्जी, मैंने, मैंने पढ़ा हुआ है, मैंने पढ़ा हुआ है, ये करंट अफेयर्स मैंने पढ़ा हुआ है ना। सीरम इंस्टीट्यूट नहीं है, एक हैदराबाद बेस्ड इंस्टीट्यूट है, मैंने पढ़ा है उसके बारे में, इंडियन इम्यूनोलॉजिकल लिमिटेड करके है, तेलंगाना में आता है, इन हैदराबाद, उसने डेवलप किया है। आई थिंक, uh, दिसंबर 2023, जनवरी 2024 के आसपास की खबर होगी, क्वाइट श्योर कि आपने इसको देखा होगा। तो ऑल थ्री तो गलत हो जाएगा, है ना। Havisure vaccine can be administered to individuals at risk of exposure और traveling to regions with high hepatitis A prevalence, ठीक है। तो लॉजिकल स्टेटमेंट लग रहा है ना। अब मुझे पता है हैविश्योर बच्चों को दी जाती है, 2 डोज में दी जाती है, लेकिन यहाँ पे देखो हैविश्योर कैन बी, बहुत ही ओपन एंडेड स्टेटमेंट है। अगर पता भी नहीं होगा तो I can go for some sort of educated guess here, although do not rely on that. अगर करंट अफेयर्स अच्छे से पढ़ा है तो आप श्योर शॉर्ट बता सकते हो कि दिस इज करेक्ट करके। So this is not the answer, this is the answer. Statement है 1 एंड 3।
हैविश्योर vaccine Indian Immunological Limited company ने प्रोड्यूस किया है, हैदराबाद बेस्ड कंपनी है, बच्चों के लिए उसने बनाया है, लेकिन बच्चों के अलावा कोई एडल्ट भी हो, अगर स्पेशली वो हेपेटाइटिस ए के हाई प्रिवेलेंट रीजन में जा रहे हैं, अगर वो ट्रैवल कर रहे हैं, तो उन्हें भी ये वैक्सीन दी जा सकती है ताकि हेप ए से वो प्रोटेक्टेड रहे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 55। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 56 पे चलते हैं। डिसीज एक्स है ना, डिसीज एक्स भी काफी चर्चा का विषय रहा है। कुछ महीनों पहले W H O, World Health Organization ने हमें डराया था डिसीज एक्स के बारे में, आपको पता होगा। तो दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, उसमें से बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है करके, which of these are correct. First statement है, disease X is a term used to refer a hypothetical pathogen based disease और threat that can cause a major pandemic in future. Of course hypothetical है, है ना, हाइपोथेटिकल तो है, इसीलिए डब्ल्यू एच ओ ने डराया था। कोविड आ चुका है, आगे भी हमें थोड़ा सा सतर्क रहने की जरूरत है। Disease X could be could be due to a new agent, a virus, a bacterium, a fungus without any known treatment. Absolutely correct है। I'll go with both of these. क्योंकि डिसीज एक्स का मतलब ये, इसको नाम नहीं दिया ना, नाम नहीं, डिसीज एक्स है, एक हाइपोथेटिकल बीमारी है जो बड़ी खतरनाक हो सकती है, क्योंकि हम लोग अभी एक पैंडेमिक से गुजर चुके हैं, तो आगे आके भी पैंडेमिक्स आ सकते हैं जिससे हमें और भी प्रॉब्लम्स हो सकती है। ठीक है, राइट। टफ लग रहे हैं क्वेश्चंस क्योंकि करंट अफेयर्स में आ चुके हैं, थोड़ा टफ है, इसीलिए मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, रिपीट करो प्लीज़, वीडियो को पूरा अंत तक देखें, सभी के साथ शेयर करें जो भी UPSC सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि जिस किसी ने भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी समझ लो पढ़ा नहीं है, generally students they tend to neglect it, क्योंकि उन्हें लगता है कि पॉलिटी पे ज़्यादा फोकस कर ले तो ज्योग्राफी पे फोकस कर ले तो इकोनॉमी फोकस कर ले तो साइंस एंड टेक देख लूँगा, क्योंकि मैंने अपनी दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ लिया है मैंने बायोलॉजी, तो मैं कर लूँगा करके, but they tend to miss out on current affairs. इसीलिए ये जो 150 का सीरीज आपके लिए बनाया गया है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा वो, वो चांस रहेगा जहाँ पे आप करंट अफेयर्स से भी अवगत रहोगे, जो नई वाली चीज़ें आई हैं उनसे भी रहोगे, थोड़ा सा बेसिक सवाल भी आपको मिल ही रहे हैं। ठीक है, चलिए कंटिन्यू करते हैं। I hope you are finding it interesting. थोड़ा सा स्लो चलता है because generally मैं जब टीच करता हूँ तो I teach बड़े आराम से, स्लोली चलते रहते हैं, आपको भी टाइम मिलना चाहिए सॉल्व करने के लिए। तो let's move ahead to 57। Question number 57, golden rice के बारे में। गोल्डन राइस से जुड़े हुए कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, करेक्ट स्टेटमेंट कौन से? अभी तक इनकरेक्ट आया नहीं, पता नहीं क्यों, एक आध इनकरेक्ट वाले आगे होंगे ना। Golden rice is genetically modified to produce carotene, vitamin A and folic acid. Perfect है, तो मुझे पता है। हाँ, गोल्ड कलर का होता है, थोड़ा येलोइश कलर का होता है, लेकिन फोर्टिफाइड राइस है वो आप जानते हैं। In 2019 golden rice was approved for use as human food in India. पूरा का पूरा गलत है। इंडिया में देखो, मैंने आपको बताया इंडिया में जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स अलाउड नहीं है, केवल दो ही दो क्रॉप्स को अभी तक अनुमति दी गई है। एक है, एक है हमारा बीटी कॉटन, दूसरा है हमारा genetically modified mustard. Golden rice काफ़ी चर्चा में रहा है क्योंकि पिछले साल साउथ ईस्ट एशियन नेशंस में फिलीपींस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोमिनेंट कंट्री बनी है जिन्होंने गोल्डन राइस को अनुमति दी है उनके यहाँ पे कल्टीवेशन के लिए, उनके यहाँ इस्तेमाल के लिए भी। ठीक है, तो इसका जवाब आपको पता चल जाएगा, वन ओनली हो जाएगा। अभी जो गोल्डन राइस है, ध्यान रखना है, गोल्डन राइस जो है ना, इसके अंदर ना दो जगह से जीन्स आई हुई है, जो हम लोगों ने, हम लोगों ने अभी तक इसको इस्तेमाल नहीं किया है। ठीक है, तो गोल्डन राइस में ना दो, दो जगह से आई है डैफोडिल्स। एक तो डैफोडिल, आप जानते हो डैफोडिल फ्लावर है, है ना, daffodil. I think William Wordsworth का शायद एक पोएम भी होगा, if I am not wrong, although not a very big fan of poetry, but still थोड़ा बहुत जो कुछ भी कभी कभी पढ़ते हैं उसमें डैफोडिल्स। तो डैफोडिल से एक जीन लिया गया है और एरवीनिया बैक्टीरिया से एक जीन लिया गया। तो एक डैफोडिल से जीन लिया गया, एरवीनिया बैक्टीरिया से जीन लिया गया। इन जीन्स को इनकॉर्पोरेट किया है अगेन थ्रू एग्रोबैक्टीरियम टुमेफेसियंस ओनली, क्योंकि वही वेक्टर है, उसी वेक्टर से हम लोगों ने, हम लोगों ने इसको डाला है गोल्डन राइस में। तो इसका कलर होता है येलोइश गोल्डन कलर, इसीलिए इसको गोल्डन राइस कहते हैं। लेकिन ये फोर्टिफाइड राइस है जिसके अंदर high quantity of carotene, vitamin A, folic acid आपको मिलता है। स्पेशली एनेमिक रीजन में वगैरह काफ़ी इसका यूज हो सकता है। ठीक, चल आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 58, आसान सवाल है। Which one of the following outlines correctly the purpose behind the heat shock treatment in process of introducing recombinant DNA into bacterial cells? Bacterial, bacterial cell को heat shock treatment क्यों देते हैं? To sterilize the bacterial cells? नहीं यार, ये गलत है। To enhance the efficiency of DNA uptake by bacterial cells, okay. To slow down bacterial metabolism, नहीं। To induce mutations in bacterial cells, to induce mutation in bacterial, ये उद्देश्य नहीं है एक्चुअली। यहाँ पे रिकॉम्बिनेंट डीएनए के बारे में बताया, ये ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। I would go with B. अब देखो होता क्या है, बायोटेक्नोलॉजी में आपने जरूर देखा होगा कि मेरा जो बैक्टीरियल सेल है उसके अंदर एक प्लाज्मिड है। सबसे पहले मैं इस प्लाज्मिड को बाहर निकालूंगा, करेक्ट है सर? इस प्लाज्मिड को बाहर कैसे निकालते हैं? मैंने आपको बताया था, alkaline lysis solution, alkaline lysis treatment इस्तेमाल करते हैं। तो लाइसिस मतलब क्या होता है, इस पर्टिकुलर सेल का सेल वॉल खत्म हो जाएगा, इसके सारे पार्ट्स खत्म हो जाएंगे, केवल और केवल प्लाज्मिड लेंगे। अब इस प्लाज्मिड के ऊपर हम लोग रेस्ट्रिक्शन एंजाइम इस्तेमाल करते हैं। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम इस्तेमाल करेंगे तो प्लाज्मिड के ऊपर कट लगाएंगे, जो भी डिजायर्ड जीन है उसको यहाँ पे इनकॉर्पोरेट करेंगे। तो मैंने एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया, मैंने रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया, अभी रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन गया मेरा, जिसके अंदर एक नया जीन है, ओके। तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करेंगे, लाइगेशन एंजाइम्स होंगे, लाइगेसेस, उससे हम लोग जोड़ेंगे।
अब इस प्लाज्मिड को मुझे पहुंचाना है बैक्टीरिया के अंदर वापस। शायद उस बैक्टीरिया के अंदर एक और प्लाज्मिड भी होगा, I am not worried about that, but what I am bothered right now is I want, I want to introduce this into this particular bacteria. अब ये कैसे होगा? इसके लिए अलग-अलग ट्रांसफॉर्मेशन के मेथड इस्तेमाल करते हैं। आपने ट्रांसफॉर्मेशन को सुना होगा, जहां पे बैक्टीरिया को थोड़ा सा प्रेशर देते हैं, यानी कि बैक्टीरिया को किसी तरह का किसी एक वेरिएबल से उसको टेंशन में लाते हैं। बैक्टीरिया को खतरा होना, डर लगना चाहिए कि भाई मैं खत्म होने वाला हूं। तो कैसे करेंगे? एक तो हीट शॉक दे सकते हैं, हीट शॉक, थर्मल शॉक या फिर हीट शॉक कहते हैं उसको, प्रेशर हो गया, वाटर प्रेशर हो, किसी भी चीज़ से, but heat shock is one of the, the best kind of method which is used for manipulation. Heat shock देंगे, थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ाएंगे, हीट शॉक देंगे, तो इस बैक्टीरिया को लगता है भाई बहुत अभी, अभी, अ, आई, आई मे not survive. तो अगर if it thinks it may not survive, तो this is going to accept this plasmid, इसकी एक्सेप्टेंस बढ़ जाती है, तो ये प्लाज्मिड एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है, क्योंकि उसको बचना है करके। That is the basic. बहुत ही क्रूड लैंग्वेज में बताया, जितनी क्रूड लैंग्वेज में बताया उससे ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस इन्वॉल्व है, but this is the idea. Okay, चलिए आगे बढ़े, 57, 58, 59 पे चलते। क्वेश्चन नंबर 59 एनसीईआरटी बेस्ड है, I don't think it's current affairs based, but चलो पढ़ लेते हैं। Consider the following statements. Cells release interferon during a bacterial infection. Second statement, interferon directly interferes with the virus ability to reproduce. कौन से कौन से करेक्ट है बोल रहा है। अब देखो, अगर मुझे पता भी नहीं है ना, आपने पढ़ा तो होगा इंटरफेरॉन क्या करता है। Interferon generally viral, viral infection के दौरान रिलीज होता है, not bacterial infection. तो ये बैक्टीरियल बता रहे गलत है, this is wrong. Interferon directly interferes with virus ability to reproduce, yes absolutely correct है ये, ये टू ओनली इसका आंसर होगा। अब ये आपने देखा होगा हमारे बॉडी के अंदर एक इम्यून सिस्टम है, बैक्टीरिया के मैं उसको डायरेक्टली खत्म कर सकता हूँ, मेरे पास, अ, बी सेल है, टी सेल है। वैसे वायरल इन्फेक्शन हो गया तो वायरल इन्फेक्शन में होता क्यों है? वायरस ने मेरे किसी सेल के ऊपर कब्जा कर लिया, करेक्ट। वायरस को जिंदा रहने के लिए यार होस्ट चाहिए, उसको एक सेल चाहिए, उसने मेरे सेल के ऊपर कब्जा किया, तो टी सेल काम करेगा। टी सेल से पहले you do understand interferon is one of the solutions. Interferon मेरे बॉडी में रिलीज होता है इमीडिएटली, क्यों? क्योंकि अब मुझे पता है कि मेरा एक सेल इन्फेक्टेड है, अब इस सेल से और भी इन्फेक्शन बढ़ाने की कोशिश करता है वायरस। तो इंटरफेरॉन क्या करता है? इंटरफेरॉन क्या करता है? इंटरफेरॉन एक तरह का मेरे इम्यून सिस्टम का एक नेचुरल रेस्पॉन्स है। इंटरफेरॉन जैसे ही रिलीज हुआ, ये इस इन्फेक्टेड सेल के अगल-बगल वाले सेल्स में जाएगा और बोलेगा भैया तुम अपना प्रोटीन प्रोडक्शन बंद करा दो, या फिर तुम खुद ही खत्म ही हो जाओ, तुम सेल ही खत्म हो जाओ। क्यों? क्योंकि वायरस वाला सेल आ रहा है, वो अटैक कर सकता है। या फिर जैसे आप इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर दो, आप इस पर्टिकुलर सेल पे एक एंटीबॉडी आ जाएगी वायरस से जो बचा लेगी, या फिर आप सीधे-सीधे गो फॉर एपोप्टोसिस मतलब सेल ही खत्म हो जाओ, खुद ही खत्म ही हो जाओ, टेंशन ही नहीं है। या फिर आरएनए या फिर प्रोटीन सिंथेसिस कम कर दो, क्योंकि वायरस आ रहा है और वायरस आपका ही सारा का सारा जो सेल का पार्ट्स है उसको इस्तेमाल करेगा खुद को, खुद की कॉपीज बनाने के लिए। So try to stop it करके, इंटरफेरॉन। ओके, इंटरेस्टिंग आइडिया। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 60 पे। क्वेश्चन नंबर 60 है जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट के बारे में। हम क्वाइट श्योर कि आपने इसके बारे में पढ़ा जरूर होगा। जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट पिछले एक डेढ़ साल से, इनफैक्ट 2020 से ही खबरों में है। अभी फिलहाल कुछ महीनों पहले तो ये काफ़ी खबरों में था। बात करते हैं इसके बारे में। कितने स्टेटमेंट करेक्ट है ढूंढ निकालना है। चलो okay. Department of biotechnology in India is responsible for Genome India project. ठीक है, एब्सोल्युटली करेक्ट है। Ministry of science and tech के अंदर डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी है जो इस प्रोजेक्ट को, इस प्रोजेक्ट की देखरेख करता है। Genome India project aims to sequence 1 lakh Indian genomes. 1 lakh Indian genomes, यार मैंने न्यूज़ में पढ़ा था 1 लाख तो नहीं है, ये मुझे लगता है कि 10,000 है ना, 10,000 है ना, तो ये गलत है, तो नन भी चला गया, ऑल थ्री भी चला गया। ठीक है। Genome India project involves collaboration of 20 institutions across India and is being led by Centre for Brain Research at IISc Bengaluru. Perfect है ये भी। So I will go with only 2, answer is 1 and 3। अब अगर आप जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट के बारे में बात करें, जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट में 20 से भी ज़्यादा इंस्टीट्यूशन लगे हैं। पहले शुरुआत में 20 थे, अभी 22 पार्टनर इंस्टीट्यूशन है। डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी इसको इनिशिएट करता है, उसके ओवरऑल गाइडेंस के अंडर चलता है और ये कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे 10,000 इंडियंस का जीनोमिक डेटा जो है उसको मैप करने वाला है, मैप कर चुके हैं ऑलरेडी। डीबीटी ने हाल ही में कुछ ही दिनों पहले, मैं कहूँगा पिछले महीने ही अनाउंस कर दिया है कि हमारा जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, गुड। ओवरऑल आप जानते हो कि हमारा इंटेंशन क्या है। इंटेंशन क्या है कि इंडियन, इंडियन जीनोम को स्टडी करें। मेनली हम लोग डिसीजेस की स्टडी करना चाहते हैं, डिसीजेस की, डिसीजेस के खिलाफ लड़ने के लिए काफ़ी हमें इंफॉर्मेशन मिल सकती है, उसके लिए हमारा उद्देश्य भी है under the Genome India project. Next question, organoid के बारे में। ठीक है, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं ऑर्गेनॉइड्स के बारे में, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है। चलिए बात करते हैं। पहला वाला स्टेटमेंट है organoids are ultra small self assembled three dimensional tissue cultures that are derived from stem cells. Okay, stem cells, organoids. Okay, second है organoids can be created from pluripotent stem cells and adult stem cells by simulating the biological, sorry, biochemical and physical characteristics of tissue development and homeostasis.
दोनों ही statement basically organoid based treatment के बारे में आपको इंफॉर्मेशन देते हैं। दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, both 1 and 2 is the correct answer. अभी जो ऑर्गेनॉइड है, ऑर्गन नहीं है, ऑर्गेनॉइड। आप जानते हो स्टेम सेल क्या होता है? स्टेम सेल ऐसा सेल होता है जो किसी भी दूसरे सेल में परिवर्तित हो सकता है, स्पेशली प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल हो तो 80 टू 90 स्टेम सेल में परिवर्तित हो सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, या तो प्लूरिपोटेंट सेल्स लेंगे या फिर अडल्ट स्टेम सेल्स लेंगे और उनकी कल्चर करते हैं, उनकी कल्चर करते हैं। जब आप उसको कल्चर करोगे तो स्पेसिफिकली डिफरेंट तरह के सेल्स ये बन जाएँगे, डिफरेंट तरह के ऑर्गेनॉइड से बन जाएँगे। अब ये ऑर्गन नहीं है लेकिन ऑर्गेनॉइड कहते हैं क्योंकि ये उस ऑर्गन का एक तरह का एक छोटा सा भाग बन जाएगा, उसीलिए उसको टर्म इस्तेमाल करते हैं organoid. A stem cell can turn into intestinal organoid, heart based organoid, cardiac organoid, liver organoid, blood organoid, blood vessel organoid, brain organoid. ये नया ट्रीटमेंट मेथोडोलॉजी इवॉल्व हुआ है, ऑर्गेनॉइड्स। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, क्वेश्चन 62। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। थोड़ा सा मैं बाहर जा रहा हूं स्क्रीन के पढ़ने के लिए यहाँ पे। Consider the following statements. 3D bioprinting is the utilization of 3D printing techniques to combine cells, growth factors, bioinks and biomaterials. 3D bioprinting utilizes a layer-by-layer method to deposit materials known as bioinks to create tissue-like structures. 3D bioprinting can be used in environmental remediation application. देखो 3D bioprinting का डेफिनेशन ही बताते हैं ये दोनों। करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है। थर्ड वाले में थोड़ा सा डाउट आ सकता है कि 3D bioprinting can be used in environmental remediation application, बिल्कुल एप्लीकेशन हो सकता है। अब ये 3D प्रिंटिंग आप जानते होंगे, 3D प्रिंटिंग के आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे। रिसेंटली एक वीडियो मैंने देखा था, एक सिमुलेशन वीडियो था जहां पे नासा प्लान कर रहा है आगे चल के शायद अगले 10 सालों में 15 सालों में चाँद के ऊपर वो एक स्टेशन बनाने वाले हैं और उस स्टेशन को वो पूरा का पूरा 3D प्रिंट करने वाले हैं। तो 3D जनरल प्रिंटिंग क्या होता है? 3D जनरल प्रिंटिंग क्या होता है कि भाई आप उसमें मटेरियल दो, मटेरियल को लेयर बाय लेयर डालकर आप बिल्ड करोगे, करेक्ट? उसको बोलते हैं बेसिक 3D प्रिंटिंग। जैसे बेसिक 3D प्रिंटिंग क्या होता है, इंजीनियरिंग एप्लीकेशन के लिए इस्तेमाल कर लोगे आप, इंजीनियरिंग एप्लीकेशन के लिए इस्तेमाल कर लोगे, है ना। लेकिन बायो प्रिंटिंग की जब आप बात करो, बायो प्रिंटिंग की जब बात करो, जो मटेरियल होगा उसी को हम लोग बायो इंक कहते हैं, बायोलॉजिकल इंक। तो बायोलॉजिकल इंक से लेयर बाय लेयर मैं बिल्ड करूंगा, कोई तरह का टिश्यू बिल्ड कर सकता हूं, कोई तरह का ऑर्गन बिल्ड सकता हूं। अगेन फ्यूचरिस्टिक आइडिया है जहां पे I can go for cell based treatment, है ना, सेल बेस्ड ट्रीटमेंट, इवन, uh, इवन हम लोग डिफरेंट टिश्यूज़ को बिल्ड कर सकते हैं, डिफरेंट टिश्यूज़ को बिल्ड कर सकते हैं, मेडिकल एजुकेशन में इस्तेमाल होगा, आगे चल के रिसर्च में इस्तेमाल हो जाएगा, है ना। तो जैसे थ्री डी प्रिंटिंग था, उससे आज मैं केवल टिश्यू की बात करूँ, शायद आगे चल के I may be able to build even a complete organ, maybe, right? So interesting aspects, three D, three D printing, three D bio printing, not just three D printing, three D bio printing. अब बायो प्रिंटिंग मतलब it uses tissue, it uses bio ink to build tissue like structures, ठीक है। ऑर्गेनॉइड्स और थ्री डी बायो प्रिंटिंग के बाद चलते हैं आगे माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए डिसीज के बारे में बात करने के लिए। I am quite sure कि आप सभी ने इस चीज़ को पढ़ा जरूर होगा, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए डिसऑर्डर्स या फिर माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए डिसीजेस के बारे में। Mitochondrial DNA disease is a group of disorders caused by inherited mitochondrial dysfunction. Okay, second statement. Mitochondrial DNA disorder are inherited from mother side only. Okay, mitochondrial DNA disorder can cause neuromuscular problem. कौन से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट देने हैं? अगर आप देखोगे statement is correct, this statement is also correct and this is also correct. Mitochondrial DNA disorder mother के साइड से इनहेरिट होके आता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम सभी के बॉडी के अंदर केवल माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए जो है मदर साइड से ही आता है। Father's mitochondrial DNA never enter, never enters into the fertilized cell या फिर जाइगोट में कभी एंटर नहीं होता है। और माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए, अब सबसे पहले हम जो माइटोकॉन्ड्रिया है किसी भी सेल में सर्कुलर डीएनए होता है माइटोकॉन्ड्रिया का, तो इस सर्कुलर डीएनए में there are approximately 37 jeans जो हम लोग केवल और केवल मदर साइड से इनहेरिट करते हैं, only from the mother side. अब माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के साथ अगर कुछ दिक्कत हो जाए, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए का अगर कोई डिसऑर्डर हो जाए, सर किस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है? किस तरह की प्रॉब्लम होगी यार? माइटोकॉन्ड्रिया का काम क्या है? It is called as power house of cell. तो अगर माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के साथ प्रॉब्लम है, something connected to the power house of your cell, मतलब कुछ एनर्जी रिलेटेड इशू हो सकता है, आपके मसल्स वीक हो सकते हैं, नर्वस सिस्टम वीक हो सकता है, हार्ट वीक हो सकता है, आपकी आँखें तक वीक हो सकती है, anything. Basically it can lead to neuromuscular problems as well. So all the three are correct answers for this. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 64 पे चलते हैं। आसान है, question number 64 is DNA cloning. DNA cloning is a molecular biology technique that makes many identical copies of a piece of DNA. rDNA यानी कि recombinant DNA technique can be used for DNA cloning. DNA cloning का डेफिनेशन दिया हुआ है, आसान है, this is easy question.
R D N A technique can be use for DNA cloning, absolutely, why can't we use it, we can use it, दोनों ही चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। तो डीएनए की कॉपी बनाने के लिए रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते। We can make use of R DNA technology for DNA cloning as well. Recombinant DNA technology के बहुत सारे इस्तेमाल है, प्रोटीन प्रोड्यूस कर सकते हैं, ग्रोथ हार्मोन प्रोड्यूस कर सकते हैं, किसी तरह का एंटीबॉडी प्रोड्यूस कर सकते हैं, इवन जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में हम लोग क्रिस्पर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, right. So many things can be done. It can be used for many therapeutic uses, it can be used for gene cloning as well, it can be used for, uh, production of genetically modified crops, it can be used for production of so many things, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे ये जो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए डिसऑर्डर है, इसका सॉल्यूशन है थ्री पेरेंट बेबी। आपने जरूर इस चीज को पढ़ा होगा। थ्री पेरेंट बेबी में मदर, मदर साइड से जो डिफेक्टिव माइटोकॉन्ड्रिया है हम लोग वो यूज नहीं करेंगे। बेसिकली मदर और फादर, मदर और फादर से जे-, जेनेटिक इंफॉर्मेशन, क्रोमोसोमल इंफॉर्मेशन हम लोग लेंगे। जो फर्टिलाइज्ड न्यूक्लियस होगा उसको हम लोग एक डोनर के एग में हम लोग इनकॉर्पोरेट कर देंगे। मतलब जो डिफेक्टिव माइटोकॉन्ड्रिया है उसको हम लोगों ने हटा दिया और जो आपका प्रॉपर माइटोकॉन्ड्रिया है from a mother, that is ultimately the one in the progeny, in the child, ठीक है। Three parent baby is a solution to mitochondrial DNA disorders. चलिए आगे बढ़ते हैं। मॉलिक्यूलर फार्मिंग से जुड़ा हुआ एक सवाल है, करंट अफेयर्स का भाग ही है, काफी चर्चा का विषय था molecular farming. Consider the following statements about molecular farming. कौन से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है आपको बताना है। पहला स्टेटमेंट है molecular farming is the production of pharmaceutically important and commercially valuable proteins in plants. Proteins in plants. Okay. Molecular farming is used to provide a safe and affordable means of mass production of recombinant pharmaceutical protein. अब यहाँ पे मास प्रोडक्शन पे क्वेश्चन मार्क डाला जा सकता है, but both of them are correct actually. Molecular farming is the production of pharmaceutically important, commercially valuable proteins in plants. Molecular farming can be used to produce plant proteins. जो आप देखिए प्रोटीन का मार्केट ही काफी बड़ा हो चुका है, तो प्लांट से प्रोटीन प्रोड्यूस कर लो, it's called as molecular farming. इसी तरह का एक बहुत ही सिमिलर क्वेश्चन है एडिबल वैक्सीन्स के बारे में। अब ये एडिबल वैक्सीन क्या होते हैं नोट करना है। एडिबल वैक्सीन के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए। Edible vaccine are genetically modified crops that contain antigens for specific disease. Perfect है, this is the definition of edible vaccine only. Edible plant based vaccine कि मैंने उस प्लांट को जेनेटिकली मॉडिफाई कर दिया, अब उसके अंदर जब मैं उस प्लांट को कंज्यूम करूंगा या फिर उसके किसी पार्ट को कंज्यूम करूंगा, शायद पत्ता हो सकता है, शायद रूट हो सकता है, स्टेम हो सकता है, शायद ड्राइड लीव्स हो सकते हैं, when I consume it an antigen is produced.
Edible vaccines offer many benefits over traditional vaccines due to low cost of manufacturing. Of course, true. Many benefits will be offered, including low cost. Third one, edible vaccines are completely safe as there are no negative side effects. पढ़ के ही फर्जी लग रहा है ना, थोड़ा सा पढ़ के ही फर्जी लग रहा है, सीधे सीधे बोल रहे हैं नो नेगेटिव साइड इफेक्ट। देखो मैं तो कहता हूँ यार सबसे अच्छा है कि अपनी बॉडी को मेंटेन करो। अगर फिट नहीं है मेडिसिन लेना पड़ेगा, अगर मेडिसिन लोगे इसका मतलब बॉडी पे अगर कुछ ना कुछ इफेक्ट होगा, कोई ना कोई साइड इफेक्ट हो सकता है। This is absolutely wrong. So 2 only, 1 and 2। Okay good. अब यहाँ पे अगर आप देखो दोनों मॉलिक्यूलर फार्मिंग, मॉलिक्यूलर फार्मिंग में करते क्या है, मॉलिक्यूलर फार्मिंग में, मॉलिक्यूलर फार्मिंग में प्लांट सेल जो है, प्लांट सेल से हम लोग एक्सट्रैक्ट करेंगे, प्लांट जीनोम से एक्सट्रैक्ट करेंगे एक तरह का केमिकल, एक तरह का प्रोटीन, जिसको हम लोग फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट में इस्तेमाल करेंगे। इसको बोलते हैं मॉलिक्यूलर फार्मिंग। तो मास लेवल पे प्लांट से हम लोग निकाल सकते हैं एक पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर केमिकल, एक पर्टिकुलर प्रोटीन, जिसको हम लोग फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में इस्तेमाल करेंगे। एडिबल फार्मिंग एक बहुत ही सिमिलर काइंड ऑफ आइडिया है, जहां पे आप प्लांट को सबसे पहले जेनेटिकली मॉडिफाई करोगे, जेनेटिकली मॉडिफाइड करने के बाद उसको कल्चर करोगे, कल्चर करने के बाद उसका सैपलिंग निकलेगा, जो सैपलिंग आएगा उसके हम लोग सीड्स भी डेवलप कर सकते हैं या फिर उसको डायरेक्टली कंज्यूम भी कर सकते हैं। एडिबल वैक्सीन डायरेक्टली भैया एडिबल वैक्सीन है मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, शायद उसका पत्ता मैं खा लूँ, शायद उसका फल मैं खा लूँ, शायद उसकी जड़ें रूट्स खा लें, कुछ भी ले लो, है ना, इस तरह की चीज़ें। That is the edible vaccine. Okay good, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 पे चलते हैं। Consider the following statements. Stem cell के बारे में सवाल है, तीन स्टेटमेंट है। Stem cells are undifferentiated और partially differentiated cells that can change into various types of cells. Absolutely correct है, डेफिनेशन वही है। Pluripotent stem cells can be collected from umbilical cord. Perfect. Third one, totipotent stem cells can be collected from mature bone marrow. पूरा का पूरा फर्जी है, absolutely nonsense kind of a statement. ठीक है, तो करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है, तो मैंने टिक कर दिया 1 और 2 करेक्ट है, तो answer would be this 1, 2, बाकी गलत है। क्यों? अब देखो स्टेम सेल होते क्या है। Let me just have a sip of water before I tell you what is stem cell. Let, let me just have a okay. Stem cell होता क्या है? You do know stem cell. Stem cell एक ऐसा सेल है जो हमारे बॉडी के बहुत सारे दूसरे सेल्स में परिवर्तित हो सकता है। अब स्टेम सेल सर कितने प्रकार के होते हैं? स्टेम सेल होता है, एक होता है टोटीपोटेंट। टोटीपोटेंट मतलब it can literally transform into any cell.
ठीक है, टोटीपोटेंट स्टेम सेल हम लोग ज्यादा एक्सट्रैक्ट कर नहीं पाते, लेकिन इसका एग्जाम्पल एक ही मिलेगा, zygote. That is why it has very limited utility. Totipotent stem cell का एग्जाम्पल है zygote. It can transform into every cell. Testing तो कर नहीं सकते। We have something called as pluripotent stem cell. अब प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल जो है, this can become many cells in your body, यानी कि एक सेल अलग-अलग तरह के सेल बनने में क्षमता रखता है, around 80 to 90 different kinds of cell. For example pluripotent stem cell अगर है, वो शायद मेरा लिवर का सेल बन सकता है, मेरे हार्ट का सेल बन सकता है, मेरे ब्रेन का सेल बन सकता है, वो शायद नेफ्रॉन बनेगा, न्यूरॉन बनेगा, शायद एल्वियोलाई, कोई भी सेल बन सकता है, basically any cell. Pluripotent stem cells हमें मिलते कहाँ पे? प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल्स आपको मिलेंगे अम्बिलिकल कॉर्ड में, या फिर, या फिर आपको एम्ब्रियोनिक सेल्स, या फिर आपके प्लेसेंटा से भी मिल जाएंगे, या फिर even you can find it from amniotic fluid. Amniotic fluid से भी आपको प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल मिल जाएंगे। सर एक और तरह के सेल होते हैं जिसको हम लोग मल्टीपोटेंट कहते हैं। अब ये मल्टीपोटेंट तो हमारे बॉडी में मिल जाएंगे। Multipotent stem cell you can find it in adult body as well. जैसे हमारे यहाँ पे बोन मैरो है, बोन मैरो में मल्टीपोटेंट मिलते हैं। मल्टीपोटेंट का मतलब क्या है, एक स्टेम सेल जो है it can transform into say 8 to 9 10 types of cells. जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरा, मेरा जो बोन मैरो का सेल है वो शायद आरबीसी बन जाएगा, शायद डब्ल्यूबीसी बनेगा, डब्ल्यूबीसी में भी शायद न्यूट्रोफिल बन सकता है, शायद लिम्फोसाइट बन सकता है, शायद बी लिम्फोसाइट बनेगा, टी लिम्फोसाइट बनेगा, I don't know, शायद इओसिनोफिल बनेगा, शायद बेसोफिल बनेगा, शायद न्यूट्रोफिल बनेगा, right. So we have, we have different kinds of multipotent cells, ठीक है, right. So I hope you got it right. Answer is B, 1 2। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, माइक्रोबियल फ्यूल सेल पे चलते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट है, करंट अफेयर्स में आपने इसको पढ़ा होगा माइक्रोबियल फ्यूल सेल के बारे में। कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, करेक्ट स्टेटमेंट को आपको ढूंढ निकालना है। Microbial fuel cells are devices that use bacteria as catalyst to oxidize organic and inorganic matter and generate current. Absolutely current, correct statement है। माइक्रोबियल फ्यूल सेल का मतलब यही। Second statement, microbial fuel cell can make desalination of sea water possible without any external electrical sources. ठीक है, अगर आपने माइक्रोबियल फ्यूल सेल के बारे में पढ़ा होगा, ये एक पोटेंशियल एप्लीकेशन बताया जा रहा है, it can, yes in future it may work. Third statement है microbial fuel cell does not require any external source of power. ये पूरा गलत है, अभी फिलहाल, अभी फिलहाल वी नीड इट। देखो ये दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट लग जाते हैं, आपको लगता है कि सर ये कैसे हो रहा है। ये पोटेंशियल माइक्रोबियल फ्यूल सेल का सॉल्यूशन बताया गया आगे, माइक्रोबियल फ्यूल सेल की वजह से potential application, not solution, potential application.
कि आगे चल के डीसैलिनेशन कर सकता है without any source of power, आगे चल के विदाउट एनी एक्सटर्नल सोर्स। अभी फिलहाल, अभी फिलहाल जितने भी फ्यूल सेल हम लोग इस्तेमाल करते हैं, जितने भी fuel cell, sorry microbial fuel cell हम लोग इस्तेमाल करते हैं, वहां पे you do need, you do need some sort of electrical source, power source अभी जरूरत पड़ती है। यहां पे हम लोग बैक्टीरिया को एक कैटलिस्ट के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि वो अभी फिलहाल इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर दे। ठीक है, तो अभी फिलहाल we do need right now microbial fuel cell, it does not require any external source of power बता रहा है। अभी फिलहाल वो गलत है, right now it is wrong, but possibly in future we might see a lot of application. Microbial fuel cell के ऊपर बहुत सारी रिसर्च चल रही है, इसको, इसके बारे में बहुत सारी खबरें आ रही है, तो उसको नोट कर लीजिएगा थोड़ा सा। And, uh, I hope this was a little tough question, मैं कहूँगा अगर पढ़ा है तो अच्छा है, but overall a very important topic for you. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 69, तीन टर्म्स दिए गए हैं, इनमें से कौन से टर्म्स करेक्टली मैच्ड है ये पूछा है ना। Consider the following statement. First one, bioprospecting. Bioprospecting, process of discovery and commercialization of new products based on biological resources. Okay. Second one, biopiracy. Biopiracy is use of bioresources by multinational companies and other organizations without proper authorization. ये तो सही है यार, ये तो, ये तो मुझे पता है, मतलब डेफिनेशन ही यही है। Biomining, a technique of extracting metals from ores and other solid metals, typically using prokaryotes or fungi. ठीक है, बायोमाइनिंग तो है ही डेफिनेशन ही। बायोप्रोस्पेक्टिंग का डेफिनेशन भी यही है कि भैया discovery and commercialisation of new products, prospecting करनी है बायोलॉजिकल बेस्ड रिसोर्सेज को इस्तेमाल करके, तो बिल्कुल सही है। Any, any product which is based on, uh, biological resources, उसको हम लोग पोटेंशियली स्कावर करेंगे, बायोप्रोस्पेक्टिंग वही है। तो all the three are correctly paired, correctly matched. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इम्यूनिटी से जुड़ा हुआ सवाल है। Consider the following statements. First statement कह रहा है active immunity results when an individual is exposed to an infection. Second statement, passive immunity results when a person is given antibodies to a disease rather than producing them through his or her own immune system. Okay, active immunity कौन से कौन से करेक्ट है बताना है, थोड़ा सा समय लीजिएगा, अटेम्प्ट कीजिएगा। Active immunity results when an individual is exposed to an infection. Passive immunity results when a person is given antibodies. तो चलिए दोनों सही है। अब यहाँ पे आपको ध्यान देखना है, एक्टिव इम्यूनिटी बॉडी में दो तरह की हो सकती है। एक्टिव इम्यूनिटी बॉडी में दो तरह की हो सकती है। मेरे बॉडी में एक्टिव इम्यूनिटी दो तरह की हो सकती है। कैसे हो सकता है? एक तो भैया मेरे बॉडी के अंदर इनबिल्ट हो सकती है वो, जिसको हम लोग इनेट इम्यूनिटी कहते हैं, या तो मैं उसको एक्वायर भी कर सकता हूं, नॉट एन इशू, ठीक है, नॉट एन इशू।
अब पैसिव इम्यूनिटी भी मेरी, मेरे लिए दो तरह की हो सकती है, दो तरह से। एक तो भैया जैसे आ, हम, हम लोग जैसे अब बच्चों में, बच्चों में पैसिव इम्यूनिटी तो होती है, you do understand. बच्चों के अंदर अब जब बच्चा पैदा होता है तो कहा जाता है बच्चे को ना माँ का दूध पिलाना चाहिए छः महीने तक। क्यों? माँ का दूध which is also called colostrum, उसके अंदर बहुत सारी एंटीबॉडीज होती हैं, तो पैसिव इम्यूनिटी तो है फंडा वो। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने पढ़ा मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज करें, क्या था मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज? वो पैसिव इम्यूनिटी का कॉन्सेप्ट ही तो है वो। भाई बॉडी अगर इम्यून सिस्टम या इम्यून सेल्स प्रोड्यूस नहीं कर पाता तो बाहर से दो ना, क्या टेंशन है। वही तो है active immunity. Yes we see active immunity, it can be natural, it can be artificial, जैसे कि वैक्सीनेशन करके। ये जो डेफिनेशन दिया हुआ है ये एक्वायर्ड इम्यूनिटी का है, तो that is also part of active immunity. ध्यान रखना है, एक्टिव इम्यूनिटी मतलब मेरे, मेरा इम्यून सिस्टम खुद काम करेगा, पैसिव इम्यूनिटी मतलब मेरे इम्यून सिस्टम को मिमिक करूंगा बस मैं, ठीक है। तो पैसिव इम्यूनिटी में भी you do have जैसे mother's milk is one of the example, और you can give artificial antibodies etcetera, जैसे कि मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज जो हम लोगों ने थोड़ी देर पहले पढ़ा, ठीक है। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझ जाइए उसको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। CAR T cell therapy, CAR T cell का डिस्कशन या फिर उसके ऊपर खबरें काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट हो चुकी हैं। कैंसर ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है कार टी सेल्स को, ये हम लोगों ने पढ़ा है। कार टी सेल थेरेपी के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना। CAR T cell therapy uses T cells that are genetically engineered to treat cancer. Perfect है, एकदम perfect. Normal T cells are modified to incorporate CAR protein to recognize cancer cells and destroy them. यही तो भैया ट्रीटमेंट का मेथड है। ये क्या है, बहुत ही ईजी था यार। देखो कार टी में किया क्या जाता है, समझ लो अभी, अब ये मैं हूं, है ना, मैं हूं, मुझे कैंसर हो चुका है, इमेजिन कर लो हाइपोथेटिकल सिनेरियो। तो जब कैंसर हो गया, टेक्निकली होना क्या चाहिए, मेरा बॉडी उस कैंसर सेल को खत्म करना चाहिए। मेरे बॉडी में इम्यून सिस्टम है, मेरे इम्यून सिस्टम में टी सेल है, मेरा टी सेल उस पर्टिकुलर सेल को खत्म करना चाहिए, लेकिन कर नहीं पा रहा। तो आप क्या करेंगे, तो मेरे बॉडी से मैं टी सेल लूंगा, है ना, मैंने मेरे बॉडी से टी सेल एक्सट्रैक्ट किया। अब इस टी सेल को मैं मॉडिफाई करूंगा। कैसे मॉडिफाई किया सर? जेनेटिकली मॉडिफाई कर सकते हैं। कैसे? क्रिस्पर टेक्नोलॉजी आ चुका है, क्रिस्पर को इस्तेमाल करके इस टी सेल के अंदर मैंने एक नया जीन डाला। वो जीन क्या करेगा, वो जीन इस टी सेल के ऊपर, इस टी सेल के ऊपर एक प्रोटीन का लेयर प्रोड्यूस करेगा। क्या प्रोटीन प्रोड्यूस करेगा? CAR protein, this called CAR protein, chimeric antigen receptor protein produce करेगा। अब जब ये chimeric antigen receptor, receptor produce किया हुआ टी सेल मुझे मिला, तो मैं इस टी सेल को कल्चर कर लूंगा, इसके बहुत सारी कॉपीज बना लूंगा और बहुत सारी कॉपीज मैं अपनी बॉडी में इंजेक्ट करूंगा।
अब क्या है मेरी बॉडी के अंदर, I have chimeric antigen receptor T cells जो कैंसर सेल को ढूंढ ढूंढ के मारेंगे, है ना। That is the basic idea, ठीक है। सो अ रिलेटिवली इजी क्वेश्चन है उससे। चलो अगला सवाल, question 72, consider the following statements. Biosimilar के बारे में कुछ है यहाँ पे, है ना। अब नोट करना है कौन सा कौन सा इनकरेक्ट है बताना है यहाँ पे। सबसे पहले कम से कम दो सवाल मिल गए मुझे, मतलब 70-72 में दो मिल गए, बट दो भी बड़े वैल्यूएबल है, है ना। पहला स्टेटमेंट है biosimilar is a biologic medical product that is almost an identical copy of an original product that is manufactured by different company. ठीक है, बायोसिमिलर का डेफिनेशन ही यही है, an almost identical copy of original product that is manufactured by different company. ठीक है, बायोसिमिलर का डेफिनेशन ये है, बेसिकली जेनेरिक मेडिसिन है, है ना, जेनेरिक मेडिसिन आता है। दूसरा है biosimilars are officially approved versions of original patented product before its patent expires. नहीं, नहीं, not before, it's actually after. ये गलत है, ये गलत है। तो biosimilar after its patent expires उसी तरह के प्रोडक्ट आपको बनाने दे देंगे, तो this is the correct answer, only one is the correct. Sorry, answer हमको इनकरेक्ट ढूंढना है। देखो सिली मिस्टेक हो जाता है, इसीलिए कहता हूँ सिली मिस्टेक हो जाता है। कौन सा इनकरेक्ट है? ओनली टू इज इनकरेक्ट, तो टू इज इनकरेक्ट है ना। इसीलिए मैं फोकस करता हूँ इस चीज पे कि करेक्ट और इनकरेक्ट में ढूंढ निकालना है। ओके राइट, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 73 पे। Question 73, consider the following statements regarding cell-free DNA in medical diagnostics. cfDNA, cell-free DNA in medical diagnostics. Cell-free DNA refers to, cell-free DNA refers to, cell-free DNA, cell-free DNA refers to DNA fragments that are released into bloodstream from apoptotic and necrotic cells as well as from active cellular secretions. अब यहाँ पे बता रहे हैं सेल फ्री डीएनए ब्लड स्ट्रीम में दो तरह से आ सकती है। एक तो, एक तो भैया वो सेल है जो खत्म हो चुका है, खत्म होने वाला है, या फिर वो सेल जो खत्म हो चुका है नेक्रोटिक टिश्यू से, नेक्रोटिक सेल से, और एक्टिव से भी आता है। बिल्कुल सही है, ये दोनों से भी आ सकता है cell free DNA. Cell free DNA testing can be used for non invasive prenatal testing to detect chromosomal abnormalities. बिल्कुल, अगर आपने सी एफ डी एन ए के करंट अफेयर्स पढ़े होंगे तो यू डू अंडरस्टैंड कि क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज है तो उसको हम लोग स्टडी कर सकते हैं। The use of cfDNA is limited to oncology for detecting mutations in cancer cells and cannot be applied for detecting organ transplant rejection.
है ना। अब ये पढ़ने के बाद आपको पता चल रहा है it is limited to oncology. बिल्कुल देखिए कैंसरस सेल तो हो ही जाएगा, but it's not limited to this, it can be applied here as well. तो ये गलत है। Cell free DNA is not limited only to cancer based treatment, cancer based therapies, but it can also be, uh, it can also be applied for detecting organ transplant rejection etcetera. तो इसमें थ्री अगर गलत हो गया तो थ्री को हटा दो, you will get go to A, ठीक है, सेल फ्री डीएनए। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। Question number 74, question number 74 is connected to HeLa cells. I am quite sure कि आप सभी ने हेला सेल्स के बारे में जरूर सुना होगा, काफी न्यूज में थे ये। HeLa cells, uh, the first immortal human cell line, have played a crucial role in scientific research since their discovery. These cells were taken from a patient without her consent in 1951 and have been instrumental in various medical breakthroughs. Which of the following statements best describes the significance of HeLa cells in biomedical research? ठीक है, बायोमेडिकल रिसर्च में हेला सेल्स का सिग्निफिकेंस कौन सा स्टेटमेंट दर्शाता है? चलिए ऑप्शंस पढ़ते हैं, जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा। Option A, they are immortal cells capable of surviving indefinitely in any environment. थोड़ा सा एक ही स्टेटमेंट लग रहा है। They have been used to test the effects of radiation and toxic substances contributing to safety standards in nuclear medicine. Okay. They were essential in development of polio vaccine, marking a milestone in virology and vaccine development. Number 4, option D, they are the only human cells capable of photosynthesis. ये तो पूरा फर्जी है यार, मतलब पूरा फर्जी है। <laughs> डी तो हटा दूंगा मैं। पहला वाला, they are immortal cells capable of surviving indefinitely in any environment. नहीं, ये गलत है, तो दो तो एलिमिनेट कर दिया मैंने। Uh, they have been used, used to treat effects और टेस्ट इफेक्ट्स ऑफ रेडिएशन टॉक्सिक. नहीं, ये भी गलत है। The answer is C. HeLa cells वो यूनिक सेल्स हैं जिन्होंने हमें बायोमेडिकल रिसर्च में बहुत ज़्यादा मदद की है। वो एक पेशेंट से लिए गए थे जिसका नाम था हेनरिएटा लैक्स करके। इनफैक्ट ठीक है, इंटरेस्टिंग सवाल, एक और सवाल इसको सॉल्व कर लीजिएगा, हेला सेल से जुड़ा हुआ। इसमें से बताना है कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, बताना है। यहाँ फिर से एक और इनकरेक्ट वाला स्टेटमेंट मुझे मिल गया है ना। पहला स्टेटमेंट है, HeLa cells are immortalized cell lines used in scientific research which are durable and prolific, allowing extensive applications in scientific study. ये उसका कैरेक्टरिस्टिक ही बता रहा है। स्टेटमेंट 2 बता रहा है HeLa cells were the first human cells to be successfully cloned in 1953। Actually ये भी करेक्ट है, एब्सोल्युटली करेक्ट है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट कोई भी नहीं है इसमें, ऑप्शन हो जाएगा आपका डी, कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, बोथ आर करेक्ट एक्चुअली। अभी जो हेला सेल्स हैं ये एक पेशेंट से लिए गए थे, एक पेशेंट से लिए गए थे 1951 में, कैंसर पेशेंट थी हेनरिएटा लैक्स करके, हेनरिएटा लैक्स करके, ठीक है। तो उसका नाम it has been etched in history, her name is Henrietta Lacks. In 1951 उसको सर्वाइकल कैंसर हो गया था, तो जॉन हॉपकिंस का एक डॉक्टर था, तो उसने बिना हेनरिएटा को बताए हुए उसके कुछ सेल्स एक्सट्रैक्ट कर लिए विदाउट एनी कंसेंट। पहले काफी नॉर्मल था, उसके नॉलेज के बगैर लिए गए थे। तो Henrietta eventually passed in October 1951। तो पहले ये काफ़ी नॉर्मल था, पहले कंसेंट का फंडा था ही नहीं यार, 1950 की बात है, कंसेंट का क्या फंडा था करके ना, तो बिना कंसेंट के भैया सेल निकाल लिया। लेकिन नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली हमारे जो सेल्स एक्सट्रैक्ट होते हैं हम उसको कल्चर कर सकते हैं, हम उसको सर्वाइव रख सकते हैं कुछ ही दिनों के लिए, लिमिटेशन होती है। The cultured cell they can not survive without the host body और the host cell. लेकिन हेनरिएटा लैक्स, उसके जो सेल्स थे, उसके जो सेल्स थे वो अभी तक, आज तक 1951 से आज तक बहुत सारे एक्सटेंसिव रिसर्च प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल किए गए हैं। इनफैक्ट पहली बार हम लोगों ने कोई ह्यूमन सेल जो हम लोगों ने क्लोन किया वो 1953 में क्लोन किया था, हेनरिएटा लैक्स का ही सेल था। और बहुत सारे आज तक, आज तक till now 55 million tons, 55 million ton Henrietta cells 75,000 से भी ज़्यादा साइंटिफिक स्टडीज में इस्तेमाल किए गए। तो इन अ वे, मतलब अब in a way one can say actually Henrietta Lacks is kind of alive. Scary लगता है ना थोड़ा सा, मतलब she is there, she is gone but she is there, ऐसे she is contributed immensely knowingly unknowingly towards the biomedical field research. Okay, तो ध्यान रख लीजिएगा, सिंपल से सवाल आ सकते हैं, ऑल्दो इतने एक्सटेंसिव नहीं। This is a very typical UPSC kind of a question, और there might be statement based question also, but HELA question would be expected something like this, which is a very typical one. Okay, right, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 76 पे चलते हैं। We have reached half way now, half way now. आशा करता हूँ कि आधे इस पर्टिकुलर सेशन में अभी तक आप, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली है, बहुत सारे आपके सही जवाब भी सही हो रहे हैं, सही नहीं हुआ तब भी आप बहुत सारी चीज़ें लर्न कर रहे हैं। You are gaining confidence for the examination. Some of the questions might find, might, might feel tough. In fact कुछ सवाल है जो बहुत ज़्यादा टफ लगते हैं, क्योंकि, अ, जनरली जो प्रैक्टिस के लिए मैं सवाल बनाता हूँ वो थोड़े से टफर साइड पे होते हैं। UPSC लेवल के सवाल इतने ज़्यादा टफ नहीं होते, तो शायद कुछ गलत भी हो जाए तो कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना है, डिसअपॉइंट नहीं होना है, लर्न करना है एंड आगे बढ़ना है। ठीक है, चलिए 76 फेज थेरेपी के बारे में। ठीक है, फेज थेरेपी के बारे में स्टेटमेंट कौन से कौन से करेक्ट है ये बताना है। फेज थेरेपी, अब देखो फेज थेरेपी एक स्टेटमेंट है, is a therapeutic method of using viruses for treatment of bacterial infection, pathogenic bacterial infection. Perfect statement है ये, परफेक्ट स्टेटमेंट है। देखो बैक्टीरियोफेज क्या होता है, बैक्टीरियोफेज माने एक वायरस जो बैक्टीरिया के ऊपर अटैक कर सकता है। तो वायरसेस को इस्तेमाल कर रहे हैं जो हमें हानि नहीं करते, जो बैक्टीरिया को हानि करते, उन वायरसेस को हम लोग इस्तेमाल करेंगे इन फेज थेरेपी। अब phage therapy is more beneficial than antibiotic therapy, ये भी सही है। मेनली क्यों? क्यों? क्योंकि phage therapy reduces the side effect and has reduced risk of bacterium developing resistance. Perfect है, तीनों के तीनों स्टेटमेंट परफेक्ट है। All the three are correct here, 1, 2 and 3, तीनों ही करेक्ट स्टेटमेंट है with respect to phage therapy. तो आगे आने वाले समय में फेज थेरेपी और भी ज़्यादा प्रोमिनेंट होने वाली है। एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जिस तरह से डेवलप हो रहा है उसको शायद, अ, एलिमिनेट करने के लिए फेज थेरेपी माइट हेल्प। तो फेज थेरेपी का फ़ायदा क्या है? देखो अभी फिलहाल हम लोग क्या करते हैं यार, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं ना, क्या है, सेफेक्सिम खा लो, बोला एजिथ्रोमाइसिन खा लो, एमोक्सिसिलिन ले लो, क्या है, broad spectrum antibiotics you take. There is no specific antibiotic. हाँ स्पेसिफिक एंटीबायोटिक भी है, लेकिन कितना, आपको पता है कि एक एंटीबायोटिक डेवलप करने में कितने साल लग जाते हैं? अभी तक अगर मैं गलत नहीं हूँ, क्वाइट श्योर अबाउट दिस, 1981 के बाद आज तक कोई भी एंटीबायोटिक प्रोड्यूस नहीं किया गया, नया एंटीबायोटिक नहीं आया अभी तक, ठीक है। वही उन्हीं एंटीबायोटिक को घुमा फिरा रहे हैं, एफडीसी करके यूज़ करते रहते हैं, fix drugs, fix drug combination करा के उसको यूज़ करते रहते हैं। तो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस भी डेवलप हो रहा है, तो एंटीबायोटिक से तो बेटर है कि ये फेज थेरेपी ले लो यार, बहुत सारे वायरसेस आपको मिल जाएंगे, स्पेसिफिक वायरस स्पेसिफिक बैक्टीरिया तो खत्म कर देगा, तो बैक्टीरिया वायरस की लड़ाई लगा देंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, <laughs> 77 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 77 जेनो ट्रांसप्लांटेशन जुड़ा हुआ है, तो काफ़ी चर्चा का विषय हुआ था जेनो ट्रांसप्लांटेशन पिछले साल। अगर आपने पढ़ा होगा जेनो ट्रांसप्लांटेशन के बारे में, तो एक इंसान को जिसका दिल कमज़ोर था उसको एक सुअर का दिल लगाया था, पिग्स हार्ट लगाया गया था, ठीक है। क्यों, मतलब पिग्स हार्ट के बेसिकली 4 चेम्बर्ड है, 2 वाल्व होते हैं सिमिलर टू अस। तो वो इंसान जिंदा रहा इकतीस साल, इकतीस दिनों के लिए, सॉरी not इकतीस साल, 31 दिनों के लिए, एक महीने के भीतर वो धीरे से वो डेड हो गया, ठीक है। अ, धीरे से उसके, उसके बॉडी ने वो, अ, हार्ट को रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। तो जेनो ट्रांसप्लांटेशन के बा-, जो बारे में कुछ स्टेटमेंट है। Xenotransplantation is transplantation of living cells, tissues, organs from one species to another. बिल्कुल यहाँ पे नोट करना है, one species to another species, xenotransplantation. अब नोट करना है, केवल ऑर्गन नहीं, कोई सेल भी हो सकता है, कोई टिश्यू भी हो सकता है, कोई ऑर्गन भी हो सकता है। मैं ट्रांसप्लांट करूंगा एक स्पीशीज से, एक प्रजाति से दूसरी प्रजाति में। स्टेटमेंट 2 है, human xenotransplantation offers a potential treatment for end stage organ failure. Yes, बिल्कुल, ह्यूमन जेनो ट्रांसप्लांटेशन यानी कि ह्यूमंस के अंदर अगर कोई एंड स्टेज ऑर्गन फेलियर हो रहा है तो शायद ऑफर कर सकता है ह्यूमन बेस्ड जेनो ट्रांसप्लांटेशन किसी और ऑर्गेनिज्म का हमारे अंदर, एटसेट्रा, इट विल हेल्प। ओके, तो दोनों सही स्टेटमेंट है। ये हुआ था, मैंने आपको बताया उस पेशेंट के बारे में, he did survive for, he did survive for Few days, almost 30-31 days after that, after that he expired. Okay, but xenotransplantation, it leaves ground open for next set of testing, next set of research. Question 78, Cocoponics से बारे में जुड़ा हुआ है। कोकोपोनिक्स, कोकोपोनिक्स से जुड़ा हुआ स्टेटमेंट कौन सा करेक्ट है ये बताना है, ठीक है। तो दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है Cocoponics is a soilless method for growing crops that has several advantages over traditional soil based methods. अब देखो यहाँ पे ये सेवरल एडवांटेजेस कहते हैं, अब पूरा का पूरा एडवांटेज नहीं बता रहा, सेवरल एडवांटेज हो सकते हैं। सर नॉर्मली हम लोग सॉइललेस मेथड कौन से इस्तेमाल करते हैं? देखो हाइड्रोपोनिक्स है, एक्वापोनिक्स है, है ना, ये सारी चीज़ें करते हैं। तो कोकोपोनिक्स उससे ज़्यादा फायदेमंद है ये कह रहा है। क्यों है थोड़ी देर में बताता हूँ, स्टेटमेंट सही है। सेकंड है cocoponics involves growing plants in mixture of fermented coconut coir. Fermented coconut coir, जो नारियल का कॉयर निकल आता है बचा हुआ, और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को हम लोग डालेंगे। क्यों? क्योंकि यील्ड इंक्रीज होती है, पानी का यूसेज इंक्रीज होता है, यही इसका फायदा भी है। इनफैक्ट इसको आप एक एजर्शन रीजनिंग क्वेश्चन भी बना सकते हो। So both of them are correct. Cocoponics को प्रमोट कर रही है भारत सरकार, कोकोपोनिक्स से जुड़ी हुई फंडिंग भी दे रही है, इसके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। After cocoponics let's move to a statement. A state or condition of sluggishness, inactivity or torpor exhibited by reptiles such as snakes or lizards during winter or extended periods of low temperature is called as. इसको क्या कहते हैं? अब ये पता होना चाहिए, स्पेसिफिकली पता होना चाहिए। ये काफ़ी चर्चा में भी था, न्यूज़ में था। ब्रूमेशन, ब्रूमेशन क्यों न्यूज़ में था? जनरली देखो, ब्रू, इसका जवाब है ब्रूमेशन। नोट करना है, ब्रूमेशन एक टर्म है जो विंटर या फिर लो टेम्परेचर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आपने कई सारे टर्म्स सुने होंगे, है ना, जैसे कि हाइबरनेशन। हाइबरनेशन सुना है? हाइबरनेशन, हाइबरनेशन आपने सुना होगा। हाइबरनेट तो टर्म होता है यार, कंप्यूटर में भी होता है। कंप्यूटर को हाइबरनेट पर डाल दो, लो पावर मोड पर डाल दो। जैसे बेर है ना, बेर वो भालू होता है, भालू, बेयर्स वगैरह ठंड में जो हायर लैटिट्यूड्स में ठंड में ना वो हाइबरनेट हो जाते हैं, मतलब एकदम लो एनर्जी स्टेट में चले जाते हैं। डिक्रीज ब्रीदिंग है ना, कुछ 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 एनिमल्स होंगे जो बरोइंग वगैरह कर लेंगे भाई, हाइबरनेट हो जाएँगे। तो हाइबरनेशन कहते हैं विंटर में बेयर वगैरह हाइबरनेशन में आते हैं, लेकिन रेप्टाइल्स नॉर्मली हाइबरनेट होते हैं विंटर्स में, जैसे कि snakes, lizard etcetera, low temperature period के लिए वो हाइबरनेट जब होते हैं उन्हें कहते हैं ब्रूमे, उस प्रोसेस को कहते हैं ब्रूमेशन।
और वही आपने देखा होगा कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो समर में हाइबरनेट हो जाते हैं। हाइबरनेट मतलब समर में छुप जाते हैं गर्मी से बचने के लिए, बरो और खड्डे वड्डे करके बरो करके अंदर चले आते हैं। उस प्रोसेस को हम लोग एस्टिवेशन और डायपॉज कहते हैं। एस्टिवेशन डायपॉज ना जनरली समर सीजन से जुड़े हुए हैं, these are connected to summer. ये सिंक्रोनाइजेशन टर्म तो ऐसे ही डला हुआ है, synchronize, you know there is nothing called as synchronization. Generally जैसे synchronization with the season, but synchronization कोई टर्म इस तरह से जुड़ा हुआ नहीं है, but hibernation brumation common terms है। तो ब्रूमेशन, एस्टिवेशन, डायपॉज कई बार इस तरह के सवाल आते हैं। एस्टिवेशन समर में, ब्रूमेशन विंटर में, ठीक है, नोट कर लिया। चलो आगे चलते हैं। Consider the following statements about DNA methylation. DNA methylation, अब हम लोगों ने थोड़े देर पहले एक सवाल देखा था डीप के बारे में, डीप एपिजेनेटिक एपिडेमियोलॉजिकल स्टडी के बारे में, एक प्रोजेक्ट के बारे में देखा था जहां पे वर्ल्ड इंस्टीट्यूशंस जुड़े हुए हैं, उसमें सीएसआईआर भी जुड़ा हुआ है। उसमें एक प्रोमिनेंट जो प्रोसेस यूज करते हैं उस प्रोजेक्ट में, it's called DNA methylation. उसके बारे में एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, दो स्टेटमेंट दिया हुआ है, sorry. DNA methylation is a process where chemical groups attach to DNA in order to help to turn genes on and off. Absolutely उसका डेफिनेशन ही यही है। डीएनए मिथाइलेशन का डेफिनेशन है किसी तरह के केमिकल्स होंगे जो डीएनए के ऊपर, डीएनए के ऊपर अटैच हो जाएंगे और डीएनए में उस जीन का काम बंद कर देंगे। तो it's DNA methylation is a process for switching on, it's like a switch, gene on gene off. Second, DNA methylation is a type of epigenetic modification, absolutely epigenetic modification which helps the body to respond to environmental signals. Yes, it might help with other things as well. Absolutely correct है, दोनों करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढने थे तो दोनों मैंने टिक मार्क कर दिए हैं। इसका जवाब है बोथ वन एंड टू। तो डीप प्रोजेक्ट में अब सीएसआईआर और सीसीएमबी मिलकर डीएनए मिथाइलेशन प्रोसेस का इस्तेमाल करते हुए एपिजेनेटिक एपिडेमियोलॉजिकल स्टडी करेंगे फॉर नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस। ठीक है, right, let's move to the next question, question number 81। Question number 81 basic सवाल है। Let's move towards some basic questions of cell and plants. ठीक है, 81, ribosomes are cell organelles without or which do not have any membrane. Mitochondria are cell organelles which do not have any membrane. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है पूछ रही है। जनरली आप देखोगे जब सेल होता है, सेल का जो आउटर कोटिंग होता है उसको सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। सेल के अंदर जो ऑर्गेनल्स होते हैं, जैसे कि न्यूक्लियस हो गया, न्यूक्लियस का एक मेम्ब्रेन बना, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या फिर न्यूक्लियर एनवेलप होता है। तो हर एक ऑर्गन का अपना अपना मेम्ब्रेन बना हुआ है, लेकिन ऐसा कौन सा ऑर्गन है जिसका मेम्ब्रेन नहीं है ये पूछ रहा है। तो ये स्टेटमेंट एब्सोल्युटली करेक्ट है, ये पूरा गलत है। क्यों? क्योंकि हमारे बॉडी के अंदर, हमारी सेल के अंदर राइबोसोम एक ऐसा सेल ऑर्गेनल है जिसका कोई मेम्ब्रेन नहीं होता है। Ribosome is a membrane less organelle.
It's, it looks more like jelly, jelly की तरह दिखता है वो। तो वन सही है, टू गलत है। करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना था। तो ribosomes do not have any membrane, it's a correct, वो उनके पास मेम्ब्रेन नहीं है। माइटोकॉन्ड्रिया एक्चुअली डबल मेम्ब्रेन है, माइटोकॉन्ड्रिया के दो दो मेम्ब्रेन होते हैं, डबल मेम्ब्रेन है, तो टू गलत है, तो option one is the correct answer. Okay good, चलो आगे चलते हैं प्लांट से जुड़े हुए टर्म के बारे में। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। दो प्रोसेस के बारे में लिखा गया यहाँ पे, कौन से दोनों प्रोसेस का डेफिनेशन बताया गया, करेक्ट बताना है। पहला स्टेटमेंट है transpiration. Transpiration is loss of water as water vapour from aerial parts of the plant through stomata. तो ठीक है, परफेक्ट है, हम लोगों ने पढ़ा है ट्रांसपिरेशन के बारे में। क्या है कि यार पत्तों के ऊपर, पत्तों के नीचे स्टोमेटा होता है, स्टोमेटा खुल जाता है तो पानी लॉस होता है, उसको ट्रांसपिरेशन कहते हैं। ट्रांसपिरेशन पुल की वजह से बहुत हाइट तक पानी पहुंचता है पेड़ों में, ये भी हम लोगों ने पढ़ा हुआ। सेकंड स्टेटमेंट है guttation. Guttation is loss of water in form of water droplets from hydathodes on leaf margin. Absolutely correct है ये, एब्सोल्युटली करेक्ट है। अगर आपने गटेशन के बारे में पढ़ा नहीं है तो बहुत टफ लगेगा, लेकिन गटेशन एक प्रोसेस है जो पानी लॉस का है, तो both the statements are correct. अब यहाँ पे नोट करना है, ट्रांसपिरेशन तो सबको समझ में आया, ट्रांसपिरेशन इवोपरेटिव ट्रांसपिरेशन होता है धूप की वजह से। जब भी धूप होती है, सनलाइट है, तो जब सनलाइट है तो होता क्या है कि यार पानी लॉस हो जाता है प्लांट में से। क्यों? स्टोमेटा से वेपर के रूप में वो चला जाता है। करेक्ट। सर गटेशन क्या होता है? देखो गटेशन नॉर्मली रात में होता है, रात में फिर सुबह सुबह में जब सनलाइट नहीं होता है। तो जब सनलाइट नहीं है, टेम्परेचर डाउन हो गया, सॉइल के अंदर पानी है यानी कि ज़मीन के अंदर पानी है, तो रूट ना वो पानी खींचने लगते हैं, तो रूट के अंदर प्रेशर डेवलप होता है, रूट के अंदर प्रेशर। और नॉर्मली गटेशन आपको बड़े-बड़े पेड़ों में नहीं दिखाई देता, गटेशन आपको छोटे-छोटे प्लांट्स में दिखाई देता है। Generally, generally in herbs and shrubs आपको गटेशन मिल जाएगा। गटेशन का मेन रीजन होता है रूट प्रेशर। अब रूट प्रेशर की वजह से पानी इतना ज़्यादा खींच लेगा वो जो प्लांट है, एक्सेस पानी जो है ना, एक्सेस पानी वो स्पेशल सेल्स होते हैं जिन्हें हम लोग हाइडाथोड कहते हैं लीफ के अंदर। उन हाइडाथोड्स के थ्रू पानी लॉस होता है और ये आपको टिप पे मिलता है। अब ये ड्यू नहीं है, अब देखना यह गटेशन जो है, guttation is not dew, please remember guttation it is not dew, ये दिस इज नॉट ड्यू, ये ड्यू नहीं है, इट इज नॉट ड्यू, ये ड्यू नहीं है। ड्यू तो अलग चीज़ है, ड्यू तो यार वो ओस होती है, वो आपने देखा होगा जैसे क्रिकेट विकेट मैच में होता है ना कि भाई ड्यू फैक्टर है, with the dew factor coming in the ball will come on to the bat very easily and because the, the ball will become wet and the bowler can not grip the ball properly ना। क्यों होता है शाम में? क्योंकि भाई टेम्परेचर इतना डाउन हो चुके हैं, एक तो ह्यूमिडिटी है, हवा में ह्यूमिडिटी है और टेम्परेचर ड्यू पॉइंट के नीचे चला गया, तो क्या होगा, पानी ओस बन के जमा हो जाएगी ग्रास के ऊपर, घास के ऊपर। लेकिन गटेशन वो नहीं है, गटेशन पानी का लॉस है, it's actually loss of xylem sap.
कई सारे ट्राइब्स जो है ना वो गटेशन वाटर को बहुत ही प्योर समझते हैं, गटेशन वाटर को हर्बल समझते हैं। मतलब सुबह सुबह आपने देखा होगा कुछ कुछ ट्राइब्स सुबह सुबह निकलेंगे पाँच बजे, चार पाँच बजे पत्तों से पानी कलेक्ट करने के लिए। क्यों? वो कहते हैं कि इस पानी के अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टी है। क्यों? क्योंकि ये जाइलम सैप है, ये केवल पानी नहीं है, ये जाइलम का सैप है। जाइलम के अंदर पानी भी है और मिनरल्स भी है, तो xylem sap is lost through guttation. Note कर लेना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन 83 में प्लांट हार्मोन्स के बारे में बड़ा आसान सवाल है, करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। Consider the following statements. Auxins are plant hormones that regulate growth, particularly by stimulating cell elongation in stems. Ethylene is a plant hormone known for its effects on fruit ripening and organ abscission. दोनों के दोनों स्टेटमेंट एब्सोल्युटली करेक्ट हैं, ठीक है। ऑक्सीन ग्रोथ करता है, ये ग्रोथ को प्रमोट करता है। इथिलीन एब्सिशन को प्रमोट करता है। एब्सिशन मतलब भैया पेड़ की एक्टिविटी को कम करता है। फ्रूट राइपनिंग, देखो फल राइप क्यों होता है? अरे क्योंकि फल के ऊपर ज़्यादा शक्ति नहीं डालना है मुझे। फल क्या हो रहा है? फल देखो, फल एक समय के बाद टूट के क्यों गिरता है? पेड़ से टूट के क्यों गिरता है? क्योंकि भैया उस पर मुझे और एनर्जी नहीं डालना है, तो मुझे ऑर्गन एब्सिशन कराना है, तो उसको गिरा देना है। इथिलीन एक नेगेटिव ग्रोथ हार्मोन है, ऑक्सीन ग्रोथ हार्मोन है, तो both of them are correct. In fact जब हम लोग प्लांट हार्मोन्स की बात करते हैं, मेरे पास है ऑक्सीन जिब्रेलिन। ये ऑक्सीन जिब्रेलिन क्या है? ये ग्रोथ हार्मोन्स है। Auxin, gibberellin, cytokinin, they help in growth, इसको ग्रोथ हार्मोन कहते हैं। नोट करना है, ऑक्सीन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन ये ग्रोथ हार्मोन्स है। लेकिन, लेकिन इथिलीन और एब्सिसिक एसिड जो है ये इनहिबिटर्स हैं। These are called inhibitors, मतलब ग्रोथ को इनहिबिट करते हैं, प्लांट की ग्रोथ को कम करते हैं। तो auxins, gibberellins and cytokinins, they are growth hormones, they regulate growth. And predominantly, predominantly auxin जो है ये स्टेल, स्टेम इलोंगेशन मदद करते हैं। ऑक्सीन्स और जिब्रेलिन स्टेम इलोंगेशन मदद करते हैं। इथिलीन फ्रूट राइपनिंग मदद करता है। इथिलीन, आजकल इथिलीन का, अ, बहुत ज़्यादा दुरुपयोग भी हो रहा है, आप देख सकते हो। और इथिलीन एक ऐसा प्लांट हार्मोन है जो गैसियस फॉर्म में मिल जाता है, इथिलीन गैस के फॉर्म में मिल जाता है। तो इथिलीन को अप्लाई करते हैं, बड़ी जल्दी सब कुछ मिल जाता है ना। आपने देखा होगा यार, वो फलों में ना वो इथिलीन अप्लाई कर दिया, जल्दी से उनको पका दिया, जल्दी पक गया, आर्टिफिशियल राइपनिंग करा दी, राइट। इसके अलावा क्वेश्चन 84, ये ट्रॉपिज्म के बारे में दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। Plant response towards the light is called phototropism, ठीक है।
All plants show phototropism towards the direction of light. तो पहला स्टेटमेंट तो सही है। अब दूसरा स्टेटमेंट एक ब्लैंकेट स्टेटमेंट बता रहा है और यहाँ पे मुझे इनकरेक्ट ढूंढ निकालना है। All plants showed phototropism towards direction of light, ये गलत है, ऐसा नहीं होता। कुछ प्लांट्स लाइट की तरफ फोटोट्रॉपिज्म दिखाते हैं, कुछ प्लांट्स लाइट से बचने के लिए ऑपोजिट डायरेक्शन में ट्रॉपिज्म दिखाते हैं। तो इनकरेक्ट कौन सा है? Incorrect is two only, two only is incorrect. अब देखो ट्रॉपिज्म होता क्या है। जनरली प्लांट ट्रॉपिज्म में प्लांट ना, प्लांट को चाहिए क्या? सिंपल है यार, पानी को चाहिए, सनलाइट चाहिए, उसको पानी चाहिए, सनलाइट चाहिए, पानी चाहिए, ठीक है। अब देखो सनलाइट जहां मिल रही है कुछ कुछ प्लांट उधर अपनी, अपना मुंह कर देते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा सनफ्लावर है, अब सनफ्लावर जो है सूरज के साथ साथ वो फूल घूमता है, आपने देखा होगा सुबह इस तरफ होगा, शाम में इस तरफ होगा, इसको बोलते हैं फोटोट्रॉपिज्म, वो सूरज सनलाइट के लिए। दूसरे ट्रॉपिज्म है थिग्मोट्रॉपिज्म। अब थिग्मो आपने देखा होगा जो टच से, सेंस से होता है, thigmotropism which works with touch, specially growth के लिए। अब जो टेंड्रिल्स हैं, टेंड्रिल्स आपने देखा होगा जिस तरफ आपने टच दिया है उसको, वो उस तरफ ग्रो होने लगेगा, है ना। इसके अलावा ग्रेविटोट्रोपिज्म, फिर जियोट्रोपिज्म। अब ग्रेविटोट्रोपिज्म क्यों होता है ये आप जानते हो हमेशा, root positive gravitropism, shoot negative gravitropism. मतलब रूट, रूट जो है ना गुरुत्वाकर्षण की दिशा में बढ़ता है, शूट उसके ऑपोजिट दिशा में बढ़ता है। तो आपने कई बार देखा होगा स्पेशली शूट का है ना, आपके घरों में आपने देखा होगा छत पे वगैरह एक कोई पेड़ लगता है, छत के कोनों में क्रेविसेस में अगर मिट्टी वगैरह छुपी हुई हो ना, तो उससे एक पेड़ निकल आता है, छोटा सा एक ट्री निकल आता है, <clears throat> आपने देखा होगा जरूर उसको, है ना। तो वो ऐसे ही आएगा, वो क्रॉस नहीं जाएगा, उसके रूट्स तो शायद एंगल पे होंगे लेकिन शूट तो सीधा अप जाएगा। सिमिलरली हाइड्रोट्रोपिज्म भी दिखाता है, कई बार पानी की दिशा की तरफ बढ़ जाते हैं रूट्स अलॉन्ग विथ जियोट्रोपिज्म और ग्रेविटोट्रोपिज्म, ठीक है। राइट, चलिए आगे बढ़े। चलो जेनरिक सवाल है, जेनरिक सवाल। इनफैक्ट आई थिंक ये मुझे लगता है कि बहुत पुराना एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा मुझे लगता है, ड्रिंकिंग से जुड़ा हुआ है, क्योंकि ड्रिंकिंग वाला जैसे ही, जैसे ही हाईलाइट कर दो ना, सभी के जैसे कानों के जो चक्षाणु होते हैं, जो कानों के सेंसेस होते हैं, एकदम तेज हो जाएंगे। ड्रिंकिंग और दारू की बातें कर ली, यहाँ पे आ गया ना। <laughs> Drinking of whisky increases the frequency of urination. अब ये तो ऑब्जर्व किया होगा आपने ना, drinking of whisky increases frequency of urination. अब एजर्शन तो यार करेक्ट है, तो ये तो नहीं है, डी तो नहीं है, ए बी सी में से है। Alcohol intake speeds up the secretion of vasopressin in the body.
ठीक है, alcohol intake speeds up the secretion of vasopressin in the body, ये गलत है। अरे वैसोप्रेसिन है क्या? What is vasopressin? Vasopressin produce करता है आपकी किडनीज। वैसोप्रेसिन होता क्या है? It is anti diuretic hormone, it is anti diuretic, anti diuretic. तो अगर वैसोप्रेसिन बॉडी में ज्यादा होगा तो यूरिनेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये उल्टा है एक्चुअली, तो इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा इसका? Both A and R are individually, no no no, इसका जवाब हो जाएगा A is true but R is false. Are तो फॉल्स है सीधे सीधे, क्योंकि ये उल्टा स्टेटमेंट दिया हुआ है। असर्शन करेक्ट है, रीजन गलत है। रीजन क्यों होता है? क्योंकि अल्कोहल कंजम्पशन की वजह से it does not speed up the secretion, it quells the suppression of vasopressin largely, ठीक है। राइट, चलो अगले सवाल पे चलते हैं। सिंपल स्टेटमेंट है मेटास्टासिस का। मेटास्टासिस का मतलब क्या है ये पूछा गया। What is the meaning of metastasis? ठीक है, metastasis is a process by which cells divide rapidly under the influence of drugs. Cancer cells spread through the blood or lymphatic system to other sites or organs. The chromosomes in cell nuclei are attached to the spindle before moving to anaphase poles. Cancer cells are successfully inhibited to divide any further. देखो मेटास्टेसिस कैंसर से तो जुड़ा हुआ है, तो ये हटा दिया, ये हटा दिया। Cancer cells are successfully inhibited, ये गलत है। मेटास्टेसिस का मतलब है cancer it has spread throughout your body, आपके बॉडी और लिम्फेटिक सिस्टम में चला गया है, जिसकी वजह से अब कैंसर को रोकना बड़ा टफ हो जाता है। Fighting cancer will become really really tough, ठीक है। चलो अगले सवाल पे चलते हैं। हार्मोन से जुड़ा हुआ है, आसान सवाल है, I think this is easier. Okay, कौन से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछ रहा है। पहला स्टेटमेंट है growth hormone produced by testes triggers generation of sperms in male. कुछ तो प्रॉब्लम लग रहा है मुझे, फर्जी लग रहा है। Growth hormone produced by testes, ये गलत है। ग्रोथ हार्मोन कौन प्रोड्यूस करता है? ग्रोथ हार्मोन टेस्टिकल्स प्रोड्यूस नहीं करता। टेस्टिकल्स प्रोड्यूस क्या करता है? टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस करता है ना। Testicles even small amount of estrogen भी प्रोड्यूस करते हैं। लेडिग सेल्स जो है टेस्टिकल्स के अंदर वो small amount of estrogen produce करते हैं, ठीक है। एपिनेफ्रिन प्रोड्यूस बाय एड्रिनल, ठीक है, एपिनेफ्रिन एड्रिनल प्रोड्यूस करता है, is responsible for fight और फ्लाइट रिस्पॉन्स, बिल्कुल ठीक है। एपिनेफ्रिन मतलब एड्रेनालिन, आपके बॉडी में जो एड्रेनालिन है ये एड्रिनल ग्लैंड प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से मैं एक्साइटेड हो जाता हूँ, बड़ा एक्साइटेड हो जाता हूँ, ट्रू है।
Statement 3, glucagon produced by liver is responsible for conversion of glycogen into glucose. ये गलत है, लीवर नहीं, लीवर मैंने ढूंढ निकाला इसको, तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ओनली वन है जिसके अंदर सेकंड ऑप्शन। क्यों? ग्लूकागॉन कौन प्रोड्यूस करता है? देखो हमारे बॉडी के अंदर पैंक्रियाज है ना, वो दो, दो हार्मोन प्रोड्यूस करता है। पैंक्रियाज इनफैक्ट एक ऐसा हार्मोन है जो मिक्स्ड हार्मोन है, it's endocrine and exocrine. Pancreas produce करता है इंसुलिन जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है, ग्लूकागॉन जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाता है। तो दोनों प्रोड्यूस करता है पैंक्रियाज, नॉट लीवर। ठीक है, तो इजी था ये। चलो अगले सवाल पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 88। Endocrine glands release hormones in specific ducts. Exocrine glands release waste in blood vessels. Which of the following statements are correct? देखो एंडोक्रीन ग्लैंड यानी कि एंडोक्रीन ग्रंथि जो है वो हार्मोन को रिलीज करते हैं स्पेसिफिक डक्ट में, पूरा का पूरा फर्जी है। Exocrine glands release waste in blood vessel, पूरा का पूरा गलती है। अब क्यों गलती है? एक तो भैया वेस्ट ये गलत है, ब्लड सेल्स में ये भी गलत है, इनफैक्ट ये उल्टा होना चाहिए। ठीक है, एंडोक्रीन ग्लैंड का मतलब क्या होता है? एंडोक्रीन ग्रंथियां कौन सी? दोनों ही इनकरेक्ट है, तो correct neither one not to है ये। एंडोक्रीन ग्रंथि मतलब क्या होता है? वो ग्रंथि जो हार्मोन को प्रोड्यूस करेगा और सीधे की सीधे ब्लड स्ट्रीम में डालेगा, जो डायरेक्टली आपके ब्लड स्ट्रीम में छोड़ेगा। एक्सोक्रीन ग्रंथि होती है, एक्सोक्रीन ग्रंथि जो होती है वो हार्मोन को प्रोड्यूस करेगी, it will produce a hormone. Hormone भी हो सकता है या फिर कोई सिक्रीशन भी हो सकता है, वेस्ट नहीं होता। एक्सोक्रीन ग्रंथि वेस्ट को प्रोड्यूस नहीं करती, it will secrete something. जो भी वो सिक्रीट करेगा, जो भी वो सिक्रीट करेगा वो बेसिकली किसी डक्ट में छोड़ेगा। अब जैसे कि सलाइवरी ग्लैंड है, मेरा सलाइवरी ग्लैंड है, सलाइवरी ग्लैंड सलाइवा प्रोड्यूस करता है, थूक प्रोड्यूस करता है, सलाइवा। सलाइवा कहाँ छोड़ते सलाइवा? अरे यार माउथ डक्ट में, यानी कि आपके यहाँ पे आपकी बेसिकली माउथ में रिलीज हो रहा है, है ना? It is release specific duct. जैसे अब पैंक्रियास हो गया, pancreas is a mixed gland, pancreas endocrine gland भी है, एक्सोक्रीन ग्लैंड भी है। पैंक्रियास ना प्रोड्यूस करता है हार्मोन, जैसे कि insulin, glucagon directly blood stream में चलाता है। पैंक्रियास प्रोड्यूस करता है पैंक्रियाटिक जूस, वो सिक्रीट करता है, कहाँ जाता है? वो जाता है भैया आपके डुओडेनम में, आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में, राइट, करेक्ट। तो करेक्ट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 89 पे चलते हैं। Question number 89, it is about whole genome sequencing. Whole genome sequencing के बारे में काफी चर्चा का विषय रहा ये भी। Consider the following statements with respect to whole genome sequencing. Genome sequencing itself is a news, WGS. Whole genome sequencing, it entails sequencing of whole organism, nuclear as well as mitochondria. Absolutely correct है ये।
Second, unlike whole genome sequencing, DNA profiling is limited to identifying individuals based on their unique DNA pattern. Perfect है ये। क्यों? अरे क्योंकि जीनोम सीक्वेंसिंग में पूरा जीनोम को सीक्वेंस करूंगा। डीएनए प्रोफाइलिंग में क्या करते हैं? डीएनए, डीएनए प्रोफाइलिंग में करते क्या है? डीएनए प्रोफाइलिंग में मैं मेरे डीएनए के माइक्रो सैटेलाइट्स, मिनी सैटेलाइट्स को आइडेंटिफाई करूंगा, तो पूरा जीनोम सीक्वेंसिंग थोड़े कर रहा हूं। Correct. Second, sorry, third statement, whole genome sequencing is more comprehensive and less expensive than exome sequencing. ठीक है, सही है, ये भी सही है। क्यों? क्योंकि देखो होल जीनोम सीक्वेंसिंग में होता क्या, होल जीनोम मतलब पूरा का पूरा जो मेरा जेनेटिक इंफॉर्मेशन है उसको सीक्वेंस कर रहा हूं मैं, न्यूक्लियर हो या फिर माइटोकॉन्ड्रियल हो। I am not worried about, I am not worried about specific, uh, specific genes जो कोड कर रहे हैं। एक्सोम सीक्वेंसिंग क्या होता है? एक्सोम सीक्वेंसिंग वो होता है जहां पे मैं केवल मेरे बॉडी का नॉन कोडिंग रीजन या फिर मेरे, मेरे जीनोम का नॉन कोडिंग रीजन के ऊपर फोकस कर रहा हूं, तो वो तो एक्सपेंसिव होगा ही ना, लॉजिकल। तो all the three statements are correct for this particular. Alright, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 90 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 नैनोपोर सीक्वेंसिंग के बारे में। नैनोपोर सीक्वेंसिंग क्या है? नैनोपोर सीक्वेंसिंग का डेफिनेशन बताइएगा। Reading the code of a single DNA strand by detecting changes in electric current to determine the different nucleotides of a DNA. Okay. Sequencing and reading of DNA by breaking the genome into many tiny pieces. Reading the DNA base pair sequence by amplifying tiny DNA fragments into vast copies. Okay. Using a reversible dye terminator technique in which one fluorescently labeled tiny nucleotide is detected at a time. इसके लिए थोड़ा स्पेसिफिक आपको एक नॉलेज होनी चाहिए। इसमें से अगर आप डेफिनेशन ऑफ नैनोपोर सीक्वेंसिंग देखोगे, this would be the definition of nanopore sequencing, जहां पे हम लोग किसी भी डीएनए का सिंगल स्ट्रैंड का कोड हम लोग पढ़ेंगे by detecting changes in its electric current to determine different nucleotides of the DNA. इसको बोलते हैं नैनोपोर सीक्वेंसिंग, जो काफी चर्चा में रहा है इन रिसेंट टाइम्स। ऑलराइट, चलिए after question 89, 90, let's move on to 91. Question number 91. Question 91 एक पर्टिकुलर टर्म से जुड़ा हुआ सवाल है। Question is this: the term nicer technique, the term nicer technique sometimes seen in news is related to what? आपके पास चार विकल्प है, A cryptography, B genome editing, C metal extraction and D deep learning.
ये सवाल करंट अफेयर्स से जुड़ा हुआ है। I am quite sure कि आप सभी लोग करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं, करंट अफेयर्स को फॉलो कर रहे हैं, तो ये सवाल काफ़ी आसान हो जाएगा। कई बार UPSC civil service examination में इस तरह के फैक्चुअल क्वेश्चंस आ जाते हैं which depend purely on current affairs preparation. अगर आपने नाइसर के बारे में पढ़ा होगा तो ये आप जानते हैं कि NISER is a new technique connected to genome editing. In fact NISER को कंपेयर किया जा सकता है क्रिस्पर टेक्नोलॉजी के साथ। क्रिस्पर कैस नाइन जिस तरह की फीजिबिलिटी, जिस तरह की वर्सटैलिटी प्रोवाइड करता है, उसी को कंपेयर कर रहे हैं नाइसर टेक्निक को भी। So NISER is connected to genome editing. अब देखिए इस तरह के जो टर्म्स होते हैं, कई बार नाइसर आपने अलग-अलग चीज़ों के साथ भी सुना होगा। जैसे मुझे याद आ रहा है, हम लोग जब प्रिपरेशन में थे कई सालों पहले, तो तब भी एक टर्म नाइसर काफ़ी चर्चा में हुआ करता था, बट वो नाइसर टेक्निक जीनोम एडिटिंग से जुड़ा हुआ नहीं है। मैं खुद कंफ्यूज हुआ था, अगर यहाँ पे समझ लो something connected to life of a star दिया जाता तो I would have gotten confuse with NISER, क्योंकि uh, जब हम लोग पढ़ रहे थे तो उस समय मुझे याद है एक नासा का प्रोग्राम था, एक नासा का प्रोग्राम था न्यूट्रॉन स्टार की कंपोजिशन को एक्सप्लोर करने का, उसका फुल फॉर्म भी था। इस नाइसर का कोई फुल फॉर्म नहीं है, तो ना, उस नाइसर का फुल फॉर्म था न्यूट्रॉन स्टार कंपोजिशन एक्सप्लोरर, कुछ इस तरह से था नासा का प्रोग्राम। तो यहाँ पे वो ऑप्शन तो है नहीं, so there is not a lot of, not not a lot of confusion. तो NISER is connected to genome editing. In fact NISER काफ़ी चर्चा में है। एक नया, जैसे सितंबर 2023 में ये आया था, एक new genome editing method NISER which may reduce off target mutations. In fact इसके ऊपर एक पब्लिक पेपर भी पब्लिश हुआ था नेचर में 2023 में, inducing multiple nicks promotes interhomologous interhomolog homologous recombination to correct heterozygous mutations in somatic cells. इस तरह से इस टाइटल से एक पेपर पब्लिश हुआ था which basically spoke about NISER. NISER एक तरह का एंजाइम इस्तेमाल करता है जिसका नाम है निकेस, ठीक है, तो ध्यान रखना इस चीज को। आसान सवाल है, अगर आपने करंट अफेयर्स पढ़ा है तो रिलेटिवली बहुत ईजी है, अगर नहीं जानकारी है तो ये बहुत टफ लग सकता है, ठीक है। चलिए लेट्स मूव ऑन। 91 क्वेश्चन के बाद let's move to 92 question. Which of the following are neurotoxin gases? ठीक है, न्यूरोटॉक्सिन गैसेस भी काफ़ी चर्चा का विषय रहे हैं पिछले कुछ महीनों के पहले, I would say. Neurotoxin gases again, अब ऐसा तो नहीं है कि आपको सारी की सारी वो न्यूरोटॉक्सिन गैसेस याद रह सकती है, लेकिन इस तरह के जब भी सवाल होते हैं ना, करंट अफेयर्स बेस्ड सवाल ही है, तो थोड़ा सा आपको एलिमिनेशन मेथड से आप कर सकते हो। जैसे अगर आप ऑप्शंस देखो, पांच दिए गए हैं, पांच gases, carbon monoxide, hydrogen sulphide, methane, argon और कार्बन डाइऑक्साइड दिया हुआ है। तो इसके अंदर अगर आप देखोगे आर्गॉन जो है Argon gas it's a noble gas, इसको तो मैं सीधे एलिमिनेट कर सकता हूँ क्योंकि argon gas it can not be a neurotoxin because, because it does not react with anything at all, है ना। ये तो आपको पता ही है, अर्गॉन गैस हम लोग कई जैसे बल्ब्स वगैरह में इस्तेमाल करते हैं। अर्गॉन गैस जब हमें इनर्ट एटमॉस्फेयर चाहिए होता है तो अर्गॉन गैस हम लोग इस्तेमाल जरूर करते हैं। तो अर्गॉन को मैं एलिमिनेट कर सकता हूँ, तो जहाँ जहाँ 4 दिखेगा अगर मैं उसको एलिमिनेट कर दूंगा तो I will end up with 2 options, 1 2 3 और 1 2 3 4 5। So it all boils down to 2 gases. ये तो है ही कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन सल्फाइड, ये तो कॉमन सेंस भी बताता है मुझे। लेकिन जो अगला ऑप्शन है 1 2 3 5, ठीक है, तो मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड भी है कि नहीं, तो अगर आप थोड़ा सा सोचोगे तो आपको पता चलेगा मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड भी, specially carbon dioxide that is also considered as a neurotoxin. ज़्यादा मात्रा में हमारी बॉडी में चला जाए तो it, it is like a neurotoxin itself. You need to understand carbon dioxide poisoning भी हो सकती है। So the option here is 1 2 3 5। Okay, so neurotoxins, neurotoxin gases कौन से कौन से जो हमारे नर्वस सिस्टम को हानि पहुंचाते हैं? कार्बन मोनोऑक्साइड है, हाइड्रोजन सल्फाइड है, मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ज़्यादा मात्रा में they do harm the nervous system. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 93 पे। Question number 93 is connected to current affairs again. Consider the following statements with respect to a disease called as scabies, which was in news recently due to its outbreak in Malawi. Malawi में स्केबीज का आउटब्रेक हुआ था, उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, आपको बताना है कितने स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, कितने स्टेटमेंट करेक्ट। देखिए ये इस तरह के जो सवाल है कितने स्टेटमेंट करेक्ट है 2023 से काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट बन चुके हैं, आपने देखा होगा। और जैसे रिसेंटली रिजल्ट भी आया था, रिजल्ट भी आया था और आपने देखा होगा रिसेंट के कट ऑफ को भी, कट ऑफ काफ़ी लो गया, if I am not wrong I think 75 76 के आसपास गया होगा cut off for general, which is actually the lowest. मतलब मैंने तो हमारे टाइम पे भी नहीं सुना बिल्कुल 74 75। आई थिंक, uh, एक बार the lowest that I have heard was 98 during, uh, my preparation phase, but this was really low. Uh, one of the reasons can be these type of questions, थोड़ा सा टफ क्वेश्चंस है जहाँ पे लगता है कि एलिमिनेशन मुश्किल है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा समय लगता है यहाँ पे आपको एलिमिनेट करने के लिए और अटेम्प्ट करने के लिए, थोड़ा ज़्यादा एजुकेटेड गेसेस करने पड़ते हैं। बट नॉनदलेस तैयारी करेंगे, शायद इस साल there might be some other surprise because UPSC, I always tell, UPSC is unpredictable. Public Service Commission it's unpredictable, nobody can predict it, nobody can anticipate. हम केवल क्या कर सकते हैं कि हमारी प्रिपरेशन इस तरह से करेंगे, इतनी तगड़ी प्रिपरेशन करेंगे कि किसी तरह की भी सरप्राइज के लिए हम लोग तैयार रहें बस। ठीक है, एटलीस्ट हम लोग कोप अप करें उस सरप्राइज को। तो चलिए सवाल पे वापस चलते हैं। स्केबीज के बारे में कितने स्टेटमेंट्स करेक्ट है? तो पहला स्टेटमेंट है it is a parasitic infestation caused by a mite. Okay ठीक है, पैरासाइटिक इन्फेस्टेशन है तो रूट वर्ड्स ढूंढ निकाले मैंने। It is contagious and can spread quickly from person to person. ठीक है, in 2017 scabies was included as a neglected tropical disease by World Health Organization. तो मालावी मतलब ट्रॉपिकल एरिया में है, तो थर्ड, थर्ड वाला मोस्ट लाइकली ट्रू है। ये पैरासाइटिक इन्फेस्टेशन ही है और कोई स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म की अगर हम लोग बात करें, it is because of a mite. Yes, it is contagious also, यानी कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन को आता है। बेसिकली क्या होता है कि जो पैरासाइटिक, पैरासाइटिक जो इंसेक्ट है फिर पैरासाइटिक जो ऑर्गेनिज्म है वो स्किन के नीचे, स्किन के बस एक लेयर नीचे अपना घर बना लेता है और वहाँ पे बस उसकी दुनिया सेट हो गई, मतलब वो एग ले करता है और वहाँ पे आपकी स्किन पे इन्फेक्शन हो जाता है। तो अलग-अलग तरह के रेडिश टाइप के आपको पिंपल्स, रैशेस वगैरह हो जाते हैं। तो it is contagious from person to person and in 2017 it was included in the list of NTDs, neglected tropical diseases by WHO। तो इसका जवाब होगा all the three, all the three. इसीलिए करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स के ऊपर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे स्केबीज जो है it is caused by infestation of a human itch mite, उसका नाम है सार्कोप्टिस स्केबी, ठीक है। और ये माइक्रोस्कोपिक स्केबीज होते हैं, माइक्रोस्कोपिक इन्फेस्टेशन है। और अगर आपके स्किन के ऊपर चला जाए, जैसे मैंने आपको बताया स्किन के नीचे में एक लेयर के नीचे वो घर बना लेते हैं, वहाँ पे घर मतलब they basically live on your skin, right, they lay their eggs और कॉलोनी बन जाएगी उनकी। तो जहाँ जहाँ पे वो स्प्रेड होंगे आपको, अ, पिंपल लाइक स्किन रैशेस हो जाएँगे, पिंपल लाइक स्किन रैशेस होंगे। जितने ज़्यादा इन्फेस्टेशन हो जाएगा उतना ज़्यादा आपकी स्किन के ऊपर रैशेस बन जाएँगे और एक इंसान से दूसरे इंसान को भी ये जल्दी से स्प्रेड हो सकते हैं। ट्रीटमेंट अवेलेबल है। ट्रीटमेंट किस तरह की अवेलेबल है, इनके ऊपर डायरेक्टली हम लोग वो anti infestation anti mite cream लगा सकते हैं। उस क्रीम को हम लोग जैसे, अ, ऑलमोस्ट एक वीक इस्तेमाल करना पड़ेगा, दिन में कम से कम चार चार पाँच पाँच आठ आठ घंटे वो क्रीम लगानी पड़ेगी, या फिर आपको टैबलेट्स वगैरह भी अवेलेबल है। Oral medication is also available as a treatment for scabies. Note करना है इस चीज़ को, ठीक है। चलिए स्केबीज के बाद let's move on to question number 94। Question number 94 is connected to a sexually transmitted disease called gonorrhoea. Gonorrhoea Kenya में काफी ज्यादा फैला हुआ है, रिसेंटली आउटब्रेक हुआ था कुछ महीनों पहले केनिया में। तो उसके बारे में कुछ सवाल पूछे गए, गोनोरिया के बारे में कुछ सवाल है, आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। यहाँ पे कितने स्टेटमेंट नहीं, कौन से कौन से करेक्ट है ये बताना है। ऑप्शंस दिए गए 1 2 3, 1 2 only, 3 only, 1 2 and 3 and none of the above करके। पहला स्टेटमेंट है the infection can be asymptomatic allowing it to spread undetected. Second, it can infect both men and women. The outbreak has been attributed to new virus mutation.
तीन स्टेटमेंट दिए गए। तो गोनोरिया आप जानते हो एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन, नेसेरिया गोनोरे जो बैक्टीरिया वो वो कॉज करता है। It's a sexually transmitted disease. अगर सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है इसका मतलब क्या है, मेन और वुमेन दोनों में भी हो सकता है। सर इसके सिम्टम्स क्या हो सकते हैं? कई बार सिम्टम्स हो सकते हैं, कई बार सिम्टम्स नहीं भी होते हैं, तो it can be asymptomatic as well. लेकिन जहां पे भी सिम्टम्स होते हैं, सिम्टम्स जैसे, uh, in men, uh, pain during urination, same with females, और डिस्चार्ज हो सकता है, एक तरह का पस डिस्चार्ज हो सकता है, पेन हो सकता है, uh, जेनिटल ऑर्गन्स में, uh, वुमेन में लोअर एब्डोमेन में भी पेन हो सकता है because of gonorrhoea. Gonorrhoea is also treatable, ठीक है। तो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट केनिया में कह रहे हैं गोनोरिया का आउटब्रेक हुआ था जो एंटीबायोटिक से भी खत्म नहीं हो रहा था। इसकी ट्रीटमेंट है, एंटीबायोटिक्स मिलते हैं, लेकिन एंटीबायोटिक से भी खत्म नहीं हो रहा था। तीसरा स्टेटमेंट कहते हैं the outbreak has been attributed to new virus, new virus mutation. अब ये तो पूरा स्टेटमेंट ही फर्जी है, आपको ये तो पता चल ही रहा है कि सबसे पहले तो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट, आपको पता है गोनोरिया एक बैक्टीरियल डिसीज है, तो वायरस म्यूटेशन का कुछ फंडा होता ही नहीं है। Generally, generally, generally anti microbial resistance जब हम लोग बात करते हैं, या फिर जो एंटीबायोटिक्स का रेजिस्टेंस होता है, एंटीबायोटिक्स लेने से भी अगर बैक्टीरिया खत्म नहीं हो रहा है तो कहीं ना कहीं उसके अंदर म्यूटेशन हुआ होगा। वो क्यों होता है? क्योंकि आपने इनडिस्क्रिमिनेटली शायद एंटीबायोटिक्स ले लिए हैं, बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स अगर ले लिए हैं, जैसे ह्यूमंस में हो गया, एनिमल्स में हो गया, बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स के इस्तेमाल से भी एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस या फिर एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस हो सकता है, not because of virus mutation. ये तो पूरा फर्जी है, इसको कैच कर लेना चाहिए। I think इसको आसानी से कैच कर लेना चाहिए। अगर आपने थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लिया होगा, उस डिसीज़ को पढ़ लिया, उस वो अगर पैथोजन पता है तो आसानी से एलिमिनेट हो जाएगा। तो थ्री हटा, हटा दो आप, ये चला जाएगा, ये चला जाएगा, तो I will be left out with only one and two. ठीक है, ईजी था, ईजी था। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 95 पे चलते हैं। डेंजर, डेंजर अब नोट करना है, डेंजर एक सॉफ्टवेयर टूल है फॉर जीनोम एडिटिंग। इनफैक्ट मुझे याद है मैंने इसके ऊपर एक छोटा सा शॉर्ट भी बनाया था, it was on, uh, StudyIQ English channel, अगर आपने देखा होगा। In fact it was also on my social media page, uh, which goes with the I D at the rate Rahul Sai triple two. It goes on with the name at the rate Rahul Sai triple two. ये मेरे इंस्टाग्राम पे भी होगा। एक सॉफ्टवेयर टूल बनाया गया था recently. It is designed to improve the safety of CRISPR technology. What unique approach does Danger utilize to assess risk associated with genome editing? क्या यूनिक अप्रोच इस्तेमाल करता है? अगर आपने इसको पढ़ा भी नहीं होगा, अगर आपने वो शॉर्ट देखा होगा, अगर आपने डेंजर के बारे में पढ़ा होगा तो बहुत ही आसान होगा। अगर पढ़ा नहीं भी होगा ना तो ये इस तरह का सवाल है जहां पे आप कहीं ना कहीं एलिमिनेट कर सकते हो, चीज़ों को हटा सकते हो। चलो थोड़ा सा पढ़ते हैं और आंसर को, आंसर पे अराइव होने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पे आई एम रिपीटिंग, मैं तुक्का मारना नहीं सिखा रहा हूं, Okay, so examination में कई बार ऐसा होता है कि तीन चार स्टेटमेंट जब होंगे उसमें से एक स्टेटमेंट आपको पता होगा, एक और स्टेटमेंट नहीं पता होगा, शायद दो पता होंगे दो नहीं पता होंगे, तो धीरे धीरे वहाँ पे बैठकर जब आप एनालिसिस करोगे तो एलिमिनेट करना सीखना चाहिए। ऑप्शन को देखकर एलिमिनेट करना चाहिए, स्टेटमेंट को देखकर एलिमिनेट करना चाहिए। लॉजिकल वे में जाओगे तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी हो जाएगी आपकी एजुकेटेड गेसेस की सवाल ठीक करने की। सबसे बेस्ट अप्रोच तो ये है कि यार पढ़ के जाओ, श्योर शॉट टिक करके आ जाओ, ठीक है। लेकिन वो आइडियल वर्ल्ड में होना चाहिए कि समझ लो साठ सवाल आते हैं, साठों के साठों कंपलसरी करेक्ट होने तो एक सौ बीस स्कोर हो जाएगा, टेंशन ही नहीं है। लेकिन that is in the ideal world. Okay, so in the real world what happens is there is always some sort of a doubt, थोड़ा सा डिली डैलिंग होता ही है। तो इसके लिए it is always better to attempt a little on the higher side, जहाँ पे मैं हमेशा कहता हूँ एग्जामिनेशन में स्टूडेंट सवाल पूछते हैं सर कितने अटेम्प्ट करने चाहिए, तो I always tell them not to keep a rigid number in the mind, but at least have a range. Range होना चाहिए एक अटेम्प्ट करने का, समवेयर अराउंड 80, 85, 80 टू 90 के बीच में अटेम्प्ट कर सकते हो आप, 75 से 90 के बीच में अटेम्प्ट कर सकते हो, depending on the level of the question paper. ठीक है, तो कोई हार्ड कोड कोडेड नंबर नहीं लेकर जाना है। ठीक है, तो अगर उतने अटेम्प्ट करने हैं तो कई बार ऐसा होता है कि यार चलो अगर ऑलमोस्ट एक डजन ऐसे क्वेश्चन होंगे जहाँ पे थोड़ा सा एलिमिनेशन करके फिफ्टी फिफ्टी पे पहुँच के थोड़ा सा एजुकेटेड केसेस आप ले लोगे, उसका प्रोबेबिलिटी करेक्ट होने का बढ़ाना है। ठीक है, तो पहला जो ऑप्शन है A, utilising DNA sequencing data exclusively, तो मैं हाईलाइट कर लूंगा एक्सक्लूसिवली पे, relying solely on protein interaction maps, conducting risk averse assessments using RNA sequencing data, depending solely on computer simulations for gene interactions. तो यहाँ पे तीन स्टेटमेंट मैं कहूँगा काफी एक्सट्रीम लेवल के स्टेटमेंट्स हैं। इनफैक्ट इसका आंसर भी सी ही है, conducting risk averse assessment, risk averse assessments using RNA sequencing data. This is a software tool which does, Danger is a software tool which does this. It conducts risk averse assessment using RNA sequencing data, ठीक है, not DNA sequencing per se, लेकिन आरएनए सीक्वेंसिंग डेटा को इस्तेमाल करके करता है। तो नोट करना है, अगर प्रिपेयर हुआ है तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, अगर नहीं है तब भी थोड़ा सा एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स को आप अवॉइड कर सकते हो, एलिमिनेट कर सकते हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या नंबर है, 96 नंबर, नेशनल बायोफार्मा मिशन के बारे में सवाल है। सवाल पूछ रहा है नेशनल बायोफार्मा मिशन जो हमारे भारत का है उसका उद्देश्य है creation of a trans translational research consortia which will help generate resources, reagents, infrastructure and knowledge that would fast track the national efforts to tackle which of the following infectious diseases.
तो एक लिस्ट दी गई यहाँ पे इन्फेक्शियस डिसीजेस की, और हमारा जो नेशनल बायोफार्मा मिशन है which basically comes under the BIRAC, BIRAC इसको रन करता है। उन्होंने टीआरसी जो शुरू किया है, ट्रांसलेशनल रिसर्च कंसोर्टियम, तो वहाँ पे कौन से कौन से डिसीजेस से लड़ने के लिए हम लोग सक्षम हो रहे हैं। तो अगर आपने टीआरसी के बारे में पढ़ा होगा, नेशनल बायोफार्मा मिशन के बारे में पढ़ा होगा, जो, अ, शुरुआती दौर में केवल डेंगू चिकनगुनिया के लिए तो कर ही रहा था, तो वन टू तो होना ही चाहिए, इतना तो मुझे पता है कि वन टू तो होना ही चाहिए, तो वन टू तो सभी में है। उसके बाद रिसेंट टाइम्स में, रिसेंट टाइम्स में अगर आप देखें तो it has also included hepatitis E और malaria in their, uh, in their, uh, list, list of translation research consortia. Japanese encephalitis नहीं है, तो आप, uh, थ्री को एलिमिनेट कर दोगे तो आपको पता चलेगा that the answer for this is one two four five. Although जैसे अगर आपने थोड़ा सा ध्यान से करंट अफेयर्स को पढ़ा होगा तब आप वन टू फोर फाइव पे चले जाओगे, नहीं तो जनरली क्या होता है कि ट्रांसनेशनल रिसर्च कंसोर्टियम जब शुरू हुआ था शुरुआती दौर में डेंगू चिकनगुनिया के लिए था, लेकिन धीरे-धीरे अभी, अभी दूसरे भी डिसीजेस को ऐड किया गया है बहुत ही रिसेंट टाइम्स में। I hope that you remember this. जैसे मैंने आपको बताया national biopharma mission, it is being run by BIRAC. BIRAC जो इंस्टीट्यूशन है आपका डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के अंडर आता है, वो इस चीज़ को रन कर रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं कहूँगा अ लिटिल बिट मॉडरेट और tough level question connected to current affairs again, but we need to be ready for that. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नाइंटी सेवन, नाइंटी सेवन तो आसान है, नाइंटी सेवन तो आसान है। कॉन्सेप्ट पूछा जा रहा है अबाउट टर्मिनेटर सीड्स। आपने जरूर सुना होगा, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स से जुड़ा हुआ ये कॉन्सेप्ट है। In context of GM crops, what are terminator seeds? अब ये टर्मिनेटर सीड्स आप जानते हो, these are actually banned. किसी भी रिसर्च में terminator seeds are not allowed. Terminator seeds they have terminator gene in it. मतलब क्या है कि जब सीड बन गया, जब मैंने समझ लो एक नया जीन इनकॉर्पोरेट किया किसी क्रॉप में, उससे मैंने जो सीड प्रोड्यूस किया वो सीड फर्टाइल होना चाहिए ताकि किसान उसको आगे पीढ़ी दर पीढ़ी इस्तेमाल करे। यानी कि पहली बार, पहली बार सोइंग करेंगे, हार्वेस्ट करेंगे, उसी हार्वेस्ट को अगली बार सोइंग के लिए इस्तेमाल करें, उस हार्वेस्ट को अगली बार सोइंग के लिए इस्तेमाल करें, तो it has to be fertile for next generations. लेकिन टर्मिनेटर सीड्स के अंदर टर्मिनेटर जीन होता है जो आगे सीड्स को डेवलप होने नहीं देता है। बस क्यों? अब बहुत ही सिंपल लॉजिक है यार, अगर मैं टर्मिनेटर सीड, अगर मैं कंपनी वाला हूँ ना, तो मैं चाहूँगा कि वो टर्मिनेटर सीड होना। क्यों? किसान ने इस बार खरीद लिया तो अगले साल भी आके खरीदे, मार्केट में जाके अपना प्रोडक्ट बेच दे, जो भी उपज आई उसको बेच दे, वापस मेरे पास ही आए और मुझसे ही सीड खरीदे मोनोपोली बनाने के लिए। तो देखते हैं वो ऑप्शन है कि नहीं। They are genetically modified seeds design to increase crop yields, नहीं। These seeds are engineered to resist and terminate pests and diseases. Now, They are genetically modified seeds that produce sterile plants to prevent farmers from saving seeds for replanting. Absolutely correct. Fourth option है these are seeds modified to produce water efficient crops. नहीं, ठीक है। So we have one option जो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दे दिया, सीधे सीधे सी ऑप्शन हमें मिल चुका है। आसान सवाल था, ठीक है, टर्मिनेटर सीड्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। करंट अफेयर्स से जुड़े हुए एक और टॉपिक के बारे में, म्यूटास के बारे में, micro total analysis system. Which of the following best describes MUTAS? अब देखो जो करंट अफेयर्स में हम लोगों ने पढ़ा है म्यूटास के बारे में, माइक्रोटास के बारे में, इनफैक्ट पिछले साल से, पिछले साल के करंट अफेयर्स में भी ये काफ़ी प्रोमिनेंट था, इस साल भी है। म्यूटास के बारे में एक चीज़ याद रखता हूँ हमेशा, ठीक है, माइक्रो टोटल एनालिसिस सिस्टम। अब ये क्या कर रहा है, it is talking about some sort of analysis, ठीक है। तो म्यूटास को आपने कई बार एक और दूसरे नाम से भी जाना होगा। MUTAS is also known as something called as lab on a chip. सुना है क्या? Lab on a chip, have you heard of this lab on a chip idea? अगर लैब ऑन अ चिप का आइडिया आपने सुना होगा, देखो नॉर्मली हमें जब भी टेस्टिंग करनी होती है, जब भी कोई सैंपल प्रिपरेशन करना होता है, पहले सैंपल सेपरेट करो, कुछ केमिकल रिएक्शन करवाओ, केमिकल रिएजेंट से उसको एक्ट करवाओ, फिर उसके बाद धीरे धीरे सैंपल सेपरेशन करो, सेग्रीगेशन करो, सेंट्रीफ्यूगेशन करो, बहुत अलग अलग प्रोसेस होते हैं ना। तो स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है किसी भी लैब में, है ना। तो म्यूटास क्या करते हैं, वो सारी चीज़ें एलिमिनेट करता है एक ही साथ, डायरेक्ट फाइनल आपको, फाइनल आपको टेस्टिंग के लिए वो सैंपल दे देता है ना। तो it is basically lab on a chip. तो देखते हैं इस lab on a chip idea से क्या मुझे ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। पहला है devices with integrated functionalities including sample loading, sample treatment, sample separation and detection. Most likely यही है। अगले ऑप्शन देख लेते हैं। A technology that rapidly analyzes single cells or particles as they flow past single or multiple lasers while suspended in buffered salt-based solution. Yeah. Optical microscopy technique that converts phase shifts in light passing through transparent specimen. No. A technique that exploits variations in homologous DNA sequencing. पूरे के पूरे फर्जी है। So what you know, lab on a chip can be explained through this, जहाँ पे devices with integrated functionalities, जहाँ पे सैंपल लोडिंग के लिए, सैंपल ट्रीटमेंट के लिए, सैंपल एनालिसिस डिटेक्शन के लिए हम लोग सारी चीज़ें अभी बहुत ही स्ट्रीमलाइन वे में बनाते हैं यूजिंग म्यूटास टेक्नोलॉजी और माइक्रोटास टेक्नोलॉजी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। टफ लग रहा है क्वेश्चन काफ़ी? उतने टफ नहीं होंगे क्योंकि अगर आपने प्रिपरेशन किया होगा करंट अफेयर्स का तो काफ़ी आसानी से आप स्क्रेप थ्रू कर जाओगे। अगर नहीं किया है तो टफ लगेगा ही लगेगा। फिर भी अगर टफ भी लगे तो यार तैयारी कर रहे हैं। मैंने आपको डिस्कशन की शुरुआत में ही बताया था क्या है कि You sweat more here, sweat, sweat more in practice so that you bleed less in your battle. ठीक है, तो सीखिएगा इससे, इससे थोड़ा सा नोट भी कर लीजिएगा, है ना। इनफैक्ट, uh, ये पूरा का पूरा पीडीएफ मैं आपको अवेलेबल करा दूँगा on my Telegram channel as well as on the IG as well. मैंने आपको बताया था आईडी at the rate Rahul Sai two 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 पे, ठीक है। I tell you at the end also. 98, 98 के बाद 99, बेस एडिटिंग टेक्नोलॉजी। एक सवाल है बेस एडिटिंग टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ। Consider the following statements about base editing technology. अब बेस एडिटिंग हम लोगों ने इसको पढ़ा है करंट अफेयर्स में। बेस एडिटिंग का मतलब है एपिजेनेटिक चेंजेस लाना, मतलब जीन्स जो डीएनए है आपका, डीएनए के अंदर वाले जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, शुगर है, फॉस्फेट है, नाइट्रोजनस बेस है, तो नाइट्रोजनस बेस में कुछ बदलाव लाना उसको कहते हैं बेस एडिटिंग। और बेस एडिटिंग प्रोमिनेंट कैसे हुआ है? बेस एडिटिंग प्रोमिनेंट हुआ है with the evolution of new epigenetic techniques. CRISPR Cas nine हो गया, दूसरी एपिजेनेटिक टेक्निक्स जो इवॉल्व हुई उससे काफ़ी आसान हो रहा है। अ, पिछले, अ, कुछ महीनों से, इनफैक्ट मैं कहूँगा last year, base editing technique का इस्तेमाल करके एक कैंसर पेशेंट थी, एक बच्ची थी यूके में, almost, uh, last phase of cancer था, बेस एडिटिंग से, अ, उसको एक ट्रीटमेंट का चांस ज़रूर मिला है। इसके ऊपर हम लोगों ने डिस्कशन ज़रूर की थी। तो लेट्स सी क्या स्टेटमेंट है, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है। Base editing, using this technique the molecular structure of just one base in a genetic code can be altered. बिल्कुल, just one base can be altered, मतलब एक से ज्यादा भी कर सकते हैं, एक भी अल्टर कर सकते हैं। यही तो मैंने आपको बताया बेस एडिटिंग का ये तो फॉर्मूला ही है, मतलब डेफिनेशन ही यही है। Second statement, through base editing technology a donor can supply T cells to only one patient. नहीं, ओनली वन पेशेंट नहीं। देखो बेस एडिटिंग टेक्निक एक ऐसा टेक्निक बन चुका है जिससे एक स्पेसिफिक सेल के अंदर मैं बदलाव करूँगा, टी सेल को प्रोग्रामिंग करूँगा, जैसे कार टी थेरेपी में भी we can use base, base editing. By changing a few bases I can incorporate the chimeric antigen receptor protein. तो एक पेशेंट चाहे तो मल्टीपल पेशेंट्स को टी सेल प्रोवाइड कर सकते हो, ये तो गलत हो जाएगा। तो करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है, केवल एक करेक्ट है, दिस वुड बी करेक्ट, ठीक है, राइट। चलिए 99 के बाद 100 पे चलते हैं, सेंचुरी मारते हैं। चलिए सेंचुरी सवाल है अम्बिलिकल कॉर्ड ब्लड सेल्स के बारे में। With respect to umbilical cord blood cell consider the following. अब आपको पता है अम्बिलिकल कॉर्ड ब्लड सेल जैसे आ जाएँगे उन्हें हम लोग कहते हैं हेमेटोपोएटिक स्टेम सेल्स। आप जानते हैं स्टेम सेल्स कहाँ से मिलते हैं, अम्बिलिकल कॉर्ड से मिल सकते हैं, आपको प्लेसेंटा से मिल सकते हैं, एमनियोटिक फ्लूइड से मिल सकते हैं, एम्ब्रियो से भी मिल सकते हैं।
स्टेम सेल्स क्या होते हैं? स्टेम सेल्स वो सेल होते हैं जो स्पेशलाइज्ड है, वो दूसरे तरह के स्पेशलाइज्ड सेल्स बन सकते हैं। हम लोग ऑर्गेनाइड्स के बारे में भी डिस्कशन कर चुके हैं अभी थोड़ी देर पहले। तो अम्बिलिकल कॉर्ड स्टेम सेल्स के बारे में देखते हैं। सवाल है, they are collected from postpartum placenta and are a rich source of hematopoietic stem cells. Absolutely correct है। अम्बिलिकल कॉर्ड आप अम्बिलिकल कॉर्ड से भी ले सकते हो, आप पोस्टपार्टम प्लेसेंटा से भी ले सकते हो, प्लेसेंटा से भी ले सकते हो, मैंने आपको बताया। They can be used to treat cancer, blood disease like anemia and some immune system disorders. Some immune system disorders. हम्म, ठीक है, not an issue. ऐसे उतना कुछ, उतना कुछ ट्रिकी नहीं लग रहा है स्टेटमेंट, ठीक है। Umbilical cord blood banks are permitted only under license and monitoring by CDSCO. ये तो लॉजिकल ही है, ये तो लॉजिकल ही है। आप जानते हो इंडिया में भी वो अम्बिलिकल कॉर्ड बैंक्स आ चुके हैं, यानी कि स्टेम सेल प्रिजर्वेशन के बैंक आ चुके हैं, क्रायो प्रिजर्वेशन रखे जाते हैं। मद्रास में आपको मिलेगा, यानी कि चेन्नई में आपको मिलेगा, दिल्ली में मिलेगा, मुंबई में मिलेगा। कई सारे मेरे जानकार लोग हैं जिन्होंने अपने बच्चों के स्टेम सेल्स यानी कि अम्बिलिकल कॉर्ड प्रिजर्वेशन करके रखा हुआ है। वन टाइम पेमेंट भी हो सकती है। I remember one of our students also in the class, उन्होंने बताया कि उन्होंने अपनी, अपने बच्चे के स्टेम सेल्स को प्रिजर्व करके रखा है। दिल्ली में कहीं पे वन टाइम पेमेंट के बैंक्स भी आ चुके हैं। बट जहाँ तक मेरी जानकारी in Chennai etcetera you have stem cell banks, they take monthly charge, महीने का चार्ज चलता रहता है। ठीक है, तो क्या ऑप्शन हो जाएगा? करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है फिर से, तीनों के तीनों करेक्ट है, 1 2 and 3। Okay, so answer is 1 2 and 3। Clear? चलिए सेंचुरी के बाद चलते हैं 101 पे। Consider the following statements regarding desiccation tolerant vascular plants. Desiccation tolerant vascular plant काफी स्पेसिफिक सवाल है, करंट अफेयर्स में थे डीटीवी प्लांट्स। अगर आपने पढ़ा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पढ़ा है तब भी डेसिकेशन का मतलब तो पता होगा। डेसिकेशन का मतलब क्या है? डेसिकेट, किसी भी चीज को डेसिकेट करना क्या होता है? उसके अंदर से पानी निकाल देना। तो ये पूछ रहे हैं पानी निकल जाएगा, यानी कि खुद सूख जाएँगे, मतलब खुद पानी छोड़ देंगे, सूख जाएँगे, लेकिन फिर भी बच जाएँगे, उस तरह के प्लांट्स की बात की जा रही है। ठीक है, तो आपको ढूंढ निकालना है करेक्ट स्टेटमेंट्स के बारे में। These plants are able to withstand extreme dehydration, okay, losing up to 95% of their water content. 95%. तो desiccation tolerant मतलब yes, these can undergo heavy dehydration, बिल्कुल 95% तक अपना पानी लूज कर सकते हैं, लेकिन फिर भी सर्वाइव कर सकता है। In India, these plants are found only in deserts of Rajasthan.
अब पढ़ के ही थोड़ा सा मुझे लग रहा है प्रॉब्लमेटिक है। ओनली इन राजस्थान, अब शायद हो सकते हैं यार, आप सभी को लगता होगा डेसिकेशन टॉलरेंट प्लांट शायद केवल राजस्थान में मिल सकते हैं। ऐसा नहीं कि राजस्थान में मिलेंगे नहीं, मिलेंगे बिल्कुल, शायद मिल सकते हैं, लेकिन ये जो डेसिकेशन टॉलरेंट वैस्कुलर प्लांट्स ये काफ़ी चर्चा में थे क्योंकि इसके सबसे ज़्यादा स्पीशीज़ पता है कहाँ पे मिलते हैं? ये मिलते हैं वेस्टर्न घाट्स में। ये आपने रिसेंट टाइम में करंट अफेयर्स ज़रूर पढ़ा होगा, ठीक है। तो ये गलत हो जाएगा। ओनली राजस्थान नहीं, can be found in Rajasthan and other areas, ये सही स्टेटमेंट हो जाएगा। तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन से हुए? केवल वन हुआ, तो ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, you get the answer one only, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, 102 सवाल पे चलते हैं। 102 question is connected to different kinds of organisms और उनकी, उनकी एनर्जी, uh, सोर्सिंग स्ट्रैटेजी के ऊपर। तो पहला स्टेटमेंट है फोटोट्रॉप्स के बारे में, आपको ढूंढ निकालना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन से कौन से हैं। पहला स्टेटमेंट है फोटोट्रॉप्स के बारे में। Phototrophs use the energy of sunlight to convert complex molecules into simple molecules that serve as a fuel to life process. ठीक है, फोटोट्रॉप्स यानी कि सनलाइट के ऊपर जो जिंदा रहते हैं उन्हें फोटोट्रॉप्स कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है। हेटेरोट्रॉप्स यानी कि हम लोग, they obtain chemical energy indirectly, बिल्कुल हम लोग तो हेटेरोट्रॉप्स है भाई, है ना, हम लोग, हम लोग फोटोट्रॉप्स नहीं है, हम लोग हेटेरोट्रॉप्स है। हेटेरोट्रॉप्स केमिकल एनर्जी डिराइव करते हैं प्लांट से, बिल्कुल ये भी सही है, ये भी सही है। तीसरा है इन कीमोट्रॉप्स, कीमोट्रॉप्स मतलब जो केमिकल्स के ऊपर रिलाई करते हैं। Chemotrophs the energy is obtained by oxidising electron donors, ठीक है। अब बेसिकली ऑक्सीडाइजिंग इलेक्ट्रॉन डोनर्स मतलब क्या है, किसी केमिकल के ऊपर बेस्ड है जहां पे आप ऑक्सीडेशन के ऊपर डिपेंड करते हो, बिल्कुल। चौथा है autotrophs can synthesize their own food from inorganic substances, from inorganic substances, ठीक है, ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, फाइन। ओनली तो नहीं बोला है, ठीक है, I would go with this, okay करूंगा। और शायद डाउट मुझे आ सकता है इस पर्टिकुलर चीज़ पे, लेकिन ये ओनली नहीं बोल रहा है। अब जैसे ऑटोट्रॉप्स का मतलब क्या है, अब प्लांट्स है, प्लांट क्या इस्तेमाल करेगा, अरे प्लांट सनलाइट इस्तेमाल कर रहा है, सनलाइट इस्तेमाल कर रहा है, सनलाइट क्या है, what is sunlight, some, some sort of energy source, the main source of energy itself. इसके अलावा पानी है, पानी है, इसके अलावा मिनरल्स है आपके, है ना, बहुत सारे इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि मिनरल्स में, uh, they no, they do need magnesium, manganese, right, calcium, uh, they also use carbon, different elements like carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, बहुत सारी चीज़ें। ओनली नहीं बोल रहा इसलिए मैं इसको करेक्ट कर दे रहा हूँ। तो चारों सही है। I will go with option D. Option D is 1 2 3 4, 1 2 3 only, 2 3 4 only, 1 3 4 only गलत, 1 2 3 4 चारों के चारों। So this is 1 2 3 4, all the above, ठीक है।
चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। Let's move on to question number 103। अब ये टिपिकल UPSC का सवाल है जहाँ पे एक आध इस तरह के सवाल हमेशा होते हैं जहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना है उस इंडिविजुअल को। कई बार हिस्ट्री से भी सवाल ऐसे आ जाते हैं, कई बार हिस्ट्री से आ जाते हैं, कई बार, uh, आई वुडंट से पॉलिटी से जुड़े होते हैं, कई बार समझ लो इकोनॉमिक्स से जुड़े हो सकते हैं अगर उनकी कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स इकोनॉमिक्स है। तो कुछ डिस्क्रिप्शन दी गई है। He received a doctoral degree in 1949 from Cambridge University. His meeting with Linus Pauling, Linus Pauling, Linus Pauling, Nobel laureate, considerably directed his attention towards solving the intricate structure of collagen. In 1954, his study on triple helical structure of collagen was published in Nature. He was the founder of Madras School of Conformational Analysis of Biopolymers. काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सवाल लगा मुझे, हाँ, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सवाल लगा, बट, बट जैसे अगर जानकारी नहीं भी होगी मुझे तो मैं कोशिश करूँगा, let, let, let me try how we can think about this particular question. अगर पता है तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ा होगा तो बहुत ही आसान है। एनसीईआरटी में लिटरली, uh, I think NCERT 11th standard में, 11th standard में होगा, 11th या 12th स्टैंडर्ड में, uh, just before starting of one particular chapter इनके बारे में लिखा हुआ है, इनके बारे में लिखा। जैसे मैं जानता हूँ the answer for this is G N Ramachandran, आपने पढ़ा होगा। जी एन रामचंद्रन के बारे में स्पेसिफिकली एक पूरा स्निपेट दिया हुआ है before beginning of one particular chapter in I think, um, 11th biology, if I am not wrong, 11th और 12th बायोलॉजी। अभी फिलहाल चैप्टर <laughs> चैप्टर का नाम तो याद नहीं आ रहा है, but nonetheless I vividly remember, क्योंकि ये मेरा आदत भी है। जैसे एनसीईआरटी जब आप पढ़ते हो तो एनसीईआरटी में सबसे पहले पहले में काफ़ी इंटरेस्टिंग सी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है, पहले और आखिरी पन्ने पे भी, तो उसमें से दिस वन। बट अगर समझ लो, imagine I, I, I don't know this, I don't know this, but let, let me try how do I think over this particular question. देखो ये collagen, collagen triple helical structure of collagen की बात कर रहे हैं, ठीक है, और बायोपॉलीमर्स की बात कर रहे हैं, तो something connected to biology, okay, something connected to biology. तो C V Raman, I don't think C V Raman is technically connected with research in biology. C V Raman is connected with physics, right? You know about Raman, you know about Raman scattering, towards mathematics भी आप कह सकते हो, मैथमेटिकल कंप्यूटेशन की ओर भी उन्होंने, उन्होंने किया हुआ है। तो मैं एलिमिनेट कर दूँगा सी वी रामन को। तो एस चंद्रशेखर, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर ने भी यार फिजिक्स के फील्ड में काफ़ी, अ, योगदान दिया है। मैं जानता हूँ सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को, क्योंकि जैसे च-, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर नाम आता है आप पढ़ते हो चंद्रशेखर लिमिट को, बस। सर चंद्रशेखर लिमिट क्या है? चंद्रशेखर लिमिट भाई वो इंटरस्टेलर रिसर्च है सुब्रमण्यम चंद्रशेखर की, जहाँ पे चंद्रशेखर ने हमें बताया कि, अ, जो ड्वार्फ स्टार होता है ना, उसका एक, एक वेट होता है, maximum weight of a dwarf star, वो है चंद्रशेखर लिमिट, वो आइडिया। तो ये दोनों बंदे तो फिजिक्स वाले बंदे हैं यार, है ना। हाँ, अब मेरा डाउट हो सकता है जी एन रामचंद्रन और हरगोविंद खुराना में फिफ्टी फिफ्टी पे पहुँच जाऊँगा, but I do know G N Ramachandran is an answer, क्योंकि हरगोविंद खुराना, अगर आपने हरगोविंद खुराना के बारे में थोड़ा सा भी आपने पढ़ा होगा तो उनका भी, उनका भी योगदान मेडिसिन, बायोलॉजी, फिजियोलॉजी के रिसर्च में काफ़ी रहा हुआ है। उनका योगदान काफ़ी रहा हुआ है towards the, the development of oligonucleotides. और, uh, उनका जो ओलिगोन्यूक्लियोटाइड्स उन्होंने जब पहली बार बनाए थे, उसने बहुत हद तक मैं कह सकता हूँ, आज हम लोग जो जीनोम एडिटिंग की बात करते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग की बात करते हैं, जीन एडिटिंग की बात करते हैं, तो उसमें हरगोविंद खुराना का जो योगदान था, जहाँ पे उन्होंने वो ओलिगोन्यूक्लियोटाइड बनाया, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट था। क्योंकि हम हमेशा कहते हैं कि यार डीएनए का टेम्पलेट बनाओ, डीएनए का टेम्पलेट कहीं पे इंट्रोड्यूस करो, तो कैसे बनाओगे वो, कैसे बनाओगे? अरे भाई इनके वर्क से ही तो हम लोगों ने उसको डेवलप किया हुआ, ठीक है। That's the important. अगर जैसे थोड़ा सा टफ सवाल है, अगर पढ़ा नहीं है, बट इस तरह के सवालों के लिए तैयार होना चाहिए, इस तरह के सवालों के लिए तैयार होना चाहिए। स्पेशली हिस्ट्री वाले सवाल होते हैं इस तरह के, कई बार साइंस एंड टेक में भी आ जाते हैं, तो नोट करना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ऑटोफेजी के बारे में। Consider the following statements about autophagy. Autophagy, अब जब भी टर्म आता है फेज, आपको पता होगा फेज का मतलब क्या होता है। फेज का मतलब खत्म करना है ना, जैसे बैक्टीरियोफेज एक वायरस है जो बैक्टीरिया को खत्म करने की कोशिश करता है ना। तो ऑटोफेजी मतलब समथिंग, समथिंग हैपनिंग ऑटोमेटिकली, जिससे कुछ डिस्ट्रक्शन हो रहा है शायद, ठीक, दैट्स my idea. तो ऑटोफेजी के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, आपको ढूंढ निकालना है करेक्ट स्टेटमेंट्स। यहाँ पे पहला स्टेटमेंट है, autophagy is a normal physiological process in the body that deals with destruction of cells, ठीक है, करेक्ट है। Autophagy contributes to embryo development and cell differentiation, okay. Second है, third statement, sorry, dysregulation of autophagy is associated with range of diseases including cancer and neuro, neurodegenerative disorders. Absolutely यार, ये तो मैं कर ही दूँगा ना। तो अगर वन करेक्ट है तो नन भी चला गया है, तो ओनली वन भी चला गया मेरा। सेकेंड स्टेटमेंट में थोड़ा सा डाउट आ रहा है, autophagy contributes to embryo development cell differentiation. अब मोटा मोटी अगर वेगली मैं इसको पढ़ूं तो मुझे लगता है कि शायद गलत हो सकता है, क्योंकि एम, बोल रहा है ऑटो, पहला स्टेटमेंट बोल रहा है ऑटोफेजी सेल के अंदर कुछ डिस्ट्रक्शन हो रहा है, दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है एम्ब्रियो डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट करता है, तो कहीं, कहीं ना कहीं थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट लग रहे हैं। लेकिन ऑटोफेजी मतलब पूरा सेल डिस्ट्रॉय नहीं हो रहा, लेकिन सेल के अंदर कोई चीज़ डिस्ट्रॉय हो रही है। तो ऑटोफेजी एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक फिनोमेना है जो एम्ब्रियो डेवलपमेंट में काफ़ी मदद करता है।
Specially by, uh, breaking down certain proteins, breaking down certain other constituents. Cell differentiation में मदद करता है, ये एब्सोल्युटली करेक्ट है, इसको गलत नहीं करना है। So answer is all the three, not only two. ठीक है, ठीक है। Autophagy is also in news in recent times. चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 105। 105 talks about mRNA, messenger RNA. Consider the following statements about messenger RNA. Statements जो करेक्ट है वो ढूंढ निकालना है। Okay, mRNA molecules are synthesized from DNA templates in process called transcription. ये तो मुझे पता है, ठीक है। Where they carry genetic information from nucleus to cytoplasm, perfectly correct है, ये तो हम लोगों ने क्लास में पढ़ा हुआ अभी, तो ये तो डेफिनेशन ही है। सेकंड स्टेटमेंट है, तो अगर पहला करेक्ट है तो नेदर वन नॉर टू तो गलत हो जाएगा और टू ओनली भी गलत हो जाएगा, है ना। mRNA molecules are synthesized, sorry, mRNA molecules are double stranded and remain stable in the cell for long periods, ensuring continuous protein synthesis without the need for repeated transcription. mRNA molecules are double stranded. यहीं पे टोटल फर्जी है ना, कंप्लीटली फर्जी है ना। आप जानते हो कि हमारी बॉडी में DNA is double stranded, RNA is single stranded, RNA is not double stranded. हाँ, कुछ कुछ वायरसेस में हो सकता है, हम में तो नहीं हो सकता, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो mRNA is not double stranded. In some viruses, not messenger RNA, but their genetic information, the RNA itself can be double stranded, but not the messenger RNA. Messenger, messenger RNA is always single stranded. ठीक है, तो ये तो पूरा का पूरा फर्जी है, पूरा गलत है, तो इसको हटा दो। बोथ वन एंड टू चला गया, वन ओनली बच गया, है ना। You do understand RNA, आपके पास, uh, ट्रांसफर आरएनए, टीआरएनए, एमआरएनए और आरएनए मिलता है, यानी कि राइबोसोमल आरएनए भी मिलता है। तो एक आरएनए जो राइबोसोम हो जाता है, राइबोसोम से प्रोटीन प्रोडक्शन करता है। कुछ आरएनए होते हैं जो मैसेंजर आरएनए होते हैं, they take genetic information outside. कुछ आरएनए होते हैं जो ट्रांसलेशन आरएनए होते हैं, विच डायरेक्टली ट्रांसलेट इनटू, या फिर transfer RNA which directly translate into your proteins. Okay, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। फिर से डीएनए आरएनए के साथ जुड़ा हुआ है। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। कुछ स्टेटमेंट दिए हुए जिसमें से आपको करेक्ट कितने हैं ये ढूंढ निकालना है। The process by which DNA is copied to RNA, the process by which, the process by which DNA is copied to RNA, it is called transcription. ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ, ज़्यादा कुछ ऐसे डाउट तो नहीं लग रहा है, क्योंकि, अ, डीएनए से जब आरएनए बनता है उसको ट्रांसक्रिप्शन ही तो कहते हैं। ये, ये भी वही तो स्टेटमेंट था। ओके, तो अगर वन करेक्ट है तो नन तो गलत हो जाएगा। The process by which RNA is used to produce proteins is called translation. ठीक है, आरएनए से जो प्रोटीन बनता है उसको ट्रांसलेशन ही कहते हैं सीधे सीधे। तो ओनली वन भी गलत हो जाएगा यहाँ पे, दो स्टेटमेंट तो मिल गए, या तो ओनली टू है या तो ऑल थ्री है। The process by which RNA produces DNA is called teminism. Hmm, सर आरएनए से डीएनए भी बनता है क्या? तो मैंने कभी सुना नहीं है। है, बनता है, बनता है, ठीक है। कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स में आरएनए से डीएनए बन जाता है। That process is called teminism. In a colloquial language, teminism is also known as reverse transcription. आपने जरूर ये सुना होगा, स्पेशली कुछ वायरसेस में, जैसे कि ल्यूको वायरस है, leucovirus exhibits reverse transcription. DNA to RNA is called transcription, but RNA to DNA is called reverse transcription, which is also called teminism. Absolutely correct है ये, तो I'll go with all the three. All the three. Easy था ये वाला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ सात, वन जीरो सेवन। ओके, तो बायोलॉजी बायोटेक्नोलॉजी थोड़ा सा मूव ऑन हो रहा है। सडनली नया टॉपिक आ गया कार्बन लाइन के बारे में। Consider the following statements, how many of the above statements are incorrect. एक कैच कर लिया हम लोगों ने, है ना, कुछ कुछ जगह पे इनकरेक्ट हम लोगों ने कैच कर लिया। स्टेटमेंट है Kármán line. Kármán line is a conventional boundary between the earth's atmosphere and outer space accepted by International Aeronautic Federation. Correct है ये। कार्मन लाइन आप जानते हो आउटर स्पेस का लिमिट बनाता है। Kármán line is set an altitude of 100 kilometres, ये भी मैं जानता हूँ, यानी कि अर्थ के मीन सी लेवल के ऊपर आप चले जाओ 100 kilometre, that is Kármán line, वही तो कार्मन लाइन है, है ना, 100 किलोमीटर ऊपर है। और इंटरनेशनल एरोनॉटिक फेडरेशन भी इसको एक्सेप्ट करता है। तीसरा स्टेटमेंट है a conventional airplane can sometimes reach even above Kármán line. Hmm, तो पूरा फर्जी लग रहा है, है ना। कभी सुना है क्या, कभी सुना है कोई, कोई एयरक्राफ्ट जो 100 किलोमीटर हाइट के ऊपर, 100 किलोमीटर हाइट के ऊपर, अ, ट्रैवल कर रहा है, और यहाँ पे लिखा हो भी कन्वेंशनल एयरप्लेन, कोई स्पेशल एयरप्लेन होगा तो शायद, अ, जैसे मैं कहूँगा स्पेशली अगर 100 किलोमीटर ऊपर, ये तो गलत है, मतलब दिस इज रॉन्ग यार, एब्सोल्युटली रॉन्ग। तो इसका सबसे पहले जवाब हो जाएगा not none, not all three, not only one, तो only two, only, sorry incorrect पूछ रहा है। देखा, इनकरेक्ट के बावजूद हम लोग गलत कर रहे हैं। Incorrect only one, only one incorrect है, वो है 3, है ना, बाकी ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं। पढ़ने के बावजूद कई बार इस तरह के मिस्टेक हो जाते हैं। <laughs> तो इसीलिए, इसीलिए मैं हमेशा ऐसे तैयारी करता हूँ ताकि करेक्ट इनकरेक्ट में देख लें तो ऑप्शन उसको ढूंढ निकालें ना। Every time you follow this, वो तीन चार सवाल जहाँ पे हमें आता है, जो गलती करते हैं वो बहुत बहुत खटकते हैं। हम लोग सेल्फ डाउट करने लगते हैं कि भाई <laughs> वो, वो याद आता है, जैसे वो आजकल ऐड आ रहा है ना, ये चुल्लू भर पा-, पानी है तेरे लिए करके, वही याद आता है, लिटरली वही याद आता है। अगर जो सब कुछ जानते हैं वो सवाल गलत कर दो, चुल्लू भर पानी याद आता है हमेशा। तो गलती नहीं करना है। Third statement is a wrong statement, तो only one statement is incorrect, two statements are correct. तो मैं आपको ये बता रहा था कि कन्वेंशनल एयरप्लेन कार्बन लाइन के ऊपर कभी कुछ जा सकता है क्या?
देखो एटमॉस्फेयर की जब बात करें, एटमॉस्फेयर का हाइट तो यार दस हज़ार किलोमीटर है ना, ट्रोपोस्फियर से शुरू होता है, ट्रोपोस्फियर आ गया आपका, ट्रोपोस्फियर है, स्ट्रेटोस्फियर है, मीजोस्फियर है, आयनोस्फीयर है, एक्सोस्फीयर, दस हज़ार किलोमीटर तक चला जाएगा। नॉर्मली जो हमारी फ्लाइट जाती है, जैसे अगर आप फ्लाइट वगैरह में बैठे हो तो आपकी फ्लाइट कितना होगा, वो अनाउंस भी करता होगा, तो अगली बार से सुन लेना उसको, अगली बार से सुन लेगा, सुन लेना कि वो जो पायलट बोलता है कि we are approximately thirty thousand feet above the mean sea level. तो तीस हज़ार फीट का मतलब क्या होता है? तीस हज़ार फीट का मतलब कितना हो गया? हार्डली मतलब दस बारह किलोमीटर हो गया बस। तो जो हमारे, जो हमारे कन्वेंशनल एयरक्राफ्ट से ज़्यादा से ज़्यादा जो हाइट जा चुके हैं, ऑलमोस्ट सत्तर से अस्सी हज़ार फीट तक वो पहुंच चुके होंगे। Double the your aircraft flight you reach above the stratosphere of course. तो बीस पच्चीस किलोमीटर तक हम लोग ज़रूर पहुंच चुके हैं। तो सौ किलोमीटर तक पहुंचना बहुत मुश्किल है, ऑल्दो जैसे कुछ, क्योंकि प्रपल्शन सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि वहाँ पे हवा बहुत कम है। आप जानते हो कि हवा बहुत कम है, हंड्रेड किलोमीटर ऊपर यार हवा उतना डेंस होगा ही नहीं। तो शायद जो हम लोग बात करते हैं ना रैमजेट इंजन, स्क्रैमजेट इंजन, तो रैमजेट स्क्रैमजेट शायद आगे चल के काम आ जाए, रैमजेट स्क्रैमजेट वाले इंजन शायद वहाँ तक पहुँच जाए। नोट करना है, ठीक है। तो वन ज़ीरो सेवन हम लोगों ने डिसाइफर कर लिया इनकरेक्ट वाला स्टेटमेंट। चलो वन ज़ीरो एट पे चलते हैं। अगेन स्पेस रिलेटेड क्वेश्चन है, कॉमेट से जुड़ा हुआ सवाल है। कॉमेट यानी कि धूमकेतु, धूमकेतु से जुड़े हुए कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं जिसमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है, इनकरेक्ट नहीं करेक्ट। पहला है comet is icy small body with nucleus made up of rock, dust, water, ice, frozen carbon dioxide. Okay, मुझे पता है कॉमेट के अंदर एक न्यूक्लियस होता है, मोस्टली एक रॉकी बॉडी होता है, ऑल दो वाटर लिखा हुआ है बट मुझे डाउट आ रहा है, बट होता है यार, मतलब होना तो चाहिए, है ना, सेलेस्टियल बॉडी है, डस्ट तो होता है, आइस होना चाहिए, आइसी है, फ्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए, दूसरे गैसेस हो सकते हैं, वाटर भी हो सकता है। सेकंड है comet has only one tail which is seen as it warms and begins to release gases and dust when passing close to sun. ठीक है, Comets usually have highly eccentric orbit and long orbital period. ठीक है, यूजुअली बोल रहे हैं, यूजुअली, ठीक है, क्योंकि आप जानते हो अगर ये सन है तो कॉमेट जब घूमेगा, कॉमेट आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, एक तो कुइपर बेल्ट से आएगा या फिर ऊर्ट क्लाउड से आएगा। कॉमेट कहाँ से आता है, जो शॉर्ट, शॉर्ट पीरियड कॉमेट होते हैं वो कुइपर बेल्ट से आते हैं, लॉन्ग पीरियड कॉमेट जो आते हैं वो ऊर्ट क्लाउड से आते हैं। तो जनरली लॉन्ग ऑर्बिटल पीरियड तो होंगे ही होंगे, जैसे पचास साठ सत्तर साल, Halley's comet seventy six years, seventy four seventy six years. आपके जो दूसरे कॉमेट्स हैं लॉन्ग ड्यूरेशन वाले दो सौ तीन सौ चार सौ पाँच सौ साल में एक बार सन का चक्कर लगाते हैं। तो सेकंड तो सही है, सॉरी थर्ड सही है। सेकंड वाले पे थोड़ा डाउट आ रहा है, comet has only one tail, तो ये एक्चुअली गलत है। कॉमेट के ना दो टेल होते हैं, दो टेल होते हैं। एक टेल जो मुझे दिखाई देती है, एक टेल जो दिखाई नहीं देती है। दो पूंछ होती है धूमकेतु की, एक दिखाई देती है उसको डस्ट टेल कहते हैं, जो नहीं दिखाई देती है उसको हम लोग आयोनिक टेल कहते हैं या फिर प्लाज्मा टेल कहते हैं। तो ओनली वन टेल नहीं होता है। तो कितने करेक्ट है यहाँ पे, तो नन गलत है। करेक्ट कितने, दो करेक्ट है, तो ओनली टू करेक्ट है। बाकी ओनली टू कौन से करेक्ट है, वन और थ्री स्टेटमेंट करेक्ट है। अब जब आप धूमकेतु की बात करते हो, जैसे मैंने आपको बताया कि यार दो टेल होती है, एक तो टेल मुझे दिखाई देती है, ये जो डस्ट टेल है ये दिखाई देती है। डस्ट टेल ना दस मिलियन किलोमीटर के आसपास होती है, इसके दस गुना होती है प्लाज्मा टेल। प्लाज्मा टेल या फिर आयनिक टेल है, ये हमें दिखाई नहीं देती है, लेकिन ये बहुत लंबी टेल होती है at an angle with the dust tail. ठीक है, नोट करना इस चीज को, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन जीरो नाइन पे। One zero nine is connected to asteroids. In fact पिछले दो तीन सालों से यार एस्टेरॉइड बड़े न्यूज़ में है ना। अब जैसे मुझे बताया एस्टेरॉइड बेन्नू न्यूज़ में है, एस्टेरॉइड साइकी न्यूज़ में है, एस्टेरॉइड बहुत सारे एस्टेरॉइड्स न्यूज़ में है, asteroid Bennu, Psyche, we have Didymos है ना, डिडिमोस डाइफॉर्म डाइमॉर्फस सिस्टम पिछले uh, कुछ सालों में और भी है, जैसे हमारे अलग अलग मिशंस वहाँ पे जा रहे हैं। साइकी एस्टेरॉइड है वो भी काफ़ी न्यूज़ में रहा है। तो एस्टेरॉइड से जुड़ा हुआ सवाल है। एस्टेरॉइड के बारे में सवाल जो है उस स्टेटमेंट दिए हुए उन स्टेटमेंट पे करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है। First statement, the asteroid belt is narrow belt found between Jupiter and Saturn. Hmm, Jupiter and Saturn नहीं, जुपिटर एंड सैटर्न नहीं होना चाहिए, जुपिटर एंड मार्स होना चाहिए यार, तो ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। तो वन ओनली तो नहीं है, बोथ वन एंड टू भी नहीं है। सेकेंड स्टेटमेंट है the asteroid belt is estimated to contain more than a million asteroids. ओ यार, ये तो नंबर पूछ रहा है, एक मिलियन से भी ज़्यादा है। एस्टेरॉयड बेल्ट कहाँ पे मिलता है? एस्टेरॉयड बेल्ट जुपिटर और मार्स के बीच में मिलता है। वहाँ पे एक से दो मिलियन के बीच आपको एस्टेरॉइड्स मिलेंगे, अलग-अलग साइज के, छोटे से छोटे भी हैं, बड़े से बड़े भी हैं। So you find more than a million asteroid, this is correct. So answer is two, not D. ठीक है, एस्टेरॉइड्स एस्टेरॉइड बेल्ट के अलावा दूसरी जगह पे भी मिलते हैं, आप जानते हो, जिन्हें हम लोग ट्रोजन एस्टेरॉइड कहते हैं। अगर वो एस्टेरॉइड बेल्ट के अंदर नहीं है तो उसको हम लोग कहते हैं ट्रोजन एस्टेरॉइड। जो एस्टेरॉइड बेल्ट में नहीं है कहीं और मिलता है। ट्रोजन एस्टेरॉइड क्या होता है? किसी दूसरे सेलेस्टियल बॉडी के गुरुत्वाकर्षण शक्ति के दायरे में आ चुका है और उसके इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रहा है। जैसे जुपिटर के आसपास बहुत सारे ट्रोजन एस्टेरॉइड्स आपको मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एस्टेरॉइड्स के बाद एक बेसिक सवाल है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. कुछ टर्म्स दिए गए हैं, Perseid, Geminid, Leonid, Lyrid. What are the above space based terms? ये क्या है करके पूछ रहा है। क्या ये कॉमेट्स है, क्या ये एस्टेरॉइड्स है, क्या ये मीटियोर शावर्स है, क्या ये ड्वार्फ प्लैनेट्स है?
इसका जवाब आप जानते होंगे, ये मेटियोर शावर्स यानी कि उल्कापात के नाम दिए गए हैं। ड्वार्फ प्लैनेट के नाम आप जानते हो, ड्वार्फ प्लैनेट के कुछ नाम अगर बता दें, हमारे सोलर सिस्टम के कुछ ड्वार्फ प्लैनेट्स हैं, जैसे on the back of my mind सबसे फेमस मुझे पता है जिसका नाम है प्लूटो। <laughs> ये, ये ड्वार्फ प्लैनेट बन चुका है। प्लूटो के अलावा है we have, uh, Ceres, we have Eris, we have Makemake, है ना, we have Makemake, we have Haumea, we have different kinds of, uh, dwarf planets. अलग-अलग कॉमेट्स भी है, कॉमेट्स का नोमेनक्लेचर और एस्टेरॉइड्स का नोमेनक्लेचर किया गया। International Astronomical Union does that, it's there. तो ये, ये मेटियोर शावर्स है। इनफैक्ट साल भर में हमें अलग-अलग मेटियोर शावर्स मिलते हैं। इनफैक्ट अभी कुछ दिनों में शायद आप देख सकते हो, अ, मई की शुरुआत में हमें मिल जाएँगे। मई की शुरुआत में आपको एक्वारिड्स मिल जाते हैं, ई टी ए एक्वारिड्स मिल जाते हैं। तो, अ, तो the Quadrantids, Lyrids, Aquariids, Perseids, Orionids, Leonids, Geminids, Ursids, ये सारे मीटियोर शावर्स हैं, उल्कापात है। तो साल में इनका जनरल आपको इसी की डेट के आसपास आपको मिल जाते हैं, क्योंकि अर्थ की जो रेवोल्यूशन है सन के इर्द गिर्द, तो उस समय पे बहुत सारे जो, अ, छोटे-छोटे मीटियोरॉइड्स होंगे वो अर्थ की रोटेशन की वजह से धीरे-धीरे हमारी एटमॉस्फेयर में एंटर हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question one one one, triple one, triple one, मुझे ट्रिपल वन से वो उस, उस अंपायर की याद आ जाती है यार, वो क्रिकेट वाला जो अंपायर एक जो एक, एक पैर पे खड़ा रहता था, he used to consider this is unlucky. कई सारे लोग, क्या नाम उसका, डेविड शेपर्ड, शेपर्ड ना, I think David Shepherd only. तो David Shepherd was superstitious kind of an umpire cricket में। तो जैसे ही स्कोर हो जाएगा वन वन वन, तो अपनी एक टांग ऐसे एक ही टांग पे खड़ा हो जाएगा वो। बड़ा इंटरेस्टिंग सा इंसिडेंट याद आ गया। चलो one one one, question number one one one, planet के बारे में पूछ रहे हैं। Consider the following statements, correct statement ढूंढ निकालना है अबाउट अ प्लैनेट। सर प्लैनेट तो सुना था मैंने, ग्रह तो मैंने सुना था, ये प्लैनेट क्या है? प्लैनेट भी चर्चा में है, planet is also in news. So what is a planet? Planet is a hypothetical class of exoplanet that directly orbits black holes. Hmm. Second, a planet is fundamentally similar to the other planet as they have enough mass to be rounded by their own gravity. दोनों ही एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट्स हैं। प्लैनेट एक हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट बताया गया है, प्लैनेट एक हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट बताया गया। अब सबसे पहले ब्लैक होल क्या होता है? सर ब्लैक होल क्या होता है? Black hole is caused, you do understand, because of a singularity. Black hole क्या है? एक तारे की मृत्यु है। जब भी हम लोग किसी स्टार की बात करते हैं, स्टार का लाइफ साइकिल कुछ ऐसा होता है। स्टार कैसे बनता है? एक स्टेलर नेबुला होता है, नेबुला से अगर वो एक मैसिव स्टार बन गया, बहुत बड़ा स्टार, बहुत ज़्यादा उसके अंदर एनर्जी है, बहुत ज़्यादा गैसेस है, तो एक मैसिव रेड सुपर जाइंट बन जाएगा। उसके बाद एक बहुत बड़ा सुपरनोवा बन जाएगा, सुपरनोवा एक्सप्लोजन होगा, और फाइनली, फाइनली या तो वो ब्लैक होल बन जाएगा, एक सिंगुलैरिटी बन जाएगी, ब्लैक होल बन जाएगा, या तो वो न्यूट्रॉन स्टार बन जाएगा।
तो ब्लैक होल जब बनता है, black hole is actually the last stage of a star's life. किसी भी तारे का आखिरी स्टेज होता है लाइफ का ब्लैक होल। जब वो ब्लैक होल बनता है तो कहा जाता है कि ब्लैक होल जो टर्मिनोलॉजी भी है इसलिए है कि भैया उसका, उसका मास इतना ज़्यादा है, it is sucking everything inside, even light can not escape a black hole. तो उसके इर्द गिर्द जो भी प्लैनेट होंगे, जो भी प्लैनेट होंगे, जो भी बेसिकली मास है, वो एक खुद का राउंड बन सकता है, प्लैनेट बन सकता है, जिसको हाइपोथेटिकली टर्म दिया गया प्लैनेट। अब आपको ध्यान रखना है, all this is hypothetical. So planet is a hypothetical type of a planet which instead of a star it is going to revolve around a black hole. ठीक है, ठीक, तो हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट है, काफी न्यूज में था ये, तो इसको नोट कर लेना है। शायद इस तरह का सवाल ना आए, इस तरह का सवाल ना आए तो अगर एक और तरह का सवाल मुझे बनाना है ब्लैनेट के ऊपर, तो recently in news term blanet, ये टर्म ब्लैनेट क्या है या फिर इस चीज़ को सबसे बेस्ट हम लोग कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं, तो उसके डिस्क्रिप्शन के बेसिस पे शायद A B C D based questions आपको बन सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्लैनेट के बाद आगे बढ़ते हैं। इस्पा के बारे में सवाल है, इंडियन स्पेस एसोसिएशन, कुछ साल पहले इस्पा बनाया गया था, उसके बारे में दो स्टेटमेंट दिए गए, आपको करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है। पहला है, Indian Space Association is a single window regulator for all space based activities in India. Okay, Indian Space Association is a voluntary association for providing advisory and advocacy support to space industry in India. तो दोनों ही डेफिनेशन बेस्ड स्टेटमेंट है। अब प्राइमा फेसी पढ़ के मुझे लग रहा है एक सही है एक गलत है। ठीक है, अगर आपने रिसेंट कुछ सालों में सरकार के रिफॉर्म्स अगर पढ़े होंगे, स्पेशली प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए स्पेस सेक्टर के रिफॉर्म आपने देखा होगा, तो कुछ इंस्टीट्यूशंस बनाए, बनाए हम लोगों ने। एक है NSIL, New Space India Limited, ये एक प्राइवेट कंपनी है। इस न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ने एसएसएलवी को डेवलप किया। हम लोगों ने इनस्पेस भी बनाया है, हम लोगों ने इनस्पेस भी बनाया है, Indian space, Indian Space Research Authorisation Centre बना है। ये जो ऑथराइजेशन सेंटर है ये बेसिकली हमारा सिंगल विंडो रेगुलेटर है। This IN-SPACe is single window, ये तो गलत है। और तीसरा हम लोगों ने बनाया इस्पा, इंडियन स्पेस एसोसिएशन है, इसको समझ लो एक प्रेशर ग्रुप की तरह, this is like a pressure group. यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर के जो प्लेयर्स है वो इन्वॉल्व है, सरकार को एडवाइस करते हैं, सरकार को एडवोकेट करते हैं कि स्पेस से रिलेटेड कुछ इस तरह की चीज़ें आप ला सकते हो करके। तो सेकेंड स्टेटमेंट इज करेक्ट।
तो इनमें से कौन से करेक्ट है पूछ रहा है, तो वन तो गलत है, तो ये तो चला गया, ये भी चला गया, ये भी नहीं है, तो ये आंसर है टू ओनली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 113 पे। क्वेश्चन नंबर 113 कनेक्टेड है एक्सपोसैट से। एक्सपोसैट भी करंट अफेयर्स का भाग है। आप जानते हैं कि इस साल की शुरुआत में, यानी कि 2024 की शुरुआत में इसरो ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन लॉन्च किया था एक्सपोसैट। उसी से जुड़ा हुआ सवाल है। कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं एक्सपोसैट के बारे में, आपको बताना है which of the statements given above is are correct. तो करेक्ट स्टेटमेंट को ढूंढ निकालना है। ठीक है, एक्सपोसैट के बारे में पहला स्टेटमेंट है, XPoSat X-ray polarimeter satellite is India's first dedicated polarimetry mission to study various dynamics of bright astronomical X-ray sources in extreme conditions. अगर आपने करंट अफेयर्स पढ़ा होगा तो ये एब्सोल्युटली करेक्ट है। इंडिया का पहला पोलैरिमेट्री का ये मिशन है। सेकंड स्टेटमेंट कहता है XPoSat aims to detect and study emission mechanism from various astronomical sources like the black hole, like the galactic nuclei, like neutron stars etcetera. और उन, उनसे जो एक्सरेज रिलीज होती हैं उन कॉम्प्लेक्स प्रोसेसेस को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करता है। एब्सोल्युटली करेक्ट है, दोनों सही स्टेटमेंट्स हैं। तो करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालने हैं, तो I have both one and two which are correct. Okay, अब जब आप एक्सपोसैट की बात करते हो, एक्सपोसैट इंडिया का पहला डेडिकेटेड पोलैरिमेट्री मिशन है जो इसरो ने लॉन्च किया हुआ है टू स्टडी एक्सरे सोर्सेस। कहां से? कहां से? जो दूसरे गैलेक्टिक बॉडी से, जैसे कि कोई न्यूट्रॉन स्टार हो सकता है, ब्लैक होल हो सकता है, कोई गैलेक्टिक न्यूक्लियर हो सकता है। एक्सपोसैट को हम लोगों ने भेजा है लो अर्थ ऑर्बिट में, लो अर्थ ऑर्बिट भेजा है। इसके साथ हम लोगों ने भेजा है दो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स। एक है एक्सरे पोलैरिमीटर, एक्सरे पोलैरिमीटर जिसको डेवलप किया है रामम रिसर्च इंस्टीट्यूट बेंगलुरु का जो है। इसके अलावा हम लोगों ने भेजा है XPECT, one is POLIX, one is XPECT. XPECT is एक्सट्रो x ray spectroscope. तो एक स्पेक्ट्रोस्कोप भेजा हुआ है, एक पोलैरिमीटर भेजा हुआ है। इन दोनों की मदद से हम लोग मेजर करेंगे एक्सरेज, एक्सरेज जो दूसरे गैलेक्टिक बॉडीज से आएगा, दूसरे गैलेक्टिक बॉडीज जैसे कि, जैसे कि मैंने आपको बताया कि गैलेक्टिक न्यूक्लियर हो सकता है, कोई ब्लैक होल हो सकता है, न्यूट्रॉन स्टार हो सकता है, कोई पल्सार विंड हो सकता है, पल्सार विंड नेबुले हो सकता है। वहां से जो भी एक्सरेज रिलीज होते हैं उन्हें हम लोग डिटेक्ट करेंगे और एनालाइज करेंगे इन कॉम्प्लेक्स प्रोसेस को समझने के लिए। So one of the first dedicated polarimetry mission by ISRO, not NASA, ISRO. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 114 पे। क्वेश्चन नंबर 114 है लूसी मिशन से जुड़ा हुआ। लूसी मिशन भी काफी चर्चा में है। लूसी मिशन ऑल्दो कुछ साल पहले लॉन्च किया गया था नासा द्वारा, उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, उन स्टेटमेंट में से आपको करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है। Okay, Lucy mission is the first spacecraft launched by NASA to explore the Trojan asteroids.
Okay, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। Second statement, symbolically Lucy is named after Lucy hominin, hominin fossils as study of Trojans could reveal the fossils of or the secrets of planet formation. It can reveal the fossils of planet formation. Absolutely correct है, absolutely correct है। लूसी नोमेनक्लेचर उसी पे हुआ है। तीसरा स्टेटमेंट है, Lucy mission is a twelve year, 12 year journey of the Lucy spacecraft where the spacecraft will land on 8 different asteroids. कुछ हजम नहीं हुआ है ना, कह रहा है 8 एस्टेरॉइड्स पे लैंड करेगा, पूरा गलत हो जाएगा यार। ऐसा कित-, मतलब ऐसा कौन सा स्पेसक्राफ्ट होगा जो एक जगह पे लैंड होगा, वहाँ से फिर टेक ऑफ करेगा, वहाँ पे लैंड होगा, फिर टेक ऑफ करेगा? इम्पॉसिबल है, नहीं तो इलॉजिकल है, पूरा का पूरा फर्जी स्टेटमेंट है ये, ठीक है, दिस इज रॉन्ग। तो कितने करेक्ट हुए आपके पास? ओनली 1 नहीं, ओनली 3 नहीं, नन नहीं, ओनली 2, ओनली 2, जिसमें से 1 और 2 करेक्ट है, थर्ड एब्सोल्युटली गलत है। जब आप लूसी मिशन की बात करते हो, लूसी मिशन नासा का मिशन है, जैसे मैंने आपको बताया लूसी मिशन नासा का मिशन है जो ऑलमोस्ट 11-12 साल जर्नी करेगा, 11-12 साल जर्नी करेगा और अलग-अलग ट्रोजन एस्टेरॉइड्स जो है, जो आपके जुपिटर के आसपास ट्रोजन एस्टेरॉइड्स है, उनकी, उनकी स्टडी करेगा और किसी पे लैंड नहीं करेगा, केवल उसके बगल से फ्लाई बाय करेगा और उसकी जो भी फोटोज हो गई, उसके, उससे रिलेटेड जो भी उनका डेटा हो गया वो हमें भेजता हुआ रहेगा, ठीक है। ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, इसको ऑलरेडी हम लोगों ने लॉन्च किया है, नासा ने इसको ऑलरेडी लॉन्च किया है जुपिटर की जो ट्रोजन एस्टेरॉइड्स है उनकी स्टडी के लिए। अब ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि हाल ही में नवंबर 1 2023 को पहला जो एस्टेरॉइड था उसके करीब से ये फ्लाई बाय किया और उस एस्टेरॉइड का नाम था डिनकिनेश। तो नोट करना है, डिनकिनेश, डिनकिनेश एक, एक सैटेलाइट है, एक सैटेलाइट है, तो उसके करीब से जो लूसी स्पेसक्राफ्ट है वो फ्लाई बाय किया और उसके बारे में डिटेल्स उसने नासा को भेजी। इसके अलावा दूसरे जो एस्टेरॉइड्स है वो, अ, डोनाल्ड योहानसन, यूरिबेट्स, पॉलीमील, ल्यूकस, ओरस, पेट्रोक्लस, अ, मेनोटियस, इन एस्टेरॉइड्स पे भी जाने वाला है। नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, बट जनरली अगर आप नासा की वेबसाइट पे जाओगे तो 8 एस्टेरॉइड्स बताए गए, बट अल्टीमेटली कहा जा रहा है कि 11 ट्रोजन एस्टेरॉइड्स के आसपास उसका डेटा हमें ये भेजेगा, किसी पे लैंड वैंड नहीं करेगा, बस फ्लाई बाय करेगा, ठीक है। More like it is going to orbit it and it is going to give us a lot of information. Clear? चलिए लूसी मिशन के बाद आगे बढ़ते हैं, साइकी मिशन के बारे में बात करते हैं। फिर से साइकी मिशन, साइकी मिशन के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं जिसमें से करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है अगेन। ओके, Psyche NASA Discovery Program is a space mission to explore the origin of planetary cores by orbiting and studying the metallic, यहाँ पे मेटालिक एस्टेरॉयड जिसका नाम है साइकी, मेटालिक एस्टेरॉयड है साइकी, ये एब्सोल्युटली करेक्ट है, हमारा नहीं है, नासा का मिशन है। दूसरा स्टेटमेंट है Psyche mission is the first mission to use laser optical communication beyond moon, absolutely right statement है। अगर आपने करंट अफेयर्स की तैयारी की है, this is a very easy question, both 1 and 2 are the statement which are correct, both 1 and 2 is the answer C. अब साइकी मिशन आपको ध्यान रखना है, साइकी मिशन नासा ने इसको लॉन्च किया था 13 अक्टूबर 2023 को। किस तरह का मिशन है? लैंड नहीं करेगा, ये ऑर्बिट करेगा, केवल उस पर्टिकुलर साइकी एस्टेरॉयड को ऑर्बिट करेगा। एस्टेरॉयड साइकी इसका टारगेट है। एस्टेरॉयड साइकी जो है, एस्टेरॉयड साइकी जो है वो आपको एस्टेरॉयड बेल्ट में मिलेगा मार्स और जुपिटर के बीच। अपेरेंटली कहा जाता है कि ये एक यूनिक मेटल रिच एस्टेरॉयड है, मेटलॉइड एस्टेरॉयड है। यहाँ पे प्रिडोमिनेंटली आपको कहा जाता है कि आयरन और निकल ज़्यादा मात्रा में मिलेगा और इसकी एनालिसिस करने साइकी मिशन निकला है। कब तक पहुंचेगा वहाँ पे? अभी नहीं पहुंचा है, धीरे धीरे पहुंचेगा। Uh, apparently by August 2029 the space spacecraft will begin exploring the asteroids, जहां पे माना जाता है कि it is, it has high metal content in it. तो कई सारे, कई सारे रहस्य, कई सारे राज जो है हमारे यूनिवर्स के वो और भी खोल सकता है ये साइकी मिशन। इसके अलावा साइकी मिशन एक ऐसा पहला मिशन है जहां पे लेज़र कम्युनिकेशन, आप जानते हो कि जनरली हम लोग रेडियो वेव्स बेस्ड कम्युनिकेशन इस्तेमाल करते हैं, जनरली रेडियो वेव्स इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसमें हम लोग laser based light optical system इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि लेज़र कम्युनिकेशन जो होती है, लेज़र ऑप्टिकल कम्युनिकेशन जो होती है उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। पहला ऐसा मिशन है जहां पे मून के उस पार, यानी कि beyond the moon, such optical communication is being tested. It's a NASA project. Clear? Good. I hope you have gotten a lot of information about Psyche mission from this particular MCQ. चलिए आगे बढ़ते हैं। Let's move on to the next question. Question number 116. Consider the following statements. Question is about Euclid Space Telescope, जहां पे करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। Euclid Space Telescope is developed by European Space Agency. Perfect. ये भी न्यूज में है। Euclid Space Telescope is a wide angle space telescope with a 600 megapixel camera. Yes, 600 megapixel का कैमरा है यूक्लिड स्पेस टेलीस्कोप के साथ। लॉजिकल भी है, अगर सवाल पूछ रहे हो सर 600 मेगापिक्सल होगा क्या, यार हमारे फ़ोन के जो बताते हैं ना 100 मेगापिक्सल के तो फ़ोन के कैमरा पहुंच चुके हैं, तो इसके साथ 600 मेगापिक्सल कैमरा भेजा जा रहा है। तीसरा है Euclid Space Telescope can record visible light, near infrared spectrometer and photometer to determine red shift of detected galaxies. ये इसका स्टेटेड ऑब्जेक्टिव ही है। अब यहाँ पे जो रेड शिफ्ट टर्म है ये बहुत जरूरी हो सकता है, इसके ऊपर एक सेपरेट एमसीक्यू बनाया जा सकता है। सर ये रेड शिफ्ट क्या होता है? तो सबसे पहले इस सवाल का जवाब है all the three are correct, तीनों के तीनों करेक्ट हैं, all the three are correct. लेकिन ये जो रेड शिफ्ट का कॉन्सेप्ट है ये नॉर्मली हम लोग इस्तेमाल करते हैं टू डिटेक्ट कि लाइट कहाँ से आ रही है, लाइट कहाँ से आ रही है। देखो लाइट जितना दूर से ट्रैवल करेगी, जितना दूर से लाइट ट्रैवल करेगी उतना ज़्यादा जो लाइट, लाइट का जो कॉन्स्टेंट होता है, रेड वेवलेंथ जो होती है वो शिफ्ट होती है from its standard. So red shift का इस्तेमाल करके हम लोग एक, एक एस्टिमेशन लगा सकते हैं कि लाइट कितनी दूर से आ रही है, कहाँ से आ रही है। Okay, that red shift is, is, uh, is used to estimate from where the light has originated, how much it has traveled. जितना ज़्यादा ट्रैवल करेगी उतना ज़्यादा उसकी वेवलेंथ शिफ्ट हो जाएगी। It's called red shift. ठीक है, नोट करना है इस चीज़ को। चलिए आगे बढ़ते हैं यूक्लिड के बाद। Let's move to the next question. 117 सवाल, 117 और 118 दोनों ही स्पेस स्टेशन के साथ जुड़े हुए हैं। पहला वाला है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। तो आईएसएस भी काफ़ी न्यूज़ में है पिछले एक डेढ़ साल में। आईएसएस के बारे में बहुत सारी खबरें आ चुकी हैं, उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको ढूंढ निकालना है कौन से कौन से स्टेटमेंट जो करेक्ट है। International Space Station is a large space station assembled and maintained in medium earth orbit by NASA. Okay, सबसे पहले बोल रहे हैं assembled and maintained in the medium earth orbit by NASA. पूरा का पूरा फर्जी स्टेटमेंट है ये। क्यों? सबसे पहले तो केवल नासा इसको मेंटेन नहीं करता, एक कंसोर्टियम मेंटेन करता है, पाँच अलग-अलग एजेंसीज जुड़ी है, रशिया भी उसमें जुड़ा हुआ है, Russian Roscosmos, NASA is also there and other western partners are there जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को मेंटेन करते हैं। उन्होंने ही इसको बिल्ड भी किया। International Space Station is maintained by a consortium of space agencies जिसमें इसरो नहीं है, नोट करना है। अब मीडियम अर्थ ऑर्बिट लिखा है, ये भी पूरा फर्जी है, पूरा गलत है। This is actually low earth orbit, ये लो अर्थ ऑर्बिट में, तो पहला वाला तो गलत हो गया, तो ऑल थ्री तो है नहीं भैया, ये तो गलत है सीधे सीधे अभी, ठीक है। International Space Station can host 7 people who can carry out microgravity and space environment experiments, ये तो ठीक है। अब यहाँ पे एक डाउट आ सकता है, 7 लोग है कि नहीं, 7 लोग परफेक्टली करेक्ट है, दिस इज ट्रू, ठीक है, तो नन भी नहीं होगा, ओके, तो या तो 1 ओनली या तो 2 ओनली, ठीक है, ओनली 1 ओनली 2, ठीक। सेकेंड थर्ड स्टेटमेंट है, by 2031 International Space Station would crash into Point Nemo, which is called the graveyard for satellites and spaceships. Absolutely correct है, ये आपने करंट अफेयर्स में पढ़ा होगा जरूर। Statement 2 and 3 are correct, ठीक है। तो पॉइंट नीमो कहाँ पे आता है? सदर्न पैसिफिक में। सदर्न पैसिफिक में पॉइंट नीमो एक ऐसा पॉइंट है जो धरती से यानी कि लैंड से सबसे दूरी पे है, right in the middle of South Pacific आता है। जो भी आपके सैटेलाइट्स हो, स्पेशली आपका सैटेलाइट का स्टेज 1 हो, स्टेज 2 हो, अपर स्टेज हो, या फिर, अ, आपका सैटेलाइट भी नीचे गिराना है, तो नॉर्मली जो भी सेलेस्टियल, जो भी not celestial but जो स्पेस रिलेटेड बॉडीज हम लोग लॉन्च करते हैं उन्हें जब भी हम लोग वापस अर्थ अर्थ पे लाते हैं तो we ensure that it falls off in the no man's area, जहाँ पे कोई नहीं है। तो पॉइंट नीमो एक ऐसी जगह है, पॉइंट नीमो एक ऐसी जगह है पानी में है, साउथ पैसिफिक में, जहाँ पे दूर दूर तक आपको लाइफ नहीं मिलेगी, ह्यूमन लाइफ नहीं मिलेगी। अब आपका सवाल ऐसा आ जाएगा कि सर पॉइंट नीमो में आप उतना बड़ा सा सैटेलाइट डाल दोगे तो नीचे मछलियों का क्या होगा? तो ह्यूमंस है यार हम लोग, है ना, वो तो पता ही है ना। सर मरीन पोल्यूशन हुआ कि हाँ पॉसिबल है। <laughs> सर मरीन लाइफ डिसरप्ट हो सकती है, ये पॉसिबल है, बट लैंड से इतना दूर है, सबसे दूरी पे है लैंड, लैंड से ये, that's why it's, it's called graveyard of satellites and spaceships. तो 2031 में ये उस पॉइंट नीमो पे गिरने वाला है, ठीक है। 117 डन एंड डस्टेड। चलिए 118 पे चलते हैं। Question number 118 connected to Tiangong space station. Tiangong space station, Tiangong space station is a modular design. सबसे पहले कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, करेक्ट स्टेटमेंट आपको ढूंढ निकालना है। It is a modular design docked together in earth low earth orbit between three three forty to four fifty kilometres. Perfectly correct है टियांगोंग के बारे में। Tiangong space station is almost twice the size of international space station. No no no, देखो जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है अप्रोक्सीमेटली आपका फुटबॉल का ग्राउंड होता है ना, उतना बड़ा है international space station. Over a period of ten to fifteen years, two decades के आसपास लोगों को लगे उसको वन बाय वन लॉन्च करके उसको असेंबल करने के लिए। एक शॉट में उतना बड़ी चीज़ भेज तो नहीं सकते, तो धीरे धीरे मॉड्यूल वाइज मॉड्यूल वाइज भेजा गया है, उसको असेंबल किया गया है। अलग अलग प्लेयर्स इसमें इन्वॉल्व थे। आपको लगता है कि चाइना अपने खुद से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से भी बड़ा कोई स्पेस स्टेशन लॉन्च कर सकता है? नहीं ना, नहीं। सो ये स्टेटमेंट गलत है। इनफैक्ट अगर आप मुझसे पूछो sir what is the approximate size of Tiangong space station, it is not twice, it is almost one third the size of international space, one third से भी कम है, वन थर्ड के आसपास, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट है Tiangong space station can host six people who can carry out space based experiment. अब सिक्स पीपल सही है, ये छह लोगों के आसपास होस्ट करता है। चाइना ने यहाँ पे अभी तक तीन लोगों को भेजा हुआ है। तो कौन से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट हुए? वन और थ्री करेक्ट स्टेटमेंट हुए, तो नन नहीं है, ऑल थ्री नहीं है, ओनली वन नहीं है, only two, that means one and three statement are correct. ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। टियांगोंग के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है आपके लिए यहाँ पे। टियांगोंग स्पेस स्टेशन 340 से 450 किलोमीटर हाइट पे है। टियांगोंग Tiangong, Tianhe name, Tianhe name से डिराइव किया जाता है। It's called harmony of the heavens, ठीक है। इसके अलावा हमारा भी स्पेस स्टेशन आने वाला है 2035 तक, नाम वगैरह हम लोगों ने डिसाइड नहीं किया। इंडिया का स्पेस स्टेशन अभी तक नहीं है। चाइना पूरे विश्व का तीसरा ऐसा देश है जिन्होंने अपना खुद का एक स्पेस स्टेशन लॉन्च किया है। इससे पहले यूएस ने अपना छोटा सा स्पेस स्टेशन लॉन्च किया था, रशिया ने भी किया था। रशिया का स्पेस स्टेशन का नाम था मीर, और अभी चाइना है तीसरा देश जिन्होंने अपना खुद का एक स्पेस स्टेशन लॉन्च किया है। इंडिया ने कहा है कि हम लोग 2035 तक अपना खुद का स्पेस स्टेशन लॉन्च करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन 119, क्वेश्चन नंबर 119। 119 जुड़ा हुआ है ग्रेविटेशनल लेंसिंग के साथ। ग्रेविटेशनल लेंसिंग से जुड़े हुए कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, करेक्ट स्टेटमेंट आपको ढूंढ निकालना है। देखो आपको ये तो पता है, हम लोगों ने जो एक्लिप्स देखते हैं, एक्लिप्स में भी आप फुल एक्लिप्स जब देखते हो तो आपको वो लेंसिंग दिख जाता है, यानी कि, यानी कि जो आपका मून है, मून जो है वो सन को घेर लेता है और इस तरह का आपको एक रिंग दिख जाता है ना, तो एक्लिप्स। तो कुछ इसी तरह का फिनोमेना आपको मिलेगा ग्रेविटेशनल लेंसिंग के साथ। ग्रेविटेशनल लेंसिंग के साथ ग्रेविटेशनल लेंसिंग क्या है? ग्रेविटेशनल लेंसिंग अकर होती है when a massive celestial body such as a galaxy cluster causes a sufficient curvature of space time to the path of light around it to be visibly bent. मतलब एक तरह का गैलेक्सीज का क्लस्टर, एक गैलेक्सी नहीं बहुत सारे जो गैलेक्सीज है वो साथ में ऐसे दिखाई देते हैं, उसके पीछे लाइट का सोर्स है, जैसे उसके पीछे लाइट का सोर्स है और जो, जो गैलेक्सीज बने हुए हैं वो एक लेंस की तरह दिखते हैं, जिस जहां पे लगता है कि यार लाइट बेंट हो चुकी है। इस फेनोमेना को कहते हैं ग्रेविटेशनल लेंसिंग। एब्सोल्युटली ये डेफिनेशन ही है उसका, ठीक है। अब कई बार ये जो ग्रेविटेशनल लेंसिंग है इसको हम लोग दूसरे टर्म से भी जानते हैं, आइंस्टाइन रिंग के टर्म से जानते हैं। Gravitation lens is colloquially referred to as Einstein ring, जो basically to large extent prove करता है आइंस्टाइन की जो थियरी ऑफ रिलेटिविटी थी उसके प्रूफ जरूर बताता है। तीसरा स्टेटमेंट है gravitation lens has no single focal point but rather a focal line. Absolutely correct है। किसी नॉर्मल लेंस का आपने देखा होगा, जैसे अगर ये कॉन्वेक्स लेंस है तो कॉन्वेक्स लेंस पे जब लाइट इंसिडेंट होती है तो it is going to focus at one particular place. But gravitation lensing जब हम लोग कहते हैं, क्योंकि ये लेंस नहीं है, ये जो लेंस अब है समझो इस लेंस की जगह पे आप बहुत सारे गैलेक्सीज को डाल दो, तो बहुत सारे गैलेक्सीज की वजह से ऐसा लगता है कि लाइट बेंड हो रही है, तो इसका कोई फोकस पॉइंट नहीं होगा लेकिन एक फोकल लाइन जरूर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सारे के सारे स्टेटमेंट कलेक्ट करेक्ट है जो आपको gravitation waves sorry gravitation lensing के बारे में इंफॉर्मेशन दे रही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े।
Let's move on to the next question, question number 120. Consider the following statements about a mission called as Osiris Rex, है ना, ओसाइरिस रेक्स। अब ओसाइरिस रेक्स एक नासा का मिशन था, आपको याद होगा कई साल पहले इसको लॉन्च किया गया था। ओसाइरिस रेक्स के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं जिनके बारे में जो करेक्ट चीजें बताना है। OSIRIS REx is a NASA asteroid study and a sample return mission from asteroid Bennu. Perfectly correct है। ओसाइरिस रेक्स एस्टेरॉइड बेन्नू के ऊपर ही भेजा हुआ है। OSIRIS REx return the sample from Bennu in September 2023, ये भी एब्सोल्युटली करेक्ट है। तो ओसाइरिस रेक्स जो गया था, सैंपल जो बेन्नू पे गया, बेन्नू से सैंपल उठाया, almost, almost I think 1 KG sample इसने लिया था, बट नासा ने अनाउंस किया कि, uh, अल्टीमेटली जो फ्लैप क्लोज नहीं हुआ, but still they got about half of that particular sample. और आपने इसको ऑब्जर्व ज़रूर किया होगा कि सितंबर 2023 में इसको लाइव स्ट्रीम भी किया था यूट्यूब पे। अ, जो ओसाइरिस रेक्स मिशन है उसने अर्थ के एटमॉस्फेयर में एक सैंपल छोड़ा, उस सैंपल, अ, उसने पैराशूट ओपन किया और वो धीरे-धीरे से वो यूएस में, if I am not wrong, Utah desert में कहीं पे वो गिरा था, उसको कलेक्ट ज़रूर किया है। ठीक है, तीसरा स्टेटमेंट है OSIRIS REx is now called OSIRIS Apex as the spacecraft is now planned to conduct a flyby of asteroid triple nine four two Apophis. Absolutely correct है ये भी। अभी ओसाइरिस रेक्स, ओसाइरिस रेक्स जो है ओसाइरिस एपेक्स हो चुका है। तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, very important from current affairs point of view. ठीक है, ओसाइरिस रेगोलिथ एक्सप्लोरर प्रोजेक्ट था जो बेन्नू एस्टेरॉइड से, जिसने हमें सैंपल वापस ला दिया है, नासा ने इसको कलेक्ट कर भी दिया है, एक क्लीन रूम में है, आइसोलेटेड रूम में रखा गया था इसको, काफ़ी न्यूज़ में था ये भी। ठीक है, नोट करना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 129 पर चलते हैं। डिफेंस स्पेस एजेंसी के बारे में सवाल है। Consider the following statements with reference to Defense Space Agency and you have to tell which of the statements are correct. Okay. Defense Space Agency, it is responsible for operating the space assets of Indian Armed Forces. True. 2019 में ये प्लान किया गया था, अब ये फाइनलाइज भी हो चुका है। डिफेंस स्पेस एजेंसी एक ऐसी, एक ऐसी एजेंसी बनेगी जो बेसिकली इंडियन आर्म फोर्सेस की, यानी कि आर्मी हो, एयरफोर्स हो, नेवी हो, उनके स्पेस से रिलेटेड जो भी एसेट्स होंगे, जो भी प्रोग्राम्स होंगे, उसको अभी वो स्पीयरहेड करेगा। It will be headed by CDS, Chief of Defence Staff of Indian Armed Forces. ये एब्सोल्युटली गलत है, ये एब्सोल्युटली गलत है। अगर आपने करंट अफेयर्स में देखा होगा, not CDS, so only one is the correct answer.
ठीक है, अगर आप डिफेंस स्पेस एजेंसी के बारे में बात करें, ये एक इंटीग्रेटेड ट्राई सर्विसेज एजेंसी है जिसका हेडक्वार्टर बनाया गया बेंगलुरु में, कर्नाटका में। ठीक है, 2019 में अनाउंस हुआ था, अब ये फाइनलाइज हो चुका है। इस एजेंसी को काम दिया गया है कि जो भी हमारे ट्राई सर्विसेज के स्पेस रिलेटेड एसेट्स होंगे, जैसे कि आपकी, अ, स्पेस रिलेटेड ऑपरेशंस हो गई, एंटी सैटेलाइट ऑपरेशंस हो गई, स्पेसिफिक सैटेलाइट चाहिए आर्म फोर्सेस के लिए, स्pe-, स्पेसिफिक कम्युनिकेशन बैंड्स चाहिए आर्म फोर्सेस के लिए, तो ये सारी चीज़ें डिफेंस स्पेस एजेंसी अभी करेगी। और इसको हेड करते हैं एयर वाइस मार्शल, जो इंडियन एयरफोर्स के हैं, उसको हेड कर रहे हैं। डिफेंस स्पेस एजेंसी हमारी जो दूसरी एजेंसीज है जैसे कि इसरो हो गया, डीआरडीओ हो गया, उनके साथ काफ़ी क्लोजली काम करेगी to fulfil the requirements of the defence agencies. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 122 पे। ध्यान रखना है डिफेंस स्पेस एजेंसी के बारे में, अ, इसके बारे में कुछ स्पेसिफिक दूसरे सवाल भी बन सकते हैं जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की उसके बेसिस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which of the following statements is are correct with reference to dark matter and dark energy. है ना, डार्क मैटर डार्क एनर्जी फिजिक्स से जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है, हमेशा करंट अफेयर्स में तो रहता ही है। कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है इनमें से कौन से करेक्ट है करके, है ना। पहला स्टेटमेंट है, dark matter is hard to observe as it doesn't show any gravitational attraction. Hmm, सही है क्या? देखो dark matter is hard to observe, ये तो मैं मानता हूँ, dark matter is hard to observe, ये तो करेक्ट है। बट सवाल उठता है as it doesn't show any gravitational attraction, ये गलत है। सेकंड पार्ट गलत है, पता है क्यों? Dark matter is actually tough to observe क्योंकि डार्क मैटर कोई इंटरेक्शन नहीं दिखाता है with luminosity, with your luminosity, यानी कि जो लाइट के साथ कोई इंटरेक्शन नहीं दिखाता, इसीलिए डार्क मैटर को डिटेक्ट करना टफ है, not because it does not show any attraction towards gravity, ऐसा नहीं है। Dark energy, dark energy is evenly distributed and tends to accelerate the expansion of universe. ये तो, ये तो फंडा ही है ना, यूनिवर्स इज एक्सपैंडिंग कहते हैं हम लोग, है ना, बिग बैंग के बाद यूनिवर्स एक्सपैंड हो रहा है, तो किसी को पता नहीं क्यों एक्सपैंड हो रहा है। फिजिसिस्ट हाइपोथेसाइज करते हैं कि it's because of dark energy, और पता नहीं, मतलब डार्क एनर्जी का, जैसे हम लोग कहते हैं लाइट एनर्जी का जो पार्टिकल है उसको हम लोग फोटॉन कहते हैं, तो डार्क एनर्जी का क्या पार्टिकल है पता नहीं, एंटी फोटॉन करके कहते हैं कई बार, so but that is a hypothesis for sure. Dark energy की वजह से शायद यूनिवर्स एक्सपैंड हो रहा है, ये ज़रूर हाइपोथेसाइज किया गया है। तो इन दोनों में कौन से करेक्ट हैं? वन तो गलत है तो ये दोनों ऑप्शन चले जाएंगे, टू करेक्ट है तो ये ऑप्शन चला जाएगा, two is right answer, this is right answer. Okay, alright, right. तो ध्यान रखना है इन कॉन्सेप्ट्स के ऊपर भी थोड़ा सा फोकस रखना है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। Question 123, nice number 123।
With respect to gravitational waves, consider the following statements. ये ग्रेविटेशनल लेंसिंग नहीं है, ग्रेविटेशनल वेव्स है। कई बार चर्चा में होता है, बहुत सारे देश ग्रेविटेशनल वेव्स को ढूँढने की दरकार में लगे हुए हैं, इंडिया भी उस दरकार में लगा हुआ है। हमें पता है कि इंडिया का भी एक प्रोजेक्ट है, लीगो प्रोजेक्ट करके ग्रेविटेशनल वेव्स ऑब्जर्वेटरी इंडिया भी बना रहा है, बहुत सारे दूसरे देश भी बना चुके हैं ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट करने के लिए। इनफैक्ट ग्रेविटेशन का जो पार्टिकल है ग्रेविटॉन, अभी तक हम लोगों ने ढूंढा नहीं है ना, बट फिजिक्स मॉडल में ज़रूर कंसिडर करते हैं। मैंने आपको बताया था gravity is actually the weakest force. ठीक है, कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं जहां पे आपको ढूंढ निकालना है इनके बारे में कौन सा करेक्ट है करके। पहला स्टेटमेंट है, gravitational waves are ripples in space-time caused by some of the most violent and energetic process in the universe. Absolutely correct है, यही उसका डेफिनेशन है। ग्रेविटेशनल वेव्स जो है वो यूनिवर्स के जो हाई एनर्जी इवेंट्स होते हैं, जैसे कि समझ लो कोई, कोई सुपरनोवा एक्सप्लोजन हो गया, या फिर कोई, कोई ब्लैक होल बन गया, या फिर कोई एक न्यूट्रॉन स्टार बन गया, तो उन, उन सब चीज़ों से ग्रेविटेशनल वेव्स एमर्ज होते कहा जाता है। They are actually ripples, they are like the waves, जैसे पानी के वेव्स होते हैं ना, उस तरह से इमेजिन कर सकते हो आप in the space time. Correct statement है, तो नन तो गलत हो जाएगा। ठीक है, When gravitational waves propagate near massive objects, their paths curve, resulting in gravitational lensing. अब यही तो फंडा है, ये तो सही बात है ना, ग्रेविटेशनल वेव्स, तो gravitational waves are connected with that gravitational lensing concept itself, true है। तो आपका ओनली वन भी गलत हो जाएगा अभी, दो में से ओनली टू या फिर all three. Gravitational waves, they carry a high amount of energy and can cause DNA mutation when they pass through living organisms. पूरा का पूरा फर्जी यार, लॉजिक लगाओ ना, अगर लॉजिक लगाओ, अगर ग्रेविटेशनल वेव्स खतरनाक होते, हाई एनर्जी होती, तो भाई मैं खुद कैसे जिंदा होता, इम्पॉसिबल है, नहीं तो गलत है सीधे से। तो ऑल थ्री तो गलत है, only two, I go with one and two. ठीक है, नोट करना है, नोट करना है। तो gravitational waves is a very important topic, keep a track of it. Okay, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, question number 124। Consider the following statement with respect to neutrinos. Neutrinos के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिया गया है जो आपको बताना है कि कौन से, ध्यान रखना है, not correct है, कौन से करेक्ट नहीं है। ओके राइट, पहला, they are electrically charged particles that interact primarily through electromagnetic force. Total फर्जी है यार, this is total total wrong. In fact it is a nonsensical statement. See, why do you use the term neutrino? Neutrino क्यों? अरे न्यूट्रिनो है, न्यूट्रल चार्ज, उसके अंदर कोई चार्ज नहीं होती है, बोलता है कि इलेक्ट्रिकली चार्ज है।
Illogical, right? So first statement is wrong. So when it is wrong, this is gone, this is gone, this is gone. I have already arrived to the answer. Answer 2 and 3 है, मुझे दो स्टेटमेंट पढ़ने का जरूरत नहीं, लेकिन पढ़ लेता हूँ मैं, ठीक है। Second statement, they have mass that is more than 1 million times smaller than electrons. Perfect है ये। न्यूट्रिनोस का mass almost negligible, already electrons का मास नेग्लिजिबल होता है, उससे भी नेग्लिजिबल मास है न्यूट्रिनोस का। इनफैक्ट कहा जाता है कि न्यूट्रिनोस हमारे यूनिवर्स में सबसे ज़्यादा है। मतलब अभी, अभी फिलहाल जब मैं बात कर रहा हूँ, आपसे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो अगल बगल में न्यूट्रिनोस होंगे, बहुत सारे न्यूट्रिनोस होंगे, पॉसिबिलिटी है, ठीक। नेक्स्ट है, they are responsible for carrying away approximately 50% of energy released during the stars explosion. नहीं, इनफैक्ट नॉट करेक्ट पे पूछ रहा था, तो मुझे आपका जो आंसर था, देखो फिर से, वो हम लोग इतना हार्ड, हार्ड वायर्ड हो चुके हैं ना, मुझे लगता है सेकंड थर्ड टाइम होना मेरे साथ भी कि नॉट करेक्ट हम लोगों ने आइडेंटिफाई कर दिया है, लेकिन हम लोग जैसे हार्ड वायर्ड हो चुके हैं करेक्ट स्टेटमेंट को ढूँढने के लिए। तो अगर पहला वाला गलत है तो पहला वाला ऑप्शन होना चाहिए, <laughs> तो, तो इसको काट देता हूँ मैं, this is not the answer. Okay, second वाला करेक्ट है तो सेकंड वाला मुझे एलिमिनेट करना पड़ेगा, तो ये वाला आंसर नहीं है। तो इधर इट इज 1 ओनली और 1 and 3 which are not correct statements. Okay, I hope you get it, pardon me for that, क्योंकि हम लोग यार इतने हार्ड वायर्ड हो चुके हैं ना करेक्ट स्टेटमेंट ढूँढने के लिए, कई बार हम लोग यही सिली मिस्टेक करते हैं। तो आई होप कि, अ, मेरा पूरा इंटेंशन आपको पता चल रहा होगा। I do understand when students commit silly mistakes, जहाँ पे जानते हो उसको सिली मिस्टेक जब करते हो तो बहुत फ्रस्ट्रेशन होता है। तो गलत स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है, एक तो गलत है, तीसरे वाले पे चलते हैं। Uh, they are responsible for carrying away approximately 50% of the energy released during a star's explosion. ये भी एक्चुअली गलत है, नॉट 50%, इनफैक्ट ऑलमोस्ट 100% समझ लो। जो सन का, जो सॉरी स्टार, सन कह रहा हूँ, स्टार जो है ना, स्टार जब एक्सप्लोड होता है, स्टार जब न्यूट्रॉन स्टार बन जाता है, तो यार हर जगह न्यूट्रिनोस है, almost 90-95% of energy is carried out by neutrinos only, ठीक है। तो कौन से कौन से गलत है, दो करेक्ट है, मैंने हटा दिया, दोनों दो गलत है यहाँ पे, 1 एंड 3 गलत है, they are wrong, statement 1 and 3 are wrong. Okay, they are wrong statements, इसको नोट करना है, वेरी फनी। ओके ठीक है, चलो तो आंसर इज 1 एंड 3, इंटरेस्टिंग, इसीलिए करेक्ट इनकरेक्ट पे ध्यान रखना है। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 125 पे चलते हैं। Which of the following statements best describes the term Radcliffe wave? Radcliffe wave ये न्यूज में है, रैडक्लिफ वेव मिल्की वे से जुड़ा हुआ एक न्यूज था जो जो कुछ महीनों पहले काफ़ी प्रोमिनेंट था। चलो देखते हैं। It refers to ripples in space time caused by violent phenomena in the universe. No, that's a gravitational wave. It is a wave shaped chain of star forming clouds in Milky Way galaxy. बिल्कुल यही चीज था जो हम लोगों ने करंट अफेयर्स में पढ़ा था। तीसरा स्टेटमेंट है, it refers to giant spherical shell around solar system made up of icy debris. No. It is bending of light caused due to gravitational lensing by massive celestial body. No, that's gravitational lensing. This is gravitational wave. Radcliffe wave, it is a wave shaped chain of star forming clouds in our galaxy. हमारा जो गैलेक्सी है उसमें एक, एक वेव शेप्ड चेन है in the Milky Way galaxy, उसको कहते हैं रैडक्लिफ वेव। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 126 पे। उससे पहले let me just have a small sip of water. Let me just have a small sip of water. Right, let's talk about 126. 126. Which of the following statements is are correct with reference to DART mission? DART mission. अब हम लोगों ने पढ़ा है करंट अफेयर्स में DART mission, double asteroid redirection test, है ना। डार्ट मिशन नासा का मिशन है। डार्ट मिशन बहुत ही प्लेन सिंपल लैंग्वेज में जो पिछले साल टेस्ट किया था मुझे याद है, एक पर्टिकुलर एस्टेरॉयड का सिस्टम था, डिडिमोस और डायमॉर्फोस सिस्टम, जो मैं क्लास में भी पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को। डिडिमोस डायमॉर्फोस सिस्टम, तो डिडिमोस जो मेन एस्टेरॉयड है उसका एक छोटा एस्टेरॉयड, उसका उसी का जो छोटा एस्टेरॉयड है डायमॉर्फोस करके, उसको जाकर मैंने एक सैटेलाइट यानी एक स्पेसक्राफ्ट या फिर सैटेलाइट से मैंने उसको एक्सीडेंट करवा दिया। सीधे जाकर मैंने उस डायमॉर्फस एस्टेरॉयड को, उसको मैंने एक्सीडेंट करवा दिया, सीधे जाके उसे टकरा गया। अब मैं चाह रहा था कि ये जो डायमॉर्फस है, छोटा सा जो एस्टेरॉयड है, इसका ऑर्बिट बदल जाए। ये एक टेस्ट था कि अगर हमारे धरती के ऊपर कभी कोई एस्टेरॉयड हमारी धरती की तरफ आ रहा है तो धरती को तहस नहस ना कर दे। उससे बचने के लिए हम लोगों ने उसकी दिशा बदलने के लिए, उसके थोड़ा सा ऑर्बिट बदलने के लिए we had a double asteroid redirection test. चलिए देखते हैं इसके बारे में क्या स्टेटमेंट है। करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है, नोट करना है। It is the first mission to collect sample from asteroid Bennu. पूरा पूरा फर्जी है यार। This is Osiris Rex, this is Osiris Rex. Second, it was led by European Space Agency. पूरा पूरा गलत है, कंप्लीटली फर्जी। It is NASA mission, so neither one nor two. ये सही जवाब है। क्यों? क्योंकि ये होना चाहिए नासा और ये होना चाहिए, एक्चुअली ये पूरा का पूरा मिशन ही गलत है। मैंने आपको मिशन के बारे में बताया, डार्ट मिशन, डार्ट, अब डार्ट मतलब नेम, नाम से याद है, डार्ट मतलब वो खेलते हैं ना हम लोग, जो, जो डार्ट, एक डार्ट वाला जो नीडल होता है, डार्ट होता है, डार्ट बोर्ड के ऊपर हम डार्ट मारते हैं ना, तो डार्ट में भी हम लोगों ने यही किया, एक स्पेसक्राफ्ट, एक छोटा सा सैटेलाइट है, उसको हम लोगों ने जाके टकरा दिया एक एस्टेरॉयड से, और हम लोगों ने उस एस्टेरॉयड को उसका ऑर्बिट बदलने की कोशिश की, किया भी सक्सेसफुली, ठीक है, पिछले साल हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं। 127 क्वेश्चन, आर्टेमिस अकॉर्ड्स, ये भी काफी चर्चा में था आर्टेमिस अकॉर्ड्स। अब आर्टेमिस अकॉर्ड्स के बारे में मुझे ये पता है, United States of America led है, इंडिया ने भी इसको ज्वाइन कर लिया, I remember these things. चलिए बात करते हैं इसके बारे में, कुछ स्टेटमेंट है, आपको ढूंढ निकालना है करेक्ट स्टेटमेंट, तो ज़्यादा कुछ टेंशन है नहीं। It is a legally binding international agreement led by US to guide civil space exploration. अगर पता भी नहीं है ना तो मुझे ना इस स्टेटमेंट के साथ बड़ी दिक्कत है, है ना। सबसे पहले तो लेड बाय यूनाइटेड स्टेट्स है और लीगली बाइंडिंग होगा, ये मैं थोड़ा सा यार इसको मानने से मुझे दिक्कत हो रही है, अगर मैं नहीं जानता तब भी, ये लॉजिकल स्टेटमेंट है। क्यों पता है? Of course Artemis accord United States of America led है, 25 से भी ज़्यादा देशों ने इसको एक्सेप्ट किया हुआ है, लेकिन ये लीगली बाइंडिंग नहीं है। It is a set of non binding agreements, आपको ज्वाइन करना है कर सकते हो। तो पहला वाला तो गलत है, अगर पहला वाला गलत है, पहला वाला गलत है तो ये चला गया और ये चला गया, दो ऑप्शन चले गए, क्योंकि करेक्ट ही ढूंढ निकालना है। इस बार मैं करेक्ट प्रोसेस जा रहा हूँ। 2, it requires nations to create safety zones while conducting experiments on the moon, perfect है, ठीक है, उसके अंदर एक क्लॉज ये भी है। तीसरा है India has, it has been signed by India, ठीक है, ये भी मैं जानता हूँ। तो इसका आंसर क्या है आपका, 2 and 3 are correct statements regarding Artemis Accords in this particular question, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, let's move to question number 128। 128 में जेम्स वेब टेलीस्कोप के बारे में कुछ चीजें बताएगी, J W S T, James Webb Space Telescope के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। How many of the above statements are correct, कितने करेक्ट हैं? Okay, it was developed by, it was developed by NASA and European Organisation for Nuclear Research. This is फर्जी यार, this is complete wrong. Okay, देखो नासा तो है, लेकिन नासा के साथ ये सर्न क्या करेगा? ये सर्न आपको पता नहीं ये क्या है। CERN, European Organisation for Nuclear Research, ये एक अंडरग्राउंड फैसिलिटी है जिन्होंने लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर बिल्ड किया है। सर्न ने लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर बिल्ड किया है at the boundary of Switzerland and France, जहां पे वो एक्सपेरिमेंट रन किया गया। उन्होंने, आपको याद होगा 2012 में हिग्स बोसॉन ढूंढ, ढूंढ निकाला, जिसको गॉड पार्टिकल का नाम दिया गया था, उसके ऊपर पुष्टि भी की उन्होंने 2017 में फिर से। सर्न जेम्स वेब टेलीस्कोप को क्या करेगा यार, है कि नहीं? तो गलत है, पहला गलत है। तो भैया ऑल थ्री तो हो नहीं सकता अभी, ये तो चला गया। It is situated at L1 Lagrange point between Earth and Sun to make use of solar energy as fuel. Total, total गलत है, कंप्लीटली फर्जी, completely wrong. Why? Because it is at a point called as L2. L1 पे तो हमने अपना आदित्य भेजा है रिसेंटली, हम लोगों ने अपना आदित्य भेजा है L1 point पे, है ना। तो L2 पे है, L2 पे है, L1 L2 दोनों ही 1.5 मिलियन किलोमीटर्स दूर है। L2 पे जेम्स वेब टेलीस्कोप है, L2 पे आपका यूरोपियन स्पेस एजेंसी का गाया प्रोब भी है, है ना, तो नोट करना है। तो ये भी गलत है, है ना। तो अब ओनली टू भी चला गया है ना, दो स्टेटमेंट तो गलत नहीं निकाल दिया। थर्ड स्टेटमेंट में सब कुछ रिलाई करता है अभी। Unlike the Hubble telescope, it will study objects using ultraviolet radiation. ये थोड़ा सा ट्रिकी है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। सबसे पहले चीज़, हबल टेलीस्कोप जो है हमारा, हबल टेलीस्कोप हमारे लो अर्थ ऑर्बिट में है, वो टेलीस्कोप अल्ट्रावायलेट रेडिएशन इस्तेमाल करता है, तो ये भी गलत है। जो हमारा जेम्स वेब टेलीस्कोप है वो प्रिडोमिनेंटली इंफ्रारेड रेंज में हमें डेटा भेजता है, इंफ्रारेड रेडिएशन को इस्तेमाल करते हुए it sends us information. This is wrong. So none of these are correct, actually none are correct, कोई भी करेक्ट नहीं है, सारे के सारे स्टेटमेंट गलत है जेम्स वेब टेलीस्कोप के बारे में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव टू क्वेश्चन 129। आदित्य की बात की, आदित्य का सवाल आ गया। चलो, आदित्य एल वन मिशन, हम लोगों ने पिछले साल Aditya L one mission launch किया था। ये हमारा पहला स्पेस ऑब्जर्वेशन का मिशन है। इनफैक्ट ये हमारा दूसरा एस्ट्रोनॉमिकल मिशन है, यानी कि एस्ट्रोनॉमी बेस्ड स्टडी के लिए दूसरा मिशन है। 2015 में हम लोगों ने एस्ट्रोसैट भी भेजा था, जिसका लाइफ खत्म हो चुका है अभी। तो ये दूसरा मिशन है डेडिकेटेडली कि स्पेस बेस्ड फिनोमेना को स्टडी करने के लिए, जहाँ पे स्पेसिफिकली सन को स्टडी करना चाहता हूँ। तो आदित्य एल वन के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको ढूंढ निकालना है correct with reference to Aditya L one. पहला है, it was launched using launch vehicle Mark 3. Total, total फर्जी, wrong. It was launched using PSLV. It was launched using PSLV. तो ये पूरा का पूरा गलत है, है ना। तो अगर ये गलत है तो वन ओनली तो गलत है और ये भी गलत हो जाएगा, दो तो निकल जाएंगे। सब कुछ रिलाई करता है सेकंड स्टेटमेंट पे भी, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट चलते हैं। Lagrange point L1 is a stable position which enables Aditya L1 spacecraft to provide an uninterrupted view of sun. देखो अनइंटरप्टेड व्यू तो देगा, लेकिन ये स्टेबल पॉइंट नहीं है। This is not a stable point. L1 हो गया आपका, L2 हो गया और L3 हो गया, ये तीनों के तीनों अनस्टेबल पॉइंट्स हैं। इसीलिए हमें टाइम एंड अगेन यहाँ पे रीओरिएंटेशन करनी पड़ती है, और इसीलिए मैंने आदित्य एल वन को एल वन पॉइंट पे, एल वन पॉइंट के हेलो ऑर्बिट में डाला है। तो वो हर दो महीने या फिर कुछ महीनों में उसका पोजीशन बदलेगा बस थोड़ा सा। It's not a stable position, it's unstable.
तो किन्हीं दो सेलेस्टियल बॉडीज में पाँच लेग्रेंज पॉइंट आपको मिलते हैं, which is based on the calculation और computation which was developed by Louis Lagrange, एक फ्रेंच मैथमेटिशियन था। तो उसने बताया कि दो सेलेस्टियल बॉडीज के बीच किसी भी सिस्टम का हो सकता है, ऐसा नहीं कि केवल अर्थ और सन सिस्टम का हो सकता है, किन्हीं दो सिस्टम का भी हो सकता है। जैसे कि सन और जुपिटर के सिस्टम में आपको पाँच लेग्रेंज पॉइंट मिलेंगे, अर्थ और मून सिस्टम में आपको पाँच लेग्रेंज पॉइंट मिलेंगे। तो पाँच लेग्रेंज पॉइंट में जो line joining the two bodies unstable points होते हैं, और जो बॉडीज के इक्विलेटरल ट्रायंगल के वर्टिसेस पे होते हैं एल फोर और L five, these are stable points. तो अर्थ और सन के सिस्टम में जो स्टेबल पॉइंट्स है एल फोर एल फाइव, वहाँ पे हम कुछ भेज नहीं सकते, ऐसा नहीं कि भेज नहीं सकते सकते, लेकिन वहाँ पे बहुत सारे एस्टेरॉइड्स आपको मिलेंगे, तो रादर यूजलेस हो जाएगा वहाँ पे, क्योंकि स्टेबल पॉइंट है तो एस्टेरॉइड्स ने अपना जमावड़ा वहाँ पे जमा दिया ऑलरेडी, बहुत सारे एस्टेरॉइड्स वहाँ पे आपको मिल जाएँगे। ठीक है, तो कौन सा करेक्ट है यार? यार ये दोनों ही गलत हो गए ना, तब तो मेरा आंसर हो जाएगा नीदर वन नॉर टू हो जाएगा ना, नीदर वन नॉर टू हो जाएगा, करेक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। एर्गोस्फीयर पर सवाल। एर्गोस्फीयर, सर ये एर्गोस्फीयर क्या है? सुना होगा आपने, करंट अफेयर्स में है, स्पेस बेस्ड फिनोमेना ही है ergosphere. It is connected to black hole, it is connected to singularity, it is connected to black hole. ठीक है, उससे जुड़े हुए कुछ सवाल है, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है। Ergosphere, it is a boundary which demarcates a point of no return in the black hole. It is a characteristic of rotating black holes. It is possible to extract energy out of ergosphere. ठीक है, अगर पढ़ा हुआ है तो काफी इजी सवाल है, अगर नहीं है तो I would consider this to be little tough question. It is a boundary which demarcates a point of no return in black holes. Absolutely गलत है ये, this is a wrong statement. ठीक है, रॉन्ग स्टेटमेंट, थोड़ी देर में पता चलेगा क्यों। It is a characteristic of rotating black holes. Yes, rotating black holes का कैरेक्टरिस्टिक है ये। It is possible to extract energy out of ergosphere. Yes, theoretically it is possible to extract energy out of ergosphere, scientist बता चुके हैं। तो इनमें से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट है? करेक्ट स्टेटमेंट है टू एंड थ्री। तो हमारा जवाब है टू एंड थ्री। ठीक है सर, ये एर्गोस्फीयर होता क्या है? देखो, जब भी you find a singularity, you find a black hole around it, you do understand. तो रोटेटिंग ब्लैक होल के इर्द गिर्द आपको एर्गोस्फीयर मिलेगा। एर्गोस्फीयर वो एरिया है, वो एरिया है which is not a point of no return, point of return है ये। जैसे ही आप इवेंट होराइजन में चले जाओगे ना, event horizon is a position which is point of no return. वहाँ पे अगर चले गए तो वापस आने का कोई गुंजाइश नहीं है, खत्म, गॉन, टाटा बाय बाय, खत्म। <laughs> Okay, that was the raga style. Okay, <laughs> all right. तो, तो कभी कभार थोड़ा सा जोक्स तो बनता है ना। तो यहाँ पे आ, क्या बता रहा था मैं, इवेंट इवेंट होराइजन में it is a point of no return. Okay, it's a point of no return. Alright, so in the black hole region event horizon is considered as point of no return, not ergosphere. And technically, technically in, in a theoretical sense, जो आपका, जो आपका एर्गोस्फीयर है वहां से हम लोग एनर्जी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ये बताया जाता है बाय साइंटिस्ट। तो इसको ध्यान रखना है, ergosphere is very important, very important topic. Okay, सवाल इसमें बन सकते हैं। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 130 के बाद। Let's move to question 131। Gaganyaan के बारे में सवाल है। गगनयान अभी हम लोग लॉन्च करने वाले हैं, अभी तक लॉन्च हुआ नहीं है, काफ़ी एक्सटेंसिव इसके ऊपर टेस्टिंग चल रही है। टेक्निकली लॉन्च होना चाहिए था 2022 में, लेकिन कोविड की वजह से थोड़ा सा डिले हो गया है। अभी हम लोगों ने हमारे scientist, sorry not scientist, astronauts, व्योमनॉट्स, उन्हें भी हम लोगों ने चूज कर लिया अभी। तो consider the following statement with reference to Gaganyaan. पहला है it involves demonstration of human space flight. Yes, हम लोग यही डेमोन्स्ट्रेट करने वाले हैं, आपको ढूंढ निकालना है correct statement. It consist of two unmanned missions and one manned missions. बिल्कुल सही है, क्योंकि ये 10,000 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, 10,000 करोड़ रुपीस का प्रोजेक्ट है, जहां पे 3 लॉन्चेस होंगे। अभी तक ऑलरेडी बहुत एक्सटेंसिव टेस्टिंग हो चुकी है। इसको हम लोग एल वी एम थ्री पे भेजने वाले हैं। इनफैक्ट उसको नोमेनक्लेचर दिया है H L V M three, human L V M three. जो सॉलिड स्टेज है उसकी टेस्टिंग हो चुकी है एक्सटेंसिव, जो लिक्विड स्टेज है विकास इंजन वाला उसकी भी टेस्टिंग हो चुकी है एक्सटेंसिवली, जो तीसरा है क्रायोजेनिक अपर स्टेज उसकी भी टेस्टिंग हो चुकी है, जो लिक्विड हाइड्रोजन फ्यूल इस्तेमाल करता है। उसके अलावा हम लोगों ने दूसरी भी टेस्टिंग कर दी है, हम लोगों ने अबॉर्ट टेस्टिंग कर दी है। अगर कुछ प्रॉब्लम हुई तो कैसे हम लोग उसको अबॉर्ट कर सकते हैं, कैसे जो हमारे व्योमनॉट्स हैं, जो एस्ट्रोनॉट्स हैं, वो ऑर्बिटल मॉड्यूल से कैसे सेफ्टी ऑर्बिट में जो वहाँ पे एंटर कर सकते हैं, वो भी हम लोगों ने टेस्ट कर दिया। तीसरा स्टेटमेंट है it will be launch to geosynchronous earth orbit. ये I don't like this statement. Okay, it will be launch to geosynchronous orbit, this is this is nonsense, this is nonsense, गलत स्टेटमेंट, ठीक है। It will be basically launch to low earth orbit, है ना, फर्जी स्टेटमेंट था पूरा। लो अर्थ ऑर्बिट भेजने वाले 300 से 400 किलोमीटर के बीच में वहां पे हमारा ऑर्बिटल मॉड्यूल जाएगा। 5 से 7 दिन हमारे जो एस्ट्रोनॉट्स हैं वो धरती का चक्कर लगाएंगे, उसके बाद वो मॉड्यूल री एंटर करेगा और उन्हें सेफली हम लोग लैंड भी करवाएंगे। वाटर लैंडिंग होगी using, using the parachutes etcetera. तो इसमें से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट है?
One and two are correct, C इसका जवाब होगा। वन टू थ्री नहीं है, थ्री ओनली भी नहीं है, टू ओनली भी नहीं है, ठीक है, क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following statements is are correct with respect to Shukrayaan? Shukrayaan के बारे में स्टेटमेंट पूछे। शुक्रयान इंटरेस्टिंग है। शुक्रयान अनाउंस कर दिया है इसरो ने, पिछले साल शुक्रयान अनाउंस हुआ था, कहा था कि 2024 में इसकी शुरुआत होगी, लेकिन आप जानते हो कि शुक्रयान को थोड़ा सा बैक बर्नर पर डाला गया, 2031 तक शायद शुक्रयान हम लोग लॉन्च करेंगे, ठीक है। आपको ढूंढ निकालना है इसमें से correct statement. Again correct statement, it is the world's first mission to Venus. Hmm, doubt आ रहा है ना, मुझे भी डाउट आ रहा है, वर्ल्ड का पहला मिशन नहीं है। अब मुझे अगर पता भी नहीं है ना, मुझे अगर पता भी नहीं है ना, तब भी मैं गेस तो कर दूँगा यार शायद वर्ल्ड का पहला मिशन नहीं होगा यार, क्योंकि हमसे पहले जो बड़े-बड़े महारथी लोग हैं ना, जैसे कि स्पेशली नासा हो गया और रशिया हो गया, रॉसकॉस्मोस, कहीं ना कहीं वो लोग कुछ मिशंस तो रन किए होंगे शायद वीनस को। I, I probably don't know but I will guess it करके। और पहले कर चुके हैं कोशिश, इनफैक्ट, uh, नासा के मिशंस जा चुके हैं वीनस को। सबसे पहला मिशन इनफैक्ट वीनस को रशिया का मिशन था, यूएसएसआर का, स्पुतनिक 5 था, नॉट कम्प्लीटली सक्सेसफुल, लेकिन ठीक है, पहला मिशन वो था। तो हमारा पहला मिशन नहीं, ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा तो वन चला जाएगा, बोथ चले जाएँगे, ठीक है। Its primary objective is to demonstrate soft landing on surface of Venus for carrying out experiments. No, no, Shukrayaan के साथ मैं सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कर रहा हूँ, शुक्रयान के साथ मैं केवल एक ऑर्बिटर भेजने वाला हूँ। I am going to send a orbiter. ये वीनस है तो वीनस के इर्द गिर्द वो रिवॉल्व करेगा और हमें डेटा देगा। तो वीनस को ऑर्बिट करेगा। वीनस के अपर एटमॉस्फेयर को स्टडी करने के लिए हम लोग शुक्रयान लॉन्च करने वाले हैं। डेट अप्रॉक्सीमेटली 2031 तक शायद चली जाएगी, कोई कंफर्म डेट नहीं है, लेकिन प्रोजेक्ट जरूर अनाउंस हो चुका है बाय इसरो। लैंडिंग नहीं होगी, नो, ठीक है, दोनों गलत है, तो ये भी गलत है। तो नेदर वन और two is the correct answer for this, कोई स्टेटमेंट सही नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Let's move on to question number 133। Bharat OS, Bharat OS के बारे में थोड़ा सा कंप्यूटर्स के बारे में बात कर लेते हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बारे में बात करते हैं। भारत ओएस है ना, consider the following regarding Bharat OS indigenous developed operating system. आप जानते हो कि भारत ओएस करके ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलप किया गया है। एक, अ, आईआईटी मद्रास की एक इंक्यूबेटेड कंपनी है, उन्होंने भारत ओएस करके एक ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलप किया। उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कौन से करेक्ट है।
सबसे पहला statement, Bharat OS is a mobile operating system which focuses on privacy and security. Absolutely correct है, प्राइवेसी और सिक्योरिटी के ऊपर फोकस करता है। और नोट करना है, कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, mobile operating system, very similar to Android. Okay, second, Bhar OS is based on Android open source project only. ये भी करेक्ट है क्योंकि एंड्रॉयड ओपन सोर्स प्रोजेक्ट को लेकर ही हम लोगों ने इसको डेवलप किया है। इंडिया की तरफ से ओपन सोर्स प्रोजेक्ट्स को काफ़ी बढ़ावा दिया जा रहा है, आप सभी इसको जानते हैं। इंडिया में ओपन सोर्स जो प्लेटफॉर्म है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ओपन, ओपन सोर्स जो, अ, एप्लीकेशन, अ, आर्किटेक्चर्स है, इंटरफेस है, उसको काफ़ी डेवलपमेंट दी जा रही है। तीसरा है, Bhar OS comes with preloaded Google services like any regular Android phone. पूरा का पूरा गलत है। देखो यार, एंड ये जो गूगल है, अगर प्रीलोडेड सर्विसेज है गूगल की, तो गूगल प्राइवेसी को रेस्पेक्ट करता है क्या? <laughs> मुझे लगता है अगर पहला स्टेटमेंट सही है तो तीसरे स्टेटमेंट गूगल का नामो निशान नहीं होना चाहिए, <laughs> है ना? क्योंकि गूगल और प्राइवेसी, गूगल और प्राइवेसी का मुझे लगता नहीं कि दूर दूर तक नाता होगा, है ना? ना गूगल का ना मेटा का, <laughs> उनका, उनका और प्राइवेसी का दूर दूर तक नाता नहीं है। तो अगर इस पर्टिकुलर ऑपरेटिंग सिस्टम में भी मैं गूगल के सर्विसेज डाल दूँगा तो कहाँ का प्राइवेसी और कहाँ का सिक्योरिटी मेंटेन होगा ना। इनफैक्ट जो भार ओएस है, it comes without any bloatware, यानी कि इसके अंदर कोई इस तरह के ब्लोटवेयर नहीं होंगे। अ, ये अपना खुद का ऐप स्टोर डेवलप कर रहा है, अपना खुद का ऐप स्टोर इस्तेमाल करेगा, अपने खुद के सिक्योर ऐप्स वो डाउनलोड करने देगा। अभी फ़िलहाल इंडिविजुअल्स के पास ये अवेलेबल नहीं है। जो कंपनी है वो कंपनी अभी फ़िलहाल कुछ-कुछ दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस को जहाँ पे ज़रूरत पड़ती है ना कि भैया इन्हें ज़रूरत है ज़्यादा सिक्योरिटी की, ज़्यादा प्राइवेसी की, तो उन ऑर्गेनाइजेशंस को अभी फ़िलहाल दिया गया है ये Bhar operating system, Bharat operating system, in short BOSS भी कहते हैं कभी-कभी हम लोग, है ना, बॉस या फिर Bhar OS mobile operating system. ठीक है, तो नोट करना है कितने सही हुए इसमें से, एक वन और टू सही है, करेक्ट स्टेटमेंट निकालना, तो ऑल थ्री तो नहीं है, नन भी नहीं है, तो ओनली टू इसका जवाब है। ओनली टू में स्टेटमेंट वन एंड टू करेक्ट है। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। Recently in news the risk five is associated with, risk five जो टर्म है वो किस चीज से एसोसिएटेड है? चार ऑप्शन है, disaster risk reduction guidelines, open standard instruction set architecture for microprocessors, computer malware developed by NGS, e waste processing guidelines. ठीक है, तो अगर आपने रिस्क फाइव के बारे में पढ़ा है तो it is open standard instruction architecture for microprocessors.
ये एक not for profit global organisation भी बन चुका है रिस्क फाइव करके। इसको अल्टीमेटली मैं कहूँगा मोर और लेस लीड कर रहा है क्वालकॉम, जो जो माइक्रो प्रोसेसर्स की कंपनी है। वो चाहते हैं कि ओपन स्टैंडर्ड इंस्ट्रक्शन जो माइक्रो प्रोसेसर्स रहेंगे रिड्यूस्ड इंस्ट्रक्शन के, रिस्क का मतलब है reduced instruction set computer, reduced instruction set computer, reduced instruction set computer. इसका ऑपोजिट हो जाएगा कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर, जो हमारे प्रोसेसर होते हैं कंप्यूटर वगैरह में, वो कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर्स होते हैं। तो रिस्क जो है ना, रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर्स, इसके ऊपर काफ़ी महत्व बढ़ रहा है। जैसे हम लोग आईओटी की बात करते हैं तो कई सारे आईओटी बेस्ड डिवाइसेस है जहाँ पे मुझे उतने एक्सटेंसिव माइक्रो प्रोसेसर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसीलिए क्वालकॉम और दूसरे कंपनी साथ में आए हुए हैं, ओपन स्टैंडर्ड्स, ओपन प्लेटफॉर्म एक बनाया है जहाँ पे उन्होंने जो रिस्क माइक्रो प्रोसेसर्स यानी कि रिड्यूस्ड इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर के माइक्रो प्रोसेसर्स डेवलप कर रहे हैं, उसके प्रति एक नॉलेज शेयरिंग हो रही है ताकि और भी अच्छे से रिस्क प्रोसेसर्स को हम लोग इवॉल्व करें। This is not applicable to C I S C, complex instruction set computer को ये अप्लाई नहीं करता। Clear? Is it clear? Good good. चलिए 134 के बाद let's move ahead. Consider the following statements. Passkey के बारे में सवाल है। Before I begin the question let me have another sip of water. थोड़ा सा गर्मी है, गर्मी की वजह से, गर्मी की वजह से थोड़ा सा पानी की रिक्वायरमेंट काफी ज्यादा बढ़ चुकी है ना। तो आपके यहाँ पे गर्मी कैसी है? I am quite sure काफी ज्यादा होगी। वैसे कुछ कुछ एरियाज में काफी बारिश हो रही है, जैसे in some areas in Maharashtra it is raining a lot, right? Election season भी शुरू हो चुका है, है ना? <laughs> चलो सवाल में वापस चलते हैं। पासकी के बारे में सवाल है। Consider the following statements with respect to passkey. काफी चर्चा में है। पासकी के बारे में जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो ढूंढ निकालना है। पहला स्टेटमेंट है passkey is a digital credential tied to a user account and a website or application. Passkey allows user to authenticate without having to enter username or password. Passkey technology aims to replace legacy authentication mechanisms such as passwords. तीनों के तीनों स्टेटमेंट एब्सोल्युटली करेक्ट है। अगर आपको याद होगा जनवरी 2024 में गूगल ने एक ब्लॉग रिलीज किया। गूगल ने एक ब्लॉग रिलीज किया जहां पे उन्होंने बताया कि हम लोग पासवर्ड्स को ऑब्सोलीट करने वाले हैं, यानी कि आने वाले समय में, अगर मैं कहूँ अप्रॉक्सीमेटली आने वाले चार पाँच सालों में शायद पासवर्ड्स रहे ना, पासवर्ड के बदले आपको पासकी मिल जाएगा। सर पासकी क्या होता है? सर पासकी के लिए मुझे यूज़र नेम की भी ज़रूरत नहीं है कि नहीं? No need of user name, क्योंकि यूज़र नेम भी इंटीग्रेट हो चुका है। आपका पासकी क्या हो सकता है? शायद आपका फिंगरप्रिंट हो सकता है, शायद आपका आइरिस स्कैन हो सकता है, शायद कोई दूसरा बायोमेट्रिक बेस्ड लॉगिन हो सकता है। बायोमेट्रिक के साथ कुछ और भी हो सकता है, जैसे कि for, for example from some authenticator app. जैसे आप ऑलरेडी बहुत सारे पासकी इस्तेमाल करते हो अपने मोबाइल पे, आप ऑलरेडी पासकी इस्तेमाल करते हो, आपको पता है क्या? जैसे फिंगरप्रिंट है, बहुत सारे मोबाइल में फिंगरप्रिंट आ चुका है, it's nothing but a passkey. IPhone में face ID, it's nothing but a passkey. तो अभी पासवर्ड का आगे ज़रूरत नहीं पड़ेगा, शायद पासकी इस्तेमाल करेंगे। गूगल ने बताया that we will replace the idea of passwords in near future. ठीक है, चलिए क्वेश्चन 135 पासकी के बाद आगे चलते हैं डीप फेक्स के बारे में। डीप फेक्स भी काफ़ी चर्चा का विषय बने हुए हैं, तो डीप फेक्स पे एक सवाल है, consider the following statements with respect to deep fakes. Pardon me for that. Correct statement ढूंढ निकालना है। पहला स्टेटमेंट है, deep fakes are highly realistic and often convincing digital manipulations of audio और वीडियो और both, of course, created using artificial intelligence and machine learning technique. ये तो डेफिनेशन है डीप फेक का। डीप फेक काफ़ी चर्चा में आज बहुत लोगों के डीप फेक आ गए। वो रश्मिका मंदाना का डीप फेक आ गया था, कैटरीना कैफ का डीप फेक आ गया, मोदी जी का भी डीप फेक है। मोदी जी का वैसे डीप फेक था नहीं, मोदी जी का तो वो डुप्लीकेट वीडियो आता, मतलब मोदी जी का डुप्लीकेट बंदा था जो गाना गा रहा था, है ना। लेकिन बहुत सारे लोगों के डीप फेक्स आ चुके हैं, जैसे डोनाल्ड ट्रंप के बहुत सारे डीप फेक वीडियोस आ चुके हैं, है ना। So deep fakes have become very prominent these days, specially for, uh, spreading misinformation, और इलेक्शन के ज़माने में <laughs> काफ़ी मिसयूज हो सकता है, है ना। तो डीप फेक्स का डेफिनेशन है यही, एआई और एमएल की टेक्निक इस्तेमाल करके उसको मैनिपुलेट करते हैं। दूसरा है deep fakes can be developed using combination of discriminator and generator algorithms which are called generative adversarial networks. Absolutely correct है। ये बेसिकली डीप फेक बनाने की टेक्निक के बारे में बता रहा है, ठीक है। Second statement is also correct. देखिए डीप फेक्स में होता क्या है, अब मेरा डीप फेक बनाना है, अगर मेरा डीप फेक बनाना है तो एक तो राहुल सर की आवाज़, राहुल सर का स्टाइल, राहुल सर का जो भी जेस्चर्स है वो है, क्योंकि आपको ऑडियो वीडियो सिंक कराना है, तो राहुल सर का स्टाइल है, समझ लो आवाज़ किसी और की डालनी है, तो भैया पहले राहुल सर के स्टाइल को सीखना है, तो और दूसरों का जो भी स्टाइल इनकॉर्पोरेट करना है, उन दोनों के बीच में डिस्क्रिमिनेट करना है, यानी कि डिफ्रेंशिएट करना है, तो उसके लिए डिस्क्रिमिनेटर एल्गोरिथम रहेगा। जैसे ही डिफरेंसेस पता चला तो उसके बाद जनरेट करूंगा मैं, क्या जनरेट, तो discriminate, there are discriminator algorithms and generator algorithms, both together will eventually give me my deep fake, है ना। तो सेकंड भी करेक्ट है। थर्ड है deep fake creation is banned in USA but allowed in India. Hmm, कुछ पसंद नहीं है मुझे स्टेटमेंट। कहते हैं deep fake creation is banned in USA. नहीं, गलत है यार, ऐसा नहीं। देखो टू बी वेरी फेयर, सबसे पहले तो इस, इस सवाल का जवाब है only two, only two, one and two, यह करेक्ट स्टेटमेंट है, ये गलत है बाकी तीन। ऑफकोर्स डीप फेक पर से गलत नहीं है, आपको ध्यान रखना है। डीप फेक ना अभी से नहीं, बहुत पहले से इस्तेमाल होता है। ऑलमोस्ट मैं कहूँगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, आपकी जो नई नई एडवांस एल्गोरिथम्स बन रहे थे उस समय से ही स्पेशली हॉलीवुड में इस्तेमाल करते ही हैं डीप फेक, है ना। डीप फेक इस्तेमाल करते हैं यार वो। अब समझ लो, अ, जैसे मुझे याद है कौन सा वो एक पर्टिकुलर हीरो की मृत्यु हो गई थी यार, उस, वो उसकी डेथ के बाद एक मूवी आई थी, कुछ बचा हुआ पार्ट था, that was through deep fake only. I think Heath Ledger शायद, I don't remember the movie name exactly, लेकिन हॉलीवुड में बहुत बार इस्तेमाल होता है, हॉलीवुड में बहुत बार इस्तेमाल होता है डीप फेक्स, ठीक है। तो deep fakes usage per se is not banned, कहीं पे भी बैंड नहीं है, ठीक है। लेकिन डीप फेक का दुरुपयोग करना गलत है हर जगह पे, ठीक है। डीप फेक का अगर आप दुरुपयोग कर रहे हो, डीप फेक की वजह से अगर आप मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड कर रहे हो, फेक न्यूज स्प्रेड कर रहे हो, दो कम्युनिटी के बीच हॉस्टिलिटी बढ़ रही है, उस उस उद्देश्य से आपने ये चीज़ें, चीज़ें की हैं, तो ये इलीगल है, ना सिर्फ इंडिया में, हर जगह पर। इंडिया में IT act में है, IT act 2000 में आपका सेक्शन 66 ए में जो अलग-अलग क्लॉजेस है वो आप बिल्कुल लागू कर सकते हो। यहाँ दूसरे आईपीसी की जो सेक्शन है 153 एटसेट्रा, वो भी यहाँ पे हम लोग ज़रूर लागू कर सकते हैं, ध्यान रखना है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सवाल। अब डीप फेक का ऑपोजिट क्या होता है, you do understand. Deep fake का ऑपोजिट तो शैलो फेक है। अब शैलो फेक यार, शैलो फेक तो एंटरटेनमेंट में बड़ा यूज करते हैं। अब हाल ही में मुझे मीम आया है ना, शैलो फेक वाले बहुत सारे मीम्स आ रहे हैं आजकल, वो इलेक्शन वाले तो बहुत मीम आते हैं, दोनों भी, मतलब बीजेपी वाले मीम्स भी आते हैं, कांग्रेस वाले मीम्स भी आते हैं, है ना। तो कल या परसों केजरीवाल वाला मीम आया था, कुछ तो आम के साथ जुड़ा हुआ था, तो दो हज़ार शैलो फेक्स, दो हज़ार शैलो फेक्स। क्यों? क्योंकि जानते हैं, मतलब भाई वो फेक है, शैलो फेक है, इमीडिएटली रिकॉग्नाइज कर दोगे कि ये टोटली फर्जी है करके, लेकिन एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए बना है, है ना। तो shallow fakes are easier to, easier to differentiate. Deep fakes में दिक्कत हो जाती है, डीप फेक्स में यार उसको आइडेंटिफाई करना कि वो डीप फेक है थोड़ा सा मुश्किल हो जाती है। कॉमन, कॉमनली या फिर प्राइमा फेसी कोई उसको देखेगा उनको लगता है यार ये तो नॉर्मल चीज़ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question 137, which of the following phenomena defines a state where two particles are connected and affect one another even if those particles are light years apart?
दो पार्टिकल्स हैं जो लाइट ईयर अपार्ट है लेकिन एक दूसरे को इंपैक्ट करते हैं। क्वांटम मैकेनिक्स से जुड़ा हुआ एक फंडा है। क्वांटम कंप्यूटिंग में आपने जरूर एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, क्वांटम एंटेंगलमेंट, कि दोनों पार्टिकल एंटेंगल्ड हैं। If two particles they are entangled, if they are entangled, even if they are light years apart, one particle is going to affect another particle, right? That's quantum entanglement. और इसी प्रोसेस को हम लोग इस्तेमाल भी करते हैं, जैसे क्वांटम, क्वांटम सुपरपोजिशन हो गया, क्वांटम एंटेंगलमेंट हो गया, क्वांटम इंटरफेरेंस हो गया, ये सारे प्रिंसिपल्स हम लोग इस्तेमाल करते हैं in our quantum computing processes, quantum computers basically. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 138 पे। In the context of 4D printing, a revolutionary advancement in additive manufacturing technology, the fourth dimension refers to a unique characteristic that distinguishes it from traditional 3D printing. What does the fourth dimension in 4D printing refer to? 4D printing आजकल काफी प्रोमिनेंट हो चुका है। 3D तो पता है ना भाई, X, Y, Z, तीन डायमेंशंस तो हो गए। 4D क्या है? फोर्थ डायमेंशन क्या है पूछ रहा है। A, the ability to print using multiple materials, नहीं, सही नहीं लग रहा है। Second, the inclusion of time as a factor where printed objects can change shape or function over time. The resolution and detail of the printed objects, the speed of printing process. So the fourth dimension in 4D printing is actually time. This fourth dimension is time. समय के साथ जो four, 4D printed object है, it can change. Time is a fourth dimension. With time, objects can change shape and object can even change function over the time. ये नई एक डेवलपमेंट है under printing technology, 4D printing का आइडिया। ठीक है, गुड, नोट करना है इस चीज़ को। चलिए आगे बढ़ते हैं। 139, 139 आसान सवाल है कि मशीन लर्निंग क्या है पूछ रहा है। आजकल ज़माना चल ही रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में आपको तीन स्टेजेस आते हैं। पहला स्टेज है मशीन लर्निंग, दूसरा स्टेज है मशीन इंटेलिजेंस, तीसरा स्टेज है मशीन कॉन्शियसनेस। अभी तक वैसे हम लोग मशीन कॉन्शियसनेस तक नहीं पहुँचे हैं, ऑल्दो कुछ लोग बताते हैं कि वी माइट हैव रीच्ड। जैसे आपको याद होगा पिछले साल एक गूगल के इंजीनियर ने बताया था कि गूगल का जो लैम्डा प्रोग्राम है वो कॉन्शियस हो गया, उसकी खुद की चेतना है करके। वहाँ तक हम लोग शायद पहुँचे नहीं है। We are still in the age of machine intelligence for sure, but, uh, machine learning पहला स्टेज है। मशीन लर्निंग है क्या पूछ रही है, चलो पढ़ के अटेम्प्ट कर लो यार, ये आसान है मुझे लगता है। चलो अटेम्प्ट कर लो, take 10 seconds and attempt it.
मैं भी तब तक पढ़ लेता हूँ। Making smart device and make them think and act like humans, नहीं। Everything connected to data collection, preparation and analysis, total फर्जी। Using algorithm, algorithms trained on data to produce models that can perform complex tasks, ये सही लग रहा है। Process of exploring and analyzing large data sets to find hidden patterns, नहीं ये नहीं यार। एल्गोरिथम वाला is the more appropriate one, although C and D में थोड़ा सा कंफ्यूजन स्टूडेंट्स का हो सकता है, but I would go with C कि एल्गोरिथम के बेसिस के ऊपर मैंने ट्रेन किया हुआ है ताकि जो एल्गोरिथम है, जो, जो भी मशीन है फिर एल्गोरिथम है, it may not be humanoid, it may not be a robot, it may not be a android, it, it's kind of an algorithm जो डेटा के बेसिस के ऊपर कॉम्प्लेक्स टास्क कर देगा आपका, है ना। तो मशीन लर्निंग का बेसिक डेफिनेशन है यही, using algorithms trained on data to produce models that can perform complex tasks. Okay, that is machine learning. उसके आगे वाली चीजें machine intelligence, when it takes decisions on its own, ठीक है। 140, India Stack. India Stack, a term recently in news, refers to. India Stack का मतलब क्या है? ये तो आपने जरूर सुना होगा इंडिया स्टैक के बारे में। पहला ऑप्शन कहता है a type of gene cloning that refers to process of combining two or more genes of interest into a single plant. इसको एलिमिनेट कर दूंगा यार, ये कुछ इंडिया स्टैक से जुड़ा हुआ स्टेटमेंट लग ही नहीं रहा। सेकंड है a set of open APIs, application platform interfaces and digital public goods that aim to unlock the economic primitives of identity, data and payments at population scale. Most likely, yes. Third, a revolutionary digital infrastructure that would ease the way for orderly deployment of various healthcare initiatives. नहीं. A collection of technologies and digital databases proposed by central government focusing on India's farmers and agriculture sector. नहीं. With B, a set of open APIs and digital public goods. इसी को इंडिया स्टैक नाम दिया गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया, हम लोग ओपन सोर्स के ऊपर काफ़ी प्रमोशन कर रहे हैं। Ministry of Electronics and Information Technology is promoting a lot of open source platforms, a lot of open source development, open source apps, open source mobile, uh, mobile operating system, open source even computer operating system might come very soon. ठीक है, the answer is B. चलिए आगे बढ़ते हैं। 141, fog computing. Fog computing, अच्छा okay. Consider the following statements about fog computing. Correct statement को ढूंढ निकालना है। पहला स्टेटमेंट है, it refers to extending cloud computing to an edge of an enterprise's network and thus is also known as edge computing or fogging. Okay, doubtful है।
The ideal scenario for its usage is when devices are subjected to rigorous computation processing. Computation processing, ठीक है। Third, it hampers the overall security of the system as data resides close to the host. It hampers overall security of the system as data resides close to the host. ये तो गलत है यार, ये तो सीधे गलत है। तो let me just eliminate this. देखो फॉग कंप्यूटिंग में ओवरऑल सिक्योरिटी थोड़ी हैम्पर हो जाएगी, नहीं, क्लाउड कंप्यूटिंग के ऊपर वाली चीज़ें तो सिक्योरिटी हैम्पर नहीं होनी चाहिए, ये तो गलत है, ठीक है। फिर से it refers to extending cloud computing to an edge of the enterprises network and thus is also known as edge computing fogging. Although edge computing और फॉग कंप्यूटिंग काफी क्लोज टर्म्स इस्तेमाल करते हैं, तो I would go with the definition 1. Yes, the ideal scenario for using is rigorous, ये तो 2 है, 2 तो सही होना चाहिए, तो 2 तो होना ही चाहिए, ऑप्शन 2 शुड बी देयर। तो I go with the better option of C, 1 and 2, है ना। कई बार हम लोग, कई बार हम लोग उसको एज कंप्यूटिंग और फॉगिंग भी हम लोग कहते हैं। ओके, ट्रू। अगला सवाल भी एज कंप्यूटिंग से जुड़ा हुआ है। Which of the following statements given below about edge computing is not correct? Not correct बोल रहा है। It is a centralized computer framework. Second, it is about processing data closer to where it is being generated. True, at the edge. Few examples of use cases include self-driving cars, yes, autonomous robots, yes. The cost associated is very high and it requires relatively more advanced infrastructure. तो ये तीनों भी करेक्ट है एक्चुअली, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। This is the wrong statement and this is the answer also. See, edge computing is not a centralized computing framework, but in fact it is a decentralized, it is a decentralized computing framework. अगर आप देखो कंप्यूटिंग के बारे में, ऑल्दो जैसे मैंने आपको बताया edge computing, fog computing, simple way में सबसे, सबसे नॉमिनल आता है क्लाउड कंप्यूटिंग, जहां पे it is based on different data centers. लेकिन fog computing it is based on millions of nodes, and edge computing it is based on billions of device where have connected, and edge computing something which helps in enhancing this IoT. तो क्लाउड कंप्यूटिंग में हम लोग क्या करते हैं, क्लाउड कंप्यूटिंग में रिमोट डेटा एक्सेस हम लोग करते हैं, रिमोट डेटा एक्सेस हम लोग करते हैं। तो क्लाउड कंप्यूटिंग में कई बार डेटा रिमोटली एक्सेस कर रहे हैं तो डेटा का सिक्योरिटी हमेशा सवाल में आ जाता है। लेकिन एज कंप्यूटिंग उससे, सॉरी, फॉग कंप्यूटिंग उसका एक नेक्स्ट लेवल का है, जहां पे एज कंप्यूटिंग और क्लाउड कंप्यूटिंग के बेनिफिट्स को मैं जोड़ देता हूं समवेयर इन बिटवीन। तो यहां पे आपका security is much higher in comparison to cloud computing. It does not reduce the security, it increases the security. But इन तीनों में भी, क्लाउड कंप्यूटिंग हो, एज कंप्यूटिंग हो, फॉग कंप्यूटिंग हो, तीनों में भी यार पैसा बड़ा लग जाता है।
सर पैसा क्यों लगेगा यार? इंफ्रास्ट्रक्चर लगेगा एक तो, दूसरा है भैया इलेक्ट्रिसिटी लगेगा, तीसरा है इंटरनेट का एक्सपेंसेस ऐड हो जाएगा, चौथा है न्यू टेक्नोलॉजी हम लोग इवॉल्व करते रहेंगे। तो it is rather costlier, costly हो जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमिंग है वही देखो। लेकिन, लेकिन एज कंप्यूटिंग और फॉग कंप्यूटिंग में होता क्या है, हम लोग कंप्यूटेशन का अपना जो स्पीड होगा, जो कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होंगे, हम लोग उसको आसानी से अचीव कर पाएँगे। ठीक है, that's the basic idea about edge computing for fog computing. और जैसे क्लाउड कंप्यूटिंग के साथ एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है कि लेटेंसी ज़्यादा होती है, यानी कि डीले काफ़ी ज़्यादा होती है। वही एज और फॉग कंप्यूटिंग के साथ एक्चुअली लेटेंसी हम लोग कम करते हैं। ठीक है, और फॉग कंप्यूटिंग में तो क्योंकि मैं बहुत सारे नोड्स इस्तेमाल कर रहा हूँ, पैरेलल कंप्यूटिंग है, तो जो हमारी बैंडविड्थ की रिक्वायरमेंट है उसको थोड़ा सा रिड्यूस ज़रूर कर देता है। ठीक है, तो कई बार, कई बार हम लोग जैसे there is a lot of commonality here इन दोनों में, बट स्टिल अलग-अलग टर्म्स हम लोग डेवलप कर चुके हैं, edge computing, fog computing, cloud computing. ठीक है, क्लियर है? राइट, चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। 143, क्वेश्चन नंबर 143 पे, with reference to 5G technology consider the following statements. It offers ultra high latency and speed. Correct statement ढूंढ निकालना है, तो ये तो मुझे करेक्ट नहीं लग रहा यार, I don't think this is correct here. It offers ultra high latency and speed, नहीं नहीं नहीं, अल्ट्रा हाई स्पीड तो देगा, करेक्ट है, अल्ट्रा हाई लेटेंसी नहीं, it gives actually ultra low latency, तो वन को तो हटा दो, है ना, ये तो गलत है। तो वन अगर गलत है तो ये चला गया, ये भी चला गया, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढ निकालना है। तो या तो टू एंड थ्री है तो थ्री ओनली है। सेकंड है, it is divided into three different frequency bands with different capabilities. बिल्कुल देखो फाइव जी के साथ मुझे पता है एक तो सब वन गीगाहर्ट्ज का एक बैंड है जो थोड़ा सा लो स्पीड है, वन गीगाहर्ट्ज से लेकर वन गीगाहर्ट्ज से लेकर सिक्स गीगाहर्ट्ज तक का एक मेरा बैंड है जो थोड़ा सा हायर स्पीड है, it's high speed. Ultra high speed आपको मिल जाएगा 24 गीगाहर्ट्ज से लेकर 71 गीगाहर्ट्ज तक आपको अल्ट्रा हाई मिल जाएगा। तो सेकंड तो करेक्ट है, ठीक है, तो सेकंड होना ही चाहिए, तो I do get the answer here, ये आंसर आ गया। थर्ड क्या है, compare to four G it offers hundred x increase in traffic capacity and network. True है, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, ठीक है, एब्सोल्युटली करेक्ट, कोई दिक्कत नहीं। तो इजीली हम लोग पहुँच गए सी टू एंड थ्री पे। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। How many of the pairs given below are correctly matched? Correctly matched कितने पेयर्स से बता रहे हैं, तो कुछ एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। First one, extended reality, augmented reality, mixed reality, virtual reality. मुझे पता है, देखो ऑगमेंटेड रियलिटी क्या होता है, रियल ऑब्जेक्ट्स है, रियल लाइफ है, उसको ऑगमेंट करती है, उसको एनहांस करती है। वर्चुअल रियलिटी क्या है? कंप्लीट इमर्सिव एक्सपीरियंस दे रहा हूँ, वो वर्चुअल रियलिटी के गॉगल्स चाहिए। ये दो तो आइडिया मुझे पता है। इसके अलावा जो आपका जो मिक्स्ड रियलिटी और एक्सटेंडेड रियलिटी है उसकी डेफिनेशन यहाँ पे देखते हैं। चलिए, extended reality allows not only superposition of digital elements into real world but also their interaction. नहीं, ये एक्चुअली इसका डेफिनेशन, मिक्स्ड रियलिटी का डेफिनेशन, तो पहला वाला तो गलत है। Augmented reality allows the superposition of digital elements into the real world, ठीक है, रियल वर्ल्ड पे डिजिटल एलिमेंट्स को मैंने कर दिया, यही तो मैंने बताया आपको। थर्ड है mixed reality encompasses any sort of technology that alters reality by adding digital elements to the physical और real world environment by any extent. नहीं, इसको बोलते हैं एक्सटेंडेड रियलिटी, ये भी गलत है। फोर्थ है virtual reality allows the creation of immersive, fully immersive digital environment, ये तो ट्रू है। देखो, यहाँ पे बस एक्सटेंडेड रियलिटी मिक्स्ड रियलिटी के दोनों के डेफिनेशंस एक्सचेंज किए गए हैं। सो दो सही है दो गलत है, तो I will go with two pairs, only two pairs. So I will go with, I will go with 2 and 4. I'll go with 2 and 4. ठीक है, 144। चलिए आगे बढ़ते हैं 145 पे। With respect to satellite communication, consider the following statements. Note करना है which of the following statements are not correct. ठीक है, सैटेलाइट कम्युनिकेशन के बारे में तीन स्टेटमेंट दिए गए। पहला स्टेटमेंट है it is an electronic communication package placed in an orbit whose prime objective is to initiate or assist through space. ठीक है, ये तो बेसिक आइडिया ही है ना। सैटेलाइट कम्युनिकेशन में सैटेलाइट भेजा है जहां पे कम्युनिकेशन पैकेज है, स्पेसिफिक बैंड होगा, स्पेसिफिक रेडियो फ्रीक्वेंसी होगी, उस पर मुझे कनेक्ट करना है बस। Second, satellite transmission ensures coverage over geographical areas that are quite large and sparsely populated. ये तो ट्रू है। सैटेलाइट ट्रांसमिशन यार, जहां पे मेरा टावर नहीं है, जहां पे मेरा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, वहां पे मुझे प्रोवाइड कर दे, जैसे सैटेलाइट इंटरनेट। अब देखो इलॉन मस्क क्या कहता है, पानी में जाओ, पैसिफिक ओशन में मैं तुमको कनेक्टिविटी दूंगा, जंगल में जाओ मैं तुमको कनेक्टिविटी दूंगा। तो जहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है वहां पे कनेक्टिविटी दे रहा है। तीसरा है satellite communications used in ship, planes and the military are immune from hacking. नहीं, ये क्या लॉजिक बनता है कि अगर सैटेलाइट कम्युनिकेशन है तो कंप्लीटली इम्यून फ्रॉम हैकिंग है क्या? नहीं, हैक तो कर ही सकते हैं आप, हैकर्स कुछ भी कर लेंगे आप। तो 1 2 सही है, 3 गलत है, तो कौन से गलत है ढूंढ निकालना है, तो 3 गलत है, ये गलत है, है ना, ये ढूंढ निकाला मैंने, करेक्ट, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, 146 पे चलते हैं। With reference to With reference to the points of difference between copper wires and optical fibers used in telecommunication, consider the following statements. Fiber optic cables have a much larger bandwidth in comparison to that of copper wires. Absolutely correct है, ठीक है, करेक्ट चीजें ढूंढ निकालनी है। Second statement, fiber optic cables are not affected by electromagnetic interference and power fluctuations. Absolutely correct है। Copper cables and connectors are much cheap in comparison to fiber optics and connect. ये तो परफेक्ट है यार। अब फाइबर ऑप्टिक्स आने से पहले कॉपर, कॉपर का ही तो कनेक्टिविटी था। फोर्थ है, propagation of signals in fiber optic cables is unidirectional. ये भी परफेक्टली करेक्ट है, चारों के चारों करेक्ट हैं। ऑप्टिक फाइबर में यूनिडायरेक्शनल ट्रांसफर होता है डेटा का, इसीलिए we need multiple cables. Okay, ध्यान रखना है। तो एक ही ऑप्टिकल फाइबर में you do find multiple, multiple, uh, channels of communication, you do understand, right? 147, with reference to ORAN, Open Radio Access Network, consider the following. Correct ही ढूंढ निकालना था, करेक्ट ही ढूंढ निकालना, हम लोग करेक्ट ही ढूंढ निकाल, ठीक है। चलिए अगले सवाल ओरैन पे चलते हैं। ORAN, open RAN, open RAN, open RAN enables, open RAN enables the interoperability of hardware and software components of across different operators. अरे ओपन रैन का मतलब ही वही है। देखो open radio, radio access network का मतलब क्या है कि आपके अलग-अलग नेटवर्क्स में इंटरऑपरेबिलिटी देना चाहता हूं मैं। फाइव जी हो, फाइव जी, फोर जी से कनेक्ट करना है तो उसके लिए मुझे एक स्पेसिफिक एंटीना या फिर स्पेसिफिक इक्विपमेंट खरीद लो तो फाइव जी से जुड़ सकता हूं मैं। That is ORAN. Second statement, it primarily focuses on enhancing network security by using proprietary technologies. देखो पूरा का पूरा फर्जी है। एक तो कह रहा हूं ओपन रेडियो एक्सेस है और दूसरा कह रहा हूं सिक्योरिटी बढ़ानी है और प्रोप्राइटरी टेक्नोलॉजीज को इस्तेमाल करना है। ये कैसे हो सकता है? इम्पॉसिबल है ना। देखो अगर ओपन रेडियो एक्सेस करना है तो मेरे पास फाइव जी नेटवर्क है, मेरे पास फाइव जी का इक्विपमेंट है, तुम्हारे पास फोर जी का इक्विपमेंट है, तो मैं चाहता हूँ मेरे जो फाइव जी का जो फ्रीक्वेंसी है उससे फोर जी का जो डिवाइस है वो भी कनेक्ट हो जाए। तो उसके लिए मैंने एक कॉमन समझ लो एक तरह का एंटीना दे दिया है, फिर एक तरह का कनेक्टिंग डिवाइस दे दिया। वो फोर जी डिवाइस है, थ्रू that वो फोर जी डिवाइस है, through this particular antenna it can connect to five G. That's the basic idea of ORAN, है ना। तो ये तो गलत है, सी से गलत है। तो इसमें से कौन से कौन से करेक्टेड ढूंढ निकालना था, अब तो आसान हो गया मेरे लिए। तो ये तो गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो my answer is one only. ठीक है, इजी इजी पीजी। चलो आगे बढ़ते हैं। आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क के बारे में, ए एन एन के बारे में सवाल है। With reference to artificial neural networks, consider the following statements. Correct statement को ढूंढ निकालना है।
It is a computational model that mimics the way nerve cells work in human brain. Absolutely correct, है ना? तो ANN के ऊपर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च चल रही है, वो इलॉन मस्क की जो कंपनी है वो भी काम कर रही है, है ना, न्यूरालिंक वगैरह। You do get it. Second statement है, it is based on finding the optimal solution and thus requires less computational power. ये क्या एक स्टेटमेंट है? ऑप्टिमल सॉल्यूशन को ढूंढ निकालना है, लेकिन less computational and thus requires less computational powers. No, no, it requires very high computational power यार, तो गलत स्टेटमेंट है सीधे सीधे। थर्ड है, it is best suited for simple repetitive task. पूरा फर्जी है, पूरा का पूरा फर्जी है। देखो सिंपल रिपीटेटिव टास्क के लिए आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क क्यों चाहिए? अगर कुछ कॉम्प्लेक्स चीज़ है, अगर कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है तो बेटर उसके लिए यूज़ करूंगा ना। एक तो कॉम्प्यूटेशनल वैल्यू ज़्यादा लग रही है, पैसा ज़्यादा लग रहा है, इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा लग रही है, रिसोर्सेज ज़्यादा जा रही है, तो ये तो गलत ही है। तो दो गलत है, वन टू थ्री में से टू थ्री गलत है, तो टू भी गलत है, थ्री भी गलत है, so I end up with one only. Okay, one only is the correct statement, क्योंकि करेक्ट ही ढूंढ निकालना है तो करेक्ट, ठीक है। 148, so we are the fag end, let's move to question number 149। GPT पे है, ओके, एक सवाल जीपीटी पे तो बनता ही था। चैट जीपीटी, बार्ड, जेमिनी, अर्नी, बहुत सारे अभी generative pre trained transformer models आ चुके हैं, तो उसके ऊपर एक सवाल है, करेक्ट स्टेटमेंट को ढूंढ निकालना है। हम क्वाइट श्योर बहुत सारे लोगों ने चैट जीपीटी को इस्तेमाल किया होगा, कई सारे लोगों ने गूगल जेमिनाई को भी इस्तेमाल किया होगा, जीपीटी फोर को भी यूज़ किया होगा। तो चलिए पढ़ते हैं। First statement, GPT models are primarily designed for numerical data analysis rather than text generation or processing. पूरा का पूरा गलत है यार ये। मैंने जीपीटी यूज़ किया है, इनफैक्ट एक जो मैंने वीडियो बनाया था पिछले साल, जीपीटी मैंने लाइव यूज़ किया था, है ना, I think live use it live here itself. GPT models are primarily designed for numerical data analysis rather than, नहीं, GPT is basically more suited for text generation, ठीक है। एनीवेज फर्स्ट तो गलत है, तो अगर पहला गलत है तो इसको हटाओ, ये चला गया। दूसरा है, the ability of GPT models to generate text is based on a rule based system that strictly follows predefined grammatical rules. नहीं, अरे जीपीटी तो सेल्फ लर्निंग है यार, मतलब वो, वो पढ़ लेगा ना, ऐसे थोड़ी है कि वो इतना strictly follows predefined grammatical, नहीं, ये, ये तो वो हो गया मेरा चैटबॉट हो गया, है ना, ये तो मेरा जोमेटो का चैटबॉट हो गया, ये जीपीटी थोड़ी हो गया है। जो, अब जोमेटो का चैटबॉट को मैंने बोला यार खाना किधर है, तो बोलेगा इधर है, मेरे को वो उससे बात करवा, तो डायरेक्टली वो डिलीवरी बॉय से बात करवा लेगा, बस। तो ये थोड़ी है, no no, no, two is also wrong, तो टू को भी हटाओ। तो या तो थ्री है तो नन ऑफ the above, सब कुछ रिलाई करता है स्टेटमेंट थ्री पे। Statement three, GPT models utilize deep learning techniques to generate human-like text based on input provided to them. तो वही करता है, मैं उससे बात करता हूँ तो मुझसे बात करता है, ये तो परफेक्ट है। तो the answer is C, three only. आसान था वैसे, काफ़ी इजी था ये, पढ़ने से लग रहा था काफ़ी लंबा चौड़ा सवाल है, लेकिन रिलेटिवली बहुत ईजी था। ठीक है, रिलेटिवली बहुत ईजी था। चलिए आखिरी सवाल पे मूव करते हैं। Consider the following statements with reference to digital twin. ये भी काफ़ी चर्चा का विषय बना हुआ है, डिजिटल ट्विन। इसमें से कौन से कौन से करेक्ट स्टेटमेंट है डिजिटल ट्विन के बारे में। तो पहला स्टेटमेंट है, it is a personalised virtual chatbot trained with the help of data generated by an individual user. Total फर्जी है, टोटल फर्जी है, कंप्लीटली गलत है। It is possible for data to be stored in a decentralised manner. ठीक है, हाँ, क्या प्रॉब्लम है? It is possible for data to be stored in decentralised manner. Digital twin में हम ये कर सकते हैं, बिल्कुल डिसेंट्रलाइज मॉडल में कर सकते हैं। तो I will go with two only. Sir ये है क्या डिजिटल ट्विन? अब सवाल उठता है डिजिटल ट्विन है क्या? देखो डिजिटल ट्विन को समझो, हम लोग जो कंप्यूटर में सिमुलेशन करते हैं ना, सिमुलेशन का समझ लो उसका बाप है बस। इतने सिंपलेस्ट टर्म में डिजिटल ट्विन को समझ लो। अब डिजिटल समझ लो क्या करना है। अब समझ लो यहाँ पे मेरे यहाँ पे एक टर्बाइन पड़ा हुआ है, ये टर्बाइन पड़ा हुआ है। अब मुझे ना वो टर्बाइन वर्क कर रहा है, वो टर्बाइन वहां पे वर्क कर रहा है, मुझे ना उससे भी बड़ा वाला टर्बाइन बनाना है, उससे बड़ी क्षमता वाला टर्बाइन बनाना है। लेकिन मैं चाहता हूं, मैं टेस्ट करना चाहता हूं कि भाई वो कितना, मतलब उसको क्या-क्या पैरामीटर्स लगेंगे, उन सभी चीज़ों को मैं थोड़ा सा टेस्ट करना चाहता हूँ। तो सिमुलेशन में क्या करते हो? सिमुलेशन में जैसे कि आप जैसे, अ, कोई सॉफ्टवेयर मॉडल बना लोगे, सिमुलेशन मॉडल बनाओगे एटसेट्रा। सिमुलेशन मॉडल में ना एक या दो पैरामीटर आप चेक कर सकते हो। लेकिन डिजिटल ट्विन का जो मॉडल है, सबसे पहले वो टर्बाइन है, उस टर्बाइन का मैं एक, एक डिजिटल मॉडल बनाऊंगा और उस डिजिटल मॉडल को मैं चाहूं तो अलग-अलग वेरिएबल्स के साथ टेस्ट कर सकता हूं। वो फायदा है डिजिटल ट्विन का। डिजिटल ट्विन कोई चैटबॉट वैटबॉट नहीं है, ओके। डिजिटल ट्विन वो नहीं है। Digital twin, yes, it is based on artificial intelligence, it is based on extended reality, it is based on, yes, extended reality, it is based on extended reality, क्योंकि मैंने रियल ऑब्जेक्ट को एक्सटेंड कर दिया है, उसको मैंने, uh, ऑनलाइन मॉडल में डाला है, तो आईओटी पे, आईओटी पे बेस्ड है, वो डेटा पे बेस्ड है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बेस्ड है, एक्सटेंडेड रियलिटी पे बेस्ड है। तो जिससे मैंने किया क्या है कि इस मॉडल को, इसी, इसी का एक मॉडल मैंने ऑनलाइन में बनाया है और उस ऑनलाइन मॉडल को मैं टेस्ट कर सकता हूँ। किस लिए? समझ लो मैंने बोला बड़ा टर्बाइन बनाना है, तो यार सारा यहाँ पे कर लो सिमुलेशन। ये Ultra level का simulation is nothing but digital twin. अब केवल टर्बाइन का मैंने एग्जांपल दिया, you can apply it for anybody, you can apply for anything, it can be applied for a building, it can be applied for anything, it can be applied for any physical asset. कोई फिजिकल एसेट है उसका एक, एक डिजिटल वर्ल्ड में या फिर ऑनलाइन इसमें उसका एक रेप्लिका बनाएंगे और उसको चाहो तो टेस्ट कर सकते हो। तो बहुत ही प्लेन सिंपल लैंग्वेज में डिजिटल ट्विन माने सिमुलेशन का बाप। बस जो हम लोग कंप्यूटर में सिमुलेशन करते हैं उसमें वो लिमिटेड कैपेबिलिटी हो गया उस सिमुलेशन की, लेकिन, अ, डिजिटल ट्विन के साथ फ़ायदा क्या है कि बहुत सारे पैरामीटर्स, बहुत सारे वेरिएबल्स मैं एक साथ टेस्ट कर सकता हूँ। It, it, it's, it's more like real working only. जैसे I can, I can change the input, कितना फ्यूल इनपुट हो रहा है, कितना ऑक्सीजन इनपुट हो रहा है, कितना उसका स्पीड है, आरपीएम बदल दो, एटसेट्रा बदल दो, सारे के सारे आउटपुट पैरामीटर्स मेरे को मिल जाएंगे। तो उस बेसिस पे मैं चाहूँ तो उसको रियल लाइफ में I can build it again. That's the basic advantage of a digital twin. ठीक है, clear? That was a lengthy session, isn't it? But that I hope that was a very useful session for all of you. Best 150 questions, ठीक है? तो I, I have to repeat this again कि जिन्होंने भी समझ लो Science and Technology को इग्नोर किया हुआ है, जिन्होंने पढ़ा नहीं है, तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। Uh, do share this video with, uh, many number of people, share it with, uh, the aspirants that you know, जिन्होंने पढ़ा है। I hope कि आप सभी ने रिवीजन किया होगा। कुछ सवाल थोड़े से टफ लगे होंगे, कुछ सवाल बड़े लल्लू लगे होंगे, बड़े ईजी लगे होंगे, but overall I hope that you have had a, a, a real good experience, and, uh, I wish you all the very best for the examination which is upcoming. All right, and, uh, and do well. All right, जाने से पहले, uh, again thank you very much for watching the video all the way. अगर इस वीडियो का पीडीएफ आपको चाहिए, you can always follow me on this particular ID at the rate Rahul S A I two two two. This is my social media ID. So this is my social media ID. It's, it's same for Instagram, it's same for your Telegram channel. So I will be making this PDF available on the Telegram channel. अगर आपको कोई सवाल है, कोई डाउट है, if you want to email me, you can always email me on this particular ID, Rahul S A I study I Q, dot है बीच में, डॉट है, study I Q at the rate Gmail dot com. ठीक है, तो इस पर्टिकुलर जीमेल आईडी पे आप मुझे मेल भी कर सकते हो अगर कोई सवाल है, कोई डाउट है। Alright, but, uh, I make sure that you get this entire stuff on Telegram as well as other avenues, Instagram, etcetera. You can always contact me on Instagram. Do drop me a DM. बताइएगा कि आपका एग्जाम कैसे हुआ. And with that, I'll, I'll take your leave. Thank you very much and all the very best. This is me, Rahul, signing off. Jai Hind again and Namaskar.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।